So hey guys, this is Surya Sharma and you are watching neat roots. तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है हमारे पास। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं एक blogging app. जैसा कि आपको पता चल रहा होगा कि blogging app, तो इसमें हम क्या कर पाएंगे, अपने ब्लॉग या आर्टिकल्स जो भी होगा वो हम इसमें राइट कर पाएंगे, ठीक है। प्लस यहाँ पे और क्या होगा, हम दूसरे के ब्लॉग्स भी यहाँ पे सी कर पाएंगे। तो मैं आपको एक एक चीज़ सब कुछ बताने वाला हूँ कि इसमें कौन-कौन से फीचर्स होंगे, क्या-क्या आप इस एप्लीकेशन में कर पाओगे और एट the end ये कितना बड़ा प्रोजेक्ट हो सकता है और कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी हम इसमें यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आप भी इस tutorial के लिए रेडी हैं तो कमेंट में एक कमेंट ज़रूर कर देना कि I am ready. और चलिए अब मूव करते हैं, देखते हैं इसमें कौन-कौन से हमारे पास फीचर्स होने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, एक स्प्लैश स्क्रीन होगा, ठीक है। जितने भी स्क्रीन्स हैं इनके आपको जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फिग्मा का लिंक। और उसके बाद हमारे पास क्या होने वाला है, एक welcome screen होने वाला है, जहाँ पे क्या दो चीज़ पूछ रहा होगा, या फिर आप Login करना चाहते हो या आप रजिस्टर्ड करना चाहते हो, ठीक है। तो ये दो चीज़ आपसे पूछने वाला है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, अगर Login पे क्लिक करता है तो यहाँ पे Login का जो फील्ड है यहाँ पे अपीयर हो जाएगा, और अगर रजिस्टर्ड पे क्लिक करता है तो यहाँ पे हमारे पास रजिस्टर्ड का फील्ड्स हमारे पास अपीयर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे होने वाली है। तो यहाँ पे हमारे पास रजिस्ट्रेशन का काम कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद रजिस्टर्ड करते ही हमारे पास ये कहाँ पे आ जाएगा, होम स्क्रीन पे आ जाएगा यूज़र। तो होम स्क्रीन पे जितने भी ब्लॉग रहेंगे वहाँ पे हमारे पास ब्लॉग्स आ जाएंगे, ठीक है। मान के चलो किसी ने यहाँ पे ब्लॉग ऐड किया है और यहाँ पे ब्लॉग ऐड किया है, तो सारे ब्लॉग्स हमारे पास यहाँ पे दिखते रहेंगे। उसके बाद आप क्या कर सकते हो इसमें, देखो इसमें हम यहाँ पे लाइक करवा सकते हैं, ब्लॉग को सेव करवा सकते हैं, और अगर हमें इन डेप्थ में पढ़ना है तो वो भी हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम सर्च का फीचर भी रखेंगे और यहाँ पे यूज़र का प्रोफाइल का फीचर भी हम यहाँ पे रखने वाले हैं। प्लस एक और फीचर यहाँ पे होगा कि आप भी वहाँ पे चाहो तो इस ब्लॉग में आर्टिकल्स ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या होने वाला है, आप दूसरे के ब्लॉग तो पढ़ ही पाओगे, लेकिन आप खुद के ब्लॉग्स भी यहाँ पे हम क्रिएट कर सकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे होने वाली है। तो हम जब पढ़ेंगे तो वो किस किस इस टाइप का हमारे पास यहाँ पे शो होने वाला है। उस वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, एक सेव कर सकते हैं इसको और एक लाइक कर सकते हैं, ठीक है। ये दो फीचर यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद और क्या है हमारे पास, ऐड आर्टिकल्स, यानी कि हम जब आर्टिकल ऐड करेंगे तो कैसे ऐड करेंगे, एक ब्लॉग का टाइटल होगा और ब्लॉग का डिस्क्रिप्शन होगा, ठीक है, या फिर ओरिजिनल जो ब्लॉग होगा वो यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। तो इसके बाद हम यहाँ पे चलते हैं सेव आर्टिकल्स पे, यानी कि ये वो आर्टिकल्स होंगे यहाँ पे जो हमने सेव कर रखे होंगे, जो हमें पसंद आया आर्टिकल्स वो यहाँ पे शो होने वाला है, राइट। और उसके बाद हमारे पास प्रोफाइल का सेक्शन होगा, जहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एक तो आपका नेम देख सकते हो, यूज़र की प्रोफाइल देख सकते हो, अगर आपको यहाँ से आर्टिकल ऐड करना है तो वो आर्टिकल्स देख सकते हो, या जो आर्टिकल्स आपके पहले से पब्लिश है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, या फिर आप लॉग आउट यहाँ पे कर सकते हो। तो ये कुछ फीचर्स होने वाले हैं यहाँ पे। उसके बाद आपके देखो जितने भी आर्टिकल्स आपके पास रहेंगे उसमें आप क्या क्या कर सकते हो, वहाँ पे आपको उसको रीड करना है तो वो कर सकते हो, एडिट करना है एडिट कर सकते हो, डिलीट करना है आपको वो आर्टिकल तो वो भी आप यहाँ पे पॉसिबल है, ओके। और लास्ट में हमारे पास क्या होगा, जब आप एडिट पे क्लिक करोगे तो आपका पूरा ब्लॉग का वो सेक्शन आएगा और वहाँ पे आप जाके एडिट या जो भी आप चीज़ करना चाहो वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ इसके बेसिक फीचर्स होने वाले हैं जो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, यहाँ पे जितने भी आपको दिख रहा होगा यहाँ पे इसके सारे एसेट्स वगैरह है, तो आप यहाँ से इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास फॉन्ट का नेम भी लिखा हुआ है कि आपका कौन-कौन सा फॉन्ट यहाँ पे यूज़ होने वाले हैं। तो यहाँ पे हम दो फॉन्ट यूज़ करेंगे, ये तीन जो कलर है यहाँ पे, ये तीन चार कलर जो हम वो यूज़ करेंगे, कुछ इमेजेस है, कुछ यहाँ पे वेक्टर एसेट्स है, इनको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। फ्लोर लोगो हम ये यहाँ पे यूज़ करेंगे, ओके। एक टेक्सचर का फाइल है जो कि हमारे पास क्या होगा, कुछ टेक्सचर डालने के हमारे पास काम आएगा। इससे क्या लगता है कि हमारा पेज जैसा कुछ है ये बना हुआ, जैसा आपने नॉर्मल पेज देखे होंगे तो कुछ ऐसे तरीके का इसमें टेक्सचर होता है, ठीक है। तो यही है यहाँ पे। तो हम इन सब चीज़ों को हम कैसे यूज़ करेंगे, कब यूज़ करेंगे, सब कुछ मैं आपको बताऊँगा। लेकिन उससे पहले हम एक चीज़ करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी यहाँ पे यूज़ होने वाली है। तो इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ होने वाली है, हम जो भी डेटा सेव करवाएंगे वो हम सेव करवाएंगे फायरबेस के थ्रू, और इसमें ग्लाइड का भी यूज़ होने वाला है क्योंकि इमेज को हम यहाँ पे शो करवाएं तो हम यहाँ पे ग्लाइड भी यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। और ये एप्लीकेशन होगा हमारा एक्सएमएल बेस, और इसमें हम यूज़ करेंगे जो लैंग्वेज है बैकएंड के लिए वो होगा हमारा kotlin। तो ये टेक्नोलॉजी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो अगर आप भी इस वीडियो को लेके एक्साइटेड है तो एक लाइक ज़रूर कर दे इस वीडियो को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड्रॉयड से रिलेटेड वीडियो के लिए। तो चलिए हम मूव करते हैं अपने एक्सएमएल डिज़ाइन के पार्ट की तरफ, ठीक है। तो सबसे पहले हम उस चीज़ों को करने से पहले हम क्या करते हैं, ये जो इमेजेस वगैरह है इनको हमें, हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है, तो इनको हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एक्सपोर्ट कर लेते हैं, ओके। तो एक्सपोर्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, आप यहाँ पे जाओ, कंट्रोल प्लस क्लिक करो यहाँ पे, और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास ये चीज़ सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। आप यहाँ पे साइड में भी जाके देख सकते हो। फिर आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है, तो आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप का कुछ शो होने वाला है। तो अगर आप इसको पीएनजी में निकालना चाहते हो तो पीएनजी में निकाल लो, जेपीजी में निकालना चाहते हो तो जेपीजी में निकाल लो। लेकिन मैं यहाँ पे इसको पीएनजी में यूज़ करूँगा, तो मैं यहाँ पे पीएनजी है तो इसको मैं पीएनजी में किया क्लिक, और इसके बाद मैंने इसको यहाँ से माइनस किया, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक्सपोर्ट वाले बटन पे यहाँ पे क्लिक करूँगा। तो जैसे मैंने एक्सपोर्ट किया तो ये हमारे पास इमेज आ चुकी है। ऐसे करके हम सारे एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोल प्लस इस पर मैंने क्लिक किया, एक्सपोर्ट पे क्लिक किया, पीएनजी पे क्लिक किया, और यहाँ पे मैंने एक्सपोर्ट कर लिया, और मैंने डबल बार कर लिया जो कि मुझे करना नहीं था। एक्सपोर्ट पे क्लिक किया मैंने, और यहाँ से भी मैंने इसको भी एक्सपोर्ट कर लिया है, राइट। तो ये तीन इमेजेस है, तो ये तीन हमारे पास इमेजेस काम आएगी। जो कलर्स है इनका भी हम देख लेंगे, और हमारे पास कुछ फॉन्ट्स है ये भी हम यहाँ पे देख लेंगे कैसा आएगा आएगा। और इससे पहले हम यहाँ पे सारे आइकन्स को यहाँ पे सेव कर लेते हैं, ओके। तो मैं आइकन पे गया और इस पे जाने के बाद एक्सपोर्ट पे गया। अब हम इसको पीएनजी नहीं एसवीजी एज अ लेंगे हम यहाँ पे और एक्सपोर्ट करेंगे इसको। इसके बाद सर्च का आइकन है, इसको भी हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे। तो ऐसे करके हमें सारे एक्सपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है।
और लास्ट में मेरे पास ये बच रहा है, हमने ये सारा तो यहाँ पे एक्सपोर्ट कर लिया। अब लास्ट में हमारे पास टेक्सचर है, तो आपको इसको टेक्सचर को ही सिलेक्ट करना है। ऐसे नहीं कि आप ऐसे करके सिलेक्ट करो तो इसमें आपके पास टेक्स्ट भी आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने टेक्स्ट ऐसे ही डाल रखा है। अब इसको आप एक्सपोर्ट करोगे और एज आप इसको P N G sorry S V G कर लेना और एक्सपोर्ट पे आप यहाँ पे क्लिक कर लोगे, राइट। या फिर आप क्या कर सकते हो, पी एन जी पे भी जाके एक्सपोर्ट इसको कर सकते हो। तो मैंने इसको पी एन जी में भी कर लिया। तो पी एन जी में इसके पास हमारे पास एम बी कम आ रही है, तो हम इस पी एन जी को यहाँ पे यूज़ करेंगे, ओके। और इसको मैं यहाँ पे यूज़ नहीं करने वाला। तो जहाँ भी आपने इसको डाउनलोड पे लगा रखा होगा वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपके पास डाउनलोड हो चुकी होगी। तो अब मूव करते हैं अपने Android Studio में और बना लेते हैं, क्रिएट कर लेते हैं एक project
Welcome to new era of Android app development और अब हम बनेंगे एंड्रॉयड के चैंपियन।
को। तो यहाँ पे मेरे पास है अपना Android Studio, तो मैंने इसको ओपन किया और सबसे पहले आपको क्या करना है, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। अब ये जो हमारे पास एम्प्टी व्यू है, ये एम्प्टी एक्टिविटी है जो हमारे पास, ये हमारे पास क्या होता है, कंपोज के लिए होता है। लेकिन आपको यहाँ पे क्या यूज़ करना है, एम्प्टी व्यू एक्टिविटी, ये हमारा एक्सएमएल के लिए होता है। तो ये प्रोजेक्ट जैसा कि आपको पता होगा एक्सएमएल में है, तो हम यहाँ पे ये सिलेक्ट करेंगे। फिर हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपने का जो भी एप्लीकेशन का नेम होगा वो हम यहाँ पे राइट करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, Blog App, ब्लॉग, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ ब्लॉग एंड स्पेस डाल के ऐप मैंने यहाँ पे डाल लिया, ठीक है। और लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करना है कॉटलिन, ठीक है। आपका पाथ जो होगा वो आप जो चाहे वो रख लेना। मिनिमम यहाँ पे जो आ रहा है मेरे पास मैं वही रहने दूंगा और ये भी आपको रिकमेंडेड वाले पे रहने देना है। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, नेक्स्ट फिनिश पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिनिश पे क्लिक करते हैं हमारे पास हमारा प्रोजेक्ट रेडी हो जाएगा। तो वेट कर लेते हैं, इसको रेडी होने देते हैं अच्छे से। तो हमारे पास अभी कुछ टिप आया था, तो आपके पास क्या टिप आया ये भी आप हमें कमेंट में बता सकते हो। और एक बार क्या करते हैं, बिल्ड को ओपन करके देख लेते हैं कि कोई एरर ना आ जाए हमारे पास। हमारा बिल्ड यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है और कोई किसी भी प्रकार का हमारे पास यहाँ पे एरर नहीं आया है। अब क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको हम जूम कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैंने इसको मिनिमाइज़ कर दिया, इसको मैं थोड़ा सा इधर कर लेता हूँ लेफ्ट साइड में और यहाँ पे चलते हैं अपने मेन एक्टिविटी पे और यहाँ पे लोडिंग हो रहा है। उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, न्यू पे जाते हैं और वेट कर लेते हैं, थोड़ा सा अभी टाइम ले रहा है हमारे पास क्योंकि यहाँ पे दो चीज़ हमारे पास आई नहीं है। तो, तो अब हमारा प्रोजेक्ट बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अब इसको हम यहाँ से कर लेते हैं डिलीट या फिर रहने देते हैं, अभी इसकी कोई ज़रूरत है नहीं, ओके। अब क्या करना है हमें, सबसे पहले जितने भी एसेट्स वगैरह है उनको हमें यहाँ पे सेट करना है। जो भी हमारे पास चीज़ें काम में आएगी उन चीज़ों को हमें यहाँ पे अरेंज करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, जितने भी इमेजेस वगैरह है उनको हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ एक्स, यहाँ पे रेस पे, रेस पे जाने के बाद आपको जाना है ड्रॉएबल पे और ड्रॉएबल पे देखो अभी यहाँ पे दो ही चीज़ें, इसके बाद हम जितने भी चीज़ यहाँ पे ऐड करेंगे वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। इस पे आपको करना है राइट क्लिक, उसके बाद आपको जाना है न्यू पे और यहाँ पे जाना है आपको इमेज एसेट की जगह वेक्टर एसेट्स पे। इस पर आप क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा option local file S V G P S D, तो आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे जो आइकन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है।
और यहाँ पे आप चल जाओ जहाँ पे भी आपके पास डाउनलोड पड़ी हुई है वो चीज़ें आप जो भी अभी आपने की है उनको यहाँ पे आपको क्या करना है, वहाँ के पाथ पे आपको चला जाना है। तो मेरे यहाँ पे डेस्कटॉप पे मैंने रख रखा है सब चीज़ें जो भी डाउनलोड की थी मैंने अभी, तो उसको हमने यहाँ पे जाके और इसको यहाँ पे अब हम ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास कंबाइंड शेप है, तो इसको मैंने ओके किया, तो ये हमारा सर्च का आइकन है, तो इसको हम नेम डाल देंगे सर्च, और इसके आपको जो भी साइज़ डालना हो वो आप डाल के इसको क्या करोगे, नेक्स्ट करोगे, और नेक्स्ट करने के बाद आपके पास ये आइकन हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम क्या करेंगे, सारे जितने भी आइकन है उनको हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो जितने भी एस वी जीज थे हमारे पास वो हमारे पास अब एक्स एम एल में आ चुके हैं। अब हमें क्या ऐड करना है, जितने भी हमारे इमेजेस हैं इनको हमें इसको ऐड करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तो आ गई हैं हमारे पास। अब हमारे पास जो तीन इमेजेस है इसको हम यहाँ पे डायरेक्ट चार इमेजेस जो है, तीन या चार इमेजेस, इनको हम डायरेक्ट क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। तो मैंने इसको किया कॉपी और इसको चलते हैं हम अपने Android Studio पे, और यहाँ पे जाने के बाद इसको हम डायरेक्ट क्या करेंगे, पेस्ट करेंगे। और यहाँ पे इनका नेम चेंज करना होगा बिकॉज ऑफ यहाँ पे नेम हमने चेंज नहीं किया था, तो शिफ्ट और एफ सिक्स दबाते हैं और आपको इसको जो भी इमेज नाम डालना हो यहाँ पे डाल देना। तो मैं यहाँ पे डालूंगा प्रोफाइल वन और इसको करते हैं हम रिफैक्टर, इसको हम वापस से एफ सिक्स करेंगे प्रोफाइल टू और इसको हम वापस से रिफैक्टर करेंगे प्रोफाइल थ्री। तो ये कुछ हमने नेम यहाँ पे चेंजेस कर लिए हैं और यहाँ पे कुछ एरर दिखा रहा है। तो हम एक बार क्या करते हैं, फाइल पे जाते हैं, बिल्ड पे जाते हैं, क्लीन प्रोजेक्ट करते हैं और क्लीन करने के बाद हम वापस से बिल्ड पे जाएंगे और बिल्ड पे जाने के बाद रीबिल्ड यहाँ पे हम इसको करते हैं। और अभी भी हमारे पास ये एरर गया नहीं है, तो इसको हम वापस से एफ सिक्स करते हैं और देख लेते हैं क्या दिक्कत है। प्रोफाइल टू है तो सब कुछ सही, और इसको हम कंटिन्यू करते हैं। I don't know यहाँ पे ये एरर क्यों आ रहा है जबकि हमने नेमिंग कन्वेंशन बिल्कुल सही किया है। अगर यूज़ करते समय कोई एरर आएगा तो हम इसको फिक्स कर लेंगे। ओके, तो इतना काम हो गया। अब हमें यहाँ पे ऐड करने हैं फॉन्ट्स को, तो हम यहाँ पे जाएंगे, रेस्ट पे क्लिक करेंगे और न्यू पे जाने के बाद आप चल जाओगे फोल्डर्स पे, और फोल्डर पे जाने के बाद आपको फॉन्ट फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। आपको इसको क्या करना है, फिनिश करना है, तो आपके पास एक फॉन्ट का नाम से फोल्डर आ जाएगा। आपको इसको न्यू पे जाना है और यहाँ पे आपको रिसोर्स फॉन्ट फाइल पे यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद आप क्या कर सकते हो, ओके यहाँ से हम कैंसिल करते हैं। अब इसमें हमें फॉन्ट्स को ऐड करना है, तो आप यहाँ पे जाओ सर्च पे, और सर्च पे जाने के बाद आप लिखो फॉन्ट, और फॉन्ट में इसको सेलेक्ट कर लो और यहाँ पे फॉन्ट पे जाने के बाद आपको ये एक ऑप्शन मिलेगा। ओके, आपको इस पर राइट क्लिक करना है और हल्का सा आप नीचे करोगे तो आपको मोर फॉन्ट्स का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहाँ पे वो जितने भी फॉन्ट्स हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक अवेलेबल हो जाएंगे जो भी आपके पीसी में अवेलेबल होगा। ओके, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो फॉन्ट्स आपको यूज़ करना है उसको यहाँ पे सर्च करना है। तो हमारे फॉन्ट का नेम क्या है हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमारे फॉन्ट का नेम जो है दो फॉन्ट हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। एक है हमारे पास लव या लाइक ए सिस्टर, तो हम सबसे पहले यहाँ पे सर्च करते हैं लव या लाइक अ सिस्टर, तो ये फॉन्ट हमारे को यहाँ पे मिल चुका है। हम इसको ओके करेंगे और ये हमारे पास एक फॉन्ट हमारे पास अवेलेबल हो चुका है। एक हमारे पास कौन सा है, मॉन्स्टर वाला है, तो इसको भी हम यहाँ पे राइट यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे, मोर पे जाएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे अपन मॉन्स मॉन्स्टर रैट। तो यही हमारे पास फॉर्म फॉन्ट है। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि यही वाला फॉन्ट है हमारे पास मॉन्स्टर रैट। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी ही कर लेता हूँ और यहाँ पे हम यहाँ पे आने के बाद इसको हम पेस्ट करते हैं, तो ये हमारे पास मिल चुका है ये वाला फॉन्ट भी, ठीक है। तो हम इसको ओके करेंगे और ये फॉन्ट भी हमारे पास अब अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो फॉन्ट्स मिल जाएंगे, एक होगा हमारे पास ये वाला और इसका नेम यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो एफ सिक्स क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम लिख लेते हैं मॉन्स्टर रैट और रिफैक्टर करते हैं, और एक हमारे पास मिल गया लव या सिस्टर लाइक। तो ये दो फॉन्ट्स हमारे पास आ चुके हैं और ये दोनों फॉन्ट हमारे पास एक जैसे दिख रहा है। एक बार मैं इसको डिलीट करता हूँ और वापस ऐड करते हैं यहाँ पे फॉन्ट फैमिली में जाने के बाद मोर पे, और यहाँ पे हम सर्च करते हैं मॉन्स्टर रैट और यहाँ पे ओके करते हैं और अब हमारे पास मॉन्स्टर रैट थिन हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। ओके, तो ये दो चीज़ हमारे पास आ चुकी है। अब देख लेते हैं और किसी चीज़ की हमारे पास अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसको भी हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो ये हमारे पास कलर्स हैं, काम आने वाली है, तो इन कलर को भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो सबसे पहला कलर है हमारे पास, इसको हम यहाँ से करते हैं कॉपी, और कॉपी करने के बाद चलते हैं वैल्यू पे, वैल्यू में जाने के बाद कलर्स पे, और यहाँ पे आप करोगे इसको कंट्रोल डी और यहाँ पे आप लिख लोगे इसका नेम रेड। रेड लिख लिया मैंने, और कलर कोड की जगह आप अब यहाँ पे अपना कलर कोड डाल दोगे तो हमारे पास रेड कलर आ गया। इसके बाद हम करते हैं कंट्रोल डी और एक हमारे पास कौन सा कलर है, ब्लू, तो हम यहाँ पे ब्लू कलर यहाँ पे डाल लेंगे और इसको हम यहाँ से कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर देना, ठीक है। अब इसके बाद हमारे पास एक और कलर है, आ, थोड़ा सा लाइट वाइट, तो हम यहाँ पे डाल देंगे और कंट्रोल डी करते हैं और यहाँ लिख देंगे हम लाइट अंडरस्कोर वाइट। तो इतना डालने के बाद मैं इसको करता हूँ यहाँ पे पेस्ट, ठीक है। प्योर वाइट जो होता है आपका F E F E F E F E ऐसा कुछ होता है, और ये हल्का सा हमारे पास लाइट वाइट है, ठीक है। आपको यहाँ पे आइकन दिख गया होगा। तो ये हमारे पास फॉन्ट्स भी हमारे पास आ चुके हैं और जो भी चीज़ें थी हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। तो टेक्सचर हमारे पास लास्ट बचा हुआ है। इसका क्या दिक्कत है कि हमारे पास उसमें तो आ नहीं रहा, तो हम इस टेक्सचर को पीएनजी एज आई हम ले लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास पीएनजी है, इसको हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। तो मैं एक बार जूम करता हूँ और देख लेंगे, अगर कोई इशू आता है तो हम यहाँ से इसको चेंज कर लेंगे। तो मैंने इसको किया कॉपी, कॉपी करने के बाद मैं चलता हूँ यहाँ पे ड्रॉएबल पे जाने के बाद यहाँ पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे रेक्टेंगल की जगह बैकग्राउंड डाल देता हूँ मैं इसको। तो मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड डाला और ये भी इमेज हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो इतना काम होने के बाद हम सब चीज़ों को यहाँ से करते हैं क्लीन। और देखो सबसे पहले हमें क्या बनाना है, स्प्लैश स्क्रीन हमारा बनाना है। तो स्प्लैश स्क्रीन, तो इसके लिए हम एक एक्टिविटी यहाँ पे क्रिएट करेंगे और एक्टिविटी क्रिएट करने के बाद हम क्या करेंगे, स्प्लैश स्क्रीन उसको हम यहाँ पे बना देंगे। तो यहाँ पे चलता हूँ मैं लेआउट पे, लेआउट पे जाने के बाद न्यू पे जाता हूँ और न्यू पे जाने के बाद मैं यहाँ पे जाऊँगा एक्टिविटी पे और एक्टिविटी पे जाने के बाद जाऊँगा मैं क्या, एम्प्टी, व्यू एक्टिविटी पे। तो इसको आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद इसको आपको लिखना है स्प्लैश एक्टिविटी। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ स्प्लैश एक्टिविटी और यहाँ पे हम करते हैं इसको क्रिएट। तो अब यहाँ पे कोई एरर आएगी नहीं हमारे पास और मैं इसको यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ और सबसे पहले डिज़ाइन कर लेते हैं अपने स्प्लैश एक्टिविटी को। तो सबसे पहले हमारे पास इसमें क्या आने वाला है, एक इमेज आने वाला है जो कि हमारा टेक्सचर होगा। तो वो टेक्सचर हमारे पास कहाँ पे है, यहाँ पे जा रखे हैं और ये बैकग्राउंड के नाम से जो है हमारा ये टेक्सचर है। तो ठीक है, ये हमारे पास क्या है, इमेज है पीएनजी। तो हम इसको यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक इमेज व्यू लेंगे और इमेज व्यू के अंदर हम सब कुछ यहाँ पे डालने वाले हैं। तो इमेज व्यू मैंने लिया और ये जो बैकग्राउंड वाला था इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, राइट। तो सिलेक्ट करने के बाद मैंने इसको यहाँ पे लगाया और इसको मैंने यहाँ पे लगाया और टॉप पे किया और यहाँ पे मैंने इसको कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा पीएनजी था, तो इसको मैं कर देता हूँ रैप कंटेंट और इसको भी मैं कर देता हूँ यहाँ से रैप कंटेंट, राइट। तो ये टेक्सचर हमारे पास कुछ अच्छा सा दिख नहीं रहा है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसका जो अल्फ़ा है उसको हम यहाँ पे कम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं अल्फ़ा और अल्फ़ा सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, इसको 0.1 कर देना है। 0.1 के तो आपके इसकी जो दिख रहा होगा कि आप ये कम हो चुका है, ओके। अब एक चीज़ और है, साइड में हमारे पास थोड़ा थोड़ा सा चीज़ आ रहा है, यानी कि वाइट स्पेस आ रहा है, इसको हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हम डालेंगे स्केल टाइप, स्केल टाइप और इसको हम यहाँ पे कर देंगे सेंटर क्रॉप। तो ये सेंटर क्रॉप किया मैंने, तो ये भी हमारे पास फिक्स हो चुका है, राइट, ओके। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, एक टेक्स्ट व्यू यहाँ पे चाहिए, एक टेक्स्ट व्यू हमें बॉटम में चाहिए। तो मैंने ऐड किया इसके अंदर एक टेक्स्ट व्यू और इस टेक्स्ट व्यू को हम यहाँ पे कंस्ट्रेंट कर लेंगे एज अ पेरेंट पे। तो मैंने इसको कंस्ट्रेंट किया left side, right side, top पे, ठीक है। और टॉप से दे देंगे इसको थोड़ा सा मार्जिन जो कि होगा हमारा, वहाँ पे हम चेक कर लेंगे। लेकिन फ़िलहाल हम एक और टेक्स्ट व्यू ऐड करते हैं जो कि हमारा बॉटम में होगा। तो इसको मैंने यहाँ पे कंस्ट्रेंट किया, राइट साइड कंस्ट्रेंट किया और बॉटम में कंस्ट्रेंट कर दिया। इतना करने के बाद अब हम चेक कर लेते हैं, यहाँ पे चलते हैं, अब देख लेते हैं कि कहाँ पे हमारा क्या है। तो मैंने कंट्रोल जेड किया, अब देखो ये हमारा सेंटर में है मे बी। तो हम स्प्लैश स्क्रीन पे चलते हैं और पेज, तो ये हमारा है। अब इसके बाद ये हमारा है, तो ये हमारे बिल्कुल शायद सेंटर में नहीं है, तो इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट करने वाले हैं। तो मैंने ये ओपन किया, अब यहाँ से इसकी दूरी है 160 और ये बार बार मेरा ये सिलेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे है इसकी 385, इसकी क्या है टॉप से मार्जिन है। तो मैं यहाँ पे इसको 385 ही करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इसकी मार्जिन को थ्री थ्री एटी फाइव। तो ये बिल्कुल नीचे आ गया, ज़्यादा नीचे आ गया। तो इसको क्या करते हैं हम थोड़ा सा ऊपर ही रखते हैं, यहाँ पे हम दे देते हैं, या फिर इसको हम सेंटर में ही कर लेते हैं। तो इसको हम सेंटर में कर लेते हैं सबसे बेस्ट। तो मैंने ये किया, नीचे से कंस्ट्रेंट किया इसको, तो ये हमारा सेंटर में आ चुका है। और अब क्या करते हैं, इसके अंदर हमें लिखना है ब्लॉग, तो हम लिख देंगे ब्लॉग और इस डॉट लगाना है हमें, तो एक हमने डॉट लगाया, राइट। अब क्या करना है हमें, इसको फॉन्ट को चेंज करना है, तो फॉन्ट पे चलते हैं और फॉन्ट पे हम सिलेक्ट कर लेंगे जो हमारा मॉन्स्टार वाला फॉन्ट था, इसको हमने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया, लेकिन थिन है तो एक और हम यहाँ पे ऐड करेंगे। मोर फॉन्ट में चलते हैं और यहाँ पे आपको मिल जाएगा मॉन्स्टार रेड और ये वाला आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐड करेंगे, ऐड फॉन्ट टू प्रोजेक्ट और यहाँ पे कर देंगे हम इसको ओके। तो ये हमारे पास मॉन्स्टर वाला फॉन्ट आ गया, तो हमने हमारे पास ये वाला फॉन्ट यूज़ भी हो चुका है, राइट। लेकिन यहाँ पे हमें ये वाला फॉन्ट यूज़ नहीं करना था, हमें यहाँ पे यूज़ करना था ये वाला, तो हमने यहाँ पे ये यूज़ किया। अब इसकी टेक्स्ट साइज़ को हम यहाँ से इंक्रीज़ कर लेंगे, राइट। तो हम यहाँ पे डालते हैं टेक्स्ट और टेक्स्ट साइज़ में जाने के बाद हम इसको कर देंगे आ, और थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है, देख लेते हैं वहाँ पे कितना है। तो यहाँ पे इसकी टेक्स्ट साइज़ जो है ये हमारे पास है यहाँ से सिक्सटी वन एस पी है, फिफ्टी एस पी इसकी हमारी टेक्स्ट साइज़ है। तो हम यहाँ पे चलते हैं और इसको कर लेते हैं हम फिफ्टी एस पी। तो ये हमारा आ चुका है ब्लॉग लिखा हुआ जैसा हमारे उसमें था, ओके। अब इसका टेक्स्ट का कलर हमें थोड़ा सा चेंज करना है जो कि होगा हमारा ब्लैक। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ब्लैक, तो यहाँ से मैंने ऐड कर दिया कलर ब्लैक, तो ये ब्लैक हमारे पास हो चुका है। अब एक और टेक्स्ट है, यहाँ पे लिखना है हमें डिज़ाइन बाय neat roots. तो हम इसको कर लेते हैं कॉपी, और कॉपी करने के बाद यहाँ पे जाने के बाद टेक्स्ट के अंदर हम डाल देंगे डिज़ाइन बाय neat roots. अब देखो यहाँ पे आपके वो थोड़ा सा एरर दिख रहा होगा, उसको भी हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। डिज़ाइन बाय के बाद यहाँ पे हमें लगाना सबसे पहले ब्लैक बैक स्लैश एन, तो इससे क्या हो जाएगा, ये नीचे आ जाएगा। और यहाँ पे neat roots के आगे कुछ एरर से दिखा रहा है, शायद वो ऑटोमेटिक हट जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, कलर कर देते हैं हम इसका ब्लैक, तो मैंने कलर ब्लैक कर दिया और इसका फॉन्ट को भी हम यहाँ पे चेंज कर देंगे फॉन्ट, और फॉन्ट फैमिली में हम यहाँ डालेंगे जो फॉन्ट हमारा ऊपर है। तो जैसा था हमारे पास वैसा का वैसा आ चुका है, लेकिन एक मिस्टेक अभी भी यहाँ पे है कि कुछ ना कुछ यहाँ पे ऐड किया हुआ है ऑटोमेटिक। देखो स्पेस आ रहा है जबकि ये हमारे पास इधर आना चाहिए। तो हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे डिज़ाइन बाय, तो ये जो है हमारा शायद फिक्स हो जाएगा ऑटोमेटिक। अभी के लिए हम इसको इग्नोर करते हैं और नीचे से हम इसको थोड़ा सा मार्जिन they देते हैं जो कि हमारा होगा थर्टी टू डी पी का, राइट। इतना हमारा काम होने के बाद हमारा स्प्लैश स्क्रीन डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करते हैं, इसको हम स्प्लैश स्क्रीन बनाने के लिए थोड़ा सा कोड करना पड़ता है, तो वो कोड हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ लिखेंगे हैंडलर, कैपिटल एच लिखना है आपको, हैंडलर, और यहाँ पे आपको लिखना है लूपर और गेट मेन लूपर, और इसके आगे आपको लगाना है डॉट पोस्ट डिले, और पोस्ट डिले के बाद आपको लगाना है करली ब्रेसेस, और इसके अंदर आपको लिखना है कि कौन से एक्टिविटी के आ, आप जाना चाहते हो स्प्लैश स्क्रीन के बाद। तो यहाँ पे हम डालेंगे स्टार्ट एक्टिविटी, और इसमें डाल देंगे हम इंटेंट, और इसके अंदर हम यहाँ पे डालेंगे दिस. यहाँ से आपको कहाँ पे जाना है, मेन एक्टिविटी, या फिर जिस भी एक्टिविटी पे आप जाना चाहोगे उस पे आप यहाँ पे लगा दोगे। तो यहाँ पे कॉलन कॉलन यानी कि स्कोप रेजोल्यूशन और क्लास डॉट जावा आपको लिखना है। और इसके बाद ये ब्रैकेट जो है इसके बाद आने के बाद आपको क्या करना है, आपका टाइम डालना है कि आप कितने सेकंड के लिए आप इसको होल्ड करना चाहते हो। तो हम यहाँ पे डालेंगे थ्री थाउजेंड यानी कि तीन सेकेंड, है ना। अगर आपको फाइव सेकेंड के लिए रोकना हो तो आप यहाँ पे फाइव थाउजेंड डालोगे, ओके। अब इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, जैसे ही एक्टिविटी स्टार्ट होके इस पे चली जाएगी हम इसको क्या करवा देंगे, फिनिश भी करवा देंगे। फिनिश हम क्यों करवाते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि वापस उस एक्टिविटी पे हम वापस जाए, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पे इस पर क्या कर देते हैं, इसको फिनिश करवा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिनिश करवा दिया। अब एक छोटा सा काम और करना है आपको, मैनिफेस्ट में जाने के बाद आप यहाँ पे जो एक्टिविटी को आप सबसे पहले ऑन करना चाहते हो उसमें आपको क्या लगाना होता है, इंटेंट फिल्टर लगाना होता है। तो मैंने इसको यहाँ से किया कट और इस वाले एक्टिविटी में हमें सबसे पहले चलाना है, तो मैंने इसको किया ओपन और ओपन करने के बाद इसके अंदर जाके मैंने क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया इसको। अब यहाँ पे मैं इसको क्या करूँगा, ट्रू कर दूंगा, जिससे क्या होगा, हमारा स्प्लैश स्क्रीन बन जाएगा, स्टार्टिंग की स्क्रीन बन जाएगी, ओके। तो अब इसको मैं रन करूँगा और फिर चेक कर लेंगे कि हमारे पास कोई एरर आती है या नहीं। तो ये हमारा अभी रन हो रहा है और हमारा एप्लीकेशन लॉन्च हो चुका है। अब ये देखो स्प्लैश स्क्रीन आया और इसके बाद हमारे पास ये दूसरे स्क्रीन पे चला गया। लेकिन अब देखो जैसे हम बैक करेंगे तो कोई इशू नहीं आनी चाहिए, लेकिन हमारे पास ये थोड़ा सा लैग कर रहा था। अब इसको हम वापस रन करेंगे और देखेंगे कोई इशू आए, आएगा या नहीं। तो जो फॉन्ट था वो फॉन्ट आ चुका है और तीन सेकंड बाद ये हमारे पास मेन स्क्रीन पे जा चुका है, राइट। तो इतना काम हमारे पास हो गया। अब इसको हम बैक करेंगे तो ये स्प्लैश स्क्रीन पे गया नहीं और डायरेक्ट हमारा इस एप्लीकेशन हो हो गया क्लोज। तो स्प्लैश स्क्रीन का काम हमारे पास हो चुका है और ये भी हमारे पास काम हो चुका है, राइट। अब क्या करना है, एक बार मैं क्या कर देता हूँ, इसको क्लीन और वो कर लेता हूँ, बिल्ड कर लेता हूँ वापस से, बिल्ड, और यहाँ पे हम कर लेंगे रीबिल्ड, राइट। इतना करना है अपने को। तो जो भी मतलब इशू वगैरह होगा ना वो ऑटोमेटिक हट जाएगा। तो स्प्लैश स्क्रीन का काम ख़त्म और इसका भी काम ख़त्म, इसका भी काम ख़त्म, राइट। तीन चीज़ें कर ली हमने। अब हमें क्या करना है, हमें हम अब हमें बनाना है सबसे पहले यहाँ पे जाके चेक कर लेते हैं अब क्या बनाना है हमें। सबसे पहले हमें बनाना है वेलकम स्क्रीन, ठीक है, जिसमें हमारे पास एक लोगो होगा और उसके बाद हमारे पास होगा कुछ ये, और उसके बाद दो बटन्स होंगे, उस पर हम पूछेंगे कि आपको Login करवाना है या रजिस्टर्ड करवाना है, राइट। तो हम चलते हैं और डिज़ाइन कर लेते हैं इस स्क्रीन को। तो यहाँ पे मैं गया और सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, अब Login स्क्रीन बनाएंगे। तो हम Login स्क्रीन के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक अलग से पैकेज बनाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद अब इसमें हम एक पैकेज बनाएंगे जो कि हमारा होगा एंड्रॉयड रिसोर्स, नहीं सॉरी, यहाँ पे हम जाएंगे और यहाँ पे हम बनाएंगे एक पैकेज और पैकेज में हम लिखेंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे रजिस्टर, और रजिस्टर लिखने के बाद मैं इसको यहाँ पे रजिस्टर लिखा और हमने एक पैकेज क्रिएट कर लिया। अब जो भी इसमें रजिस्टर रजिस्टर से रिलेटेड काम होगा हम इसमें यहाँ पे करवा लेंगे, जैसे Login और साइन अप। तो यहाँ पे हम एक क्रिएट करेंगे न्यू, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक न्यू पे जाने के बाद एक्टिविटी क्रिएट करेंगे जो कि हमारा होगा वेलकम एक्टिविटी. तो एम टी व्यू एक्टिविटी मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया और यहाँ पे हम लिख देंगे वेलकम एक्टिविटी, या फिर आप डाल सकते हो यहाँ पे स्टार्ट एक्टिविटी भी यहाँ पे आप डाल सकते हो। तो मैंने वेलकम एक्टिविटी डाला यहाँ पे और अब हम इसको यहाँ पे डिज़ाइन कर लेंगे, ठीक है। तो डिज़ाइन करने के लिए मैं एक बार क्या करता हूँ, स्प्लैश स्क्रीन वाले में एक्टिविटी में जाता हूँ यहाँ पे, और इस चीज़ को हम यहाँ पे यूज़ करना है तो हम यहाँ पे डायरेक्टली इसको यूज़ कर लेंगे। तो मैंने, मैं गया यहाँ पे लेआउट पे और लेआउट पे जाने के बाद मैं गया स्प्लैश एक्टिविटी पे और ये जो हमारे इमेज वाला चीज़ है इसको हम यहाँ से करेंगे कॉपी और इसको भी हम यहाँ से करेंगे कॉपी और कॉपी करने के बाद आपको जाना है आपके इस पे और यहाँ पे जाने के बाद इसको करना है आपको पेस्ट। तो ठीक है, ऐसा कैसा हमारे पास ये चीज़ आ चुकी है। अब क्या करना है, इसको हमें ऊपर करना है तो इसको मैंने यहाँ से हटा दिया और इसके नीचे एक और टेक्स्ट व्यू आएगा तो इस टेक्स्ट व्यू को मैंने यहाँ पे ऐड किया, इसके साथ इसको कंस्टेंट किया, इसको राइट साइड से कंस्टेंट किया और इसको मैंने टॉप से कंस्टेंट कर दिया है, राइट। अब इसके अंदर हमें कुछ लिखना है तो ये लिखना है हमें यहाँ पे, तो मैंने इसको किया कॉपी और यहाँ पे चलते हैं और इसको हम यहाँ पे करते हैं पेस्ट। तो इतना कर लिया हमने, share your story with us. तो विथ अस जो है वो न्यू लाइन में आएगा, तो हम यहाँ पे इसको करेंगे और यहाँ पे जो स्पेस है इसके आगे हम यहाँ पे कर देंगे बैक स्लैश एन, तो ये आ जाएगा विथ अस हमारे पास नीचे। लेकिन ये हमारे पास क्या है, सेंटर में है विथ अस। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक और प्रॉपर्टी डलेगी जो कि हमारे पास होगा टेक्स्ट से रिलेटेड, और इसका सबसे पहले कलर चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कलर होने वाला है ब्लैक, तो ब्लैक कर दिया मैंने एक तो। और यहाँ पे टेक्स्ट अलाइनमेंट के नाम से एक प्रॉपर्टी होती है, तो टेक्स्ट अलाइनमेंट, और यहाँ पे जाने के बाद आप क्या कर दोगे, इसको सेंटर कर दोगे। तो आपको इसे जैसे सेंटर करोगे तो ये हमारे पास सेंटर में आ चुका है, राइट। अब इसकी फ़ॉन्ट साइज़ को हम चेक कर लेते हैं। तो फ़ॉन्ट साइज़ जो इसकी है वो है हमारे पास थर्टी सेवन, तो हम यहाँ पे इसको क्या कर देंगे, थर्टी फोर कर देते हैं, मोर देन इनफ है। तो यहाँ पे हम करेंगे फ़ॉन्ट और यहाँ पे फ़ॉन्ट फैमिली में हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे, तो ये हमारे पास जैसा चाहिए था हमें वैसा ये बन चुका है, राइट। अब क्या करना है, जो ये हमारा लोगो है ये इससे कितना दूरी पे है वो चेक कर लेंगे सबसे पहले। तो ये जो लोगो है हमारा जिसके अंदर का टेक्स्ट है वो है 200 डीपी पे। तो सबसे पहले इस लोगो को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जाएंगे और यहाँ से डाल देंगे हम इसमें 200 डीपी। तो मैंने 200 डीपी डाल दिया, तो ये हमारे पास आ चुका है, लेकिन ये कम है शायद, शायद ये है 150 डीपी। तो इतना हमने यहाँ पे डाल लिया। अब क्या करना है, यहाँ पे दो बटन हमें बनाने हैं, एक होगा Login का और एक होगा रजिस्टर्ड का। तो हम यहाँ पे सबसे पहले ऐड करेंगे एक बटन। तो बटन हमने यहाँ पे ऐड कर लिया, इसको हम लेफ्ट से कंस्ट्रेंट कर देंगे, राइट से कंस्ट्रेंट कर देंगे, टॉप से कंस्ट्रेंट कर देंगे। अब टॉप से कंस्ट्रेंट करने के बाद हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा देना है मार्जिन। तो मार्जिन हम चेक कर लेते हैं कि इसके और इसके बीच का मार्जिन कितना है। तो ये जो है हमारा Login का शेप, तो इसको हमने सेलेक्ट किया और इसको हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, तो ये इसके और इसके बीच की दूरी हमारे पास है थर्टी वन की। तो हम यहाँ पे जाने के बाद ऊपर से 31 की जो है इसको हम मार्जिन दे देंगे। तो ये 31 नीचे आ चुका है। अब क्या करना है हमें, इसका एक तो स्ट्रोक डालना है इसमें और इसके जो बैकग्राउंड है उसको हमें ट्रांसपेरेंट करना है। तो हम यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हम चलते हैं स्प्लिट में और स्प्लिट में जाने के हम बाद हम खुद से कोड करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें डालना है इसका बैकग्राउंड टिंट। तो बैकग्राउंड टिंट को हमें यहाँ पे क्या करना है, ट्रांसपेरेंट करना है। तो आप एंड्रॉयड लिखो और यहाँ लिख दो ट्रांसपेरेंट। तो ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसके बाद इसका टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम टेक्स्ट कलर और वो कर देंगे हम यहाँ से ब्लैक। तो यहाँ से हमने इसको कर दिया ब्लैक। और इसके बाद फॉन्ट फैमिली डालनी है इसमें, तो फॉन्ट फैमिली हमने यहाँ पे डाल दिया। तो फॉन्ट फैमिली में हम डालेंगे जो फॉन्ट हमारा है, ठीक है। इसके बाद हम टेक्स्ट साइज़ डालना है, तो टेक्स्ट साइज़ हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि कितना है। तो टेक्स्ट साइज़ चेक करने के लिए हम चलते हैं फिर से अपने क्रोम पे और इस टेक्स्ट को हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो जो Login वाला टेक्स्ट है हमारा, तो Login का जो टेक्स्ट है इसकी टेक्स्ट साइज़ हमारे पास कितनी दे रखी है, ट्वेंटी एस पी। तो हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे, ट्वेंटी एस पी हम इसका टेक्स्ट साइज हमने यहाँ पे कर दिया। अब क्या देना है, इसके चारों साइड बॉर्डर देना है। तो यहाँ पे हम डालेंगे स्ट्रोक एस टी आर ओ। तो स्ट्रोक आपके पास यहाँ पे अगर नहीं मिल रहा हो तो आपको क्या करना है, इसको सबसे पहले यहाँ से डिलीट करो और डिस्प्ले पे जा, डिज़ाइन पे चेंज करने के बाद अब यहाँ पे आप डालो स्ट्रोक। तो यहाँ मैंने डाला स्ट्रोक, तो यहाँ पे आ गए मेरे पास स्ट्रोक कलर और विड्थ। तो कलर हम यहाँ से डालने वाले हैं रेड, तो हमने यहाँ से रेड कलर डाल दिया। अभी दिख नहीं रहा है इसका स्ट्रोक, आप देखना। और जैसे मैं यहाँ पे विड्थ डालूंगा, विड्थ कितनी डालनी है इसकी, टू डी पी। तो टू डी पी डालते हैं हमारे पास वैसा का वैसा ये चीज़ आ चुकी है। अब यहाँ पे क्या करना है, इसके जो कॉर्नर्स है इसको हमें ऐसे नहीं रखना है, इसको थोड़ा सा क्या है एक्सपेंड करना है। तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे कॉर्नर। तो यहाँ पे मैंने सर्च किया कॉर्नर और कॉर्नर पे हमें कितना डालना है वो हम यहाँ पे जाके चेक करेंगे पहले। तो इसका जो कॉर्नर है वो कितना है वो हम चेक कर लेते हैं। तो रेक्टेंगल को हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे और इसका कॉर्नर है हमारे पास एट डी पी। तो यहाँ से हम जाने के बाद यहाँ पे डाल देंगे एट डी पी। तो एट डी पी डाला तो हमारा वैसा का वैसा हो चुका है। लेकिन अब क्या है, थोड़ा सा क्या करना है, इसके साइज़ को हमें इंक्रीज़ करना है, इस बटन के साइज़ को, बिकॉज ये यहाँ पे छोटा साइज़ हमारे पास बटन है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम चलेंगे वापस से अपने फिग्मा डिज़ाइन पे और इसकी साइज़ हम देख लेते हैं। तो इसकी साइज़ है हमारे पास टू सेवेंटी बाई सिक्सटीन। तो यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट करते हैं और इसको कट करते हैं और विड्थ को हम डाल देंगे यहाँ से टू सेवेंटी डी पी और यहाँ पे हम डाल देंगे इसको सिक्सटी डी पी। तो ये जैसा हमारे पास बटन था वहाँ पे वैसा का बट, वैसा बटन हमारे पास आ चुका है। अब इस बटन का नेम हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, तो इस बटन का नाम हमारे पास रहेगा Login अंडरस्कोर या फिर कैपिटल बी Login बटन हम इसका नाम रखने वाले हैं, राइट। तो हम यहाँ पे Login बटन के नाम से इसको रिफैक्टर किया और इसके अंदर का जो टेक्स्ट होगा उसको भी हम यहाँ पे लिखेंगे Login. तो Login लिख दिया हमने, तो Login का हमारे पास ये चीज़ आ चुका है। अब क्या करना है, एक और बटन हमें चाहिए यहाँ पे और उससे पहले हमें एक टेक्स्ट व्यू चाहिए। तो हम यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू लेंगे और टेक्स्ट व्यू को हम करेंगे कंस्टेंट। तो मैंने कंस्टेंट किया इसको लेफ्ट और राइट से और टॉप से।
अब क्या करना है, हमें यहाँ पे जाना है और अब चेक करना है कि इसके और इसके बीच की दूरी कितनी है। तो ये ग्रुप है हमारे पास, इसमें न्यू है हमारे पास, तो इसको और इसको हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो इससे पता चल जाएगा कि हमारे पास इसकी और इस रेक्टेंगल के बीच की दूरी कितनी है, राइट। तो हमने इसको सिलेक्ट, एक चीज़ को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और दूसरे चीज़ पे जाके हम होवर करेंगे तो हमारे पास वो चीज़ पता चल जाएगी। तो इसकी और इसकी हमारे पास दूरी कितनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक थर्टी फोर की हमारे पास वो है, और इससे इसकी कितनी है, सिक्सटीन की है। तो हम यहाँ पे करेंगे Android Studio पे चलते हैं और यहाँ से यहाँ तक कि हम इसकी दूरी दे देते हैं थर्टी सिक्स या फिर थर्टी टू। तो हम यहाँ पे थर्टी सिक्स ही देंगे क्योंकि जितना है उतना डाल देते हैं हम यहाँ पे। और इसके बाद एक और बटन आएगा, तो इस बटन को भी हम यहाँ पे इसको ना लेके हम क्या करते हैं, इस बटन को करते हैं हम यहाँ से कॉपी और यहाँ पे आने के बाद इसको कर देते हैं हम यहाँ पे पेस्ट, और ये बटन इसके नीचे आएगा तो मैंने इस बटन को इसके नीचे डाल दिया और इसका कंस्टेंट को हम यहाँ से तोड़ देते हैं और इसके कंस्टेंट को हम यहाँ से कंस्टेंट कर देंगे इसके जस्ट नीचे, राइट। अब इसके लेफ्ट के कंस्टेंट को हम इधर से कंस्टेंट कर देंगे और इसके राइट के कंस्टेंट को हम इधर से कंस्टेंट कर देंगे। तो ये हमारे बीच में सेंटर पे आ गया। अब क्या करना है, इसमें हमें कलर डालना है ब्लू, तो हम सबसे पहले ब्लू कलर डाल देंगे, राइट। अब ये बटन टू है हमारे पास, राइट। तो हम इसको क्या करेंगे, Login की जगह हम यहाँ पे कर देंगे रजिस्टर्ड बटन। तो ये हमारे पास आ जाएगा रजिस्टर बटन। तो इतना हमें करना था और हमने इसको रिफैक्टर कर लिया। अब इसके बाद इसकी हमें थोड़ी सी मार्जिन देनी है जो कि हमारे पास कितनी है, यहाँ से यहाँ पे सिक्सटीन, तो हम यहाँ पे सिक्सटीन का मार्जिन डाल देंगे। तो ये सिक्सटीन का हमने इससे मार्जिन डाल दिया, राइट। अब इसमें हमें क्या करना है, रजिस्टर लिखना है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे रजिस्टर। तो इतना काम हो गया हमारा और ये हमारा जो वेलकम स्क्रीन था वो हमारे पास रेडी हो चुका है। और यहाँ पे हमें लिखना है न्यू हेयर, तो यहाँ पे हम डाल देते हैं न्यू हेयर। तो इतना डाल दिया और इसके बाद इसका फॉन्ट भी चेंज कर देते हैं हम यहाँ पे। तो मैंने डाला फॉन्ट और फॉन्ट फैमिली में हम सेलेक्ट कर लेंगे ये वाला फॉन्ट, ठीक है। इसके टेक्स्ट साइज़ को भी हम देख लेते हैं कि कितना टेक्स्ट साइज़ है। तो इसका टेक्स्ट साइज़ है हमारे पास सेम जितना इसका है शायद उतना इसका भी होगा। तो इसका ट्वेंटी है, तो हम ट्वेंटी ही करने वाले हैं यहाँ पे। और तो यहाँ चलते हैं और यहाँ पे सर्च करते हैं हम टेक्स्ट, और टेक्स्ट साइज़ को हम कर देंगे यहाँ पे ट्वेंटी एस पी, ओके। और इसको नहीं करना था हमें, इसका हमें चेक करना था। तो इसका हमारे पास टेक्स्ट साइज है सेवेंटी ओ फोर्टीन एस पी है, तो यानी कि बाय डिफ़ॉल्ट जो आता है वही टेक्स्ट साइज इसका होने वाला है, ओके। और यहाँ पे एक लास्ट में आएगा एक क्वेश्चन मार्क, तो हमने एंटर किया और ये बिल्कुल वैसा का वैसा हमारे पास रेडी है। अब लास्ट में हमारे पास एक है डिज़ाइन बाय neat roots, ये हमें यहाँ पे चाहिए, तो ये भी हम यहाँ से इस स्प्लैश स्क्रीन से ले लेते हैं। तो मैंने इसको किया कॉपी और कॉपी करने के बाद यहाँ जाने के बाद मैंने इसमें आके कर दिया इसको पेस्ट। तो यहाँ पे हमारे पास बिल्कुल वैसा का वैसा आ चुका है। अब देखो इसके और इसके बीच में थोड़ा सा क्या है, डिस्टेंस है। तो यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितना है, वन सेवेंटी फोर का। तो हम इसको क्या करते हैं, इसको पहले तो एक तो थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा हमें, तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। वन फिफ्टी की जगह वन हंड्रेड डाल देते हैं इसके अंदर का मार्जिन। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं वन हंड्रेड और इसको हम कर देंगे यहाँ से 150 है तो इसको भी हम 100 कर देते हैं, राइट। तो मोर देन इनफ है ये। अब बिल्कुल अच्छा लग रहा है हमारे पास, जैसा है यहाँ पे वैसा का वैसा हमारे पास ये भी लग रहा है। अब क्या करना है हमें, Login या रजिस्टर्ड दोनों पे अगर किसी पे भी अगर क्लिक होता है तो हमें यहाँ पे क्या करना है कि हमें साइन अप या रजिस्ट्रेशन की स्क्रीन बनानी है एक, बनानी है एक, और उसमें क्या करना है हमें कुछ फील्ड्स को हमें ऐड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पे भी क्लिक करेगा तो भी इस स्क्रीन पे आएगा और इस पे क्लिक करेगा तो भी वो इस स्क्रीन पे आएगा। लेकिन डिफरेंस यहाँ पे क्या होने वाला है कि जब वो Login पे क्लिक करेगा तो क्या होगा, ये इसको Login वाली फील्ड दिखेगी, राइट। और जब वो रजिस्टर्ड पे क्लिक करेगा तो उसको रजिस्टर्ड वाली फील्ड्स दिखेगी। और यहाँ पे देखना जब Login पे वो क्लिक करता है तो ये दो चीज़ें क्या हो रखी है, यहाँ पे डिसेबल कर रखी है। और जैसे अब वो अब रजिस्टर्ड वाले पे क्लिक कर रखा है तो यहाँ पे Login वाली चीज़ यहाँ पे क्या है, डिसेबल हो रखी है, राइट। और ये कुछ फील्ड्स इसमें एक्स्ट्रा आ जाती है। तो ये चीज़ हम यहाँ पे करेंगे। तो चलिए इसके लिए भी हम क्या करते हैं, एक एक्टिविटी बनाते हैं और एक्टिविटी बनाने के बाद इन फील्ड्स को हम यहाँ पे ओपन करवा लेते हैं। तो हम यहाँ पे चले, मिनिमाइज़ किया हमने, और इतना होने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक, एक इसका टेक्स्ट का कलर, कलर चेंज कर रहना करना हमारा बच गया। तो एक बार डालते टेक्स्ट, और टेक्स्ट कलर में हम यहाँ पे डाल देंगे ब्लैक थोड़ा सा, तो ये ब्लैक हमारे पास हो चुका है, राइट। अब एक और हम यहाँ पे लेआउट क्रिएट करते हैं, न्यू पे जाते हैं और एक्टिविटी पे जाते हैं और एम्प्टी व्यू एक्टिविटी पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम लिखेंगे जो हमारे एक्टिविटी का नेम है। तो यहाँ पे हमारे पास है registration and sign in activity, right. तो हम इसको मिनिमाइज़ करते हैं और यहाँ पे हम डाल देंगे sign in and registration activity और इसको हम यहाँ पे कर देंगे टू को एम्प्टी और यहाँ पे हमारे पास एक्टिविटी बन के आ चुकी है। तो इसको हम यहाँ से हटाते हैं। स्प्लैश स्क्रीन का बिल्कुल काम ख़त्म हो चुका है। अब अगर इस पे से कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पे इसको यूज़ कर लेंगे, राइट। तो अब क्या करना है हमें, इसको हमें डिज़ाइन करना है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले एक तो ये काम आएगा हमारे पास और एक ये काम आएगा। तो इन दोनों चीज़ को हमने यहाँ पे कॉपी किया और यहाँ पे जाके बाद पेस्ट कर दिया हमने, राइट। तो ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब करना क्या है, एक इसको भी कॉपी करना है, तो इसको मैंने कॉपी किया और इसको भी मैंने यहाँ पे आने के बाद कर दिया पेस्ट। तो सबसे पहले हमारा ब्लॉग वाला हो गया, इसके बाद हमारे पास ये वाली एक्टिविटी यहाँ पे आ चुकी है, राइट। इसको हमें हंड्रेड का देना है या हंड्रेड का इसमें हमें शायद नहीं देना है, तो हम इसको इसके साथ कंस्ट्रेंट कर लेते हैं और इसका जो लेफ़्ट साइड है इसको हम यहाँ से पहले कंस्ट्रेंट को तोड़ते हैं और इसको भी फ़िलहाल के लिए तोड़ देते हैं और यहाँ से पहले इसको कंस्ट्रेंट करेंगे और इसको थोड़ा सा इधर लेके और इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट कर देंगे। तो ये हमारे सेंटर में आ चुका है और इसको हम यहाँ से 50 पे ले जाएंगे तो ये भी हमारा सेंटर में आ चुका है। तो इतना करने के बाद अब हमें क्या करना है, एक तो इसके अंदर भी टेक्सचर डालना है। तो टेक्सचर डालने के लिए हम इसके ऊपर डालेंगे सबसे पहले एक इमेज व्यू। तो एक इमेज व्यू हमने डाला और इसके अंदर हम टेक्सचर डाल देंगे और टेक्स्ट ओवर डालने के लिए हम एक काम करेंगे, वापस से हम ये इमेज व्यू को हमने कॉपी किया और यहाँ पे आने के बाद कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर हमने इसको पेस्ट कर दिया। तो टेक्सचर आ चुका है हमारे पास। अब क्या करना है, एक फील्ड बनाना है जिसमें हम एंटर करवाएंगे अपना ईमेल एंड पासवर्ड, और एक फील्ड बनाना है हमें जिसमें हम एंटर करवाएंगे अपना यूज़र पासवर्ड या यूज़र नेम। ओके, तो हम यहाँ पे चलते हैं टेक्स्ट पे, और टेक्स्ट पे जाने के बाद आपको क्या करवाना है, सबसे पहले देख लेते हैं। हमें सबसे पहले एंटर करवाना है यहाँ पे ईमेल। तो यहाँ पे हम ईमेल टाइप का क्या लेंगे, एक एडिट टेक्स्ट व्यू लेंगे। तो यहाँ पे हम ऐड करते हैं, ईमेल वाला है हमारे पास ये वाला, तो हम इस ईमेल वाले को हम यहाँ पे ऐड किया, राइट। इसको हम यहाँ से कंस्टेंट करेंगे और यहाँ से कंस्टेंट कर देंगे और इसको हमने यहाँ से टॉप से कंस्टेंट कर दिया। अब एक हमारे पास क्या है, पासवर्ड है, तो हम यहाँ पे पासवर्ड वाले को भी यहाँ पे कंस्टेंट कर देंगे। तो मैंने इसको भी कंस्टेंट किया टॉप से, राइट। तो इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हमें Login और ये वाला बटन तो हम इसी को ले लेंगे और यहाँ पे हमारा ये काम हो जाएगा, राइट। लेकिन अभी इसमें हमें क्या करना है, इसके चारों चारों तरफ हमें बॉर्डर देनी है और इसके अंदर हमें टेक्स्ट लिखना है, राइट। इतना सा काम करना है तो हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले हमें हिंट डालना पड़ेगा, तो हिंट सर्च करते हैं और हिंट में हम डाल देंगे यहाँ पे एंटर योर ईमेल। इतना अच्छा डालना था हमें, तो ये चीज़ आ चुकी है हमारे पास। और इसमें भी हमें डालना है, तो यहाँ पे डालेंगे एंटर योर पासवर्ड, तो हमने इतना यहाँ पे भी डाल दिया। अब क्या करना है, दोनों के टेक्स्ट के कलर को हमें चेंज करना है। हिंट का तो चलो फिर भी वो रहेगा, लेकिन हाँ चेंज हो रहा है यहाँ पे, तो हम ये इसको भी चेंज करेंगे। तो हिंट कलर जो है हमारे पास यहाँ पे हम कर लेंगे इसको ब्लैक। तो ये हमने ब्लैक किया तो ये ब्लैक हो चुका है, और इसको भी हम यहाँ पे करेंगे ब्लैक। तो यहाँ पे हमने इसको कलर ब्लैक कर दिया। अब दोनों के अंदर हमें क्या डालनी है, ग्रेविटी डालनी है। तो हम यहाँ पे डालेंगे सबसे पहले, और जो इसका मेन टेक्स्ट है ना इसको हम यहाँ से कर लेंगे रिमूव। तो मेन टेक्स्ट तो अभी दिख नहीं रहा है, तो चलो पहले ग्रेविटी डाल देते हैं। तो ग्रेविटी डाला हमने, क्योंकि इसके टेक्स्ट को हमें सेंटर में करना है, तो हम यहाँ पे डालेंगे ग्रेविटी सेंटर। तो ये हमारा टेक्स्ट जिसका सेंटर में आ चुका है, राइट। अब यहाँ पे हमें क्या डालना है, इसमें डालना है हमें स्ट्रोक। तो स्ट्रोक हमने सर्च किया तो स्ट्रोक जैसा हमारे पास यहाँ पे कुछ आ नहीं रहा है। तो स्ट्रोक के लिए हम क्या करेंगे, एक कस्टम शेप बनाएंगे और यहाँ पे इसके अंदर हम बैकग्राउंड डाल देंगे। तो मैं ड्रॉएबल पे जाने के बाद, न्यू पे जाने के बाद एक यहाँ पे ड्रॉएबल रिसोर्स फाइल यहाँ पे सिलेक्ट करा मैंने यहाँ पे, और इसको मैं डालूंगा यहाँ पे शेप, क्योंकि ये हमारा शेप होने वाला है। और यहाँ पे हम डालेंगे एडिट टेक्स्ट शेप। तो यहाँ पे मैंने एडिट टेक्स्ट शेप डाल दिया यहाँ पे, ठीक है। और, और आप भी ऐसे नाम डाल देना और इसके बाद एंटर करना आप, तो आपके पास एक ऐसा कोई फाइल खुल के आ जाएगी। तो आप इसको इसमें क्या करना है, आपको सबसे पहले एक कलर लेना है। तो कलर हमारे पास कुछ है नहीं, तो हम यहाँ पे सिर्फ नॉर्मली क्या डालेंगे, स्ट्रोक बनाना है हमें। तो यहाँ पे डालेंगे हम स्ट्रोक, और स्ट्रोक की हम यहाँ पे कलर ले लेंगे जो कि हमारे होने वाला है सबसे पहले रेड।
और उसके बाद हमारे पास विड्थ लेनी है इसकी, तो इसकी जो विड्थ होने वाली है टू डी पी होने वाली है। तो मैंने इसको यहाँ से क्लोज़ कर लिया। अब इसकी क्या होगी, एक रेडियस भी आने वाली है, तो यहाँ पे हम कर लेंगे कॉर्नर्स और कॉर्नर्स में रेडियस डाल देंगे हम यहाँ पे सेम से एट डी पी, राइट। तो इसको मैंने यहाँ पे क्लोज़ किया। तो ये हमारे पास क्या, क्या था, एडिट टेक्स्ट रेड रेड था। तो मैंने यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे और इसको मैंने क्या कर दिया, इसके अंदर सर्च करेंगे हम बैकग्राउंड और बैकग्राउंड के अंदर जाने के बाद डाल देंगे हम यहाँ पे एडिट टेक्स्ट शेप। तो ये हमारे पास रेड कलर का हमारे पास ये आ चुका है, लेकिन हमें ऐसा नहीं चाहिए था, ये थोड़ा सा बड़ा चाहिए था, इसको हम यहाँ पे कर लेंगे। तो यहाँ पे और यहाँ पे भी हमें ये चीज़ चाहिए, तो हम यहाँ पे भी डाल लेते हैं सबसे पहले शेप। तो यहाँ पे मैंने डाल लिया शेप। अब दोनों को सिलेक्ट करते हैं और दोनों की हाइट और वेट को हम यहाँ पे यहाँ पे डालने वाले हैं। तो इसकी हाइट तो इसकी हाइट और वेट हम यहाँ पे डालेंगे। तो इसकी हाइट और वेट भी हमारे हिसाब से सेम ही है। तो मैंने इसको एक को सिलेक्ट किया, यहाँ पे वही है टू सेवेंटी बाई, जैसे आपका ईमेल का मिल गया तो ईमेल में टू सेवेंटी बाई सिक्सटी है, तो यही हम यहाँ पे भी डालने वाले हैं, राइट। तो हम यहाँ पे दोनों को सिलेक्ट कर रखे हैं और यहाँ पे डाल देंगे टू सेवेंटी, तो इसकी विड्थ हो गई और हाइट हो गई इसकी सिक्सटी डी पी, तो इसकी हाइट हो गई दोनों की सिक्सटी डी पी। तो ये हमारे पास ऐसा कुछ आ चुका है, राइट। अब क्या करना है हमें, इसकी मार्जिन चेक करनी है। तो इसके और इसकी मार्जिन हमारे पास कितनी दे रखी है, इसके और इसके बीच की मार्जिन है सिक्सटीन। तो हम यहाँ से डाल देंगे, इसको हम यहाँ से करते हैं एक को सिलेक्ट और इसको हम यहाँ से दे देंगे सिक्सटीन का मार्जिन और इसको भी हम यहाँ से दे देंगे सिक्सटीन का मार्जिन। तो शायद ये इतना ही है, एक बार हम चेक कर लेते हैं, लेकिन ओके इसका हमारे साथ ज़्यादा है। तो हम क्या करेंगे, हमने इस वाले को सिलेक्ट किया और इसके बाद हम यहाँ पे इसके साथ हम देखेंगे कि इसकी कितनी दूरी है, वन सेवेंटी कुछ की है, तो हम डेढ़ सौ का देने वाले हैं हम इसको, तो one one five zero D P हमने इसको यहाँ पे ये दे दिया, राइट। अब इसको हम थोड़ा सा ऊपर करने वाले हैं, तो हंड्रेड की जगह इसको हम कर देंगे यहाँ से फिफ्टी, तो ये फिफ्टी हो चुका है और ये ज़्यादा दे दिया हमने वन फिफ्टी, तो यहाँ पे हम वन हंड्रेड ही दे देंगे, मोर देन इनफ रहेगा, ओके। क्योंकि ये जो थोड़ा सा डिज़ाइन है ना, इसका हमने साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा ले रखा है, इस चक्कर में थोड़ा सा मार्जिन वगैरह का दिक्कत आ रहा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हम थोड़ा सा समझ समझ के इसको कर लेंगे। अब हमें यहाँ पे क्या चाहिए, दो बटन चाहिए जो कि होगा फिल बटन होगा हमारे पास, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सबसे पहले इन दोनों बटन को कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे चलते हैं और इन दोनों बटन को मैंने सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया, ठीक है। इसको मैंने किया कॉपी और यहाँ पे जाने के बाद इसके जा, इसके बाद मैं यहाँ पे क्या कर दूँगा, इसको पेस्ट कर दूँगा, राइट। तो ये मेरे पास बटन आ चुके हैं और मैंने इसको क्या किया, रिफ्रेश किया, तो ऐसा कुछ आ रहा है हमारे पास। अब Login बटन चाहिए सबसे पहले, तो Login बटन को हम लगाएंगे जस्ट इसके नीचे, तो ये बटन हमारे पास आ चुका है, राइट। इसके बाद हमारे पास टेक्स्ट व्यू है, तो एक टेक्स्ट व्यू को भी लगाएंगे हम जस्ट इसके नीचे, तो ये भी हमारे पास आ जाएगा। तो मैंने इसके नीचे इसको लगा लिया। अब देखो, अब ये रजिस्टर्ड बटन है, इसको हम लगाएंगे जस्ट इसके नीचे, तो ये भी हमारे पास ऐसे आ जाएगा। अब क्या करते हैं, इमेज व्यू है हमारा, उसके बाद हमारे पास ये है ब्लॉग वाला बटन और ये जो रजिस्टर्ड वाला बटन है, पहले इसका कंस्ट्रेंट हटा ही लेते हैं, हम एक काम करते हैं तो कोई दिक्कत आएगी नहीं। ये जो हमारे पास लेआउट हमारा ख़राब हो गया इसके वजह से हुआ है, तो इसको भी मैंने यहाँ से हटा लिया, यहाँ से भी हटा लिया और यहाँ से भी मैंने इसको रिमूव कर लिया। अब इसको भी मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ तो ये जैसा था पहले वैसा का वैसा ये हो जाएगा। तो मैंने रिमूव किया, तो ये तीन बटन हमने यहाँ पे ऐड किए थे और ये ब्लॉग हमारा यहीं पे था। इसके बाद हमारा एडिट टेक्स्ट था जो कि हमारा कंस्टेंट इसका हट चुका है, इसके साथ होना चाहिए, लेकिन ये हट के कहीं और जा चुका। तो मैंने इसका कंस्टेंट यहाँ से तोड़ा, यहाँ से भी तोड़ा और टॉप से तोड़ने की ज़रूरत है नहीं, इसको भी मैंने इसको ठीक है। अब ये जो है हमारा, इसका भी हम कंस्टेंट यहाँ पे लेफ़्ट से एंड राइट से इसको तोड़ देंगे, राइट। और इसके बाद ये हो गया हमारा फर्स्ट, इसके बाद ये है तो इसको हम यहाँ पे नीचे लेते हैं, तो इसका हम कंस्टेंट यहाँ से तोड़ते हैं और ये जो टेक्स्ट व्यू है ये आएगा जस्ट इसके नीचे और ये ऊपर जाना चाहिए लेकिन जा नहीं रहा है, क्यों नहीं जा रहा है? तो ये हमारा कुछ इस टाइप से है। अब इसको एक बार और कंस्टेंट कर लेते हैं, I don't know क्या इशू आया था, तो कंस्टेंट कर लेते हैं इसको। जैसे मैंने कंस्टेंट किया तो ये नीचे आ चुका है हमारे पास, यानी कि इसमें कोई ना कोई आईडी की इशू है। तो मैं यहाँ पे जाने के बाद आईडीज़ में जो चेंजेस हैं वो हम यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले हमारा इमेज व्यू है, इमेज व्यू के बाद हमारा टेक्स्ट व्यू है, उस टेक्स्ट की व्यू के बाद हमारे पास ये वाला टेक्स्ट व्यू होने वाला है। तो हम इसकी आईडी को यहाँ से करते हैं फ़िलहाल के लिए रिमूव। ओके, इसको मैंने यहाँ से डी कंस्टेंट किया, इसको भी डी कंस्टेंट किया और इसको भी डी कंस्टेंट कर दिया मैंने, ठीक है। ये ऊपर आएगा हमारे पास, तो इसको मैंने यहाँ से कंस्टेंट किया और यहाँ से कंस्टेंट करते ये ऐसा कुछ हमारे पास हो रहा है। तो इसकी भी आईडी को हम यहाँ से क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे। अब इसको करते हैं कंस्टेंट, तो अब ये दिक्कत आनी नीचे, लेकिन फिर भी आ रहा है। तो आर दबा के मैंने रिफ्रेश किया और एक काम करते हैं, इसको क्लीन करते हैं एक बार प्रोजेक्ट को। बिल्ड को हमने यहाँ पे क्लीन किया और यहाँ पे हमने इसको बिल्ड में जाने के बाद वापस से इसको क्या करेंगे, हम रीबिल्ड करेंगे। तो मे बी अब ये दिक्कत हमारे पास ना आए। तो रीबिल्ड हमारा प्रोजेक्ट हो रहा है, रीबिल्ड कंप्लीट हो चुका है। अब इसको हम यहाँ से कंस्टेंट करते हैं तो अब ये हमारे पास एरर नहीं आ रहा है। ऑलमोस्ट ये एरर मतलब हमारे पास जा चुकी है, जो एरर पहले हमारे पास ये आ रहा था, ठीक है। तो अब इसको हम यहाँ पे, इसका बायस को हम यहाँ पे कर देते हैं रिमूव, जिससे ये हमारे पास सेंटर में आ जाए। इसके बाद इसकी मार्जिन होगी टॉप से, मार्जिन टॉप एट डी पी, तो मैंने एट डी पी डाल दिया। इसके बाद हमारे पास एंटर योर पासवर्ड है, तो इसके बाद इसको हम यहाँ से कंस्टेंट करेंगे। तो ये इसके साथ हमारा कंस्टेंट जो होगा और इसका जो मार्जिन होगा वो होगा हंड्रेड का। तो मार्जिन डाला मैंने टॉप और हंड्रेड डी पी यहाँ पे मैंने डाल दिया, राइट। अब क्या करना है हमें, इस वाले बटन को सिलेक्ट करना है या फिर पहले इसको हमें सेलेक्ट करना है और इस एडिट टेक्स्ट को हमें इसके जस्ट नीचे आके कंस्ट्रेंट करना है, राइट। तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ, इस Login बटन को भी थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ। ईमेल हमारा ऊपर आएगा, तो पहले हमें ईमेल को करना था तो मैंने पासवर्ड को कर लिया, तो ईमेल को मैंने वापस से कंस्ट्रेंट किया और यहाँ पे कंस्ट्रेंट किया और यहाँ पे कंस्ट्रेंट किया और मार्जिन दे देंगे इसमें हम मार्जिन टॉप हंड्रेड डी पी और इसके बाद हमारा पासवर्ड वाला है तो एडिट टेक्स्ट पासवर्ड, तो इसको हम कंस्ट्रेंट करेंगे जस्ट इसके नीचे और इसका जो टॉप होगा मार्जिन टॉप, मार्जिन टॉप इसको हम यहाँ पे कर देंगे एट या सॉरी सिक्सटीन डी पी था, सिक्सटीन डी पी हमने यहाँ से कर दिया। अब यहाँ पे सबसे पहले आएगा हमारे पास Login का बटन, तो हमने इस Login बटन को यहाँ से कंस्ट्रेंट किया और इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट कर देंगे और इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट कर देंगे और इसके साथ इसका मार्जिन होने वाला है मार्जिन टॉप, इसको भी हम यहाँ से देंगे सिक्सटीन डी पी का मार्जिन। और इसके बाद हमारे पास टेक्स्ट व्यू होने वाला है, तो इस टेक्स्ट व्यू को हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और जस्ट इसके नीचे हमने लगाया इसको, राइट। और इसको हम यहाँ लगाना था, ये जो टेक्स्ट व्यू है इसको हमने यहाँ पे लगाया और इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट हटाते हैं सबसे पहले तो। और इसका जो टेक्स्ट है रजिस्टर्ड बटन के साथ लग चुका है, लेकिन हमें लगाना किसके साथ था इसको, वो हम यहाँ पे लगाएंगे। तो ये इसके नीचे आ चुका है और इसका जो मार्जिन होगा अब वो होगा मार्जिन टॉप सिक्सटीन डी पी। और इसके बाद हमारे पास एक और लास्ट है बटन, इसको हमें कंस्ट्रेंट करना है इसके साथ, तो इसको भी हम यहाँ पे कर लेते हैं इसके जस्ट नीचे और यहाँ से देंगे हम इसको मार्जिन टॉप सिक्सटीन डी पी और इसको कंस्ट्रेंट करेंगे इसके साथ और इसको कंस्ट्रेंट कर देंगे हम इसके साथ और इसको कंस्ट्रेंट करेंगे हम इसके सेंटर में और इसके सेंटर में हम इसको ले आएंगे। तो ये हमारा यूआई डिज़ाइन यहाँ पे हो चुका है कंप्लीट, राइट। अब हमें क्या करना है, इसको हमें फिल वाला हमें सबसे पहले बनाना है, बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हो सकते हो कि अगर Login पे उसने प्रेस किया तो ये क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा Login वाला, और उसके बाद क्या हो जाएगा, ये फील्ड्स यहाँ पे ऑटोमेटिक विजिबल हो जाएगी। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे क्या होगा कि ये बाय डिफ़ॉल्ट जो फील्ड्स होंगे ना हमारे पास, ये क्या होगा, गॉन होगा। तो हम इसको यहाँ पे अब ये चीज़ करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे कि एक शेप बनाएंगे जिसमें हमारे पास क्या होगा, रेड फिल होगा और एक में हमारे पास ब्लू फिल वाला शेप होगा। तो मैं यहाँ पे न्यू पे जाता हूँ और ड्रॉएबल पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा शेप और यहाँ पे मैं लिखूँगा रेड फिल शेप। तो मैंने इतना किया, red fill button shape, button shape मैंने यहाँ पे लिख दिया है और एंटर करता हूँ मैं इस पर, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे डिज़ाइन करेंगे तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, कॉर्नर्स चाहिए जो कि हमारा होने वाला है एट डी पी का, और इसको मैंने यहाँ से किया क्लोज़। इसके बाद हमें चाहिए यहाँ पे सॉलिड कलर, तो कलर हमारे पास होगा ब्लू, सॉरी एक तो होगा हमारा रेड, और इसको भी मैंने यहाँ से क्लोज़ किया। इसके बाद हमारे पास क्या होने वाला है इसका, और कुछ नहीं होने वाला है, दो ही चीज़ चाहिए हमें, एक कॉर्नर चाहिए था और एक क्या चाहिए था, कलर चाहिए था। तो ये एक हमारा बन गया रेड कलर का। अब एक और हमें बनाना है ब्लू कलर का, तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, न्यू क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे लिख दूंगा मैं ब्लू फिल बटन शेप। तो इतना लिखा मैंने। और क्या करना है हमें, यहाँ पे भी सेम चीज़ बनानी है। तो यहाँ पे हम डालेंगे सिलेक्टर की जगह सबसे पहले आपको शेप को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आप डाल दोगे शेप और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, सॉलिड कलर सेलेक्ट करना है और कलर में आपको डाल देना है ब्लू। और ब्लू कलर डालने के बाद आप इसको करोगे क्लोज़ और क्लोज़ करने के बाद इसमें डालना है कॉर्नर्स। तो कॉर्नर्स यहाँ पे हम डाल देंगे एट डी पी। तो ये हमने यहाँ पे डाल दिया और इसको मैंने यहाँ से किया क्लोज़ और इसको किया रिफैक्टर। तो ये दोनों हमारे पास शेप हमारे पास बन के रेडी है। अब देखो अब क्या करना है, मैंने इसको भी क्लोज़ किया। अब बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या रहेंगे, ये दोनों जो फील्ड्स हैं ना ये क्या रहेंगे हमारे पास, हटे हुए रहेंगे, यानी कि डिजेबल रहेंगे। ओके, तो एक बार हम इसका कंस्टेंट इसके साथ लगाएंगे, हमने इसको इसके साथ लगा रखा था, दिस इज़ नॉट गुड. और इसका हम मार्जिन देंगे, मार्जिन टॉप, ओके, और मार्जिन सही तो है फिर भी कोई दिक्कत आ रहा है। ओके, इसके साथ मैंने इसको कर रखा है। अब यहाँ पे हम देंगे मार्जिन टॉप और यहाँ से दे देंगे हम एट डी पी। अब बाय डिफ़ॉल्ट क्या होगा, ये दोनों यहाँ पे डिसेबल होगा। जैसे मैं इस Login वाले पे क्लिक करूँगा तो क्या होने वाला है, Login वाला जो फील्ड्स है वो हमारे पास इनेबल हो जाएगा और रजिस्टर्ड वाले पे हम क्लिक करेंगे तो रजिस्टर्ड वाला फील्ड हमारे पास इनेबल हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमें रजिस्टर्ड का फील्ड भी यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे हम क्या कर लिए, यहाँ तक काम होने के बाद अब यहाँ से हम क्या ऐड करना शुरू करेंगे, एक रजिस्टर्ड के लिए भी यहाँ पे कुछ फील्ड्स हम यहाँ पे इनेबल करेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों को हम यहाँ से क्या कर लेते हैं, गॉन कर लेते हैं। इनकी प्रॉपर्टी में जाने के बाद हम यहाँ से इनको क्या करेंगे, विजिबिलिटी इनकी क्या कर देंगे, गॉन, और इसको भी हम यहाँ से क्या कर देंगे, गॉन, राइट। और ये वाला जो है ना, इसमें इस वाले में हम क्या डालेंगे, गॉन और मार्जिन होता है एक, गॉन मार्जिन। तो यहाँ पे हम डालेंगे गॉन लेआउट कंस्टेंट, और यहाँ पे देखो आपको मिल गया गॉन मार्जिन के नाम से मिल गया। तो गॉन मार्जिन के बाद आपको क्या करना है, टॉप से इसको मार्जिन देना है, आपको कितना मार्जिन आप इस पर देना चाहते हो। तो इसके बाद यहाँ पे इसमें मार्जिन होगा 200 डीपी का। तो देखो मैंने जैसे 200 डीपी डाला तो जब कुछ चीज़ें गायब हो जाएगी ना, तब यहाँ पे 200 डीपी का मार्जिन बाय डिफ़ॉल्ट इसका होगा। तो यहाँ पे हम 2 की जगह 250 डीपी हम यहाँ पे डाल देते हैं, जिससे और थोड़ा सा स्पेस मिल जाए, या 300 डाल देते हैं तो और मोर देन इनफ स्पेस है हमारे पास। ओके, तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे। अब जैसे मैं इसको इनेबल करूँगा तो देखना इसका चीज़ें यहाँ पे थोड़ी सी अलग हो जाएगी। और यहाँ पे मैंने इसको इनेबल किया तो ये हमारे पास पहले जैसा आ चुका है, लेकिन जैसे ये चीज़ फील्ड्स गॉन होंगे ना तब देखना क्या होगा। ये मैंने गॉन किया और इसको भी मैंने यहाँ से गॉन किया, जैसे गॉन किया तो ये हमारे पास इस टाइप का कुछ मार्जिन हमारे पास ये आ चुका है। ओके, तो इतने फील्ड्स में हमारे पास क्या आ जाएंगे, अब बाकी के फील्ड्स बचे हुए हैं वो हमारे पास आ जाएंगे। तो बाकी के फील्ड्स क्या क्या है हमारे पास, तो हम यहाँ पे चलते हैं और बाकी के फील्ड्स हमारे पास यहाँ पे है एंटर नेम, ईमेल और पासवर्ड, ये तीन फील्ड और एक हमें इमेज यहाँ पे चाहिए। तो इमेज के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, कार्ड व्यू। तो यहाँ पे मैंने कार्ड व्यू लगाया एक। तो कार्ड व्यू को हमने क्यों यूज़ किया है, क्योंकि हमें राउंड कार्ड चाहिए, इसमें सब इमेज चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ कि बाय डिफ़ॉल्ट किसी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी को यूज़ करने के बजाय मैं क्या करता हूँ उसमें कि कार्ड व्यू यूज़ करता हूँ और उसको मैं वहाँ पे रेडियस दे देता हूँ, राइट। तो उससे क्या हो जाता है, मेरे पास इमेज भी आ जाता है और वो हमारा सर्कल भी बन जाता है। तो इस कार्ड के अंदर मैंने इस इमेज व्यू को पेस्ट किया। अब देखो मैं इस क्या करूँगा, इस कार्ड को मैं दूंगा कॉर्नर। तो कॉर्नर यहाँ पे डाला मैंने, कॉर्नर रेडियस, और इसको हम डाल देंगे डबल डाल दो या 200 कुछ भी डाल दो आप, जिस बस ज़्यादा होना चाहिए आपके इमेज के साइज से। तो ये हमारे पास सर्कल हमारे पास आ चुका है, राइट। अब क्या करेंगे हम, इसके कार्ड को हम थोड़ा सा क्या दे देंगे, हाइट दे देंगे। तो इसको हम यहाँ पे दे देंगे सिक्सटी फोर डी पी और इसको भी हम यहाँ से कर देंगे सिक्सटी फोर डी पी। इतना आपको करना था और ये आपका आपका इमेज का व्यू यहाँ पे रेडी है। तो मार्जिन को हम थोड़ा सा मार्जिन दे देंगे एट डी पी का, मोर देन इनफ है। अब यहाँ पे वापस से हमें क्या चाहिए, एडिट टेक्स्ट चाहिए। तो टेक्स्ट में गए हम, सबसे पहले हमें क्या एंटर करवाना है, नेम। तो यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट होगा, तो एडिट प्लेन टेक्स्ट हमने यहाँ पे ऐड किया और ये देखो मैंने इसको दोनों को कर लिया यहाँ पे और इसको मैंने यहाँ से रिफैक्टर कर लिया, राइट। अब इसको मैं थोड़ा सा एट डी पी का मार्जिन दे देता हूँ। नेम के बाद हमारे पास क्या चाहिए, ईमेल और पासवर्ड। तो एक और ईमेल का हम यहाँ पे फील्ड लेंगे, लेकिन इनके टेक्स्ट क्या होंगे हमारे पास, ईमेल के रजिस्टर्ड वाले से हम इसकी आईडी हम यहाँ पे डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसको कंस्टेंट कर लेता हूँ और इसको यहाँ से कंस्टेंट कर लेता हूँ और इसको एट डी पी का मार्जिन मैं दे देता हूँ। अब एक और चाहिए हमें पासवर्ड के लिए, तो पासवर्ड वाला भी हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो ये हुआ हमारे पास और ये हो गया हमारे पास। तो राइट इतना हो गया हमारे पास। तो ये कुछ फील्ड्स हैं। तो एट डी पी का हमने इसको भी यहाँ से दे दिया मार्जिन, जितना हमने इनको दिया था इतना इतना हमने इसको भी यहाँ पे दे दिया है। अब क्या करना है हमें, इसमें सेम ब्लू कलर का फील्ड यहाँ पे आने वाला है, तो हम यहाँ पे ब्लू कलर के फील्ड्स को यहाँ पे डाल लेंगे। तो यहाँ पे सब में डालना क्या हमें, बैकग्राउंड। तो यहाँ पे हमने डाला बैकग्राउंड और इसके फील्ड में डाल देंगे हम blue, blue field shape, sorry blue field shape नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे नॉर्मल ब्लू शेप होने वाला है हमारे पास। तो यहाँ पे ब्लू शेप हमने बनाया नहीं है, तो हम उसको भी हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे मैं करूँगा करूँगा एडिट टेक्स्ट ब्लू शेप। तो इतना मैंने किया यहाँ पे, और इसको सिलेक्टर की जगह यहाँ पे हम वापस से कर लेंगे शेप। और यहाँ पे आने के बाद आपको इसमें क्या डालना है, ओनली स्ट्रोक डालना है, कलर डालना है और ब्लू को आपको सिलेक्ट करना है और विड्थ डालनी है टू डी पी। और ये हमारे पास ये आ चुका है और मैंने इसको किया क्लोज। अब इन दोनों पे जाके हम यहाँ पे इसको यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे डाल देंगे ब्लू, तो यहाँ पे मिल जाएगा आपको एडिट टेक्स्ट ब्लू शेप, तो ये हमारे पास आ चुका है। और एक चीज़ और डालना है इसमें कॉर्नर, तो वो भी डाल देते हैं हम कॉर्नर्स, और कॉर्नर्स हम रेडियस डालेंगे यहाँ पे एट डी पी, तो एट डी पी का मैंने रेडियस यहाँ पे डाल दिया और इसको हम यहाँ से करते हैं क्लोज़। अब इनकी थोड़ी सी हाइट देनी है, तो हाइट कितनी थी, टू सेवेंटी इसकी विड्थ थी, तो हम इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर लेते हैं पहले तो, और यहाँ पे डाल देते हैं टू सेवेंटी डी पी इसकी विड्थ और हाइट थी इसकी सिक्सटी, राइट। तो ऐसा ही कुछ था हमारे पास। अब इनकी ग्रेविटी हमें डालनी है, तो ग्रेविटी हम यहाँ पे एंटर करते हैं और लेआउट ग्रेविटी हमने यहाँ पे कर दिया सेंटर, तो ये सेंटर हो जाएगा हमारे पास टेक्स्ट। अब इन सब में हमें क्या डालना है, हिंट डालना है। तो एक तो हमें इसकी टेक्स्ट को हटाना है, तो यहाँ पे हम चलते हैं टेक्स्ट और टेक्स्ट को हम कर देते हैं एम्प्टी। तो यहाँ पे मैंने डी लिखा और सब में डी आ चुका है। अब मैंने सबको यहाँ से कर दिया रिमूव। तो इतना किया मैंने। अब करना क्या है हमें, सबसे पहले पहले वाले में आएगा हिंट, तो सबसे पहले टेक्स्ट कलर भी इनका आने वाला है, तो टेक्स्ट कलर हमारे पास सबका ब्लैक होगा, तो यहाँ लिख देंगे हम ब्लैक। और टेक्स्ट साइज जो होने वाला है सबका कितना होने वाला है, ट्वेंटी एस पी। और फॉन्ट स्टाइल इन सबका होने वाला है, तो फॉन्ट फैमिली हमारे पास इसका हो जाएगा ये वाला। अब यहाँ पे चलते हैं हम और डालते हैं हिंट। तो हिंट हमें सब में डालना है, तो हिंट में फर्स्ट वाले में डालना है मुझे क्या, चेक कर लेते हैं। तो enter your name, enter your name, तो सब में आ चुका है लेकिन सब में नहीं चाहिए। और हिंट का टेक्स्ट कलर क्या होगा यहाँ पे, टेक्स्ट सॉरी टेक्स्ट कलर यहाँ पे हो जाएगा ब्लैक। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक सेलेक्ट किया और ब्लैक हमारे पास हो चुका है। अब एंटर नेम तो हो गया हमारे पास, अब किसको चेंज करना है, इसको। तो एंटर योर ईमेल लिखना है यहाँ पे, और इसके बाद हमें इसको लिखना है एंटर योर पासवर्ड। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने पासवर्ड। तो इतना करते ही हमारे पास ये चारों फील्ड्स हमारे पास कंप्लीट है, राइट। अब इसको हम यहाँ पे चेंज करवाएंगे, जब हम इस पर क्लिक करेंगे तब जाके ये चीज़ें चेंजेस होगी यहाँ पे। तो इतना हमने कर लिया और अब इसके हम लॉजिक के पार्ट को हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो चलिए अब हम कर लेते हैं इस वाले फीचर को इम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले जाना है अपने वेलकम स्क्रीन पे। अब जब हम Login पे क्लिक करेंगे तो Login वाला चीज़ें यहाँ पे इनेबल हो जाएगी और बाकी चीज़ें यहाँ पे हो जाएगी डिसेबल। तो सबसे पहले वेलकम स्क्रीन पे चलते हैं और इसके बैक एंड के कोड पे चलते हैं। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आने के बाद आ, मुझे सबसे पहले इनेबल करना है एक चीज़ जो कि हमारा बिल्ड फीचर सॉरी इनेबल है ऑलरेडी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले करेंगे इसकी बाइंडिंग को कंप्लीट। तो यहाँ पे हम करते हैं private val binding extended with binding, और यहाँ पे लिखेंगे हम यहाँ पे activity welcome binding by lazy, और यहाँ पे लिख देंगे हम binding activity welcome binding dot inflate, और यहाँ पे हम डाल देंगे लेआउट इन्फ्लेटर, और यहाँ पे हम कर देंगे इसको बाइंडिंग डॉट रूट। इतना कर दिया हमने, तो हमारी बाइंडिंग यहाँ पे हो चुकी है कंप्लीट, और इसको हम यहाँ से रिमूव करते हैं। नाउ अब हमें क्या करना है, हमें दो ऑन क्लिक लिसनर लगाना है। एक होगा हमारा बाइंडिंग ओके, और ये ब्रैकेट के अंदर जाके हमें करना था ये, तो यहाँ पे हम चलते हैं और यहाँ लिखते हैं बाइंडिंग, और हमारे कौन सा सबसे पहले Login वाला बटन है तो इस पे लगाएंगे dot set on click listener, और इसके अंदर हमें जो कोड करना होगा हम वो यहाँ पे हम कर लेंगे। और एक और हमें लगाना है binding dot registered button dot set on click listener, और जो कोड हमें यहाँ पे करना होगा हम यहाँ पे वो चीज़ें कर देंगे। तो यहाँ पे एक चीज़ हमें क्या करना है, सबसे पहले तो मेन इस वाले एक्टिविटी पे हमें जाना है, तो वहाँ का कोड क्या होगा हमारे पास, स्टार्ट एक्टिविटी, और इसमें हमें पास करना होगा इंटेंट, इंटेंट, और इंटेंट में हमें लगाना होगा दिस और स्लैश। कहाँ पे हमें जाना है, यहाँ से हमें जाना है sign in and registration activity, और यहाँ पे स्कोप रेजोल्यूशन लगाने के बाद हम लगाएंगे यहाँ पे क्लास डॉट जावा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, दोनों एक्टिविटी में सेम जगह हमें जाना है, मतलब दोनों बटन के क्लिक पे हमें सेम जगह पे जाना है, तो हमने दोनों में सेम कोड कर लिया है, राइट। अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, जब हम Login वाला बटन प्रेस करेंगे तो और जब रजिस्ट्रेशन वाला बटन हम यहाँ पे प्रेस करेंगे तो इसके साथ हम कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें लेके जाएंगे, जिससे हमारे इस एक्टिविटी को पता चल जाएगा कि आपने कौन से बटन पे प्रेस करके आप यहाँ पे आए हो। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, पुट एक्स्ट्रा भी हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। और एक छोटा सा काम यहाँ पे हमें और करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे बनाऊँगा एक वेरिएबल वैल, वैल इंटेंट, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको, इक्वल टू करके, और ये वाला जो कोड है हमारा इसको हम यहाँ से करेंगे कट, और कट करने के बाद इसको हम यहाँ पे करेंगे पेस्ट, और यहाँ पे पास कर देंगे हम इंटेंट, राइट। अब इसको भी मैं यहाँ से करता हूँ कट, और इसकी जगह यहाँ पे हम, सॉरी कट नहीं, यहाँ पे हमें करना था कॉपी, और यहाँ पे जाने के बाद इसको हम करते हैं पेस्ट। अब देखो दोनों जगह पे हमें कुछ ना कुछ वैल्यू यहाँ पे साथ में लेके जानी पड़ेगी, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ें डालनी होती है, एक नेम और एक आपको डालनी होती है वैल्यू। तो हम यहाँ पे एक नेम में क्या डालेंगे, नेम हम यहाँ पे सेम रखने वाले हैं और वैल्यू को हम यहाँ पे अलग-अलग डालेंगे। तो नेम हम डाल देंगे यहाँ से एक्शन, जो भी हमारा एक्शन होगा, और वैल्यू में हम यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू डालेंगे। तो एक हमारा Login के लिए होगा और एक हमारा होगा रजिस्ट्रेशन के लिए। तो यहाँ पे हम डाल देंगे सबसे पहले Login और यहाँ पे हम डाल देंगे रजिस्टर्ड। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं रजिस्टर्ड। तो अब इससे क्या होगा, एक्शन से हम पता लगाएंगे कि कौन सा एक्शन हमारे पास, मतलब नेम जो होगा वो हमारा एक्शन होगा, और इससे हम पता लगा लेंगे कि कौन सा एक्शन हमारे पास कॉल हुआ है। और यहाँ पे वैल्यू जो इसकी होगी, अगर वैल्यू इससे मैच करेगी तो क्या होगा, वहाँ पे हम कुछ चीज़ें चेंजेस करवा लेंगे। अगर इस, इस वाले वैल्यू से वहाँ पे चीज़ें चेंज होगी तो हम वहाँ पे कुछ चीज़ें चेंजेस करवा लेंगे, राइट। तो इतना काम हमारे होने के बाद अब क्या करते हैं, हम यहाँ पे चलते हैं अपने एक्टिविटी साइन इन पे, और यहाँ पे भी इनेबल कर लेते हैं सबसे पहले बाइंडिंग। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं वैल, और यहाँ लिखेंगे हम बाइंडिंग प्राइवेट, सॉरी यहाँ लिखेंगे हम प्राइवेट वैल बाइंडिंग, और यहाँ पे इसको एक्सटेंड करेंगे एज अ बाइंडिंग, और यहाँ हमारे पास activity sign in binding by lazy, और यहाँ पे हम लिख देंगे बाइंडिंग, और यहाँ पे लिखेंगे डॉट इन्फ्लेट लेआउट इन्फ्लेटर। इतना काम करने के बाद हम इसको भी कर देंगे बाइंडिंग डॉट रूट। तो बाइंडिंग डॉट रूट हमने कर दिया। अब हम यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ से बांध चुके हैं। अब क्या करना है हमें, इन चीज़ों को यूज़ करना है। तो अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमें, एक यहाँ पे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा एक्स्ट्रा वाला। तो वेल एक्स्ट्रा के नाम से हमने यहाँ पे, या सॉरी एक्शन के नाम से, एक्शन के नाम से हमने एक वेरिएबल बनाया जिसमें हमारा पैक क्या होगा, intent dot get get extra लेंगे हम यहाँ पे, गेट स्ट्रिंग एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, स्ट्रिंग आ जाएगा। अगर यहाँ पे नेम डालेंगे हम यहाँ पे एक्शन, तो ये एक्शन के नाम से हमारा स्ट्रिंग आ चुका है। अब हम इसको यूज़ करके कंडीशन को यहाँ पे चेक करवा लेंगे। तो यहाँ पर, यहाँ पे हमारा दो कंडीशन होगा, एक होगा हमारे पास इफ़, तो सबसे पहले हम क्या करवाएंगे, Login वाले के लिए करवा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ adjust visibility and for login. तो इतना लिखना था हमें। हम यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे, इफ़ अगर एक्शन की वैल्यू इक्वल टू अगर Login है, Login है तो हम क्या करें, करेंगे, कुछ फील्ड्स को यहाँ पे हम डिजेबल कर देंगे और कुछ फील्ड्स को हम यहाँ पे इनेबल कर लेंगे, राइट। तो अब यहाँ पे और एक और कंडीशन लगानी है हमें, एल्स इफ़। तो इसमें भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्शन और इक्वल टू इक्वल यहाँ के चे-, चेक करवाएंगे कि यहाँ पे हमारे पास अगर रजिस्टर्ड है तो यहाँ पे भी हम कुछ कंडीशंस यहाँ पे हम करवा लेंगे। तो जो भी हमें काम करना होगा हमें बस इतने से कोड में यहाँ पे काम करना है। अब सबसे पहले क्या करते हैं, इनको अच्छे से एक्टिविटी के अंदर जाने के बाद हम इन सबको क्या दे देते हैं, आईडी हम अच्छे से दे देते हैं, राइट। तो हमें यहाँ पे सब जो जो चीज़ों को यहाँ पे चेंजेस करना है ना, उन उनको हमें यहाँ पे आईडी देनी है। तो यहाँ पे इसका आईडी दिया हुआ है ईमेल, इसका दिया हुआ है पासवर्ड, राइट। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सबसे पहले आईडी देंगे। तो ये हमारा कार्ड व्यू है, इसको हमें आईडी देना क्या है, चलो एक तो कार्ड व्यू को दे देंगे हम यहाँ से, और एक इमेज वाले को हम यहाँ पे देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पे इमेज हम देंगे जब हमारे पास, आ, अपलोड करवाएंगे। लेकिन फ़िलहाल के लिए हम यहाँ पे दे देते हैं user image, user underscore image, और एक और लगाएंगे हम यहाँ पे वर्ड जो कि होगा हमारा रजिस्टर, रजिस्टर यूज़र इमेज, और इसको मैंने रिफैक्टर कर दिया। अब जितने भी फील्ड्स हैं हमको यहाँ पे क्या करेंगे, सबके आगे रजिस्टर लगा के और उनका फील्ड का नेम हम यहाँ पे लिख देंगे, राइट। तो यहाँ पे हम लगा देते हैं रजिस्टर्ड अंडरस्कोर नेम, इसके बाद हमारा रजिस्टर्ड ईमेल, इसके बाद हमारा रजिस्टर्ड पासवर्ड, और इसके बाद हमारा रजिस्टर्ड बटन, राइट। तो रजिस्टर्ड, और यहाँ पे हम लिख देंगे रजिस्टर्ड बटन। तो इन चीज़ों को हमें यहाँ पे डिजेबल करना है। एक हमारे पास रजिस्टर्ड टेक्स्ट टेक्स्ट भी है, राइट। तो इसको भी हम यहाँ पे कर देंगे रजिस्टर्ड टेक्स्ट या फिर रजिस्टर्ड न्यू हेयर। तो इतना हमने कर दिया। अब इन चीज़ों को हमें यहाँ पे, जैसे अगर रजिस्टर्ड की वैल्यू में हमारे पास रजिस्टर्ड आता है तो हम इन चीज़ों को यहाँ पे क्या कर देंगे, डिसेबल कर देंगे। अदरवाइज़ हम क्या करेंगे, जो हमारी ये दोनों फील्ड्स है इनको हम यहाँ पे इनेबल कर लेंगे, राइट। इतना सा काम हमें यहाँ पे करना है। तो एक बार Login के लिए भी हमारे पास Login बटन है, तो इसको हम Login नॉर्मल Login बटन बना लेंगे हम इसको। तो मैंने यहाँ पे इसको नॉर्मल Login बटन बना लिया है। तो अब चलते हैं हम यहाँ पे और सबसे पहले हम क्या करेंगे, Login वाले फील्ड्स को यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट क्या रहेगा, डिजेबल रहेगा, तो उनको हम यहाँ पे सबको विजिबल कर लेंगे, राइट, या इनेबल कर लेंगे। तो हम यहाँ पे चलते हैं और लिखते हैं बाइंडिंग डॉट, एक हमारा क्या है, सबसे पहले Login बटन यहाँ पे होना चाहिए इनेबल, तो Login बटन डॉट, और यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे विजिबिलिटी, और विजिबिलिटी इक्वल टू यहाँ पे हम कर देंगे व्यू डॉट, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसको विजिबल कर देंगे, राइट। इतना सा काम हमें करना था। अब एक और फील्ड हमारे पास कौन सा है यहाँ पे, बाइंडिंग डॉट ईमेल है एक हमारा, तो रजिस्टर्ड ईमेल नहीं, only edit text email address, यही है। एक बार हम चेक कर लेंगे। तो ये देखो जो हमारा गायब है उसका नेम क्या है हमारे पास, रजिस्टर्ड टेक्स्ट ईमेल एड्रेस। तो हम इसको एक बार चेक कर लेंगे यार, ये जो बहुत सारा बड़ा सारा नेम है इसकी जगह हम यहाँ पे डालेंगे Login email एड्रेस डाल लेते हैं, राइट। तो इससे हमारा अच्छा सा देखने में भी लगेगा नेम और कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो मैंने Login email एड्रेस यहाँ पे रिफैक्टर कर दिया इसको, और इसका नेम हम यहाँ पे चेंज कर देते हैं, रजिस्टर्ड की जगह Login अंडरस्कोर पासवर्ड। तो ये हो गया हमारा चेंज। अब यहाँ पे चलते हैं और email एड्रेस की जगह यहाँ पे हम कर देंगे login email address dot visibility और इक्वल टू यहाँ से हम क्या कर देंगे, इसको विजिबल कर देंगे, विजी व्यू डॉट विजिबल, राइट। और एक और हमारा हो गया binding dot login password, login password dot set sorry dot visibility और इक्वल टू हम इसको कर देंगे यहाँ पे व्यू डॉट और यहाँ पे हम कर देंगे इसको विजिबल। अब एक चीज़ यहाँ पे मेरे को याद रखना है कि मेरा बटन गायब नहीं होगा, बस उसके फील्ड्स यहाँ पे विजिबल और डिजेबल होंगे, राइट। तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका अनविज हाँ विजिबल है, अनविजिबल है, ये देखो बाय डिफ़ॉल्ट ये दो फील्ड क्या है, अनविजिबल है, तो इनको मुझे बस विजिबल करवाना है, इतना सा काम करवाना है। तो यहाँ पे दो तीन प्रॉपर्टी होती है, एक हमारे पास होता है इनविजिबल और एक होता है हमारे पास गॉन। तो हमें यहाँ पे इनविजिबल इस वाले बटन को आ, मतलब इन दोनों को फील्ड को है ना, इनको यहाँ पे हमें इनविजिबल करना है क्योंकि ये काम ना करे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बाइंडिंग डॉट डॉट, और हमारे पास कौन सा बटन है, registered button dot visibility equal to view dot, और यहाँ पे हमें क्या करवाना है, इसको इनविजिबल करवाना है, राइट। तो ये इनविजिबल हो जाएगा और एक इसका टेक्स्ट जो है उसको भी हमें यहाँ पे चेंज करना है। तो डॉट, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, रजिस्टर्ड न्यू हेयर वाले जो है हमारा, इसको भी हम यहाँ पे क्या कर देंगे, dot visibility equal to view dot invisible, इसको भी हम यहाँ पे कर देंगे। लेकिन ये दोनों काम हमें इसमें करना था, ठीक है। तो ये हमने कर दिया। अब इसको हम एक बार रन करते हैं और चेक कर लेते हैं कि इतना हमारा ये वर्क कर रहा है या नहीं, राइट। तो मैंने इसको रन किया और हमारे पास एक एरर आ रहा है, ये बता रहा है रिसोर्स में जाके, लेआउट में जाके, साइन इन एक्टिविटी में X M L one forty two पे टूल, अच्छा at the rate app the avatar वाला। तो इसका इशू जो है ये आप अप, क्या कर सकते हो, अब यहाँ पे आपको कोई ना कोई इमेज यहाँ पे यूज़ करनी पड़ती है। तो मैंने यहाँ पे इमेज नहीं डाला है, तो हम यहाँ पे स्प्लिट में जाने के बाद देखो यहाँ पे 142 पे एरर बता रहा था, तो ये हम यहाँ पे अब डायरेक्ट इसको यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आप कोई ना कोई इमेज यहाँ पे डालनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ लोगो फिलहाल के लिए, या फिर आप इसको रिमूव भी कर सकते हो। तो अब मैंने रन किया तो अब यहाँ पे कोई इशू नहीं आने वाली है। तो हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है। अब देखो ओके, और ये हमारे पास कहाँ पे आ गया, हेलो वर्ल्ड पे आ गया, लेकिन इसको आना कहाँ चाहिए था, रजिस्टर्ड वाले पे। तो हम यहाँ पे चल के और जो स्प्लैश स्क्रीन है इसको हम यहाँ पे चेंज करेंगे, मेन एक्टिविटी की जगह जाके यहाँ पे करेंगे साइन इन वाला एक्टिविटी। तो अब ये हमारा ये भी इसको हमारा फिक्स हो चुका है। तो अब देखना यहाँ पे हमारे पास Login स्क्रीन पे हम यहाँ पे आ जाएंगे। ओके, डायरेक्ट हमने इसको वहीं भेज दिया। तो वहाँ पे भेजने के बाद तो ये सारे फील्ड्स यहाँ पे इनेबल ही रहेगी, मेरी मिस्टेक। और यहाँ पे सबसे पहले भेजना हमें वेलकम स्क्रीन पे, वेलकम एक्टिविटी पे। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो अभी हमारा वेलकम एक्टिविटी पे आ चुका है। अब जैसे हम यहाँ पे Login वाले पे क्लिक करेंगे तो देखो ये कुछ फील्ड्स है जो ऑटोमेटिक आ चुके हैं, लेकिन हमें इनको यार विजिबल, डिसेबल भी करना है, जो बाकी के जो फील्ड्स है ना उनको हमें यहाँ पे डिसेबल भी करना है। तो वो एक बार कर लेते हैं हम यहाँ पे, तब यहाँ पे हमें को और अच्छे से यहाँ पे समझ में आएगा कि हमने क्या किया है, राइट। तो यहाँ पे हमने सबको इनविजिबल कर दिया। अब बाकी जो फील्ड्स है उनको यहाँ पे हमें गॉन करना है, ठीक है। इनविजिबल तो हमने यहाँ पे करवा दिया और गॉन हमने यहाँ पे नहीं करवाया। तो बाइंडिंग, बाइंडिंग डॉट, अब हमारे पास रजिस्टर्ड वाला जितने भी चीज़ें उन सबको हम यहाँ पे गॉन कर देंगे। तो बटन को नहीं और न्यू हेयर को नहीं करना है, ईमेल को हमें यहाँ पे क्या करना है, डॉट विजिबिलिटी और इक्वल टू व्यू, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, डॉट गॉन कर देंगे इसको हम, राइट। अब एक और है हमारे पास बाइंडिंग डॉट रजिस्टर्ड और ईमेल तो हो गया हमारा पासवर्ड, तो password dot visibility equal to view डॉट गॉन, और एक और है हमारे पास binding dot registered password, password हमारे पास हो चुका है, registered user name, user image भी हमें यहाँ पे करना है, डॉट यूज़र इमेज की जगह हमें यहाँ पे किसको डिसेबल करना है, कार्ड को। तो कार्ड व्यू डॉट विजिबिलिटी और इक्वल टू यहाँ पे हम करेंगे व्यू डॉट गॉन, राइट। इतने फील्ड्स को हमें करना था, एक बार हम चेक कर लेते हैं और कौन सा बचा हुआ है। एक इसको करना था, एक हमें नेम को भी करना है, रजिस्टर्ड नेम को। तो यहाँ पे हम नेम को सबसे पहले करवाएंगे, इससे कोई फ़र्क पड़ता है नहीं वैसे, बस मैं सीक्वेंस बनाने के लिए इसको मैं ऊपर नीचे कर रहा हूँ और कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो सबसे पहले हमारा नेम आ जाएगा यहाँ पे, binding dot registered user name या फिर रजिस्टर्ड नेम और dot visibility equal to view dot gone. तो ये कुछ फील्ड्स थे जो अगर ये काम होगा हमारे पास Login वाली एक्टिविटी में आएगा तो ये चीज़ें तो हमारी विजिबल हो जाएगी और ये सारी फील्ड्स हमारे पास क्या हो जाएगा, आ, ये सारी फील्ड्स हमारे पास हो जाएगी गॉन और ये वाली जो फील्ड्स है हमारे पास ये हो जाएगी इनविजिबल। तो हम इसको रन करते हैं, रीरन, और रीरन करने के बाद इसको हम चेक करेंगे। अब जैसे मैं Login पे क्लिक किया तो ये देखो Login वाली फील्ड्स हमारे पास आ रही है, लेकिन है ना जो रजिस्टर्ड वाली फील्ड्स थी वो यहाँ से हमारे पास गायब हो चुकी है। अब मैं इसको बैक करता हूँ और रजिस्टर्ड पे क्लिक करूँगा तो जितने भी फील्ड्स थे हमारे पास वो यहाँ पे सारी आ रही है। इसको भी हम यहाँ पे सेट करेंगे और इसको हम यहाँ पे डिसेबल करेंगे और बाकी चीज़ों को हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो गॉन कर दिया मैंने यहाँ पे, इनविजिबल करना था जबकि, तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि इनविजिबल के लिए हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, राइट। तो मुझे इसको जो यहाँ पे इसकी विजिबिलिटी है उसको मुझे चेक करना है। तो विजिबिलिटी और यहाँ पे तीन है, एक हमारे पास इनविजिबल है तो इनविजिबल में दिखता नहीं है और गॉन में तो बिल्कुल गायब ही हो जाता है, और एक विजिबल है। तो तीन ही प्रॉपर्टी है हमारे पास। तो इसको हमें अगर हाइड करना हो तो कैसे करेंगे, राइट। तो इसके लिए हम चलते हैं यहाँ पे वापस से। तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो इसको आप यहाँ से हटा दो और यहाँ पे क्या करो, विजिबिलिटी की जगह यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लिकेबल इज क्लिकेबल, और इसको यहाँ पे क्या करना है हमें इक्वल टू कर दो इसको फॉल्स, इतना आपने कर दिया। और इसको भी आप सेम चीज़ क्या कर दो, इज क्लिकेबल, इसको भी यहाँ पे चेंज कर दो। अब इसको हम यहाँ पे रन करेंगे तो देखते हैं कि क्या होता है। मैंने इसको रन किया और Login पे गए तो ये देखो अब रजिस्टर्ड वाले बटन पे भी हम यहाँ पे क्लिक नहीं कर पाएंगे और बाकी बटन पे हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ओके, लेकिन हमें क्या करना है, एक चीज़ और यहाँ पे करनी है कि इसको हमें दिखाना भी है थोड़ा सा फेडेड, यानी कि थोड़ा सा इसकी ब्राइटनेस वगैरह कम हो जाएगी, जिससे उसको पता चलेगा कि ये चीज़ काम की नहीं है। तो यहाँ पे इज़ क्लिकेबल की जगह एक और प्रॉपर्टी आती है इज़ इनेबल्ड, और यहाँ पे आपको इन दोनों की जगह यहाँ पे इज़ इनेबल्ड प्रॉपर्टी को यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने इज़ इनेबल्ड लिखा और अब ये हमारा बिल्कुल ही परफेक्ट करेगा, राइट। तो अब यहाँ पे चलते हैं। अब जैसे मैं Login पे गया तो ये देखो, और ये हमारा वर्क नहीं किया, देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें एक छोटा सा लास्ट काम और करना पड़ेगा। इन दोनों को क्या करो आप, कंट्रोल डी कर लो और इसको भी कंट्रोल डी कर लो, और इसकी जो अल्फ़ा वैल्यू है ना उसको यहाँ पे हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे, राइट। तो इसकी जो थोड़ी सी ओपेसिटी हो जाएगी ना वो कम हो जाएगी। तो अल्फ़ा कहते हैं हम ओपेसिटी को, अल्फ़ा इक्वल टू यहाँ पे हम कर देंगे 0.5 और यहाँ पे आप कर दोगे इसको एफ, ओके। तो अब मैंने सेट किया, अब ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। अब ये देखना थोड़ा सा डिजेबल भी हो जाएगा और ये वर्क तो वैसे भी करने वाला नहीं है। तो मैं Login पे क्लिक किया तो ये देखो हमारे पास ये थोड़ी सी डिजेबल टाइप की हो गई और जो वर्क वाली चीज़ थी वो यहाँ पे हमारे पास इनेबल है, राइट। अब हमें क्या करना है, जब हम इस वाले बटन पे क्लिक करेंगे, रजिस्टर्ड वाले बटन पे, तो देखो रजिस्टर्ड वाले बटन पे करेंगे तो ये वाली फील्ड्स आएंगी यहाँ पे हमारे पास और ये वाली जो चीज़ें हैं यहाँ पे थोड़ी सी डिजेबल हो जाएगी, राइट। तो वो पहले से डिजेबल है हमारे पास, तो हमें यहाँ पे सिर्फ छोटा सा काम क्या करना है, इस वाले दोनों चीज़ों को यहाँ पे हाइड करना है और थोड़ी सी इसकी ओपेसिटी हमें यहाँ पे कम करनी है, राइट। तो एक तो हमें क्या करेंगे, इज़ इन इज़ इजिबिलिटी को हम यहाँ पे बंद करेंगे और इसकी ओपेसिटी को भी हमें थोड़ा सा हम कम करेंगे। तो ये रजिस्टर्ड बटन की जगह हमारे पास कौन सा हो जाएगा, Login बटन, और यहाँ पे भी हमारे पास हो जाएगा Login बटन। और इसके बाद हमारे पास है दूसरा कौन सा बटन है, सिर्फ Login बटन को ही हमें यहाँ पे सिर्फ चेंज करना है, राइट। तो इसको हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं और अब रजिस्टर्ड पे हम क्लिक करेंगे और चेक करेंगे कि ऐसा होता है तो क्या हो रहा है हमारे पास। तो हमने इसको ऑन किया, अब जैसे रजिस्टर्ड पे क्लिक किया तो ये देखो ये हमारे पास डिजेबल भी हो चुका है और ये वर्क भी हमारा अब नहीं करेगा, ओके। तो इतना काम हमारा हो चुका है। अब हम क्या कर सकते हैं कि इसकी फंक्शनैलिटी को हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, यानी कि Login और रजिस्टर्ड हम यहाँ पे कर सकते हैं, ओके। उससे पहले मैं क्या करता हूँ कि इसका जो स्टेटस बार का कलर है उसको हम यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे हम चलते हैं और इसके बाद आपको क्या जाना है, थीम्स पे जाना है। वैल्यू में जाने के बाद थीम्स पे, और थीम में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक आइटम लगाना है और यहाँ पे आप लिखोगे status bar, status bar colour, और यहाँ पे आप जो भी कलर यहाँ पे यूज़ करना चाहते हो वो यहाँ पे आप इसको बताना है। तो यहाँ पे हम डालेंगे एट द रेट कलर ब्लू, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारे स्टेटस बार का कलर क्या हो जाएगा, ब्लू टाइप का हो जाएगा। तो ये हमारे ब्लू कलर का टाइप का हमारा स्टेटस बार का कलर हो चुका है। ओके, तो Login पे हमने क्लिक किया तो ऐसा आ रहा है, और रजिस्टर्ड पे हमने क्लिक किया तो ऐसा आ रहा है। तो इतना ही हमें करना था। चलो अब हम इम्प्लीमेंट कर लेते हैं इसकी Login की फंक्शनैलिटी को और साइन इन की फंक्शनैलिटी को। तो मैंने इसको मिनिमाइज़ किया, इसको मैंने यहाँ से कट किया। स्प्लैश स्क्रीन की अब हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, हमें ज़रूरत है सिर्फ और सिर्फ इन फील्ड की। ओके, अब हमें यहाँ पे साइन इन की फंक्शनैलिटी को इम्प्लीमेंट करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम यूज़ करने वाले हैं फायरबेस। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम इस प्रोजेक्ट में फायरबेस और ग्लाइड का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपने एप्लीकेशन को कनेक्ट करना पड़ेगा किससे, अपने फायरबेस से। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, फायरबेस से कनेक्ट करने के लिए या तो आप मैनुअली कर सकते हो या फिर आप क्या कर सकते हो, शॉर्टकट तरीका जो है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो आपको जाना है यहाँ पे और इसके बाद जाना है आपको फाइल पे, और फाइल पे नहीं सॉरी टूल पे जाना है आपको। टूल पे जाने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे फायरबेस का ऑप्शन। तो आपको इस पर क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करते आपके पास असिस्टेंट ओपन होगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपके अपने एप्लीकेशन को फायरबेस से कनेक्ट करना है। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है, तो आपके पास मल्टीपल्स ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएंगे। ओके, लेकिन हम ये हमारा जावा में नहीं है, हम इसको यूज़ करना चाहते हैं कॉटलिन में। तो कॉटलिन में यूज़ करने के लिए आपको गूगल वाले को नॉर्मली सिलेक्ट करना है। अगर आप जावा यूज़ कर रहे हो तो आप यहाँ पे जावा वाला जो ऑप्शन है उनको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑथेंटिकेशन यूजिंग गूगल यहाँ पे मैंने कर लिया है। अब इसको क्या करना है, हमें कनेक्ट टू फायरबेस पे क्लिक करना है, राइट। अब मैंने जैसे इस पर क्लिक किया तो हमारे पास एक हमारा गूगल का कंसोल हमारे पास आ चुका है। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको ऐड प्रोजेक्ट पे यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक ऑप्शन आ जाएगा Blog App का, या फिर आपके जो भी एप्लीकेशन का नाम रखना चाहते हो वो आप यहाँ पे डाल दो। तो मेरा, मैं यहाँ पे Blog App ही रहने दूंगा और इसको मैं यहाँ से कंटिन्यू करूँगा। और कंटिन्यू करने के बाद आपको इसको कंटिन्यू वापस पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे पूछ रहा है एनालिटिक, आपको यहाँ से लोकेशन, लोकेशन कहाँ पे डालनी है आपको। तो यहाँ पे आप जो भी चाहो वहाँ पे कर सकते हो। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ इंडिया, तो मैंने यहाँ पे इंडिया डाल दिया। और यहाँ पे आप कोई आपका डिफ़ॉल्ट अकाउंट होगा वो उसको सिलेक्ट कर लेना, या आपने कोई अकाउंट बना रखा हो उसको होगा उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। तो मैंने यहाँ पे एंड्रॉयड कर लिया और बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऑटोमेटिक जो प्रॉपर्टी थी वो यहाँ पे चेंज हो चुकी है। ओके, अब यहाँ पे जैसे आप क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्रिएट करोगे तो यहाँ पे आपके पास कुछ ऐसा लोडिंग सा आएगा, तो अब इसको इसको होने देना है। और एक चीज़ तब तक मैं आपको बता देता हूँ कि आप तब तक यहाँ पे कुछ भी चीज़ यूज़ नहीं कर पाओगे, आपका जो स्क्रीन है ये बिल्कुल स्टक हो चुका है। तो ऐसा मत सोचना कि हैंग हो चुका है, आपका हैंग नहीं हुआ है, बस वो जब तक कनेक्ट नहीं होगा तब तक आपका ये चीज़ नहीं चलने वाला। या तो आप इसको कैंसिल कर सकते हो, लेकिन हम यहाँ पे कैंसिल नहीं करेंगे because of हम यहाँ पे कनेक्ट करना चाहते हैं। तो मैंने इसको चलाया और जैसे ही फिनिश हो जाएगा तो अब इसको आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो कंटिन्यू पे मैंने क्लिक किया और कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमारे पास एक और पॉपअप आएगा और इसको आपको क्या करना है, कनेक्ट पे क्लिक करना है। तो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा।
तो ये कनेक्ट का ऑप्शन आपके पास भी आ जाएगा, तो आपको इसको कनेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका लिखा हुआ आ चुका है your project is connected to the Firebase. Okay, इतना करने के बाद आपको क्या करना है, वापस से करना है फायरबेस को सर्च, और फायरबेस सर्च करने के बाद आपको मिल जाएगा डैशबोर्ड और यहाँ पे आप गेट स्टार्ट पे क्लिक करोगे और आपको यहाँ पे आपका एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो जाएगा। ये मेरे दूसरे एप्लीकेशन से, तो आपका जो नया वाला एप्लीकेशन होगा आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इसको करना है ओपन। ओके, बाकी सारे बाकी सारे फील्ड्स को आप यहाँ पे कट कर सकते हो और यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको क्या यूज़ करना है, अब मैं एक चीज़ आपको दिखा दूँ उससे पहले कि हमारा जो ये था यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे लिखा हुआ भी आ चुका है your blogging app is now connected to the Firebase project. Okay, तो इसका आपने कट किया और अब क्या करना है आपको, इसको यहाँ पे ऐड करना है आपको इसमें फायरबेस ऑथेंटिकेशन। तो इतना आप क्लिक करोगे और एक्सेप्ट चेंजेस पे क्लिक करोगे और बिल्ड को आप चेक कर लोगे कि यहाँ पे कोई एरर ना आ जाए, क्योंकि यहाँ पे कुछ डिपेंडेंसी यहाँ पे डालनी होती है, वो डिपेंडेंसी यहाँ पे ऑटोमेटिक डल रहा है, या फिर आप इसको मैनुअली भी डाल सकते हो यहाँ पे जाने के बाद, मॉड्यूल वाले ग्रेडल में जाने के बाद। तो वेट कर लेते हैं, इसको होने देते हैं तब तक। तो ये बिल्ड हमारा सक्सेसफुल हो चुका है और कोई भी एरर हमारे पास यहाँ पे नहीं आया है। तो मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और यहाँ पे डिपेंडेंसी भी यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड हो चुकी है। अब मैं इसको मिनिमाइज़ करूँगा। अब देखो यहाँ पे आपको ऑथेंटिकेशन यूज़ करना है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे और ऑथेंटिकेशन पे आपको क्लिक करना है। तो ऑथेंटिकेशन पे हमने क्लिक किया, इसके बाद आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस पर सेलेक्ट करना है। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, मल्टीपल टाइप के यहाँ पे ऑथेंटिकेशन आप यूज़ कर सकते हो। तो लेकिन जैसा कि आप आपको पता है हम वहाँ पे गूगल का कुछ हमने डाला नहीं है, तो हम यहाँ पे गूगल भी यूज़ नहीं करेंगे, फेसबुक भी यूज़ नहीं करेंगे और अदर्स जो ऑप्शन है वो भी हम यहाँ पे यूज़ नहीं करने वाले हैं। ओके, अब यहाँ पे हम यूज़ क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड से यूज़ करवाना है, तो आपको इसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और इसके बाद आपको इसको इनेबल कर देना है और इस वाले ऑप्शन को आपको इनेबल नहीं करना है। नहीं तो क्या होगा, जिस लिंक पे आपने भेजा, लिंक से आप रजिस्टर्ड करवाओगे उस लिंक पे एक मेल आएगा, देन आपको उसको कंफर्म करवाना पड़ेगा, तब जाके आपका यूज़र क्या हो सकता है, साइन इन हो सकता है। तो ये आप चाहो तो ये भी ऑप्शन आप यहाँ पे करवा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ नॉर्मली अगर यू यूज़र ईमेल और पासवर्ड डालता है तो वो डायरेक्टली साइन इन कर सकता है। ओके, तो मैं इसको सेव पे क्लिक करूँगा तो ये हमारे पास इनेबल हो चुका है। अब क्या हम अभी, हाँ, अब हम क्या कर सकते हैं, ईमेल एंड पासवर्ड ऑथेंटिकेशन को हम यहाँ पे यूज़ करने के लिए रेडी है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने प्रोजेक्ट पे और आपको जाना है प्रोजेक्ट सेटिंग पे और आपको लास्ट में ओके कुछ नहीं करना आपको। आप इन्हें आप यहाँ पे ऑथेंटिकेशन पे आने के बाद आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि आपके यहाँ पे करंटली कोई भी यूज़र नहीं है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको मिनिमाइज़ करेंगे और अपने एप्लीकेशन में यहाँ पे हम यूज़र को क्रिएट करने का एक कोड लिखेंगे। तो ये कोड आपको यहाँ पे मिल सकता है, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो फायरबेस ऑथेंटिकेशन, और यहाँ पे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे आके आने के बाद एंड्रॉयड में आपको कैसे ऑथेंटिकेशन करवाना है उसके बारे में आप यहाँ पे आराम से पढ़ सकते हो। तो डिपेंडेंसी वगैरह डालने के लिए बता रखा है, तो वो हमने ऑटोमेटिक यहाँ पे डाल रखी है। देखो आपको अगर साइन इन करना होगा तो आपको छोटा सा कोड करना पड़ेगा, ये वाला कोड, राइट। और अगर आप जावा में कोड करना चाहते हो तो आप इसको चेंज कर लेना। और अब जैसे ही साइन इन आप करोगे तो या तो ये करवा सकते हो कोड, ठीक है। और अब जैसे आपको रजिस्टर्ड करवाना हो तो वो भी आप यहाँ पे करवा सकते हो। तो यहाँ पे आप गेट स्टार्ट पे क्लिक करवाना और यहाँ पे आपको सारे चीज़ यहाँ पे मिल जाएंगे कि आप क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। साइन इन करवाना है अगर आपको एग्जिस्टिंग यूज़र पे, ये भी हम यहाँ पे करेंगे। लेकिन हम सब कुछ क्या करेंगे, इसको हम डायरेक्ट यूज़ ना करके हम खुद से कोड लिखेंगे और फिर हम उसको यहाँ पे करने वाले हैं, ओके। तो आपको अगर कुछ भी और चीज़ें देखना हो तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। तो मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और अपने Android Studio को ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने इसको ओपन किया। अब यहाँ पे हमें सारी चीज़ करवानी है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर लेता हूँ और सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक कमेंट ऐड कर लेता हूँ कि ये काम, काम हमारे किसके लिए था और अब जो नया हम काम करेंगे वो किसके लिए होगा। तो मैंने यहाँ पे डबल स्लैश लगाया और यहाँ पे लगाएंगे फॉर विजिबिलिटी ऑफ फील्ड्स। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे अब क्या इनिशलाइज करना पड़ेगा, एक फायरबेस ऑथेंटिकेशन को हमें इनिशलाइज यहाँ पे करना पड़ता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे बना लेते हैं एक variable private val sorry private let init var, और यहाँ लिखेंगे हम ऑथ और फायरबेस ऑथ को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आप डिपेंडेंसी नहीं डालोगे तो ये चीज़ आपके पास अवेलेबल होने वाली नहीं है, जो हमने वहाँ पे डिपेंडेंसी डालते समय यहाँ पे किया था। तो इसको मैं फॉर्मेट करता हूँ। अब देखो, इससे इसके अंदर आने के बाद, इस ब्लॉक के अंदर आने के बाद आपको इसको इनिशलाइज करना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ और यहाँ लिख लेता हूँ इनिशियलाइज फायरबेस ऑथेंटिकेशन। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है auth equal to Firebase auth get instance. ये लिख लिया हमने, इनिशियलाइजेशन हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, इससे आप यूज़र्स को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, ओके। तो अब क्या करना है हमें, जब हम Login करवाएंगे तो Login करवाने से पहले हमें रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करवाना होगा, राइट। तो हम यहाँ पे आएंगे एल्स वाले में और यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन इसका कंप्लीट करवा लेंगे, तो राइट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे बाइंडिंग डॉट, जो हमारा रजिस्ट्रेशन बटन है इसके क्लिक पे हम लगाएंगे set on click listener, click listener, और इसके अंदर हम रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस को यहाँ पे हम कंप्लीट करेंगे, ओके। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, कुछ वेरिएबल्स हमारे पास यहाँ कुछ वेरिएबल्स हमारे पास यहाँ पे काम आएंगे। जैसे कि एक होगा हमारा रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए एक वेरिएबल होगा जो कि हमारा होगा name equal to बाइंडिंग डॉट और यहाँ पे लिखेंगे हम रजिस्टर्ड नेम। ओके, एक ये फील्ड हमारे पास यहाँ पे काम आएगी, dot text dot to string हमें इसको करना है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, नेम वाले वेरिएबल में हमारे पास जो रजिस्टर्ड नेम के अंदर जो फील्ड है, ये नेम के अंदर जो फील्ड है, इसकी वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ जाएगी। ओके, तो इसको हम कंट्रोल डी कंट्रोल डी कर लेते हैं। नेम की जगह अब यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास ईमेल, एक हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे पासवर्ड। लेकिन हम इन सब के आगे एक ल-, एक और वैल्यू लगाएंगे यहाँ पे हम रजिस्टर्ड। इससे क्या होगा, हमें डिफ्रेंशिएट करने में आसानी होगी। ओके, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कैपिटल एन, और यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं कैपिटल ई, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कैपिटल पी। अब एक और फील्ड हमें यहाँ पे ऐड करना है, जिससे क्या होगा, हम अपने यूज़र के प्रोफाइल को भी हम यहाँ पे ऐड करवा सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक चीज़, ना हमें यहाँ पे रजिस्टर्ड नेम की ज़रूरत है, ना ही हमें प्रोफाइल की अभी ज़रूरत है। वो हम कब करवाएंगे, जब यूज़र का डेटा हम सेव करवाएंगे तब हमें उसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो पहले हम साइन इन वगैरह करवा लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, राइट। तो मैंने यहाँ पे मैं कमेंट कर लेता हूँ, get data, get data from edit text field, इतना हमने कर लिया। और अब क्या करना है, हमें एक कंडीशन लगवाना है कि कोई भी फील्ड हमारे पास यहाँ पे खाली ना हो। तो एक वे-, वेल बनाया मैंने और रजिस्टर्ड। तो एक काम करते हैं, हमारे पास यहाँ पे क्या होने वाला है, हमारा नेम भी हम यहाँ पे सेव करवा लेंगे और अपने जो इमेज है उसको भी यहाँ पे हम सेव करवा ही लेंगे एक ही साथ। ओके, तो मैं यहाँ पे स-, यहाँ पे क्या करता हूँ, एक और वेरिएबल बनाऊँगा वेल रजिस्टर नेम के नाम से, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको binding dot registered name dot text dot to string. ठीक है, ये हमने यहाँ पे कंडीशंस लगा ली। अब इसकी हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे जिससे क्या होगा, अगर कोई भी फील्ड्स हमारे पास एम्प्टी होगा, यानी कि इसमें अगर फील्ड में हम कुछ भी फिल नहीं करेंगे तो एक हमारे पास एरर शो होगा कि पूरे फील्ड्स को फिल करना हमारे पास यहाँ पे ज़रूरी है। ठीक है, तो हम यहाँ पे ये भी काम करवा लेते हैं। तो यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे if registered name dot is blank या इज़ एम्प्टी और registered email dot is empty और registered password dot is empty, तो क्या हो, एक कंडीशन लगाएंगे हम यहाँ पे, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक टोस्ट यहाँ पे हम शो करवा देंगे, राइट, टोस्ट, और इसमें लिखेंगे हम यहाँ पे दिस, और यहाँ पे हम लिख देंगे मैसेज, जो भी हम यहाँ पे मैसेज फिल करवाना चाहते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे please fill all the details. Okay, और इसके बाद अगर ऐसा नहीं है तो हम यहाँ पे एक एल्स कंडीशन लगाएंगे, एल्स, और यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस को यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो अब हमें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैसे करवाना है, ईमेल और पासवर्ड के थ्रू हमें यहाँ पे करवाना है। तो इसके बारे में आप फायरबेस पे डॉक्यूमेंटेशन पे जाके पढ़ सकते हो, लेकिन हम यहाँ पे डायरेक्ट यूज़ करेंगे। तो आप क्या करना पड़ेगा, ऑथ डॉट यहाँ पे आपके पास आएगा create user with email and password, right. आपको इसको सिलेक्ट करना है और इस वाले में आपको डालना है, एक तो डालना है आपको ईमेल, तो ईमेल में हमारा क्या है, रजिस्टर्ड ईमेल, और उसके बाद पासवर्ड में हमारे पास क्या है, रजिस्टर्ड पासवर्ड, राइट। तो ये दो चीज़ आ चुकी हैं। आप इसके बाद क्या लगाओगे, dot add on complete listener. अगर ये चीज़ें कंप्लीट हो जाती है तो आपको बताना है कि आपको क्या करना है। तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा टास्क, जो कि हमारा लैम्डा होगा, इसके हम चेक करवा लेंगे कि ये टास्क हमारा कंप्लीट हुआ है या नहीं। अब यहाँ पे हम एक कंडीशन लगाएंगे, इफ कंडीशन लगाया हमने टास्क जो हमारा लैम्डा है, टास्क डॉट इज़ सक्सेसफुल, अगर सक्सेसफुल हो चुका है हमारा टास्क यानी कि क्रिएट हो चुका है हमारा यूज़र, तो क्या करो, तो क्या करो वो हम यहाँ पे हम कर लेंगे। और अगर नहीं हुआ है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे वो भी हमें यहाँ पे बताना होगा। तो यहाँ पे हम डालेंगे एल्स और इसके अंदर हम वो बता देंगे कि जो हमारा काम नहीं हुआ है, राइट। तो हम यहाँ पे सबसे पहले यूज़र के डेटा को क्या करेंगे, एक तो सक्सेसफुल जैसे हमारा यूज़र हमारा क्रिएट हो जाएगा तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इन सारे फील्ड्स को सेव करवाना है अपने रियल टाइम डेटाबेस में, और यूज़र के प्रोफाइल को भी हमें यहाँ पे सेव करवाना है। तो सबसे पहले इसके लिए हमें एक दो चार चीज़ें और हमें यहाँ पे करनी पड़ेगी, उसको हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो आपको जाना है टूल्स पे, टूल्स पे जाने के बाद हम यहाँ पे रियल टाइम डेटाबेस यूज़ करने वाले हैं, तो आपको फायरबेस में जाना है और आपको यहाँ पे मिल जाएगा रियल टाइम डेटाबेस का ऑप्शन, राइट। हम यहाँ पे फायर स्टोर को भी यहाँ पे स्टोर यूज़ कर सकते थे, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे क्लाउड फायर स्टोरेज भी हम यहाँ पे यूज़ कर सकते थे, तो लेकिन हम उसको ये यूज़ ना करके हम रियल टाइम डेटाबेस यूज़ करेंगे, बिकॉज हमें अगर डेटा चेंज होता है तो रियल टाइम हमें उसको चेंज करवाना है, ठीक है। तो आपको इसको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और ऐड डिपेंडेंसी पे आपको इस पर क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद आप बिल्ड को ओपन करके देख लो, तो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि अब हम रियल टाइम डेटाबेस को यूज़ करने के लिए रेडी हैं। अब एक चीज़ और आपको यहाँ पे करना होगा कि आप इसको मिनिमाइज़ करो और आप चल जाओ सबसे पहले आपके एप्लीकेशन में, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा बिल्ड, और आप रियल टाइम डेटाबेस यूज़ करना चाहते हो तो आप इसको इस पर क्लिक करना पड़ेगा, और इसको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, यानी क्रिएट डेटाबेस का, तो आपको इसको यहाँ पे इनेबल करना ज़रूरी है। तो आप इसको ऑन करोगे और आपको यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका सर्वर जो होगा वो कहाँ पे होगा, तो आपका यूनाइटेड स्टेट में डाल सकते हो, सिंगापुर में डाल सकते हो और यूरोप वेस्ट में डाल सकते हो। तो हम यहाँ पे सिंगापुर को सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे, और आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, टेस्ट मोड और या फिर लॉक्ड मोड। तो हम यहाँ पे टेस्ट मोड में यहाँ पे ओपन करेंगे क्योंकि यहाँ पे जो सिक्योरिटी होती है वो कम होती है, लेकिन अगर आप इसको पब्लिश कर रहे हो तो आप यहाँ पे लॉक्ड मोड में ही यहाँ पे करना। ओके, तो हम यहाँ पे इनेबल कर लेते हैं।
और इनेबल करने के बाद एक चीज़ का ध्यान देना कि बाय डिफ़ॉल्ट अगर कभी कभार ऐसा होगा कि आपका जो डेटा है वो काम करना बंद कर देगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे आके रूल्स में जाके कुछ चीज़ें सेट करनी होगी। ओके, तो हम फ़िलहाल तो इसको हम ऐसे रहने देंगे और यहाँ पे डेटाबेस में चलते हैं। और अब आप इसको यहाँ पे कुछ भी नहीं है, जितना भी डेटा यहाँ पे होगा यहाँ पे सेव होने वाला है हमारा, ठीक है। जितने ब्लॉग होंगे, यूज़र की आईडी होगी, पासवर्ड होगी, सब यहाँ पे हम यहाँ पे सेव करवाएंगे, राइट। अब एक चीज़ और हमें यहाँ पे यूज़ करनी है, स्टोरेज, जिसमें हमारा क्या होगा, यूज़र के इमेजेस वगैरह को यहाँ पे हम स्टोर कर सकते हैं, राइट। और स्टोरेज को हम स्टोर करने के बाद, मतलब इस इमेज को हम स्टोर करने के बाद उसके लिंक से क्या कर सकते हैं, हम अपने इमेज में, सॉरी अपने एप्लीकेशन में हम इमेज यूज़ कर पाएंगे। तो आप इसको टेस्ट मोड में नेक्स्ट कर लेना और नेक्स्ट करने के बाद सेम आपको यहाँ से पूछेगा कुछ ऑप्शन, तो आपको इसको डायरेक्ट ऑप्शन पूछ नहीं रहा है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, डन पे यहाँ पे क्लिक कर लोगे और आप क्या इनेबल हो जाओगे, स्टोरेज को यूज़ करने के लिए आप यहाँ पे इनेबल हो जाओगे। तो इतना काम होने के बाद अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे स्टोरेज को यूज़ कर सकते हो। अब एक चीज़ और हमें यहाँ पे यूज़ करनी है जो कि हमारा ग्लाइड। तो हम यहाँ पे ग्लाइड डिपेंडेंसी यहाँ पे हम डालेंगे फॉर एंड्रॉयड, क्योंकि हम यहाँ पे जो स्टोरेज में जो डेटा है उसको हम रिट्रीव कैसे करेंगे, ग्लाइड के थ्रू हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो आपके पास फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा, आप उसको ओपन कर लेना। और ये जो डिपेंडेंसी है इसको आपको नॉर्मली कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपने Android Studio पे और यहाँ पे जाना है बिल्ड में, और बिल्ड में जाने के बाद यहाँ पे आने के बाद अब इसको इसको पेस्ट करना है, राइट। और पेस्ट करने के बाद आपको इसको चेंज करना है बिकॉज हम नया Android Studio यूज़ कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और ब्रैकेट मैंने ऑफ किया, ठीक है। अब यहाँ पे हम करेंगे सिंक और यहाँ पे बिल्ड पे जाके चेक कर लेंगे कि कोई एरर ना आए। तो ये भी हमारा सक्सेसफुल है। तो हम यहाँ पे अब इसको भी यूज़ करने के लिए रेडी है। तो इसको मैं यहाँ से ऑफ करता हूँ। और अब सबसे पहले हमें फायरबेस को भी यूज़ करना है और स्टोरेज को भी यूज़ करना है और क्या बोलते हैं डेटाबेस को भी हमें यहाँ पे यूज़ करना है। तो हम इनको भी यहाँ पे इनिशलाइज कर लेते हैं। तो एक तो हमारा हो गया फायरबेस, तो यहाँ पे हो गया प्राइवेट लेट इनिट वेयर, और ऑथ के बाद हमारा दूसरा हो जाएगा डेटाबेस, और यहाँ पे हम करेंगे इसको फायरबेस डेटाबेस, और एक हमारा हो जाएगा fire private let init var, और एक हमारा हो जाएगा स्टोरेज का। तो स्टोरेज, और आपको स्टोरेज में मिल जाएगा फायरबेस स्टोरेज। तो आपको यहाँ पे अगर नहीं मिल रहा है तो एक एक्सटेंड कर दो इसको, और फायरबेस और स्टोरेज, ओके हमने स्टोरेज का यहाँ पे डिपेंडेंसी ऐड नहीं किया है। तो वापस हम चलेंगे टूल पे, और टूल्स पे जाने के बाद और यहाँ पे आप फायरबेस पे जाओगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा क्लाउड स्टोरेज फॉर फायरबेस, ठीक ठीक है। इसको आपको ओपन करना है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और इस पे आपको क्लिक करना है। तो अब आपको यहाँ पे डिपेंडेंसी ऐड होने के बाद अब आपको मिल जाएगा यहाँ पे फायरबेस स्टोरेज के नाम से आपको स्टोरेज मिल चुकी है। अब इसको आप क्या कर लो, रिफैक्टर कर लो और इसको यहाँ से मिनिमाइज़ कर लो। तो ये सेटअप हमारा यहाँ पे कंप्लीट है। अब लास्ट हमें यहाँ पे क्या करना है, एक हमें करना है डेटाबेस और इक्वल टू आप कर दोगे इसको Firebase database get instance, और एक हमारा लास्ट क्या है स्टोरेज के लिए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे storage equal to Firebase storage get instance. इतना करने के बाद आपका तीनों ऑथेंटिकेशन, डेटाबेस और स्टोरेज को यूज़ करने के लिए आप रेडी हो। नाउ अब हम यहाँ पे चलते हैं कंडीशन पे और यहाँ पे हम कोड कर लेते हैं जो भी हमें यहाँ पे करना है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जो सबसे पहले हमारा यूज़र जो रजिस्टर्ड हुआ है उसको हमें यहाँ पे रजिस्टर्ड करना है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे एक वेरिएबल बनाएंगे वैल यूज़र के नाम से और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ऑथ डॉट करंट यूज़र। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, करंट यूज़र बन जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे यूज़र और यहाँ पे लगाएंगे डॉट लेट ब्लॉक और यहाँ पे हम लगा लेंगे एक नल सेफ्टी, राइट। और यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यूज़र के डेटा को हम यहाँ पे सेव करवा लेंगे, ओके। तो यहाँ इससे क्या होगा, जितना भी जो भी यूज़र होगा करंट यूज़र, उसके वैल्यू में जाने के बाद वहाँ पे जो भी फील्ड्स हम ऐड करवाना चाहते हैं वो हम यहाँ पे करवा पाएंगे। तो हमारे पास यहाँ पे क्या क्या चीज़ होने वाला है, एक होने वाला है वेरिएबल यूज़र रेफरेंस का, तो यूज़र रेफ का बनाएंगे हम एक वेरिएबल रेफरेंस और इक्वल टू कर देंगे हम इसको database dot get in get reference और यहाँ पे आपको यहाँ क्या डालना है, पाथ डालना है कि आपका जो डेटा सेव होगा वो कहाँ पे होने वाला है। तो सबसे पहले हमारा डेटा जो सेव होगा वो यूज़र के नोड में सेव होगा, राइट। तो यहाँ पे हम डालेंगे यूज़र्स। तो इस नेम से क्या होगा, वहाँ पे फायरबेस में हमारे पास एक डेटा सेव बनेगा, मतलब नोड बनेगा और उसमें जाके हमारे पास यूज़र का रेफरेंस आ जाएगा। इसके बाद एक और हम वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हमारा होगा यूज़र की आईडी। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं यूज़र आईडी और इक्वल टू कर देंगे हम इसको यूज़र डॉट यू आई डी। इतना कर दिया हमने तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यूज़र की आईडी मिल जाएगी यहाँ से। अब एक और हम वेरिएबल बनाएंगे जिसमें यूज़र का डेटा होगा, राइट, जैसे कि ईमेल, नेम और भी चीज़ जो हम यहाँ पे स्टोर करवाना चाहेंगे, तो वो होगा हमारा यूज़र डेटा और इक्वल टू करके हम यहाँ पे एक मॉडल क्लास बनाएंगे जिसको हम यूज़ करके क्या करने वाले हैं, यूज़र डेटा को हम यहाँ पे सेव करवाएंगे। तो यूज़र डाटा को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया और इसके अंदर हम डाल देंगे, एक तो डाल देंगे हम नेम, रजिस्टर्ड नेम, और एक हम डाल देंगे यहाँ पे रजिस्टर्ड पासवर्ड। तो ये चीज़ यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएगी। अब यहाँ पे हमारे पास ये एरर आ रहा है बिकॉज हमने इसको क्रिएट नहीं किया है, ओके। तो हम इसको करते हैं यहाँ से कॉपी और यहाँ पे चलने के बाद आप एक फोल्डर बनाओगे, यानी कि पैकेज बनाओगे एक। तो मैंने पैकेज पे क्लिक किया और यहाँ पे हम पैकेज का नाम डालेंगे मॉडल, और मॉडल में जाने के बाद आप न्यू पे क्लिक करोगे और कॉटलिन क्लास फाइल पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको डेटा क्लास पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको डालना है जो, जो भी आपने फील्ड डाला था। तो यहाँ पे मुझे डालना है यूज़र डेटा और इसको आपको क्रिएट करना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे जो जो वेरिएबल्स आपके वहाँ पे काम आएंगे उसको यहाँ पे आपको इनिशलाइज करना है। तो यहाँ पे मेरे पास एक वैल नेम नाम से वेरिएबल और इसका टाइप हमारे पास होगा स्ट्रिंग, ओके। और एक और हमारा वेरिएबल होगा वैल जो कि हमारा होगा पासवर्ड, राइट। और इसमें हम क्या करवाएंगे, ये भी हमारा स्ट्रिंग टाइप का डेटा होने वाला है। इसको हम फॉर्मेट कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पे जो एरर था वो यहाँ से ऑटोमेटिक चल जाएगा। अब मैं वापस यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र डेटा, तो ये हमारे पास अभी भी एरर आ रहा है। तो यहाँ से हमारे को इसको सिलेक्ट करना है और हमारे पास अब एरर जा चुका है, ओके। अब इस ब्लॉक के बाहर आ जाओ और यहाँ पे आपका जो यूज़र रेफरेंस वाला जो डेटा है तो ये इसको आप सिलेक्ट कर लो, डॉट यहाँ लिखो चाइल्ड और इसके अंदर आपको बताना है चाइल्ड, तो जो कि हमारा होगा यूज़र आईडी, और इसके बाहर जाने के बाद डॉट एक और चाइल्ड ब्लॉक बनेगा हमारे पास, और नहीं सॉरी यहाँ पे हमें करना है सेट वैल्यू और यहाँ पे आप डाल दोगे यूज़र डेटा। तो इतना करने के बाद आपका क्या होगा, यूज़र डेटा के अंदर जाने के बाद ये जो वैल्यूज़ है हमारे पास स्टोर हो जाएगी, राइट। अब इसको हम फॉर्मेट करते हैं और इसके बाद आते हैं। अब हमें क्या करना है, ईमेल और पासवर्ड तो हम यहाँ पे हमारे पास स्टोर हो चुकी है, या फिर जो हमारा क्रिएशन था यूज़र का वो हमारे पास यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हमें एक चीज़ और बनाना है और स्टोर करवाना है, वो क्या है हमारे पास इमेज को यहाँ पे हमें स्टोर करवाना है। तो उससे पहले हम यहाँ पे एक कमेंट कर लेंगे कि save user data into Firebase real time database, इतना हमने कर लिया यहाँ पे कमेंट। अब इसके बाद हमें यहाँ पे सेव करवाना है यूज़र के फ़ोटो को। तो सबसे पहले हम उसको स्टोरेज में सेव करवाएंगे, तो यहाँ हम एक कमेंट ऐड कर लेते हैं, upload, upload image to Firebase store storage, okay. तो यहाँ पे हम एक वेरिएबल बनाएंगे वेल स्टोरेज का हम रेफरेंस चाहिए कि हमारा स्टोरेज कहाँ पे है, तो उसके लिए तो यहाँ हम बनाएंगे store storage equal to sorry storage reference equal to, यहाँ पे बनाए बताएंगे हम इसको कि storage dot reference dot child, और यहाँ पे हमें बताना है कि पाथ का नाम क्या होगा। यहाँ पे जैसे हम कुछ भी चीज़ यहाँ पे स्टोर करवाते हैं तो एक फ़ोल्डर बनाते हैं हम उसमें, हमारे जो फायरबेस डेटाबेस है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे एक फ़ोल्डर बनेगा, है ना, और एक फ़ोल्डर बनने के बाद उसमें हमारा फ़ाइल सेव होगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि हम एक फ़ोल्डर का नाम बताएंगे, उसके बाद हम बताएंगे कि वो किस टाइप का डेटा है, और उसके बाद हम उसको सेव करवा लेंगे। तो मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और यहाँ पे हमें वही चीज़ यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे वो हमारा किस टाइप का डेटा है, प्रोफाइल अंडरस्कोर इमेज के नाम से हमारा एक फ़ोल्डर बनेगा और इसमें हम लगाएंगे एक स्लैश, और स्लैश लगाने के बाद आप यहाँ पे बताओगे कि पर्टिकुलर किस नाम से आप डेटा सेव करवाना चाहते हो। तो हम यहाँ पे लगाएंगे डॉलर और हमें मिल रहा है यूज़र आईडी, तो उसी के नाम से हमारे पास क्या हो जाएगा, इमेज का नेम आ जाएगा। और यहाँ पे डॉट हम यहाँ पे इसका किस टाइप का फॉर्मेट रखना चाहते हैं, तो आप इसका फॉर्मेट क्या रखोगे, जे पी जी। तो आपको इतना कर, सा करना है। तो इसमें क्या होगा, जो भी एक हमारे पास नोड बनेगा यानी कि फोल्डर बनेगा प्रोफाइल इमेज नाम से, और उसके अंदर जो यूज़र की आईडी होगी उस नेम से क्या होगा, वो हमारा जो इमेज है वो यहाँ पे हमारे पास स्टोर हो जाएगा। और लास्ट में एक्सटेंशन उसका क्या रहेगा, dot J P G, sorry J P G. तो इतना काम हमने यहाँ पे कर लिया। अब क्या करना है, हमें एक कंडीशन लगानी है इफ़, और उस कंडीशन से पहले हमें एक चीज़ और यहाँ पे चाहिए। तो मैं इसको एक बार के लिए हटा देता हूँ जिससे हमारे पास एरर शो ना हो। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, अपने स्टोरेज से अपने इमेज को यहाँ पे सिलेक्ट करवा के उसको यहाँ पे सेट भी करवाना पड़ता है, राइट। तो हम यहाँ पे सबसे पहले वो काम यहाँ पे हम करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे इसके लिए, जो हमारा कार्ड वाला बटन है, सॉरी कार्ड जो है, उस पर हम यहाँ पे एक सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाएंगे। तो चलते हैं सबसे पहले और चेक कर लेते हैं कि हमारा जो ये जो है इसको हम यहाँ पे मतलब कार्ड पे अगर सिलेक्ट होता है ना, इस वाले कार्ड पे, कार्ड व्यू पे, तो इसको सिलेक्ट करने के बाद हम क्या करवा लेंगे, एक इमेज पिकर हम यहाँ पे अपीयर करेंगे और उसके अंदर हम इमेज जो सिलेक्ट करेंगे उसको हम यहाँ पे इस वाले इमेज व्यू के अंदर हम यहाँ पे सेट करवा लेंगे, राइट। तो हम चलते हैं यहाँ पे और जो ये ब्लॉक है हमारा ऑन क्रिएट वाला ब्लॉक, इसमें लास्ट में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक कमेंट करना है, set on click listener for the choose image, right. तो हमने इतना किया और यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाइंडिंग डॉट कार्ड व्यू, इस पे हम लगाएंगे dot set on click listener, click listener, और इसके अंदर हम यहाँ पे एक बनाएंगे वेरिएबल वैल इंटेंट नाम से, ओके। और इसमें हम पास करेंगे इंटेंट इक्वल टू इंटेंट, और यहाँ पे आपको लगाना है ब्रैकेट, और इसमें हम क्या करवाएंगे इंटेंट डॉट, अब यहाँ पे हमें बताना पड़ता है इसका टाइप, तो टाइप इक्वल टू ये किस टाइप का होने वाला है हमारे पास, इमेज, ठीक है। आपको बिल्कुल ऐसा कैसा लिखना है और आपको इमेज लगाने के बाद आपको स्टार लगाना है, राइट। इतना किया आपने। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इंटेंट डॉट एक्शन और इक्वल टू आप यहाँ पे क्या करोगे, इंटेंट डॉट, और यहाँ पे एक्शन आपके पास बहुत सारे एक्शन आ रहे होंगे, तो आपको गेट कंटेंट वाला इसको सिलेक्ट करना है, राइट। हम ये इंटेंट कब लेते हैं, जब हमें कुछ चीज़ें सिलेक्ट करवानी होती है, ओके। और इतना करने के बाद आपको क्या करना है, स्टार्ट करवाना है एक्टिविटी को।
स्टार्ट एक्टिविटी, लेकिन आपको यहाँ पे स्टार्ट एक्टिविटी फॉर रिजल्ट आपको इसको सिलेक्ट करना है। ओके, इतना करा आपने। अब इसमें आप पास कर दोगे इंटेंट और इसमें आप कर दोगे क्रिएट चूज़र, ये आपको मिल रहा है क्रिएट चूज़र, तो आपको इसको इसको सिलेक्ट करना है और इसके अंदर आपको पास कर देना है आपका इंटेंट और यहाँ पे आप लगाओगे और जो भी आप यहाँ पे मैसेज डालना चाहते हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ सिलेक्ट इमेज, सिलेक्ट इमेज, और इसके बाद आने के बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे लिखना है pick visual media request, sorry हम यहाँ पे इमेज पिक करवाना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे pick image, pick image, okay. और यहाँ पे देखो ये वाला जो इंटेंट था ना, ये यहाँ पे ऐसे काम नहीं आएगा और एक ब्रैकेट हमें यहाँ से हटाना है, रिमूव करना है। अब यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा ये पिक, यहाँ पे आपको कैपिटल ही लिखना है, P I C K underscore I M A, और ये अभी भी नहीं आ रहा है हमारे पास। और ये यहाँ पे इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि हमें यहाँ पे ऊपर जाने के बाद एक वेरिएबल यहाँ पे क्रिएट करना पड़ता है। मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ये फालतू का चीज़ है। ओके, तो यहाँ पे हम एक वेरिएबल बनाएंगे जो हमारे अभी काम आएगा, private let init var, sorry private val val, और यहाँ पे हमारे पास होगा pick, pick underscore image underscore, और यहाँ पे आप लिखोगे रिक्वेस्ट और इक्वल टू कर दोगे आप इसको वन। इतना आपको करना है। और एक और यहाँ पे वेरिएबल बनेगा जो कि हमारा होगा इमेज यूआरआई के लिए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्राइवेट वेर और यहाँ पे हम लिख देंगे इमेज यूआरआई और इसको एक्सटेंड करेंगे हम एज अ यूआरआई और यहाँ पे लगाएंगे इक्वल टू नल। इतना आपको करना है। अब आपके पास नीचे जाओगे और यहाँ लिखोगे पिक इमेज रिक्वेस्ट, आपने इसको सेलेक्ट कर लिया, तो इतना हमने कर लिया। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे एक फंक्शन को ओवरराइड करना है, जिससे हम क्या होगा कि इस चीज़ों को हम यहाँ पे चेक करवा पाएंगे कि हमारा जो इमेज पिकर है वो सक्सेसफुली वर्क करा है या नहीं करा। तो आप इसके बाहर, इसके बाद और इसके बाहर आने के बाद आपको क्या करना है, ओवरराइड, ओके, और आपको यहाँ पे आने के बाद ओवरराइड करोगे एक फंक्शन को जो कि होता है हमारा फन और ऑन एक्टिविटी, ऑन एक्टिविटी रिजल्ट के नाम से ओवरराइड फन, और यहाँ पे आपको लिखना है ऑन एक्टिविटी रिजल्ट और आपको इसको सिलेक्ट करना है। नाउ अब आपको क्या करना है, एक कंडीशन लगानी है इफ़, और यहाँ पे चेक करवाएंगे कि रिजल्ट कोड डेटा वगैरह हमारे पास यहाँ पे सही है या नहीं। तो यहाँ पे हम लगाएंगे रिक्वेस्ट कोड और इक्वल टू इक्वल टू हमारा पिक इमेज रिक्वेस्ट के बराबर है या नहीं, एंड एंड कंडीशन लगाया हमने, और रिजल्ट कोड को हम यहाँ पे चेक करवा लेंगे। रिक्वेस्ट कोड, सॉरी एक हमने रिक्वेस्ट कोड को करवाया, अब यहाँ पे हमें करवाना है रिजल्ट कोड और इक्वल टू इक्वल टू हमारे पास है रिजल्ट कोड ओके है या नहीं। और यहाँ पे एक और कंडीशन लगाएंगे हम, and data is not equal to null होना चाहिए। एंड एक और कंडीशन हम यहाँ पे लगाएंगे डेटा डॉट डेटा, वो भी हमारा क्या नहीं होना चाहिए, नॉट नल होना चाहिए, नॉट नल, यानी कि कुछ ना कुछ वैल्यू सब में होनी चाहिए और कुछ चीज़ें हमारे पास करेक्ट होनी चाहिए। तो ये हमने यहाँ पे एक कंडीशन लगा लिया। अब यहाँ पे क्या करवाना है, इसके बाद हमें सिर्फ सिंपली अपने इमेज को, अगर सब कुछ सही है, ये सारा कुछ सही है, तो हम अपने इमेज को क्या करवा लेंगे, सेट करवा के शो करवा लेंगे। ओके, आप क्या कर सकते हो, ये जो मेथड है हमारा, ये हमारा क्या हो चुका है, डेप्रिकेटेड हो चुका है। तो आप कोशिश करना कि आप न्यू मेथड यूज़ करो, मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है। आप नॉर्मली जाना, इमेज पिकर सर्च करना फॉर एंड्रॉयड, तो आपको मिल जाएगा न्यू मेथड। ओके, तो अब यहाँ पे हमें क्या करवाना है, बस अपने इमेज को सेट करवाना है। तो सेट करवाने के लिए हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, ग्लाइड लिखते हैं। आप ग्लाइड लिखोगे जैसे ही तो आपके पास ग्लाइड मिल जाएगा, डॉट विथ आपको लिखना है और यहाँ पे विथ के अंदर आपको डालना है कॉन्टेक्स्ट। तो कॉन्टेक्स्ट हम यहाँ पे डाल देंगे, जहाँ पे आपको सेट करवाना है तो हम यहाँ डाल देंगे दिस, और इसके बाद आपको लिखना है डॉट लोड, है ना, और लोड में आपको डालना है इमेज यू आर आई। तो आपका यहाँ पे इमेज यू आर आई मिल नहीं रहा है बिकॉज हमने यहाँ पे इसको डिक्लेयर नहीं किया है। तो आप लिखोगे image U R I equal to data dot data, इतना आपने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे आप लिख सकते हो इमेज यू आर आई और यहाँ पे आप लगाओगे एक ब्रैकेट, यहाँ पे लिखोगे डॉट अप्लाई और यहाँ पे आप डाल दोगे request code, request option, request, और यहाँ पे हमें कैपिटल आर लिखना था, रिक्वेस्ट, और अब आपको मिल जाएगा यहाँ पे option dot circular crop transform. और इसके बाद लास्ट आपको क्या करवाना है, आपको कहाँ पे बताना है, इसको कहाँ पे सेट करवाना है। तो आप लिखोगे यहाँ पे इनटू बाइंडिंग डॉट, जो हमारा कौन सा है, इमेज व्यू है, यानी कि यूज़र इमेज है हमारा, रजिस्टर्ड यूज़र इमेज, इसमें हमें यहाँ पे इसको सेट करवाना है। तो इतना हमें यहाँ पे लिखना था और हम रेडी टू गो है अपने इमेज पिकर के लिए। ओके, अब हम थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। हमने यहाँ पे जो देखो, हम यहाँ पे क्या सेव करवा रहे हैं, यूज़र का एक नेम सेव करवा रहे हैं और एक पासवर्ड सेव करवा रहे हैं। लेकिन पासवर्ड सेव करवाना अच्छी बात नहीं होती है, इसलिए हम यहाँ पे चेंज करेंगे और यहाँ पे हम लिख लेंगे पासवर्ड की जगह ईमेल। ओके, हमने यहाँ पे ईमेल यहाँ पे सेव करवा लिया है, राइट। तो अब इसको हम यहाँ पे रन करते हैं और चेक करते हैं हमारा ये परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे ओपन किया इसको और अपने एमुलेटर को मैंने ओपन कर लिया। अब देखो, सबसे पहले हमें क्या करना है, Login तो करना नहीं, ऑब्वियस सी बात है। हमें यहाँ पे रजिस्टर्ड करना है, तो हम बैक करेंगे, रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें सबसे पहले इमेज सेलेक्ट करना है, लेकिन हमारा एप्लीकेशन कर गया क्रैश। तो चल के देखते हैं क्या दिक्कत आई। लॉग पे चलते हैं और यहाँ पे हम ऊपर जाएंगे और चेक करते हैं कि इशू क्या आया हमारे एप्लीकेशन में। ओके, एक बार मैं आप वापस अपने एप्लीकेशन को रन किया, रजिस्टर्ड पे क्लिक किया, यहाँ तक सब कुछ सही है। और जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, ओके, I don't know क्या हुआ था उस टाइम, वो ये क्रैश कर गया, लेकिन अब करा नहीं, शायद क्रैश नहीं किया, वो एप्लीकेशन रन ही नहीं हुआ था। ठीक है, तो लॉन्च ही हमारा एप्लीकेशन देर से हुआ था। तो मैं वापस से ओपन कर लेता हूँ अपने इसको और यहाँ पे, और यहाँ पे हम सबसे पहले डालेंगे अपना नेम। तो मैंने डाला सूरज शर्मा और ईमेल डालेंगे हम यहाँ पे। तो ईमेल आप कुछ भी डाल सकते हो, admin at the rate Gmail dot com और पासवर्ड में आपको डालना है पासवर्ड। तो पासवर्ड डालेंगे हम यहाँ पे one two three four five six, minimum six digit आपका होना ज़रूरी है। और आप जैसे यहाँ पे रजिस्टर्ड पे क्लिक करोगे तो ये आपका रजिस्टर्ड होना चाहिए था। तो मैं एक बार क्या करता हूँ, ऑथेंटिकेशन पे जाता हूँ और यहाँ पे अभी कोई भी यूज़र आया नहीं है। तो इसके लिए हम यहाँ पे चलते हैं और एक टोस्ट वगैरह शो करवा लेते हैं, जिससे हमें पता चल जाएगा कि क्या इशू है या नहीं है। तो यहाँ पे हम गए बाइंडिंग डॉट रजिस्टर्ड बटन, इस पर हमने क्लिक किया। तो यहाँ पे अगर यूज़र सक्सेसफुली क्रिएट हो जाता है और उसका डेटा अगर सेव हो जाता है तो हम यहाँ पे एक टोस्ट शो करवा देंगे। तो यहाँ पे हम टोस्ट शो करवाएंगे, टोस्ट, और यहाँ पे लिखेंगे हम दिस, और यहाँ पे डालेंगे यूज़र रजिस्टर सक्सेस सक्सेसफुल, और एल्स वाले ब्लॉक में आके भी हम यहाँ पे एक टोस्ट लगाएंगे, टोस्ट दिस, और यहाँ पे हम लिखेंगे यूज़र रजिस्ट्रेशन फेल्ड, और इसको हम सही कर लेते हैं और हम इसको रन करते हैं वापस से और चेक कर लेते हैं कि हमारा क्या इशू है। तो हम वापस गए, रजिस्टर्ड पे गए और हमने कुछ फील्ड्स डाली यहाँ पे, कुछ ईमेल डाला, admin at the rate Gmail dot com, और यहाँ पे हम पासवर्ड डालेंगे one two three four five six, और इमेज को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया और यहाँ पे हम रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमारा यूज़र जो है क्रिएट नहीं हो पा रहा है। ओके, तो हम इसके लिए क्या करते हैं, चेक करवा लेते हैं कि क्यों हमारा यूज़र यहाँ पे क्रिएट नहीं हो पा रहा है।
ऊपर चलते हैं और चेक करते हैं। तो जब रजिस्टर बटन पे हम क्लिक करेंगे तो एक रजिस्टर्ड नेम होगा, उसके बाद ईमेल होगा, ओके। और इसको दिख गया आपको, यहाँ पे हम तीनों फील्ड में क्या ले रहे हैं, नेम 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 ले रहे हैं। यहाँ पे जबकि हमारे पास होना चाहिए था एक ईमेल होना चाहिए था, एक हमारे पास होना चाहिए था यहाँ पे पासवर्ड। तो ये पासवर्ड हो गया। अब और हम यहाँ पे और एक बार हम यूज़र मॉडल को भी चेक कर लेते हैं। और देखो यहाँ पे हम यहाँ पे पासवर्ड सेव करवा रहे हैं। पासवर्ड की जगह यहाँ पे हमें क्या सेव करवाना है, email सेव करवाना है। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे email, ओके। तो एक ये भी इशू हमारे यहाँ पे फिक्स हो चुका है। और यहाँ पे देख लेते हैं और क्या इशू है। और हमने यहाँ पे जब इमेज को स्टोर करवा रहे हैं तो वो हमने यहाँ पे स्टोरेज में सेव करवाया ही नहीं है, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्टोरेज डॉट पुट फाइल और यहाँ पे डाल देंगे हम इमेज यू आर आई और इसको हम कर देंगे नॉट नल। और हाँ, यहाँ पे हमारा स्टोरेज में जाके इमेज भी हमारा स्टोर हो जाएगा। अब और क्या करना है देख लेते हैं। अब यहाँ पे चलता हूँ मैं फायरबेस पे और कुछ चीज़ें जो हैं वो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि उसमें कोई दिक्कत ना हो। तो एक चीज़ आपको जाना है रियल टाइम डेटाबेस पे और रूल्स में जाने के बाद मेक श्योर कि आपका ये दोनों ट्रू हो और स्टोरेज में आपको कुछ भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अब एक बार हम क्या करते हैं, रन करते हैं अपने एप्लीकेशन को फिर से और अब चेक कर ले कर लेते हैं कि ये इशू फिर से आता है या नहीं। तो मैंने रन किया, हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है। रजिस्टर पे मैंने क्लिक किया, इमेज हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं, आ, ये वाला नेम हम डाल देते हैं यहाँ पे, नेम हम डाल देते हैं ये, और email डाल देता हूँ मैं admin at the rate Gmail dot com और पासवर्ड मैं डाल दूँगा one two three four five six, right. अब मैं यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करूँगा तो रजिस्टर्ड सक्सेसफुल हो चुका है। अब इसको हम वापस से रिफ्रेश करते हैं तो चेक करते हैं कि हमारे पास स्टोरेज में इमेज आई या नहीं आई। तो यहाँ पे हमारे पास प्रोफाइल इमेज के नाम से हमारे पास एक फोल्डर आ चुका है और इसके अंदर जाने के बाद हमारे पास इमेज भी आ चुकी है। अब इस पर आप क्लिक करोगे तो जो इमेज हमने स्टोरेज किया था यहाँ पे वो यहाँ पे शो हो रहा है, राइट। अब इसी यूआरएल को यूज़ करके हम क्या करेंगे, बाद में इसको शो करवा लेंगे। अब रियल टाइम डेटाबेस में चलते हैं और यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि हमारा डेटा सेव हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हमें हमारा डेटा अभी भी यहाँ पे सेव नहीं हुआ है, राइट। तो अब इसका हम लास्ट देख लेते हैं कि क्या इशू है। तो इसको मैंने मिनिमाइज़ किया, तो यहाँ पे हम चलेंगे और एक बार हम इसी को देख लेते हैं। तो जो हमारा यूज़र मॉडल वाला जो क्लास है ये ये हमने यहाँ पे गलत लिख दिया है। तो इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ से रिमूव करूँगा और यहाँ पे हम कस्टम वापस से डालेंगे यूज़र डेटा। और देखो आपको इसको कौन सा सिलेक्ट करना है, ऑटोफिल वाला नहीं, ये वाला आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना जो भी आपका एप्लीकेशन का नेम होगा। तो आपको इसको सिलेक्ट किया और अब इसको हम रन करके देखते हैं तो हो सकता है ये इशू हमारे पास फिक्स हो जाएगा और हो सकता है क्या ये इशू हमारे पास फिक्स हो ही जाएगा। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और अपने एप्लीकेशन को रजिस्टर्ड पे क्लिक करता हूँ। इमेज पे मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, एक इमेज यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया, नेम डाल दिया मैंने कुछ भी, और कुछ भी डालने के बाद at the rate Gmail डॉट कॉम हमने यहाँ पे लिखा और पासवर्ड में डाल दिया मैंने कुछ भी रैंडम डिजिट डाल दिया। अब इसको मैं रजिस्टर्ड पे क्लिक करूँगा तो रजिस्टर्ड हमारा सक्सेसफुल हो चुका है और अब यहाँ पे हमारे पास डेटा आ जाना चाहिए। तो मैं इसको रिफ्रेश करूँगा और अब देखते हैं कि हमारा डेटा आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो अभी भी हमारे पास डेटा नहीं आया है, लेकिन ऑथेंटिकेशन हमारा सक्सेसफुल हो चुका है और स्टोरेज में जो डेटा है वो भी हमारे पास आ रहा है, लेकिन रियल टाइम डेटाबेस में हमारा डेटा सेव नहीं हो पा रहा है। तो चलिए इसको हम फिक्स कर लेते हैं। इसको फिक्स करने के लिए हम लगाएंगे लॉग, जिससे हमें पता चलेगा कि इशू क्या है। तो हमारे पास क्या क्या चीज़ें वर्क कर रही है परफेक्टली। जो हमारा रजिस्ट्रेशन हो रहा है वो सक्सेसफुल हो रहा है, राइट। यहाँ तक का मतलब यहाँ तक का काम हमारे पास सक्सेसफुल हो रहा है। जब हम यहाँ पे ये वाला डेटा स्टोर करवा रहे हैं स्टोरेज में, वो भी हमारा यहाँ पे परफेक्टली वर्क कर रहा है, ओके। अब इसके बाद हमारे पास क्या सेव नहीं हो रहा है, सिर्फ ये वाला जो ब्लॉक है, ये वाला ब्लॉक हमारे पास वर्क नहीं कर रहा है। तो जब हमने यहाँ पे सेट वैल्यू किया तो इसके बाद हम यहाँ पे एक लॉग लगाएंगे dot add on complete listener, और इसके अंदर आप लगाओगे लॉग डी, और यहाँ पे लॉग डी लगाने के बाद आपको लिखना है ऑन क्रिएटेड, और मैसेज में आप लगाओगे डाटा सेव्ड, ठीक है। इतना हमने लिख दिया। और अगर फेल होता है तो क्या करना है हमें, तो यहाँ पे हम लगाएंगे dot add on failure listener, ये लगाना है हमें। यहाँ पे भी हमें लॉग लगाना है और यहाँ पे हम लगाएंगे लॉग ई, क्योंकि यहाँ पे हमें एक्सेप्शन देखना है। तो यहाँ पे ऑन क्रिएट है और इसमें हम डाल देंगे एरर सेविंग डेटा, तो आप कुछ भी डाल देना, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस ये मैसेज है। और यहाँ पे हम लगाएंगे डॉलर, और जो हमारा डेटा है वो आ रहा है, वो आ रहा है हमारे पास ई डॉट मैसेज में, और ई हमें यहाँ पे लेना पड़ेगा लैम्डा ई, तो ई आ गया हमारे पास, और ई डॉट हमें यहाँ पे क्या करना है, मैसेज, तो आपके पास ये आ जाएगा, एरर सॉल्व हो जाएगा। अब इन दोनों को हम यहाँ पे टैग कर देंगे और इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, राइट। इतना हमने कर लिया और इसकी यहाँ पे अब हमें ज़रूरत नहीं है। तो अब इसको हम वापस से रन करते हैं और चेक कर लेते हैं लॉग में जाने के बाद कि क्या एरर है। तो मैंने यहाँ पे इस टैग को पेस्ट किया, अपने एप्लीकेशन को हम रन होने देते हैं और हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है। और हम रजिस्टर्ड पे क्लिक किया, हमने एक सबसे पहले इमेज सेलेक्ट किया और इसके बाद हमने ईमेल डाला और यहाँ पे हमने कुछ भी नेम डाला और पासवर्ड डाल दिया हमने यहाँ पे कुछ भी, राइट। अब हम लॉग पे चलते हैं और यहाँ पे जैसे रजिस्टर्ड पे क्लिक किया हमने तो हमारे पास कुछ ऐसा टाइप का दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास एरर नहीं दिखाया और ना ही हमारा डेटा सेव हुआ है या नहीं हुआ है, ये भी हमें यहाँ पे नहीं मिला है। इसको हम हाइड करते हैं और देखते हैं कि हमने सही लगाया है या नहीं लॉग को। ओके, और यहाँ पे हमने कंप्लीट लिसनर लगाया, जबकि हमें यहाँ पे लगाता लगाना था सक्सेस लिसनर, और यहाँ पे लगाना था हमें ऐड ऑन फेलियर लिसनर। एक बार और रन करते हैं और लॉग में जाने के बाद चेक करते हैं। मैंने लॉग को रन किया और यहाँ पे मैंने इसको रन किया और वापस से हम कुछ ना कुछ डेटा डालते हैं। नेम, ईमेल डाला मैंने, कुछ भी, पासवर्ड डाला और यहाँ पे रजिस्टर्ड किया मैंने, और सेम इशू आया हमारे पास। और एक बार हम लॉग हटा के देखते हैं कि इससे पहले भी कुछ इशू आ रहा है या नहीं। ओके, आपको दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ पे कि P C dot Firebase database connection was forcefully killed by the server, will be not attempt reconnecting region database live a different region. हमने जो रीजन सेलेक्ट किया था पहले उसको हमने यहाँ पे गलत कर दिया था। तो please change your real to U R L to. तो आपको क्या करना है, इस वाले यू आर एल को कॉपी करना है। और अब मैं बताता हूँ आपको इसको कैसे फिक्स करना है। अगर आपने चेंज रीजन वगैरह चेंज नहीं किया होगा तो वो इशू आपके पास नहीं आएगा। आपको यहाँ पे जाना है और जो आपका ये है डेटाबेस फायरबेस वाला, इसके अंदर जाने के बाद इसको आपको क्या करना है, पेस्ट करना है। तो मैंने इसको यू आर एल को पेस्ट कर दिया। अब ये हमारा परफेक्टली वर्क कर जाएगा। तो अब इसको हम वापस रन किए, राइट। और अब चलते हैं अपने रियल टाइम डेटाबेस पे। अभी देख लो ये नहीं है आपके पास, यहाँ पे कोई भी डेटा नहीं है। अब जब मैं रजिस्टर्ड पे क्लिक करूँगा और कुछ डेटा यहाँ पे मैं डालूँगा तो अब ये हमारे पास सेव हो जाएगा। लेकिन आपने अगर रीजन वगैरह चेंज नहीं किया होगा तो ये इशू आपके पास आएगा ही नहीं, पहली बात तो, ठीक है। तो मैंने इसको ये किया, राइट पे क्लिक किया और रजिस्टर्ड पे क्लिक किया। ओके, सक्सेसफुल हो गया। और देखो हमारे पास एक यूज़र नाम का नोड बन गया, उसके अंदर यूज़र की यू आई डी आ गई, उसके बाद हमारे पास ईमेल आ गया और एक उसके बाद हमारे पास उसका नेम आ गया। तो यहाँ तक हमने काम परफेक्टली कर लिया है। और अगर आपके पास भी ये सेम इशू आ रहा हो तो आप एक बार लॉग को ज़रूर चेक कर लेना कि अगर आपका ये सेम इशू आ रहा होगा ना यहाँ पे ब्लॉक्ड वाला, मतलब कंट्री रीजन वाला, तो वो चीज़ को आपको ऐसे सॉल्व करनी है, ठीक है। वहाँ पे खुद बता रखा है आपको लॉग में कि आपको इसमें कन्वर्ट कर लो, तो आपका ये परफेक्टली वर्क कर जाएगा। वो कनेक्ट ही नहीं हो पा रहा था हमारे रीजन से, इस चक्कर में हम उसको यूज़ नहीं कर पा रहे थे। तो एक मेक श्योर कि आप भी यहाँ पे जाके चेक कर लेना, लेकिन आपकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने रीजन दूसरा सेलेक्ट नहीं किया होगा तो। तो यहाँ पे हमारा यूज़र का क्रिएशन का काम पूरा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसी जो हमने यूज़र से क्रिएट किया है इसके थ्रू हम यहाँ पे अब Login भी करवा लेंगे। ओके, जब हम Login वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे अब Login करवाना है। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ सबसे पहले तो, और अब एक बार लॉग को हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि टैग में हमारे पास वो सक्सेसफुल हुआ या नहीं। तो यहाँ पे देखो डेटा सेव्ड भी हो चुका है हमारे पास, राइट। तो चलो मैं इसको अब मूव करता हूँ और इस दोनों लॉग को मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ से लॉग को कर लिया रिमूव। चाहो तो आप रहने देना या कमेंट कर देना, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ओके, और लॉग के साथ साथ मैंने ऊपर वाला चीज़ भी डिलीट कर दिया था, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, तो अब हमें Login करवाना है। तो Login वाले बटन पे सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पे, और Login वाले बटन पे जाने के बाद हम यहाँ पे कुछ कोड करेंगे। एक चीज़ मैं यहाँ पे पहले कोड को थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और मैं इसको भी क्लोज़ करता हूँ यहाँ से। रजिस्टर्ड बटन है और ये हमारा है Login वाला टास्क, राइट। तो हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, बाइंडिंग डॉट Login button dot set on click listener हमने यहाँ पे ऐड किया। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, जिन वेरिएबल्स की हमें यहाँ पे ज़रूरत है उसको हम यहाँ पे फाइंड करेंगे। तो हमें दो बटन की यहाँ पे ज़रूरत है, एक ईमेल की और एक पासवर्ड की। तो इन दोनों चीज़ की हमें यहाँ पे ज़रूरत है, तो मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट किया। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, रजिस्टर्ड की जगह यहाँ पे होने वाला है दोनों में Login. तो यहाँ पे मैं Login कर लेता हूँ और यहाँ पे भी रजिस्टर्ड की जगह हमारे पास हो जाएगा नॉर्मल ईमेल या फिर Login email एड्रेस, और यहाँ पे नीचे हो जाएगा मेरे पास Login password. तो Login लिखा मैंने और पासवर्ड ऑटोमेटिक आ चुका है मेरे पास। तो ये दोनों फील्ड्स हमारे पास आ चुके हैं जो कि हमारे पास अभी डिजेबल है, राइट। यहाँ पे चलते हैं और ये दोनों फील्ड्स आने के बाद अब इन दोनों फील्ड के अंदर भी हमें क्या लगाना है, एक कंडीशन लगाना है जो कि हमारा होगा if login email dot is empty और login password dot is empty. अगर ऐसा है तो आप क्या कर दो, यहाँ पे एक टोस्ट शो करवा दो दिस, और यहाँ पे हम डाल देंगे message please fill all the detail. इतना आपको करना है। और इसके बाद एल्स ब्लॉक में आप लगाओगे, अगर ऐसा नहीं है तो आप क्या कर दो, Login कर दो। तो Login करने के लिए हमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, एक तो ऑथ वेरिएबल की, तो ऑथ लगाएंगे डॉट। अब यहाँ पे हमें साइन इन करना है, क्रिएट नहीं करना है, तो हम यहाँ पे साइन इन करेंगे विथ ईमेल एंड पासवर्ड। आपको इसको सिलेक्ट करना है और इसमें आपको दोनों वेरिएबल्स यहाँ पे डालना है। तो एक हमारा है Login email और दूसरा हमारे पास है Login password. दो चीज़ आ गई हमारे पास। अब यहाँ पे आप क्या करोगे, dot add on success listener या ऐड ऑन कंप्लीट लिसनर, ये लगाया हमने। अगर ये कंप्लीट हो जाता है तो हम यहाँ पे एक तो हमें यहाँ पे लैम्डा लेंगे और उससे हम चेक करेंगे कि यहाँ पे ये टास्क जो है हमारा कंप्लीट हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हम लगाएंगे एक if condition, task dot is successful. अगर सक्सेसफुल हो जाता है तो यहाँ पे क्या करो, एक मैसेज शो करवा दो टोस्ट का, टोस्ट, और यहाँ पे करोगे आप दिस, और यहाँ पे लिखोगे Login सक्सेसफुल, और इसमें हम एक इमोजी भी यहाँ पे शो करवाएंगे। इमोजी के लिए आपको विंडो प्लस आपके पास एरो वाला की मिलेगा, यानी कि लेस देन या ग्रेटर देन वाला की, जो कि की हमारा ये है, ये वाला की आपको लगाना है, तो आपके पास इमोजी का विंडो आ जाएगा। फिर आप जो भी विंडो वो इमोजी आप यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहोगे वो आप यहाँ पे करवा लोगे। और एक हम एल्स ब्लॉक लगाएंगे और एल्स ब्लॉक में हम एक मैसेज या फिर एरर हम यहाँ पे शो करवा देंगे, राइट। तो हम यहाँ पे लिखते हैं टोस्ट और यहीं पे हम लिखेंगे दिस और मैसेज में हम लिखेंगे Login फेल्ड फेल्ड और यहाँ पे लिखेंगे प्लीज़ एंटर करेक्ट डिटेल्स। और एक कंडीशन हमें यहाँ पे और लगाना है, अगर Login सक्सेसफुल हो जाता है तो उसको हम यहाँ पे कहाँ पे भेजना है, भेजना है हमें इसको। तो यहाँ पे हम करेंगे स्टार्ट एक्टिविटी, इसमें डालेंगे हम इंटेंट और इंटेंट में डाल देंगे हम दिस। यहाँ से आपको कहाँ पे जाना है, Main activity colon colon class dot Java. अगर ये Login सक्सेसफुल हो जाएगा तो हमें इसको यहाँ पे भेज देना है, और अगर Login सक्सेसफुल नहीं होता है तो हम यहाँ पे एक टोस्ट शो करवा देंगे, जिससे यूज़र को पता चल जाएगा कि आपने कुछ ना कुछ मिस्टेक की है। अब एक चीज़ और हमें यहाँ पे करवाना है कि जैसे अगर जो यूज़र है रजिस्टर बटन पे क्लिक करेगा तो क्या होगा, अगर वो सक्सेसफुल कर जाता है, मतलब वो सक्सेसफुली यूज़र क्रिएट हो जाता है और उसका डेटा अगर यहाँ पे सेव हो जाता है, तो उसके बाद हम इसको क्या भेजेंगे, फिर से भेज देंगे हम वेलकम स्क्रीन पे, यानी कि इस वाले एक्टिविटी पे इसको हम वापस से भेज देंगे। तो यहाँ पे सब कुछ सेव करवाने के बाद रजिस्टर्ड सक्सेसफुल हो गया, और इसके बाद हम क्या करेंगे, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे भी हम पास करेंगे इंटेंट, और इंटेंट में हम लगाएंगे दिस, और यहाँ से हम भेज देंगे इसको वेलकम एक्टिविटी और स्कोप रेजुलेशन और क्लास डॉट जावा आपको लगा देना है। तो इससे क्या होगा कि जैसे ये सक्सेसफुल हो जाएगा और डेटा सेव होने के बाद डायरेक्ट ये वेलकम स्क्रीन पे ऑटोमेटिक ये चला जाएगा, राइट। और उसके बाद हम Login पे क्लिक करेंगे और Login के बाद ये वापस इसी एक्टिविटी पे आएगा और यहाँ पे हम Login चीज़ करवा पाएंगे, राइट। तो इतना हमें यहाँ पे करवाना था। अब इसको हम यहाँ पे रन करते हैं और चेक कर लेते हैं कि हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैंने इसको रन किया। अब लेकिन एक चीज़ हमें यहाँ पे हमने एक मिस्टेक की है जो कि मेरे को भी नहीं पता, क्योंकि हमने आईडी और पासवर्ड डाला था लेकिन हमें पता नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक न्यू यूज़र क्रिएट करूँगा और नेम डालूंगा मैं इसका सूरज शर्मा, ठीक है। और ईमेल डालूंगा मैं इसमें admin at the rate Gmail dot com, इतना हमने डाल दिया। और पासवर्ड में डालेंगे one two three four five six, इतना हमने डाला। अब यहाँ पे क्या होगा, रजिस्टर्ड होगा, रजिस्टर्ड हुआ, डेटा सेव हुआ और यहाँ पे हमारे पास वापस आ गया। अब हमें क्या करना है, रजिस्टर्ड नहीं करना है, यहाँ पे हमें क्या करना है, Login करना है। तो हमने Login पे क्लिक किया। अब ईमेल डाला हमने यहाँ पे admin at the rate Gmail dot com और पासवर्ड में डाल दिया हमने one two three four five six, right. इतना ही हमें यहाँ पे डालना था। अब यहाँ पे हम Login पे क्लिक करेंगे, Login सक्सेसफुल हो गया और हम मेन स्क्रीन पे यहाँ पे आ चुके हैं। तो अगर आपने यहाँ तक ये चीज़ कंप्लीट कर लिया है तो कमेंट कर दो एक, और अपने आप को और हमें भी कॉन्ग्रेचुलेसन्स लिख दो, राइट। और इस वीडियो को भी लाइक कर देना अगर आपको ये सारा प्रोसेस यहाँ पे समझ में आ गया हो तो। अब इसको हम हाइड करते हैं और कुछ अगर चेंजेस वगैरह है तो हम उन चीज़ों को यहाँ पे कर लेते हैं। एक चेंजेस तो हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले वेलकम स्क्रीन पे जाते हैं हम और यहाँ पे जो हमारा Login वाला जो है, Login ईमेल और Login पासवर्ड, इसमें हमने क्या फ़ॉन्ट को नहीं डाल रखा है। तो यहाँ पे हम दोनों में फ़ॉन्ट फैमिली डालेंगे, फ़ॉन्ट फैमिली, और यहाँ पे हम ये वाला फ़ॉन्ट फैमिली ऐड कर लेंगे। अभी ये हमें दिख नहीं रहा है लेकिन ये वर्क कर रहा है।
ओके, अब एक चीज़ और हम देख लेते हैं कि यार कहीं गलत आईडी डालने पे भी तो Login और वो तो नहीं हो रहा। और ये देखो ये चीज़ भी हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। तो मैंने मान के चलो एडमिन्स डाल दिया और अब मैं इसको Login करके देखता हूँ। तो यहाँ पे प्लीज़ एंटर करेक्ट डिटेल्स आ चुका है, राइट। तो ये भी हमारा बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो एक चीज़ इसको भी हम फिक्स कर लेते हैं कि अगर इस एक्टिविटी पे चला गया तो इसके बाद ये एक्टिविटी फिनिश हो जानी चाहिए। तो मैंने क्या किया, फिनिश कर दिया इसको, और यहाँ पे भी फिनिश करना है हमें, और यहाँ पर भी इसको हमें फिनिश करना है जिससे कि हम वापस ना आ पाए। तो यहाँ पे मैंने फिनिश कर दिया। अब एक चीज़ और हमें यहाँ पे करना है कि जब भी जब हम इस एप्लीकेशन को रन करेंगे तब तब ये Login मांगेगा। ओके, तो हमें अब करना क्या है, जो हमारा स्टार्ट या स्प्लैश स्क्रीन है उसमें हम कंडीशन लगा के चेक करवा लेंगे कि यूज़र पहले से Login है या नहीं। अगर Login है, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, तो हम यहाँ पे चलते हैं स्प्लैश स्क्रीन पे। अगर यहाँ पे यहाँ पे उसको पता चल जाएगा कि अगर Login है तो आपको कहाँ पे भेज देगा, मेन स्क्रीन पे, जो कि हमारा होम स्क्रीन है, एक्टिविटी मेन। और अगर नहीं है तो उसको कहाँ पे भेजेगा, यहाँ यहाँ पे उसको भेज देगा वेलकम स्क्रीन पे, राइट। तो इस चीज़ को भी हमें यहाँ पे चेक करवाना है। तो हम एक्टिविटी स्प्लैश पे चलते हैं, यानी कि इस वाले पे एक्टिविटी पे चलते हैं, और यहाँ पे हम एक कंडीशन लगा लेंगे और उसको हम यहाँ पे चेक करवा लेंगे। ओके, तो ये ऑन क्रिएट है, ऑन क्रिएट के बाहर आपको जाना है और एक फंक्शन को सबसे पहले करना है आपको override on start. On start function को आपने यहाँ पे ओवरराइड किया। अब यहाँ पे हम चेक करवाएंगे चीज़ों को। तो चीज़ों को चेक करवाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे ऑथेंटिकेशन के लिए एक वेरिएबल की ज़रूरत पड़ती है, तो वो यहाँ पे हम लेंगे, जो कि होगा हमारा प्राइवेट लेट इनिट वेर, और हमारा होगा ऑथ, और फायरबेस ऑथ को हमने यहाँ पे ले लिया। अब इसको हमें इनिशलाइज भी करना पड़ता है, तो वो भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। मैंने एंटर किया और यहाँ पे आने के बाद मैंने यहाँ लगाया auth equal to Firebase auth dot get instance. इतना हमने कर लिया, इनिशलाइजेशन इसकी कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें क्या करवाना है, इसको हमें चेक करवाना है कि यूज़र हमारा नल है या नहीं। और यहाँ पे आने के बाद हम यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे इफ़, और यहाँ पे हमें मिल जाएगा एक वेरिएबल वैल। इससे पहले हमें लगाना पड़ेगा एक वेरिएबल वैल जिसमें हमारा करंट यूज़र की डिटेल्स होगी। तो वैल करंट यूज़र हमने यहाँ पे क्रिएट किया और equal to auth dot current user है, तो इसमें हमारे पास करंट यूज़र की वैल्यू आ चुकी है जो भी रहेगा। अब यहाँ पे हम चेक करवा लेंगे इसको, current user dot sorry is not equal to null होना चाहिए, यानी कि ये नल नहीं होना चाहिए। अगर नल है तब तो क्या करो, और नल नहीं है तब क्या करो। अगर ये नल नहीं है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे हम पास करेंगे इंटेंट, और इसमें हम डालेंगे दिस. यहाँ से कहाँ पे चल जाओ, मेन एक्टिविटी पे, तो यहाँ पे हम डाल देंगे main activity scope resolution class dot Java. इतना काम हमें यहाँ पे करना है, और इसको भी हम यहाँ पे क्या करवा देंगे, फिनिश हम करवा देंगे। इतना सा काम करना था, हमारा बिल्कुल अब परफेक्ट है। लेकिन एक सेकेंड, ये हमें यहाँ पे नहीं करना था, तो मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से कट करता हूँ, क्योंकि स्प्लैश स्क्रीन में हमें थोड़ा ना चेक करवाना है। हमें चेक कहाँ करवाना है, जब हम वेलकम स्क्रीन पे जाएंगे तब। आप करवाना चाहो तो करवा सकते हो। तो मैं यहाँ पे आ गया अपने वेलकम स्क्रीन पे, और इसके बाद मैंने क्या किया, इस ब्रैकेट के बाद बाहर जाने के बाद मैंने ये फंक्शन को कॉल किया। अब ऑथ वाले वेरिएबल को हम यहाँ से कट कर लेंगे, तो एक ये हमें कट करना है यहाँ से, तो मैंने इसको कट किया और इसको हम यहाँ पे पेस्ट करा देंगे, और इसको भी मैं यहाँ से कट करके पेस्ट करवा दूंगा अपने ऑन क्रिएटेड में। तो ये हमारा हो गया, हमारा जो एरर था वो भी यहाँ पे फिक्स हो चुका है, राइट। अब हमें क्या करना है, एक छोटा सा काम और करना है, बिकॉज अब हम यहाँ पे एक ही एक्टिविटी में यहाँ पे Login और साइन इन करवा रहे हैं, तो एक इशू हमें यहाँ पे आएगी कि ऑटोमेटिक यूज़र क्या हो जाता है, साइन इन भी हो जाता है। ओके, तो हम इस, इससे बचने के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, इससे बचने के लिए जैसे हम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर रहे हैं जो क्रिएशन वाला है, तो जैसे हमारा सक्सेसफुल हो जाता है, तो सब कुछ सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ जाना आप और यहाँ पे क्या कर देना, ऑथ डॉट साइन आउट भी कर देना। इससे क्या होगा कि ये हमारा एक ही एक्टिविटी था ना, इसलिए यहाँ पे Login भी ऑटोमेटिक हो जाता है। तो हम यहाँ पे साइन आउट करवा देंगे, जिससे क्या कर सकते हैं, हम Login करवा सकते हैं। ठीक है, अब मैं इसको एप्लीकेशन को रन करता हूँ और अब मैं अपने एप्लीकेशन को चलाऊँगा अच्छे से। अब देखना कि मैंने क्या किया, रजिस्टर्ड पे क्लिक किया और यहाँ पे आने के बाद मैंने एक सिलेक्ट किया है यूज़र नेम, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ मेरा नाम डाल देता हूँ मैं, और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं admin one at the rate Gmail dot com और password में डाल दूंगा one two three four five six, इतना डाल दिया मैंने। और यहाँ पे मैंने क्या किया, रजिस्टर्ड पे क्लिक किया। रजिस्टर पे क्लिक करते हमारे पास क्या हुआ, रजिस्टर्ड हो चुका है। अब मैं देखो एक बार मैं क्या करता हूँ, इसको मैंने ऑफ किया एप्लीकेशन को और वापस मैंने इसको चलाया, तो ये Login स्प्लैश स्क्रीन आया हमारे पास, इसके बाद वेलकम स्क्रीन आया। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, ऑटोमेटिक ये चीज़ नहीं गई, राइट। तो हम यहाँ क्या करेंगे, स्प्लैश स्क्रीन में आने के बाद यहाँ पे हम वो वाला कोड कर देंगे जो स्प्लैश स्क्रीन में नहीं, वेलकम स्क्रीन में आने के बाद ये वाला कोड हमारा काम वर्क करना चाहिए था। लेकिन ये वर्क क्यों नहीं किया, क्योंकि हमारा यूज़र क्या है, Login नहीं है। तो हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, Login करवाएंगे अपने यूज़र को। तो मैंने Login पे गया और यहाँ पे मैंने डाला admin at the rate one sorry admin one at the rate Gmail dot com और password में डाल दिया one two three four five six, यही डाला था हमने। अब हम यहाँ पे करवाएंगे Login और Login करवाते सक्सेसफुल हो गया हमारे पास और यहाँ पे हम आ चुके हैं, राइट। अब मैं इसको बैक करता हूँ, बैक करने के बाद हम वापस आ गए यहाँ पे और हम क्लोज कर गए। अब मैं इसको जब वापस ऑन करूँगा तो हमारा वेलकम स्क्रीन पे ना जाके डायरेक्ट कहाँ जाएगा, अपने होम स्क्रीन पे, यानी कि Login की जो प्रोसेस थी वो हमारे पास दोबारा नहीं हुआ है। ओके, तो ये काम हमारा यहाँ पे परफेक्टली वर्क हो चुका है। तो अब हमें और कुछ चेंजेस करने हैं, वो भी हम यहाँ पे करवा देते हैं। ऐसा हुआ क्या, जब Login पे हमने क्लिक किया, देखो जब मैंने Login हो गया तो एक बार बैक करेंगे तो वहाँ पे क्या हो रहा था, वापस से वो एक्टिविटी वापस आई थी, तो उसको भी हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। हम नहीं चाहते कि दो बार हमारे पास एक चीज़ हो, तो जब भी हम किसी एक्टिविटी में स्विच करेंगे तो हम उसको फिनिश ज़रूर करवाएंगे। तो मैं फिनिश वाला कोड हल्का सा कॉपी कर लेता हूँ और जहाँ जहाँ पे वेलकम स्क्रीन पे देख लेते हैं, हम यहाँ पे कहीं पे स्टार्ट एक्टिविटी कर रहे हैं तो इसको हम यहाँ से भी फिनिश करवाएंगे और इसको हम यहाँ से भी फिनिश करवाएंगे। अब स्प्लैश स्क्रीन में चलते हैं, हम यहाँ पे जा रखे हैं और यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी हमने इसको फिनिश करवा रखा है। ओके, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। अब वेलकम स्क्रीन पे चलते हैं तो यहाँ पे दो जगह फिनिश है और यहाँ पे भी हमारे पास फिनिश ऑलरेडी है। अब हम चलेंगे, बस इतने स्क्रीन थे हमारे पास। अब हमारे पास मेन स्क्रीन का काम है जो हम यहाँ पे कर लेंगे। तो अब यहाँ पे हमारे पास कोई भी इशू नहीं है और अगर कुछ इशू वगैरह होता है तो हम उसको यहाँ पे फिक्स कर लेंगे ऑटोमेटिक। ठीक है, तो अब हम कर लेते हैं अपने मेन स्क्रीन का काम। तो मेन स्क्रीन पे हमें करना क्या है, देखो वेलकम स्क्रीन हो गया, स्प्लैश स्क्रीन हो गया और रजिस्ट्रेशन भी हो गया हमारे पास और साइन इन भी हो गया, ये सारा काम हो गया। अब हमारा होम स्क्रीन पे क्या करवाएंगे, हम अपने नोट्स को शो करवाएंगे, लेकिन नोट्स नहीं, हमारे Blogs को यहाँ पे हम शो करवाएंगे। ओके, तो उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, मैं इसको पहले डिज़ाइन करूँगा थोड़ा सा, और डिज़ाइन करने के बाद पहले हम यहाँ पे वो क्रिएट करेंगे, ब्लॉग को क्रिएट करेंगे और फिर जो भी ब्लॉग हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे उसको हम यहाँ पे शो करवा लेंगे। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, हम अपने होम स्क्रीन को हम यहाँ पे डिज़ाइन कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे होम स्क्रीन में हमें क्या चीज़ चाहिए, एक सबसे पहले हमें चाहिए एक टेक्स्ट व्यू और उसके बाद हमें एक दो बटन चाहिए, यानी कि एक बटन और एक हमें प्रोफाइल का सेक्शन चाहिए। तो हम यहाँ पे चलते हैं और मिनिमाइज़ करने के बाद मैं चलता हूँ अपने Android Studio पे, और Android Studio पे जाने के बाद मैं सारे एक्टिविटी को यहाँ से क्या करने वाला हूँ, क्लोज़ करने वाला हूँ। क्लोज ऑल टैब्स कर दिया मैंने। अब क्या करना है, सबसे पहले मुझे ओपन करना है अपना मेन एक्टिविटी जो कि हमारा होम स्क्रीन होने वाला है। तो यहाँ से हम इस टेक्स्ट को सबसे पहले रिमूव करेंगे। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले एक टेक्स्ट व्यू चाहिए हमें, तो हमने एक टेक्स्ट व्यू ऐड किया यहाँ पे, इसको मैंने यहाँ पे किया कंस्ट्रेंट, इसको मैंने यहाँ पे किया कंस्ट्रेंट। सबसे पहले हम अपने कंस्ट्रेंट को दे देंगे बैकग्राउंड कलर, तो यहाँ पे हमने गए बैकग्राउंड पे और यहाँ पे हम करेंगे लाइट वाइट। तो ये हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है जो कि हमारा थीम का कलर है। तो थीम का कलर हमारा ऐसा ही कुछ है, इसके ऊपर टेक्सचर है तो हम उस टेक्सचर को भी हम यहाँ पे डालेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना था, एक इमेज व्यू डालना था और इमेज व्यू में हमें यहाँ पे अपने बैकग्राउंड को यहाँ पे सिलेक्ट करना था। इतना हमने किया और इसको हम यहाँ से कंस्टेंट करेंगे, यहाँ से कंस्टेंट करेंगे और टॉप से कंस्टेंट करेंगे और बॉटम से भी इसको हम कंस्टेंट कर देंगे।
इन इतने करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको रैप कंटेंट की जगह zero match constraint, zero match constraint और इस वाले टेक्स्ट को आप नीचे ले लो बिकॉज ऑफ, क्योंकि ये हमारे पास नीचे होना चाहिए। अब क्या करना है हमें, इसका स्केल टाइप को सबसे पहले हमें चेंज करना है, राइट। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे स्केल टाइप और स्केल टाइप को हम यहाँ पे कर देंगे सेंटर क्रॉप। ये हो गया। अब इसके हमें अल्फ़ा को हमें यहाँ पे चेंज करना है, तो हमें अल्फ़ा सर्च करेंगे और अल्फ़ा को हम यहाँ पे क्या कर देंगे, 0.5 कर देंगे, जिससे क्या हो जाएगा, ये थोड़ा सा हमारे पास ट्रांसपेरेंट जैसा हो जाएगा। लेकिन हम इसको और कम करने वाले हैं, 0.5 की जगह यहाँ पे हम इसको करेंगे 2, 2 सही है हमारे हिसाब से। तो अब इसमें क्या आ गया, टेक्सचर आ चुका है। एक बार मैं एक काम करता हूँ, होम स्क्रीन पे चलते हैं या फिर यानी यानी कि स्प्लैश स्क्रीन पे चलते हैं और यहाँ का हम देख लेते हैं कितना हमने यहाँ पे डाल रखा है। तो यहाँ पे 0.1 ही कर रखा हमने, तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, 0.1 ही करेंगे। तो मैंने इसको ओपन कर लिया वापस से, इसको सेलेक्ट किया, 0.1 हम इसको भी यहाँ से कर लेंगे। मोर देन इनफ है, ओके, जैसा हमें चाहिए था वैसा का वैसा दिख रहा है हमें। अब क्या करना है, इस टेक्स्ट के अंदर हमें लिखना है यहाँ पे न्यूज़ फीड, तो न्यूज़ लिख देते हैं हम यहाँ पे और फीड यहाँ पे हम लिख देते हैं। और इसके बाद हमें क्या करना है, इसके टेक्स्ट साइज़ को हमें इंक्रीज़ करना है। तो टेक्स्ट साइज़ इसका कितना है, मैं इसको यहाँ से हाइड करता हूँ। और इसका जो न्यूज़ फीड का जो हमारे पास टेक्स्ट है, अगर आपके पास भी ऐसा इशू आ रहा हो ना कि यहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा है, क्लिक नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब क्या किया है, इमेज जो है ना हमारे पास ऊपर की साइड है, तो इसको क्या करेंगे हम, इसको ऑप्शन को ऑफ करना और इसके बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने इमेज वाले सेक्शन को सबसे नीचे डाल देना है। तो आपके पास सारी चीज़ें यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगी। अब आप हर चीज़ों को यहाँ पे ईजिली सेलेक्ट कर पाओगे। तो हमने इसको सेलेक्ट किया, शो मोर पे गए और इसके एक तो टेक्स्ट साइज हमारे पास क्या है, सिक्सटीन एस पी है और ये हमारे पास बोल्ड है। तो हम इसको चेंज कर लेते हैं यहाँ पे। तो Android Studio पे गए और यहाँ पे टेक्स्ट पे हम सर्च करेंगे टेक्स्ट, और यहाँ पे इसको सबसे पहले कर लेंगे हम सिक्सटीन एस पी। तो सिक्सटीन एस पी हमने यहाँ से कर लिया, प्लस ये नॉर्मल नहीं होगा, ये हमारे पास होगा बोल्ड, तो इसको हमने बोल्ड कर लिया। इसके बाद इसका वो फॉन्ट फैमिली हमें चेंज करना है और कलर का टेक्स्ट चेंज करना है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे ब्लैक, तो कलर हमारे पास इसका ब्लैक हो चुका है और इसका जो फॉन्ट फैमिली है उसको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, राइट। तो फॉन्ट मैंने सर्च किया और फॉन्ट सर्च करने के बाद मुझे मिल जाएगा यहाँ पे मॉन्स्टार थिन, लेकिन थिन हमें यहाँ पे सिलेक्ट नहीं करना है, मॉन्स्टार ये वाला सिलेक्ट करना है, राइट। लेकिन ये हमारे पास वैसा नहीं आ रहा है, शायद हमने क्या किया है, जो मॉन्स्टार का जो फॉन्ट होता है ना वो यहाँ पे इसके पास है ही नहीं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कस्टम फॉन्ट यहाँ पे डाउनलोड करके इसको यूज़ करेंगे। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे मॉन्स्टर रेड थीम, यहाँ पे मैंने फॉन्ट डाउनलोड पे मैं क्लिक किया और यहाँ पे आपको गूगल फॉन्ट्स में आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पे जाना है और आपको यहाँ पे मिल जाएगा नॉर्मल जितने भी फॉन्ट्स है यहाँ पे वो सारे आपको मिल जाएंगे, राइट। तो हमें यहाँ पे क्या सिलेक्ट करना है, तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपको कौन सा फॉन्ट्स यहाँ पे डाउनलोड करना है, तो आप क्या करो, पूरे फॉन्ट फैमिली को यहाँ पे आप क्या कर लो, डाउनलोड कर लो। पहले तो डाउनलोड कर लो और उसके बाद आप क्या करो, आप अपने इस पे जाओ और आपके पास अभी, आपके पास भी अगर ऐसा इशू आ रहा हो कि आप किसी चीज़ को सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हो, जैसे ये सिलेक्ट हो गया लेकिन ये चीज़ सिलेक्ट नहीं हो रहा, तो आपने क्या किया होगा कि जो इमेज है, जो हमने इमेज है, इसको हमने कहाँ कहाँ डाल रखा है, टॉप में डाल रखा है। तो सबसे पहले आप इसको चेंज करो और ये जो इमेज है ना, इसको क्या कर दो, लास्ट में जाके आप इसको अटैच कर दो। तो ये लास्ट में आ गया। तो अब इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, हम इसको वापस से चेंज करते हैं। अब देखो हम इसको सिलेक्ट कर पा रहे हैं। तो अब इसको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद सॉरी पहले आप चेंज कर लेना। अब यहाँ पे देखो आपको क्या मिल रहा है, मॉन्स्टर रेड सेमी बोल्ड। अब दूसरे फॉन्ट पे क्लिक करोगे तो आपको उसका मिल जाएगा कौन सा उसने फॉन्ट यूज़ किया है। तो ये है हमारे पास सेमी बोल्ड वाला। तो हम क्या करेंगे, अब डाउनलोड तो हमने कर लिया, अब इसको हम ओपन कर लेते हैं अपने फोल्डर में। तो मैंने फोल्डर में ओपन किया, फोल्डर पे ओपन किया। अब मेरे पास ये है, इसको आप क्या करो, एक्सट्रैक्ट कर लो। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको एक फोल्डर मिलेगा। तो इस फोल्डर में जाने के बाद आपको मिलेगा स्टैटिक्स, इसमें जाना और इसमें आपको सारे फॉन्ट्स यहाँ पे मिल जाएंगे। तो हमें कौन सा चाहिए था, सेमी बोल्ड वाला चाहिए था। तो इसको आपको क्या करना है, कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपने Android Studio पे और यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे करना है इसको पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद आपको इसको कर लेना है, जितने भी वर्ड्स है इनको कर लेना है आपको स्मॉल, या फिर आप इसको यूज़ कर सकते हो अंडर स्कोर। मैंने यहाँ पे किया और ये मेरे पास फॉन्ट आ चुका है। अब आपको यहाँ पे जाने के बाद इसको फॉन्ट सर्च करना है, फॉन्ट फैमिली, और आपको ये वाला जो नया है सेमी बोल्ड, इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये हमारे पास ऐसा कैसा आ चुका है जैसा हमें चाहिए था। अब हमें क्या करना है, अब हमें चेक करना है कि इसके और इसके बीच की डिस्टेंस कितनी है। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया, देखो इसको सिलेक्ट किया और यहाँ से इसकी दूरी कितनी है 18, और इससे इसकी दूरी है 33। तो यहाँ पे हम इसको मार्जिन दे देंगे, ऑब्वियस सी बात है। यहाँ पे चलते हैं, हम मार्जिन देते हैं थर्टी, थर्टी टू का और यहाँ से दे देते हैं 18 का था तो 18 दे देते हैं, 18 हमने यहाँ से दे दिया इसको, राइट। इतना हमें करना था। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें यहाँ पे एक और चाहिए इमेज। तो इमेज हमें चाहिए सबसे पहले, ये भी 32 और 12 का मार्जिन देना है इसको हमें, और ये कितने का था, 18 का था, और ये हमारे पास 12 का है। ओके, तो हम सबसे पहले एक इमेज लेंगे यहाँ पे, इमेज व्यू यानी कि कार्ड व्यू लेंगे, उसके अंदर हम एक इमेज व्यू लेंगे और एक फिर हमें बटन लेना है। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे सर्च करूँगा मैं सबसे पहले कार्ड। एक हमने कार्ड व्यू ऐड किया, इसको हमने लेफ्ट से कंस्टेंट किया, टॉप से कंस्टेंट किया, टॉप से हमने इसको दिया मार्जिन ट्वेल्व डी पी का, तो ट्वेल्व डी पी का हमने इसको मार्जिन दिया। और इसके बाद इधर से दिया मैंने इसको वापस सेम थर्टी टू डी पी का, और यहाँ से हम दे देते हैं इसको कॉर्नर। तो कॉर्नर हमने यहाँ पे सर्च किया और 100 हम यहाँ पे कॉर्नर डाल देते हैं, जिससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और ये हमारा, इसको हमने कट किया और इसको हम यहाँ पे वेट एंड हाइट हम इसको फिक्स दे देंगे। ओके, तो इसको हम यहाँ पे देंगे जो, जो वहाँ पे हमने यूज़ किया है। तो हम यहाँ पे चलते हैं और इसकी वेट एंड हाइट कितनी है, इमेज है मेरे पास, लेकिन इसका वो नहीं दिख रहा है, तो हम यहाँ पे चलते हैं। थर्टी फोर है तो हम यहाँ पे भी लेंगे यहाँ पे thirty four, thirty four D P, और इसको भी हम यहाँ से कर लेंगे thirty four D P, four D P नहीं थर्टी फोर डी पी। तो ये हमारे पास स्क्वायर आ चुका है। अब इसके अंदर हमें एक इमेज व्यू डालना है, तो इसके अंदर हम कार्ड के अंदर एक इमेज व्यू डाल दिया हमने, और कार्ड के इमेज व्यू को हमने रैप कंटेंट की जगह मैच पेरेंट, और इसको भी हम मैच पेरेंट कर देंगे। और स्केल टाइप हम इसका डालेंगे स्केल टाइप, और यहाँ पे हम स्केल डाल डाल देंगे सेंटर क्रॉप, हमने डाल दिया। इतना काम हमारा हो गया। अब इसकी जगह हम इमेज भी यहाँ पे यूज़ ही कर लेते हैं, वरना बाद में आएगी हमारे पास एरर। एस आर सी डालो, एस आर सी डालने के बाद आप फ़िलहाल के लिए कोई सा भी इमेज आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो मैं प्रोफाइल वन वाला इमेज यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। ओके, तो कुछ इस टाइप का हमें ये शो होने वाला है। अब यहाँ पे हम एक बटन सेट कर लेंगे जो कि हमारा होगा इमेज बटन। तो इमेज बटन को हम यहाँ पे ड्रैग करके ड्रॉप करेंगे। इसमें हमारा आइकन कौन सा होना चाहिए, यानी कि इमेज कौन सा होना चाहिए, ये वाला या फिर ये वाला। तो ये मेरे पास सेव वाला है, इसको हम यहाँ पे रखें या ये रखें, ये रख लेते हैं, जैसा हमने वहाँ पे डिसाइड किया वैसे हम यहाँ पे भी रख लेते हैं, नो इशू। अब इसको हम इसके साथ कंस्ट्रेंट करेंगे और इसको हम इसके साथ कंस्ट्रेंट कर देंगे, और इसको हम यहाँ से भी कंस्ट्रेंट करेंगे। और अब देख लेंगे यहाँ पे मार्जिन कितना दिया हुआ है। तो मैंने इसको यहाँ से क्लोज़ किया। अब यहाँ पे देखो इसके साथ इसका मार्जिन कितना है, तो इसके साथ इसका मार्जिन है फोर्टी का, तो हम यहाँ से फोर्टी मार्जिन यहाँ पे हम दे देंगे। ओके, तो हम यहाँ चलते हैं Android Studio पे, और यहाँ से इसको हम पहले तो मार्जिन देंगे फोर्टी का, थर्टी टू और थर्टी टू नहीं फोर्टी, और इसके बाद हम इसके बैकग्राउंड को भी हम यहाँ पे हम चेंज करेंगे, यानी कि बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड को हम यहाँ पे करेंगे ट्रांसपेरेंट। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ट्रांसपेरेंट, तो ये आपका ट्रांसपेरेंट हो चुका है। इतना किया हमने। इसको अब थोड़ा सा हम साइज भी देंगे, बिकॉज ऑफ यहाँ पे थोड़ा सा बटन का साइज छोटा है, तो हम यहाँ पे दे देंगे थर्टी फोर नहीं ट्वेंटी फोर डी पी, और यहाँ से भी हम कर देंगे इसको ट्वेंटी फोर डी पी। इतना हमने किया तो इसका साइज हमारे पास आ चुका है। अब, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब इनको तो हमें यहाँ पे कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। इसको हम यहाँ पे देंगे इमेज को प्रोफाइल इमेज, ओके, और यहाँ पे हम कर देंगे पी, और इसको क्या हमने रिफैक्टर, और इसको हम यहाँ पे देंगे सेव आर्टिकल अंडरस्कोर बटन। तो मैंने यहाँ पे इसको सेव कर दिया। अब यहाँ पे मतलब इनकी आईडी भी आ चुकी है। अब हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ पे गया और इसके बाद हमें क्या चाहिए, एक सर्च बार चाहिए, जो कि हमारे से इससे कितना है ट्वेंटी फोर डी पी पे ये हमारे पास हटा हुआ है। तो हम यहाँ पे डालेंगे सर्च व्यू, और सर्च व्यू हमने यहाँ पे ऐड किया इसके साथ, इसके साथ करे, ओके इसके साथ ही कर लेते हैं, बात वही है। और इसके इस साइड से इधर के साथ कर लेते हैं। अब इसको हम कर देंगे जीरो मैच कंस्ट्रेंट, और यहाँ से हम कर देंगे इसको रैप कंटेंट। तो ये इतना हमारे पास आ चुका है। अब टॉप से हम इसको मार्जिन देना है, तो हम टॉप से पहले इसको इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं। और कितने का मार्जिन था, ट्वेंटी फोर का, तो हमने यहाँ पे ट्वेंटी फोर का मार्जिन यहाँ पे हमने दे दिया। अब यहाँ पे जाने के बाद हम इसको चेक कर लेंगे एक बार, 25 का था, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम हिंट में डालेंगे सर्च, तो यहाँ पे हम चलते हैं और यहाँ पे हम डालेंगे क्वेरी, और क्वेरी हिंट आपके पास ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ पे, तो आपको इसमें डालना है सर्च। तो सर्च आप डालोगे तो ये दिखेगा नहीं बाय डिफ़ॉल्ट, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आइकन सर्च करना है, आइकन, और आपको आइकन सर्च करते हैं यहाँ पे मिल जाएगा सर्च आइकन बाय डिफ़ॉल्ट। तो आपको इसको क्या कर देना है, फॉल्स पे कर देना है। तो जो भी आप लिखना चाहोगे वहाँ पे ये चीज़ शो हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक और आइकन चेंज करना है, जिसका सर्च आइकन है उसको भी आपको यहाँ पे चेंज करना है। तो आप इस पर क्लिक करोगे और इस पर क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे सर्च आइकन, इसको आपको क्या करना है, सिलेक्ट करना है। तो ये भी हमारे पास यहाँ पे चेंज हो चुका है। ओके, अब इसमें हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड डालना है। तो बैकग्राउंड के लिए हम एक कस्टम बैकग्राउंड बनाएंगे। तो ड्रॉएबल पे जाने के बाद, न्यू पे जाने के बाद हम ड्रॉएबल रिसोर्स फाइल क्रिएट, क्रिएट करेंगे। यहाँ पे हम करेंगे सेव और हम यहाँ पे जाने के बाद लिख देंगे सर्च अंडरस्कोर शेप, ये डाला हमने। और यहाँ पे लिखेंगे हम सॉलिड और कलर हमारा होगा लाइट वाइट, और इसके बाद हम इसको करेंगे क्लोज, और यहाँ पे होगा इसका कॉर्नर, कॉर्नर हमारे पास है रेडियस एट डी पी, मेरे हिसाब से एट डी पी होगा, और इसको भी हमने यहाँ से किया क्लोज। तो इतना करना है। अब यहाँ पे जाने के बाद आपको इसमें सर्च करना है बैकग्राउंड। तो आपको बैकग्राउंड के अंदर जाने के बाद आपको मिल जाएगा सर्च शेप, सर्च नहीं करना, सर्च शेप करना है, सर्च, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा सर्च शेप। तो आप पे सर्च शेप डालते हैं आपके पास इसका बैकग्राउंड भी यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन एक चीज़ और है, ये थोड़ा सा हमें दिख नहीं रहा है, तो इसका जो हम कलर है ना वो हम बिल्कुल ही वाइट करेंगे। लाइट वाइट की जगह यहाँ पे हम ओनली वाइट कर देंगे, जिससे ये बिल्कुल प्रॉपर वाइट हो जाएगा। तो ये अब यहाँ पे ये अच्छे से शो हो रहा है। ओके, अब इसके नीचे हमें क्या चाहिए मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके नीचे हमें क्या चाहिए, एक रिसाइकलर व्यू चाहिए जिसके अंदर मल्टीपल्स क्या होंगे हमारे पास, Blogs आते रहेंगे। ओके, अब रिसाइकलर व्यू की चाहिए हमें, क्योंकि यहाँ पे एक ही ब्लॉग या दो हमारे पास नहीं होने वाले, जितने ऐड होते रहेंगे बाय डिफ़ॉल्ट वो ऑटोमेटिक ऐड होता रहेगा। तो इसलिए हमें यहाँ पे बहुत सारे रिसाइकलर व्यू चाहिए। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं। तो हम यहाँ पे आ गए और उससे पहले हम इसकी थोड़ी सी आईडी हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो हम यहाँ पे डालेंगे सर्च अंडरस्कोर ब्लॉग। तो हमने इसको आईडी भी डाल दिया है। अब सबसे पहले हमें इसके नीचे रिसाइकलर व्यू चाहिए, तो हमने रिसाइकलर व्यू यहाँ पे ऐड कर लिया है। इसको मैं राइट साइड अलाइन करता हूँ, इसको मैं इसके साथ ही अलाइन करूँगा और इसको भी मैं इसके साथ ही कंस्टेंट करूँगा। ओके, अब यहाँ से मैं कर देता हूँ जीरो मैच कंस्टेंट, और बॉटम से इसको मैं कंस्टेंट करने के बाद इसको मैं कर दूंगा यहाँ से भी जीरो मैच कंस्टेंट, राइट। तो अब हमारे पास ऐसा कुछ आ चुका है। अब हमें थोड़ा सा इसमें मार्जिन देना है, तो हम ये मार्जिन भी दे देते हैं। तो इससे और इसके बीच की मार्जिन कितनी है, वो 90 है, तो हम यहाँ से दे देंगे 20 दे देते हैं फिक्स 20 डी पी। तो ये 20 डी पी का मार्जिन यहाँ से यहाँ तक आ चुका है। ओके, अब, अब हमें क्या करना है, इसके अंदर के आइटम्स को यहाँ पे क्रिएट करना है। तो हम यहाँ पे आइटम भी इसका क्रिएट कर लेते हैं। मैं इसको यहाँ से हाइड करता हूँ, इसको भी हाइड करता हूँ, और लेआउट में जाने के बाद मैं न्यू पे जाने के बाद न्यू लेआउट रिसोर्स फाइल हम यहाँ पे बनाते हैं। रिसाइकलर व्यू के लिए हमें दो चीज़ की ज़रूरत होती है, एडेप्टर की और एक आइटम की, राइट। तो हम यहाँ पे पहले आइटम बना लेते हैं। तो ये हमारा होगा ब्लॉग अंडरस्कोर आइटम। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया इसको। अब यहाँ पे हम इसको डिज़ाइन कर लेंगे। ओके, तो हमारा जो डिज़ाइन होगा वो किस टाइप का होगा, एक कार्ड होगा, उस कार्ड के अंदर एक व्यू होगा और उसके अंदर हम मल्टीपल चीज़ों को यहाँ पे क्रिएट कर रहे होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले एक मैं एक कार्ड लूँगा और उसकी रेडियस को मैं थोड़ा सा रेडियस दूंगा। तो यहाँ पे रेडियस है नाइन डी पी का, ये हमें बस याद रखना है। तो सबसे पहले मैं इसको चेंज कर लेता हूँ। तो मैं स्प्लिट में चलता हूँ और ये कंस्ट्रेंट लेआउट की बजाय इसको हम बन कर लेंगे कार्ड व्यू, और जो इसकी कार्ड व्यू हमने बना लिया। अब क्या करना है, हमें इसमें कॉर्नर देना है, कॉर्नर रेडियस, और यहाँ पे हम डाल देंगे नाइन डी पी। तो नाइन डी पी का हमने इसको रेडियस डाल दिया। अब ये मैच पेरेंट है, इसकी जगह हम इसको क्या कर लेंगे, एक फिक्स हाइट देंगे। तो मैं इसको फिक्स हाइट दे देता हूँ यहाँ पे। तो इसकी फिक्स हाइट और वेट हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। ओके, तो इसकी हाइट है हमारे पास 362 बाई 264। तो इसकी 362 और तो यहाँ पे चलते हैं और इसकी जो विड्थ है उसको हम यहाँ पे कर देंगे 362 dp, या फिर आप इसको क्या कर सकते हो, मैच पेरेंट भी कर सकते हो। तो ये हमारा मैच पेरेंट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको हमें थोड़ा सा यहाँ पे कम करना है। तो ये हमारे पास होगा 260 और देख लेते कितना था, 264। तो 264 dp इसको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। तो आपको ये ऐसा कुछ दिख रहा होगा यहाँ पे, राइट। तो इतना काम होने के बाद इसमें हमें एक चीज़ और देनी है, थोड़ी सी एलिवेशन, और एलिवेशन हम यहाँ से दे देंगे 5 dp, जिससे थोड़ा सा और उठा हुआ है हमें यहाँ पे दिखने वाला है। ओके, अब इसके अंदर हमें क्या ऐड करना है, एक ऐड करना है कंस्ट्रेंट लेआउट। तो हम यहाँ पे एक कंस्ट्रेंट लेआउट हमने ऐड किया, जिसको हम मैच पेरेंट और मैच पेरेंट कर देंगे। ओके, और इसको हमने यहाँ पे ओपन किया। अब इसके अंदर हमें जो भी काम करना होगा वो हम यहाँ पे कर लेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या चाहिए, एक चाहिए हमें हेडिंग, जिसके लिए हम यहाँ पे टेक्स्ट व्यू लेंगे। तो हम यहाँ पे ऐड करते हैं एक टेक्स्ट व्यू। तो हमने यहाँ पे ऐड किया टेक्स्ट व्यू, इसको हम करेंगे यहाँ से मैच पेरेंट और यहाँ पे हम कर देंगे इसको रैप कंटेंट। तो मैंने इसको यहाँ से किया क्लोज और इसके अंदर हम यहाँ पे टेक्स्ट लिख लेंगे। तो फिलहाल के लिए हम डमी टेक्स्ट है, तो डमी टेक्स्ट में हम यही लिखने वाले हैं। तो मैंने इसको किया यहाँ पे कॉपी और यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक टेक्स्ट, साइज नहीं टेक्स्ट, और टेक्स्ट में आने के बाद हम इसको पेस्ट कर देंगे, राइट। इतना सा हमने पेस्ट किया। अब देखो इसको मुझे क्या करना है, सबसे पहले कंस्ट्रेंट करना है। तो मैंने यहाँ पे इसको टॉप से कंस्ट्रेंट किया, इसको मैंने लेफ्ट से कंस्ट्रेंट किया, बिकॉज ये लेफ्ट में तो कंस्ट्रेंट रहने वाला ही है, और राइट से कंस्ट्रेंट करने की इसको ज़रूरत अभी नहीं है। जब हम ये लगा देंगे तब यहाँ पे ये राइट से कंस्ट्रेंट इसको हम यहाँ पे कर लेंगे। ओके, तो अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें मैक्स लाइन दिखानी है, इसमें मैक्स लाइंस यहाँ पे हम कर देंगे 2, क्योंकि अगर ज़्यादा लाइन यहाँ पे आएगी तो हम उसको यहाँ पे नहीं लेने वाले हैं, राइट। अब हमें इसकी हाइट को थोड़ा सा देखना है कि इसकी हाइट कितनी है।
जिसकी वजह से हमें पता चल जाएगा कि इसमें इसकी जो ज़्यादा है, इसकी सॉरी विड्थ वो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो two sixty six D P है, तो हम यहाँ पे इसकी विड्थ को यहाँ पे हम क्या कर देंगे, 266 डी पी हम यहाँ पे कर देते हैं। अब देखना यहाँ पे जो मैंने मैक्स टू लाइन किया है ना, इसका मतलब क्या था, तो जैसे मैंने ऐड किया कुछ तो यहाँ पे मेरे पास सेकंड लाइन में ये चीज़ आ चुकी है। अब मैं ज़्यादा अगर ऐड कर दूंगा और टेक्स्ट, तो उसके बाद का टेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे शो होना बंद हो जाएगा, राइट। तो ये कहने का मेरा मतलब था, तो मैंने इसको कम कर दिया। अब यहाँ पे देखो एक तो डालना है हमें टेक्स्ट साइज, तो टेक्स्ट साइज यहाँ का कितना है, तो यहाँ पे चलते हैं और टेक्स्ट साइज इसका 22 है, तो हम यहाँ डाल देंगे 22 एस पी। और इसके बाद हमें इसका टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, तो टेक्स्ट कलर, और यहाँ पे हम ले लेंगे इसको ब्लू, तो ब्लू कलर का टेक्स्ट कलर हो गया। इसके बाद एक चीज़ और चाहिए हमें इसमें, इसका फॉन्ट, तो इसका फॉन्ट है फॉन्ट फैमिली, और यहाँ पे हम डालेंगे मॉन्स्टार सेमी बोल्ड। तो ऐसा कुछ हमारे पास ये आ चुका है, राइट। और ये हमारा बहुत बड़ा है इसलिए शायद ऐसा कुछ दिख रहा है, लेकिन हमें क्या करेंगे, इसका जो टेक्स्ट साइज है शायद थोड़ा सा छोटा है, इसका सिक्सटीन एस पी है, हमने यहाँ पे डाल दिया ट्वेंटी टू, तो सिक्सटी एस पी कर देते हैं। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है जैसा हमें चाहिए था। अब देखो थोड़ा सा इसमें मार्जिन डला हुआ है इस पर नाइन का, तो हम यहाँ से नाइन का इसमें मार्जिन भी डालेंगे। तो मार्जिन हम डालेंगे लेफ्ट से, मार्जिन लेफ्ट यानी कि या तो स्टार्ट से, तो nine D P, nine D P का हमने डाल दिया। अब टॉप से कितना है, टॉप से इसमें है थर्टीन का, तो हम यहाँ से डाल देंगे मार्जिन टॉप थर्टीन डी पी। तो यह भी हमने यहाँ पे डाल लिया, तो ये हमारे बिल्कुल परफेक्ट है। अब क्या करना है हमें इसको, यहाँ पे एक कार्ड भी चाहिए, उसके अंदर हमें इमेज चाहिए, राइट। तो हम इसके बाद जाएंगे और ऐड करेंगे एक कार्ड व्यू, और कार्ड व्यू को हम कर देंगे रैप कंटेंट, या रैप कंटेंट नहीं, thirty four D P, thirty four D P, और यहाँ पे भी हम इसको कर देंगे थर्टी फोर डी पी, और इसको हम यहाँ से एक्सपेंड कर दिया। और इसके अंदर हम एक ले लेंगे इमेज व्यू, जो कि हमारा होगा मैच पेरेंट, मैच पेरेंट, और इसके अंदर हम डालेंगे एस आर सी, और एस आर सी में हम डालने वाले फिलहाल के लिए प्रोफाइल वन, प्रोफाइल वन डाल दिया हमने और इसको यहाँ से क्लोज किया। तो ये हमारे पास इसका कार्ड व्यू भी आ चुका है। अब इसको हमें क्या करना है, कंस्ट्रेंट करना है, तो मैंने इसको लेफ्ट से कंस्ट्रेंट किया, टॉप से कंस्ट्रेंट किया, और जो मार्जिन हमने यहाँ पे डाला था मार्जिन दोनों में, ये हम यहाँ से इसको कॉपी कर लेंगे। तो मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया और कॉपी करने के बाद यहाँ पे आने के बाद मैंने इसमें पेस्ट किया, तो ये ऐसा कुछ आ चुका है यहाँ पे मार्जिन टॉप, और ये मार्जिन लेफ्ट से जो था ना, टॉप से तो डाल दिया, लेकिन स्टार्ट से हमें मार्जिन इसमें चाहिए ही नहीं, तो मैंने इसको रिमूव किया। लेकिन ये मैंने इमेज के अंदर डालना है, इमेज के अंदर ना डाल के आपको इसको कार्ड के अंदर डालना है, राइट। अब लेफ्ट से हमें चाहिए मार्जिन, तो लेफ्ट से मार्जिन जितना इधर है टॉप से उतना ही यहाँ पे भी इसका होने वाला है मार्जिन स्टार्ट के बजाय एंड में। तो यहाँ पे हम इसको पेस्ट, पेस्ट करेंगे और स्टार्ट की जगह इसको हम यहाँ पे एंड कर देंगे, राइट। तो ये नाइन डी पी का मार्जिन इधर से आ गया, लेकिन सॉरी माय मिस्टेक, यहाँ पे इतना ही मार्जिन नहीं है, इसको हम थोड़ा सा और ज़्यादा मार्जिन देंगे क्योंकि इससे पहले हमारे पास एक आएगा टेक्स्ट। तो मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू और ऐड करूँगा इस कार्ड व्यू के बाहर। तो मैंने यहाँ पे ऐड किया एक टेक्स्ट व्यू इसको हम करेंगे यहाँ से रैप कंटेंट, रैप कंटेंट, और इसको हम यहाँ पे एक फिक्स हाइट देने वाले हैं, राइट। तो यहाँ पे हम जाएंगे और इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट करने के बाद इसकी सेवेंटी डी पी ये है, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ से मैंने इसको किया पेस्ट, तो ये हमारे पास आ चुका है। अब मैं इसको क्या करना है, इसको मुझे यहाँ से कंस्ट्रेंट करना है सिर्फ। तो मैंने पहले इसको क्या किया, क्लोज़ किया, और इसके क्लोज़ करने के बाद मुझे इसको कंस्ट्रेंट करना है लेफ्ट से, टॉप से, और जो ये जो कंस्ट्रेंट जो मैंने यहाँ पे दिया था इसको मुझे कट करके इस वाले में पेस्ट करना है। तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब जो मेरा कार्ड है ना, इस कार्ड को मुझे कंस्ट्रेंट करना है इसके टॉप के साथ, और इसके लेफ्ट साइड को मुझे इसके साथ करना है, और बॉटम को करना है इसके साथ। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके अंदर जो भी टेक्स्ट होगा वो हमें यहाँ पे शो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट डालूंगा और टेक्स्ट में डाल दूंगा मैं ऐप नेम डाल दे, नहीं ऐप नेम नहीं डालेंगे, यहाँ पे हम डाल देते हैं जो वहाँ पे है वही लिख देते हैं न्यू ब्लॉगर। तो मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ न्यू ब्लॉगर, है ना, और यहाँ पे भी डाल देंगे हम मैक्स लाइन टू, ओके। और टेक्स्ट साइज यहाँ पे कितना है इसका, ये भी हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो टेक्स्ट साइज इसकी है ट्वेल्व एस पी, तो टेक्स्ट कलर ब्लैक कर देंगे हम यहाँ से एक तो, और टेक्स्ट साइज ट्वेल्व एस पी ये हमने डाल दिया। अब एक, एक चीज़ आपको दिखा दूँ मैं, इसका टेक्स्ट अलाइनमेंट भी डाला हुआ है, तो टेक्स्ट अलाइनमेंट, और यहाँ पे हम इसको कर देंगे सेंटर, और पैडिंग डाल देंगे इसमें हम थोड़ा सा पैडिंग, और पैडिंग डाल देंगे हम फाइव डी पी का। और ये हमारा जो इसका टेक्स्ट अलाइनमेंट सेंटर है वो नहीं हुआ यहाँ पे, तो टेक्स्ट, तो ये हमारा टेक्स्ट अलाइनमेंट इसका सेंटर क्यों नहीं हुआ एक बार हम चेक करते हैं। और ग्रेविटी भी हमें यहाँ पे सेंटर डालनी है, ग्रेविटी, और यहाँ पे डाल देंगे हम इसको सेंटर। तो अब हमारा बिल्कुल परफेक्ट है, ओके। अब हमें थोड़ा सा इसमें दिक्कत है, इसमें लास्ट में जाने के बाद इसको हमें मैच पेरेंट मैच पेरेंट कर दिया, इसकी हाइट वेट कर दी, और इसका कार्ड कॉर्नर रेडियस डालना है, कार्ड कॉर्नर रेडियस, और इसको हम कर देंगे हंड्रेड। बस ज़्यादा आपको डालना है, कम आपको नहीं डालना है। इसके जितना भी आप साइज़ डालो, यहाँ पे थर्टी फोर, इसका डबल डाल सकते हो या इससे ज़्यादा डाल सकते हो, ओके। तो हमने ये कर दिया, तो ये सर्कल अब बन चुका है, ओके। इतना काम होने के बाद हमें इसके नीचे एक डिवाइडर ऐड करना है, जिससे हमारे पास डिवाइडर आ जाएगा। लेकिन उससे पहले हमें एक और टेक्स्ट व्यू है यहाँ पे ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ चलने के बाद मैं एक और टेक्स्ट व्यू यहाँ पे मैं ऐड करूँगा। इसको मैं करूँगा रैप कंटेंट, इसको भी मैं करूँगा रैप कंटेंट, और यहाँ पे मैं इसमें डालूँगा टेक्स्ट, और टेक्स्ट में डालूँगा मैं ऐप नेम, ऐप नेम नहीं, कोई डेट है तो डेट ही हम डाल देते हैं यहाँ पे। जो भी डेट है हम यहाँ पे इसको करेंगे कॉपी। तो मैंने इसको किया यहाँ से कॉपी। तो मैं यहाँ पे आने के बाद सौ लाइन्स पे किया क्लिक, और क्लिक करने के बाद इसको मुझे यहाँ से करना है कॉपी, और कॉपी करने के बाद यहाँ जाने के बाद मुझे इसको करना है पेस्ट। तो ये मेरे पास डेट आ चुकी है। अब यहाँ पे मैं डालूँगा टेक्स्ट कलर, और टेक्स्ट कलर में मुझे डालना है एक कलर हम यहाँ से देखेंगे कि ये कलर हमारे पास है या नहीं है। तो ये कलर मेरे पास है नहीं, तो हम यहाँ से जाने के बाद इस कलर को हम यहाँ से लेने वाले हैं। तो ये कलर है मेरे पास, तो मैंने इसको कॉपी किया और इसको हम डालेंगे डेट कलर, डेट कलर ये डाला मैंने। और इसमें जाने के बाद मैं यहाँ पे जाने के बाद इसको कर दूंगा पेस्ट। डबल एट सी है तो इसको मैंने रिमूव किया और ये यहाँ आ गया हमारे पास। अब यहाँ पे डालेंगे हम डेट कलर, तो ये इसका कलर हमारे पास ऐसा कुछ आ चुका है, राइट। अब इसमें मुझे फॉन्ट फैमिली डालना है, तो फॉन्ट फैमिली मेरा सेम होगा मॉन्स्टार वाला, देख लेते हैं एक बार, मॉन्स्टार ही है और सभी में मॉन्स्टार है, लेकिन इसमें मेरे पास क्या है, मॉन्स्टार थिन है शायद, तो मॉन्स्टार ही है मेरे पास यहाँ पे, लेकिन एक बार चेंज करके देख लेते हैं, मॉन्स्टार लाइट है। ओके, अभी हम चेंज कर लेंगे इसकी थीम, इसको भी, लेकिन पहले इसको हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास मॉन्स्टार मीडियम इटैलिक है, तो ये दो, दो हमें और चाहिए, तो हम चलते हैं अपने इस पर जो हमने डाउनलोड किया था। तो यहाँ पे मॉन्स्टार का थीम ये है मेरे पास, स्टैटिक में जाते हैं, एक हमें क्या चाहिए, मॉन्स्टार थिन चाहिए, और एक चाहिए हमें, मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक हमें चाहिए मीडियम इटैलिक। तो एक मीडियम इटैलिक के लिए हम चलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे चलेंगे मीडियम, और मीडियम के बाद हमें मिल जाएगा इटैलिक, और एक हमें कौन सा चाहिए, और एक हमें चाहिए मॉन्स्टार लाइट। तो इटैलिक और एक हमें चाहिए लाइट, तो इन दोनों को हम करते हैं कॉपी, और कॉपी करने के बाद हम यहाँ जाने के बाद फॉन्ट में इसको करेंगे हम पेस्ट, ओके करते हैं, और जो दोनों एरर आएगा उसको हम यहाँ पे शिफ्ट एफ सिक्स दबाएंगे और इसको कर लेंगे हम एम, और यहाँ पे अंडरस्कोर लाइट इसको हमने कर लिया, और एक और हमें चाहिए, इसको करेंगे हम एफ सिक्स, और यहाँ पे हम डालेंगे एम अंडरस्कोर एम और लाइट, ये हमारे पास आ चुका है। लेकिन एक और एरर है इसमें, एफ सिक्स करते हैं, इटैलिक का आई हमारे पास ये कैपिटल ही रह गया, तो आई हम यहाँ पे डाल देते हैं। ओके, तो अब यहाँ पे हमें फॉन्ट फैमिली डालनी है इटैलिक वाली। तो इटैलिक मैंने यहाँ पे सर्च किया, font family monster italic, monster, और यहाँ पे मैंने थिन नहीं चाहिए, मीडियम आ रहा है। ओके, अभी भी इसमें कोई एरर, एरर है हमारे पास, इसलिए हमारे पास ये दिख नहीं रहा है। ओके, और इसका अंडरस्कोर हमारे पास नहीं लगाया हमने, तो अंडरस्कोर लगाया मैंने इसका, अब ये आ जाएगा मेरे पास। तो यहाँ पे मैंने डाला मॉन्स्टर और यहाँ डाल देता हूँ मैं इटैलिक, तो ये आ गया मेरे पास मॉन्स्टर मीडियम इटैलिक। तो ये ऐसा कैसा हमारे पास जैसा चाहिए था वैसा का वैसा आ चुका है। इसको मैं कंस्ट्रेंट करता हूँ इसके साथ, इसके टॉप को करूँगा मैं इसके साथ, और इसको करूँगा मैं इसके साथ। तो ये इसके साथ ना करके इसको हम इसके साथ कर लेते हैं, जिससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये परफेक्ट है। अब, अब बस हमें इसको चेंज करना है, इसके फॉन्ट फैमिली को। तो यहाँ पे भी हम डालेंगे फॉन्ट फैमिली और यहाँ पे हम डाल देंगे लाइट, मॉन्स्टर लाइट। तो ये हमारा वैसा नाम जो था वैसा का वैसा नाम हमारे पास आ चुका है। ओके, अब हमें क्या करना है, एक हमें डालना है डिवाइडर, राइट। तो हम यहाँ डालेंगे एक व्यू, जिसको हम यहाँ पे क्या कहते हैं, डिवाइडर भी कहते हैं। तो व्यू डाला मैंने और इसको मैंने एक बार रिमूव किया। व्यू हम यहाँ से डाल देते हैं जिससे हमें कोई दिक्कत ना आए। मैं यहाँ पे करता हूँ डिवाइडर सर्च और हमें चाहिए हॉरिजॉन्टल डिवाइडर, तो मैंने एक हॉरिजॉन्टल डिवाइडर ऐड किया। अब मुझे इसको बस कंस्ट्रेंट करना है। एक बार मैं बॉटम से कंस्ट्रेंट कर देता हूँ, ओके, और इसको मैं टॉप से कंस्ट्रेंट कर देता हूँ इसके साथ। और इसको करने के बाद मैं यहाँ पे इसको रिमूव करूँगा और यहाँ से हम दे देंगे इसको मार्जिन। तो यहाँ से इसकी मार्जिन कितनी है चेक कर लेते हैं। तो इसको मैंने कंस्ट्रेंट किया और एक बार हम इसको यहाँ पे करते हैं कॉम्पैक्ट और मान के चलते हैं दो चार की होगी यहाँ पे, तो हम यहाँ पे डाल देते हैं मिनिमम आठ डाल देते हैं, मोर देन इनफ है। अब थोड़ा सा हमें इसको और छेड़ना पड़ेगा क्योंकि ये जितना यहाँ से दिख रहा है इतना ही इधर से भी है, राइट। तो मैंने इसको किया और यहाँ से कर देंगे हम जीरो मैच कंस्टेंट। तो ये हमारे पास आ चुका है जैसा हमें डिवाइडर चाहिए था। अब देख लेते हैं इसकी हाइट कितनी है, वन ही है, नो इशू, हम भी इतना ही रहने देंगे। अब इसके नीचे एक टेक्स्ट आएगा जिसमें हमारा सारा टेक्स्ट यहाँ पे शो होगा। तो एक मैंने टेक्स्ट व्यू ऐड किया और इसको मैं इसके साथ कंस्टेंट कर लूँगा और इसको मैं यहाँ से कंस्टेंट कर लूँगा और एक टॉप से इसको कंस्टेंट कर लूँगा और टॉप से मार्जिन they दूँगा मैं इसको एट डी पी का, राइट। तो ये एट डी पी का ही मार्जिन होगा मेरे हिसाब से, ये फोर्टीन का है तो फोर्टीन ही हम यहाँ से डालेंगे, जितना है उतना हम यहाँ पे डाल लेते हैं फोर्टीन। तो मैंने फोर्टीन भी डाल लिया। अब क्या करना है, इसको मुझे करना है जीरो मैच कंस्टेंट और इसकी हाइट को मुझे एक फिक्स हाइट देनी है, राइट। तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद इसको सिलेक्ट करेंगे और इसकी हाइट है मेरे पास 100 डी पी, तो 100 डी पी इसकी हम हाइट डाल देंगे, 100 डी पी। तो इतना कुछ इसका हाइट आने वाला है। और इसके बाद मेरे पास बटन्स होंगे और इसमें मैक्सिमम लाइन डालना है मुझे चार, तो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा स्प्लिट मैक्स लाइंस और यहाँ पे हम डाल देंगे फोर और इसमें डालेंगे हम text, dummy text, text colour, एक तो हमारा टेक्स्ट कलर ब्लैक होगा और फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट फैमिली इसका होने वाला है लाइट, लाइट ही है ना, यहाँ पे चेक कर लेते हैं क्या फॉन्ट फैमिली है यहाँ पे, इस पे गए हम और मॉन्स्टर लाइट ही है, राइट। अब इसको हम यहाँ से कर लेते हैं कॉपी, तो मैंने इसको किया यहाँ से कॉपी और इसको मैं यहाँ पे गया और यहाँ पे जाल डाल देते हैं हम एक टेक्स्ट, और टेक्स्ट वाला एट्रीब्यूट आ नहीं रहा है बिकॉज ऑफ यहाँ पे टेक्स्ट व्यू ऑलरेडी है, तो मैंने इसमें डाला और किया मैंने यहाँ से रिमूव और यहाँ पे कोई एरर आया बिकॉज ऑफ दिस और बिकॉज ऑफ दिस, तो ये भी हमारा फिक्स हो चुका है और जैसा हम चाहते थे वैसा आ चुका है। लेकिन इसका देखो थोड़ा सा इसके बीच में स्पेस है, तो इसको हम यहाँ पे क्या डालेंगे, लाइन हाइट डालना पड़ेगा। तो इसका जो है प्रॉपर्टी वो हम यहाँ से जाके चेक करेंगे कि कितना है इसमें। तो स्टाइल में चलते हैं हम यहाँ पे और यहाँ पे लेटर स्पेसिंग हमारे पास डाल रखा है यहाँ पे, तो लेटर स्पेसिंग और यहाँ पे हम फोर डाल देंगे। ओके, ज़्यादा डाल दिया हमने। लेटर स्पेसिंग कितनी होनी चाहिए, zero point zero three, zero point zero three इतना हमने डाला, तो लेटर स्पेसिंग हमारे पास सही हो चुकी है। अब लाइन हाइट भी इसमें आएगा एक, लाइन हाइट 22 एस पी हमें डालना है यहाँ पे। तो लाइन हाइट मेरे पास आ नहीं रहा है, लाइन, लाइन हाइट मिल गया मुझे, और यहाँ पे हम डाल देंगे 22 एस पी। तो ये हमने डाला, तो इसकी लाइन हाइट भी बढ़ चुकी है। अगर मैं यहाँ पे 30 डाल दूँ तो यहाँ पे 30 है, लेकिन हमें 22 है, तो 22 ही हम यहाँ पे डालेंगे। ओके, तो ये भी हमारा परफेक्ट है। अब यहाँ पे हमें एक बटन चाहिए जो होगा रीड मोर का बटन, तो हम यहाँ पे एक ऐड करेंगे बटन, तो वो होगा हमारा बटन, और ये हमारा होगा कुछ फिक्स हाइट का, तो हम इसको यहाँ सेलेक्ट करते हैं रेक्टेंगल को, 180 है तो हम इसको डाल देंगे 180 डीपी, और इसके बाद इसकी हाइट को हम यहाँ से फिक्स लेंगे, तो इसकी हाइट है 40, तो हम यहाँ से डाल देंगे 40 डीपी, और इसके हम बैकग्राउंड टिंट को हम यहाँ से सिलेक्ट करके करेंगे ब्लू, तो ये ब्लू हो चुका है मेरे पास। और इन इसके अंदर का हम टेक्स्ट डालेंगे जो कि होगा हमारा रीड मोर। ओके, अब यहाँ पे डालेंगे हम कॉर्नर्स और या फिर रेडियस। ओके, और रेडियस हमारे पास आ नहीं रहा है, एक बार हम चेक कर लेंगे। और फिलहाल के लिए हम इसको क्या करते हैं, इसको कंस्टेंट करेंगे हम बॉटम में, और बॉटम के बाद हम इसको कंस्टेंट करेंगे इसके टॉप के साथ, और इधर से हम कर देंगे इसके साथ इसको हम कंस्टेंट, राइट। और इसके बाद हमें टेक्स्ट चाहिए, उस टेक्स्ट को हम बाद में देखेंगे, लेकिन पहले हम इसको फिक्स कर लेते हैं। तो इसमें हम पैडिंग डालेंगे, एक तो पैडिंग और माइनस में कर देंगे इसको हम माइनस टेन डी पी। तो padding minus ten D P तो नहीं हुआ, फाइव डी पी शायद डालना पड़ता है, तो पैडिंग तो यहाँ पे काम ही नहीं कर रहा है। तो एक बार टेन डी पी अब डाल के देखते हैं। ओके, पैडिंग ये है, मार्जिन डालना था हमें, बिकॉज इसमें मार्जिन बाय डिफ़ॉल्ट आता है, तो मार्जिन मैंने यहाँ पे किया layout margin minus five D P, तो मार्जिन इससे भी नहीं आया, और मार्जिन हमने यहाँ पे किया तो भी नहीं हुआ। कोई बात नहीं, हम इसको भी फिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा क्या है, आइकन का साइज़ जो है ना वो बड़ा होना चाहिए। और यहाँ पे एक प्रॉपर्टी होती है कॉर्नर रेडियस नाम से, लेकिन आ नहीं रहा है। एक बार हम यहाँ चलते हैं डिज़ाइन में और यहाँ सर्च करते हैं कॉर्नर रेडियस, और ये आ चुका है हमारे पास। और यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें नाइन डी पी, तो ये नाइन डी पी का इसका कॉर्नर हमारे पास बन चुका है। इसको मैं रिमूव करता हूँ और इसके अंदर का जो मार्जिन डला हुआ है ना, इसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे। तो मैं एक बार वापस डालता हूँ मार्जिन, और लेआउट मार्जिन में जाके जो मार्जिन है मेरा, ये टॉप, टॉप और उससे है ना, इसको हम यहाँ पे माइनस में डालना है, तो माइनस फाइव डी पी। अगर इससे काम कर जाता तो ठीक है, ओके नहीं कर रहा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा और ज़्यादा हाइट दे देंगे। 40 है, 40 की जगह हम यहाँ पे दे देंगे सिक्सटी डी पी।
तो ये थोड़ा सा हमारे पास ज़्यादा हो गया, तो 55 dp हम यहाँ पे दे के देखते हैं। 55 यहाँ पे सही है या बड़ा है हमारे पास? सही तो नहीं है, थोड़ा सा हम 85 इसको दे देते हैं, 50 dp। अब ये सही है, तो इतना काम हो गया हमारे पास। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे एक टेक्स्ट भी लगाना है जो कि हमारा होगा ब्लैक टेक्स्ट, लेकिन इससे पहले हम क्या करेंगे, इधर हम यहाँ पे एक बटन लगाएंगे और इसके साथ ही इनको कंस्टेंट हम यहाँ पे करते रहेंगे, या फिर हम इसके साथ ही कंस्टेंट कर लेते हैं। तो एक हमें सबसे पहले क्या चाहिए, एक टेक्स्ट व्यू चाहिए जिसकी दूरी होगी यहाँ से 50 dp। तो यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू को हमने ऐड किया और इसको हम यहाँ से कंस्टेंट करेंगे इसके साथ, और इसको हम कंस्टेंट करेंगे इसके साथ, और यहाँ से हम इसको कंस्टेंट कर देंगे और यहाँ से हम कर देंगे इसको 50 dp, राइट। अब इसके अंदर हम यहाँ पे डाल देते हैं बाय डिफ़ॉल्ट 20, और यहाँ पे हम चलते हैं टेक्स्ट पे, और टेक्स्ट पे जाने के बाद इसका टेक्स्ट साइज़ हम सबसे पहले चेक करेंगे। तो टेक्स्ट साइज़ है इसका, इसका टेक्स्ट साइज़ है 16 एस पी और कलर है इसका ब्लैक। तो टेक्स्ट साइज़ हम डाल देंगे 16 एस पी और टेक्स्ट कलर में डालेंगे हम यहाँ से ब्लैक। तो टेक्स्ट कलर हमने ब्लैक कर दिया और इसको हम फॉन्ट फैमिली भी डालेंगे, फॉन्ट फैमिली, और फॉन्ट फैमिली में हम यहाँ डाल देंगे मॉन्स्टार लाइट, लाइट नहीं, यहाँ पे डाल देंगे सेमी बोल्ड, ठीक है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके बस हमें आईडी देनी है, आईडी वगैरह देने का काम हम बाद में करेंगे। अब इसके बाद मुझे क्या चाहिए, एक और चाहिए बटन जो कि हमारा होगा हार्ट बटन, और उसके बाद एक और बटन चाहिए जिसमें हमारे पास होगा सेव बटन। तो ये दोनों हमारे पास क्या है, इमेज बटन है। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे इमेज बटन। तो ये मैंने ऐड किया यहाँ पे, इसको मैं कंस्टेंट करूँगा, इसका बॉटम को करूँगा मैं इसके बॉटम के साथ, इसके टॉप को करूँगा मैं इसके टॉप के साथ, इसके लेफ्ट को करूँगा मैं इसके राइट के साथ। ओके, अब यहाँ से हम दे देंगे एट डी पी का मार्जिन, या फिर हम चेक कर लेते हैं यहाँ से यहाँ तक कितना है, 9 है, तो हम 8 ही दे देंगे, काफ़ी है। ओके, अब इसमें मुझे इसको सिलेक्ट करना है और इसमें हम सिलेक्ट करेंगे कौन सा अपना ड्राइवर, हार्ट वाला। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ हार्ट, और यहाँ पे मेरे पास ब्लैक हार्ट है, इसको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, राइट। अब इसके बैकग्राउंड को हम यहाँ से चेंज कर देंगे, बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड को हम यहाँ से कर देंगे ट्रांसपेरेंट। तो ये हमारा हो चुका है। और इसके टेक्स्ट साइज और इसके हाइट को हम थोड़ा सा चेंज कर देंगे, जो कि होगा हमारा 24 dp, और इसको भी हम कर देंगे 24 dp। ओके, अब एक और बटन चाहिए हमें, इमेज बटन। तो यहाँ पे हम एक और ऐड करेंगे इमेज बटन। तो अब हमें इमेज बटन यहाँ पे ऐड करना है। तो एक और इमेज बटन हमने ऐड किया और इसमें हमारा कौन सा बटन होने वाला है, सेव वाला बटन होने वाला। तो ये मैंने इसको सिलेक्ट, सिलेक्ट किया और इसको हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, कनेक्ट करते हैं इसके साथ, इसके साथ, और इसको हम इसके साथ कर देते हैं, और इसको हम थोड़ा सा ज़्यादा मार्जिन देंगे, तो 16 का मार्जिन हमने इसको दे दिया, राइट। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसका बैकग्राउंड कलर को यहाँ पे ट्रांसपेरेंट करना है सबसे पहले। तो मैं इसको बैकग्राउंड को जाता हूँ और यहाँ पे लिख लेता हूँ ट्रांसपेरेंट, और इसकी जो साइज़ है उसको हम वापस से 24 24 कर लेंगे। तो 24 dp मैंने कर दिया और इसको भी हम यहाँ पे कर देंगे twenty four D P, four नहीं ट्वेंटी फोर डी पी। तो ये हमारा हो चुका है। अब हमें क्या करना है, एक बार आप स्प्लिट में चल जाओ और इसके अंदर जो लास्ट बटन है ना, इसमें सोर्स कॉम्पैक्ट है, राइट, सब कुछ सही है। अब इसको हम रिफैक्टर कर लेते हैं, कंट्रोल ऑल्ट ए और कंट्रोल ऑल्ट एल, जिससे कोई दिक्कत होगी तो वो हमारे पास रिमूव हो जाएगी। अब देखो यहाँ पे एक दिक्कत है कॉर्नर रेडियस का, इसको हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। अब लास्ट आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने मेन एक्टिविटी में और यहाँ पे जाने के बाद जर, ये ज़रूरी नहीं है, आपको यहाँ पे लिखना है आइटम है ना, और यहाँ पे लिस्ट आइटम आपको मिलेगा। इसमें आपको सिलेक्ट करना है ब्लॉग आइटम जो अभी हमने बनाया था। तो जैसे आपने सेलेक्ट किया और आपको ऐसा कुछ ऑप्शन दिख रहा है, तो एक बार हम चलते हैं, हमारा ब्लॉग आइटम ये है और हमें यहाँ पे कुछ ऐसा चीज़ शो हो रहा है, तो हम इसको रिफ्रेश करते हैं और इसको मैंने वापस सेलेक्ट किया और यहाँ चलते स्प्लिट में और यहाँ पे लेआउट डॉट ब्लॉग आइटम है, तो सब कुछ सही है, ओके। तो इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, ये आइटम हमें यहाँ पे परफेक्टली शो नहीं हो रहा है, तो इसको हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक एरर भी दिख रहा है हमें यहाँ पे, तो इसको हम चेक करते हैं। ओके, ये सर्च व्यू का एरर है, तो ये इसकी ज़रूरत नहीं है आपको डरने की, ये ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा। और यहाँ पे मैं रिफ्रेश करता हूँ लेआउट को और यहाँ पे आर लगा हुआ है, इसको मैंने यहाँ से रिमूव किया और इसको एक आईडी भी दे देते हैं, आईडी, और आईडी में डालेंगे हम ब्लॉग रिसाइकलर व्यू, आपको इतना डालना है। और यहाँ पे जो आइटम था ना जो हमने अभी बनाया है, वो बेसिकली यहाँ पे क्या हो जाता, शो हो जाता, लेकिन ये शो नहीं हो रहा है। चलो एक बार एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा मार्जिन दे देते हैं हम, मार्जिन, और यहाँ से दे देंगे मार्जिन टॉप से देना है हमें, सॉरी मार्जिन टॉप, और मार्जिन टॉप से हम इसको दे देंगे five D P, five D P हमने दे दिया। और ये शो नहीं हो रहा था, इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये बाद में ऑटोमेटिक यहाँ पे शो कर जाएगा। ओके, अब इसकी हाइट है ना, थोड़ी सी हाइट को हम क्या करके देखते हैं, रैप कंटेंट करके देखते हैं, लेआउट हाइट रैप कंटेंट, और यहाँ पे चल के देखते हैं अब अब भी शो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये अब भी हमारे पास यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। और ये हमने लेआउट में जाने के बाद ही क्रिएट किया है। मैक्स आइटम काउंट यहाँ पे टू डाल के देखते हैं, तो ये परफेक्टली वर्क तो कर रहा है, लेकिन ये हमारे पास कुछ और शो कर रहा है, राइट। तो इसको कोई दिक्कत नहीं है, आप रहने देना, जब आप यूज़ करोगे तो ये हमारा शो करने लग जाएगा, अगर नहीं करेगा तो हम इसको फिक्स कर लेंगे, ठीक है। तो इतना काम हमारे पास हो चुका है। अब हमें बनाना है एक एडेप्टर, और एडेप्टर बनाने के बाद इसको हम यूज़ करने के लिए रेडी हो जाएंगे। अब एक काम करते हैं हम सबसे पहले कि इनकी आईडीज़ भी हम यहाँ पे दे ही देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास ये है, तो इसमें टेक्स्ट व्यू में आईडी हम यहाँ पे क्या डालेंगे, मैं यहाँ पे चलता हूँ स्प्लिट में, और स्प्लिट में जाने के बाद मैं यहाँ से आईडी डालूंगा हेडिंग, और इसके बाद मैं यहाँ पे डालूंगा प्रोफाइल, यहाँ पे डालूंगा यूज़र नेम, यहाँ पे डालूंगा मैं डेट, यहाँ पे डालूंगा मैं, यहाँ डाल दूंगा मैं पोस्ट, जो भी उसने पोस्ट किया है या ब्लॉग। ये हमारा बटन होगा, इसको हम डालेंगे रीड मोर बटन। इसके बाद हमारे पास ये क्या है, लाइक काउंट, लाइक काउंट। इसके बाद हमारे पास है लाइक बटन, इसके बाद हमारे पास है save button, post save button, post save button.
तो इतना करने के बाद नाउ अब हम इसका एडेप्टर बना लेते हैं। तो एडेप्टर के लिए मैं सेम एक और पैकेज क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा एडेप्टर। और एडेप्टर में जाने के बाद हम न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे कॉटलिन क्लास फाइल और इसमें आप डाल दोगे, इसमें क्लास में जाने के बाद आप यहाँ पे डालोगे जो भी आपके एडेप्टर का नाम होगा। तो मैं यहाँ पे डालूंगा ब्लॉग एडेप्टर, ये डाला हमने। तो ब्लॉग एडेप्टर के नाम से मेरे पास एक क्लास फाइल आ चुकी है। अब एक चीज़ और हमें यहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेगी, उससे पहले एक मॉडल क्लास और हमें यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे चलते हैं, न्यू पे क्रिएट करते हैं और यहाँ पे जाने के बाद डेटा क्लास को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और इसका हम नाम रखेंगे ब्लॉग आइटम मॉडल। ओके, इतना रखने के बाद मैंने इसको क्रिएट किया। अब इसमें कुछ वेरिएबल्स बनेंगे जो हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो वेल सबसे पहला हमारा होगा हेडिंग और ये हमारा होगा किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का। और इसके बाद हमारे पास और होगा, इसको हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे, control D control D. Heading के बाद हमारे पास क्या हो जाएगा, यूज़र नेम, एक यूज़र नेम के नाम से हमारे पास हो गया। उसके बाद हमारे पास होगा एक डेट के नाम से, एक हमारे पास होगा पोस्ट के नाम से, एक हमारे पास होगा लाइक काउंट के नाम से, जिसमें हम अपने लाइक को काउंट करेंगे। अब इनके जो डेटा है लास्ट वाला हमारा किस टाइप का होगा, इंटीजर टाइप का होगा। तो ये हमारा इंट टाइप का है। अब जो भी बचा हुआ रहेगा उसको हम यहाँ पे बाद में क्रिएट कर लेंगे, फिलहाल हमारा इसका काम हो चुका है। ओके, अब हम मूव करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं इसको एक्सटेंड करूँगा एज अ, इसमें हम डालेंगे कुछ चीज़ें। तो सबसे पहले हमारे पास होगा प्राइवेट वैल और एक होगा हमारा आइटम्स, आइटम्स और इसको एक्सटेंड करेंगे एज हम लिस्ट और इसमें हमारा होगा ब्लॉग आइटम मॉडल। ठीक है, तो ये हमने डाल दिया। अब इसको हम एज अ एक्सटेंड कर लेंगे हम रिसाइक्लर व्यू डॉट एडेप्टर और इसके अंदर हम डालेंगे अपना ब्लॉग एडेप्टर डॉट और यहाँ पे हम क्रिएट कर लेंगे अपना व्यू होल्डर। तो मैं यहाँ पे डालूंगा ब्लॉग व्यू होल्डर और इसको हम ऐसे करेंगे इन्वोकेशन और इसका हम कर लेंगे क्रिएट क्लास और यहाँ पे हमने इसका क्रिएट क्लास कर लिया और इसको हम बना लेंगे एज अ इनर क्लास और यहाँ पे आपके जितने इसके मेंबर्स हैं इनको हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर लेंगे। तो ये हमने कर लिया। अब मैं इसको कट करके मैं नीचे ले आता हूँ और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया और ये आइटम काउंट है इसको भी मैं यहाँ पे नीचे ले आऊँगा। ओके, मैं इसको फॉर्मेट करता हूँ कंट्रोल ऑल्ट एल करके और कंट्रोल जेड किया मैंने और गेट आइटम काउंट वाले को मुझे कट करना था और मैंने इस क्लास को कट कर लिया था, जबकि मुझे क्या करना था, कट सिर्फ इतना सा पार्ट कट करना था, इसके नीचे इसको मुझे पेस्ट करना था। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट किया और ये गेट आइटम काउंट को मुझे जस्ट इसके ऊपर पेस्ट करना था। आप इसको रहने दे सकते हो चाहो तो।
मैं ऐसे करता हूँ इसलिए मैं यहाँ पे इस पैटर्न को फॉलो कर रहा हूँ। अब देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका जो आइटम काउंट है इसमें आपको रिटर्न करना है रिटर्न आइटम्स डॉट साइज। तो ये काम आपका हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, इनर क्लास के अंदर आपको फाइंड करना है आपको आपका आइटम जिससे आप कनेक्ट करना चाहते हो। तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्राइवेट वैल बाइंडिंग और यहाँ पे हम ले लेंगे जो आइटम हमने यहाँ पे अभी रिसेंटली क्रिएट किया था उसको हम यहाँ पे ले लेंगे। तो वो हमारा कौन सा है, ब्लॉग आइटम। तो यहाँ पे हम इसको एक्सटेंड करेंगे as a blog item binding और इसको एज अ एक्सटेंड कर देंगे हम recycler view dot view holder और इसके अंदर हम पास कर देंगे बाइंडिंग डॉट रूट। और इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपकी जो बाइंडिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। ओके, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ऑन क्रिएटेड व्यू में सबसे पहले हम यहाँ पे इन्फ्लेट करेंगे, इन्फ्लेट सॉरी एक वेरिएबल बनाएंगे val inflate inflater equal to layout inflater dot from और यहाँ पे हम डालेंगे इन्फ्लेट सॉरी यहाँ पे हम डालेंगे पेरेंट डॉट कॉन्टेक्स्ट, इतना डाला। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, val binding equal to blog item binding dot inflate और यहाँ पे हम सब फिर से डालेंगे इन्फ्लेटर डॉट कॉमा पेरेंट और यहाँ पे हम कर देंगे इसको फॉल्स। तो और इसके बाद हम लास्ट में क्या कर देंगे, रिटर्न, और जो भी हमारे व्यू होल्डर का नाम है तो वो है हमारा blog view holder dot sorry इसके अंदर हम डालेंगे बाइंडिंग। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, ऑन व्यू होल्डर में हमें दो चीज़ मिलती है, एक होल्डर और एक पोजीशन हमें यहाँ पे मिलता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, होल्डर डॉट बाइंड और इसमें हम डाल देंगे आइटम्स डॉट डॉट नहीं पोजीशन। इतना किया हमने, इसको हम यहाँ पे जाने के बाद क्रिएट कर लेंगे मेंबर और यहाँ पे ओके हम इसको कर देंगे। ओके, अब आपको यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, जितने भी आपके व्यूज़ हैं आइटम व्यू में उसको आपको यहाँ पे अटैच करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बाइंडिंग बाइंडिंग डॉट और जितने भी आपके पास हेडिंग वगैरह है सारा आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। तो हम हेडिंग डॉट और यहाँ पे सॉरी हेडिंग के बाद इक्वल टू कर देंगे हम इसको आइटम्स, सॉरी आइटम नहीं करेंगे हम यहाँ पे करेंगे ब्लॉग व्यू मॉडल और यहाँ पे ना हमारा टेक्स्ट टाइप का डेटा आएगा। तो यहाँ पे हम लगाएंगे इसको डॉट टेक्स्ट, टेक्स्ट स्केल नहीं टेक्स्ट, और एंड में जाने के बाद हम यहाँ पे लगाएंगे डॉट हेडिंग, राइट। अब यहाँ पे हम सेम सारे व्यूज़ को यहाँ पे हम बाइंड कर लेंगे। तो ये हमारा है बाइंडिंग, ओके बाइंडिंग डॉट हेडिंग के बाद हमारा क्या था, यूज़र, एक सेकेंड हम चेक कर लेते हैं। हेडिंग के बाद हमारा था यूज़र प्रोफाइल यानी कि प्रोफाइल, तो यहाँ पे हम करेंगे profile dot set image resource, और लेकिन हमें यहाँ पे ग्लाइड यूज़ करना है, राइट। तो हम ग्लाइड यूज़ करने के लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे ग्लाइड डॉट विथ और यहाँ लिखेंगे हम binding dot profile dot context, यहाँ पे हम एंटर कर देंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे करेंगे डॉट डॉट लोड, और एक मिस्टेक हमारे से छोटी सी हो गई, यहाँ पे हमने ब्रैकेट डबल यूज़ कर लिया है, तो इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, डॉट लोड, और यहाँ पे लिखना है हमें blog item model view dot image, यहाँ पे मिलेगा हमें इमेज यूआरएल, वो हमारे पास यहाँ पे है नहीं, तो हम यहाँ पे मॉडल क्लास पे जाएंगे और लाइक काउंट के बाद एक और बनाएंगे हम यहाँ पे वेरिएबल इमेज यूआरएल, इसको एज हम बनाएंगे स्ट्रिंग। तो ऐसे अगर कुछ कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती रहेगी तो हम यहाँ पे क्रिएट करते रहेंगे। ओके, अब यहाँ पे हम डाल देंगे इमेज यूआरएल और यहाँ पे लिखेंगे इनटू, कहाँ पे हमें इसको शो करवाना है, तो इनटू हमने लिखा और यहाँ पे हम लिख देंगे इसको बाइंडिंग डॉट प्रोफाइल। तो इतना काम हमारा हो गया किसके लिए, इमेज के लिए। तो हमने इसको फॉर्मेट कर लिया। अब हमें और चीज़ें क्या सेट करवानी है प्रोफाइल के बाद, डेट सॉरी नेम, तो यहाँ पे हम करेंगे binding dot user name dot text और इक्वल टू कर देंगे हम इसको binding dot user name. Okay, और यहाँ पे हम जाके चेक कर लेते हैं हमने यहाँ पे क्या लिखा है, यूज़र नेम ही लिखा है। और यहाँ पे हमने हेडिंग डॉट हेडिंग लिख रखा है, तो यहाँ पे मैं चेक करता हूँ क्या लिख रखा है हमने, यूज़र नेम है। और यहाँ पे मेरे पास ओके बाइंडिंग नहीं यूज़ करना था, यहाँ पे हमें लिखना था ब्लॉग मॉडल व्यू, और इसको हम कर लेते हैं कंट्रोल डी। अब देखो यहाँ पे चीज़ें जो चेंज होगी, यूज़र नेम के बाद हमारे पास क्या आने वाला है, डेट, उसके बाद हमारे पास आने वाला है पोस्ट, उसके बाद हमारे पास आने वाला है, अभी फ़िलहाल तो और कुछ आने वाला नहीं है तो इसको हम यहाँ से हटाते हैं। और यूज़र नेम हो गया, यूज़र नेम बाद के बाद हमारे पास आएगा डेट, इसके बाद हमारे पास आ जाएगा blog post. अब इसको हम जा जा के चेक कर लेते हैं, ये हमारा यूज़र नेम है, राइट, और इसके बाद हमारा डेट है, राइट, इसके बाद हमारा पोस्ट है, राइट। अब एक हमारे पास यहाँ पे क्या दिखाना है, लाइक काउंट। ओके, तो हम यहाँ पे जाएंगे, लिखेंगे binding dot text, okay, like count dot text equal to blog model view dot like count. अब यहाँ पे देखो रिक्वायर्ड क्या है इसको, कैरेक्टर सीक्वेंस, और फाउंड क्या हो रहा है, इंटीजर हो रहा है। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, एड टू डॉट स्ट्रिंग। तो ये हमारे पास हमने जितने भी व्यूज़ थे उनको यहाँ पे हमने बाइंड कर लिया है। अब क्या करना है हमें, फ़िलहाल के लिए हम यहाँ पे चलते हैं कहाँ पे, अपने एक्टिविटी मेन पे।
और ये देखो जैसा हमारा शो होने वाला है वैसा का वैसा हमारे पास ये चीज़ें आ चुकी है। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास दो ही शो हो रहा है बिकॉज ऑफ मैंने यहाँ पे दो शो कर रखे हैं, किसमें, अपने रिसाइकलर व्यू के आइटम काउंट में। अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो यहाँ पे जितने आने चाहिए उतने यहाँ पे मेरे पास आ जाएंगे। तो इस टाइप से हमारा कुछ डेटा यहाँ पे शो होगा। लेकिन कुछ मिस्टेक है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये जो टाइटल है, टाइटल इसके और इसके बीच में मर्ज हो रहा है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, एक बैरियर लगाएंगे जिससे ये और ये सेपरेट हो जाए। ठीक है, तो हम यहाँ पे चलते हैं किस पे, अपने ब्लॉग आइटम पे, और इसके और इसके बीच में हम एक ऐड करेंगे बैरियर। तो मैंने यहाँ पे गया डिज़ाइन पे, और डिज़ाइन पे जाने के बाद मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा, ऐड हेल्पर पे जाऊँगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक बैरियर का ऑप्शन। तो मुझे वर्टिकली बैरियर लगाना है तो अब मैं यहाँ पे वर्टिकली बैरियर यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा, राइट। अब मुझे क्या करना है, ये जो बैरियर है इसके अंदर मुझे हेडिंग मिल रही है, राइट। तो मुझे इसको थोड़ा सा पहले मार्जिन देना है। तो बैरियर को मैं यहाँ पे चलता हूँ, कॉमन एट्रीब्यूट्स मुझे मिलेगा लेफ्ट, तो इसको हम यहाँ पे क्या कर देंगे, राइट कर देंगे। तो इसके बीच में हमारे पास क्या बन गया, बैरियर बन चुका है। अब यहाँ पे हम चलेंगे वापस से, और इससे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से कनेक्ट करेंगे इस बैरियर के साथ। ओके, तो ये जो हेडिंग है हमारा इस साइड रहेगा। अब मैं क्या करता हूँ, ये वाला प्रोफाइल है जो क्या करेगा, इसके इस साइड रहेगा, राइट। तो मैंने इस कार्ड व्यू को सिलेक्ट किया और कार्ड व्यू को मैंने सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसको ऐड कर दिया। अब मैं इसको यहाँ से डिस्कनेक्ट करूँगा। अब देखो एक चीज़ और क्या करना है मुझे, ये भी जो है ना, ये इसके जस्ट इस साइड ही रहे, तो ये भी हमें करना है। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एक बैरियर ऐड करेंगे। तो हेल्पर पे गए और यहाँ पे जाने के बाद एक वर्टिकल बैरियर हम और ऐड किए, और इसका जो डायरेक्शन है कॉमन एट्रीब्यूट में जाने के बाद आपको इसको भी यहाँ पे चेंज करना है। तो ये बैरियर थ्री है हमारे पास, तो इसको हमने लेफ्ट, लेफ्ट की जगह राइट कर दिया, तो ये राइट साइड में आ चुका है। अब हम इसको भी सिलेक्ट करेंगे और इसको हम इसके इस साइड लगा लेंगे। ओके, और इसको हम यहाँ से डिस्कनेक्ट तो नहीं करना है, इसको मैं इधर कर लेता हूँ बिल्कुल, और इसको भी मैं जो हमारा कार्ड है इसको भी मैं क्या करूँगा, एक सेकेंड, कार्ड को मैंने सेलेक्ट किया और पकड़ के मैंने इसको इधर लगा दिया। चलो ठीक है, एक बार हम चेक करते हैं यहाँ पे परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये अभी हमारा कुछ इस टाइप का दिख रहा है, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ। तो थोड़ा सा हम क्या करते हैं, इसकी जो हाइट है ना इसको हम थोड़ा सा कम कर देंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम करेंगे टू फिफ्टी डी पी, हमने इसको कर दिया, तो इतना कुछ ऐसा हमें दिख रहा है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा अलग हो गया, और इसको हम फिक्स हाइट देने के बजाय इसको हम क्या कर देते हैं, मैच पेरेंट कर देते हैं, राइट। अब हम इसको यहाँ पे चेक करेंगे तो ये पूरा पे चला गया, ये भी हमें नहीं चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, हम इसको कंट्रोल जेड करते हैं पहले तो। तो ये कुछ ऐसा आ रहा है हमारे पास। अब देखो बैरियर का ही हमें खेल करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि देखो इसके साथ तो इसका बैरियर काम कर रहा है, लेकिन इसके साथ इसका बैरियर काम नहीं कर रहा है, यानी कि इसको हमें थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, छोटा करना पड़ेगा, राइट। तो हम क्या करते हैं कि इसको हम ऐसे कंडीशन डालेंगे जिससे ये थोड़ा सा छोटा हो जाए ऑटोमेटिक। तो इसको हम यहाँ पे कंडीशन डाल देते हैं, थोड़ा सा और छोटा कर देते हैं इसको, टू थर्टी डी पी इसको हम यहाँ पे कर देते हैं। तो इतना करने के बाद हम यहाँ पे चेक करेंगे तो अब ये बिल्कुल हमारे पास यहाँ पे परफेक्ट आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इसमें किसी में टेक्स्ट बढ़ा भी देता हूँ, अब देखो मैं जैसे इसकी हेडिंग है इसके अंदर मैं कुछ टेक्स्ट बढ़ा भी दूंगा और एंटर करूँगा तो भी ये इधर ही रहेगा और यहाँ पे भी ये बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। ऐसा ही हमें चाहिए था, तो ऐसा कैसा हमारे पास आ चुका है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे कंट्रोल जेड करता हूँ, जो इसका वो था वो का वही रह गया हमारे पास, और बैरियर भी हमारा परफेक्टली वर्क अब कर रहा है। ओके, और एक चीज़ मैं चाहता हूँ कि ये इसके साथ कंस्ट्रेंट हो बिल्कुल, और इधर से इसका जो मार्जिन है वो एट डी पी का हो, इतना रह जाए जिससे कि और मिस्टेक यहाँ पे ना हो। इतना हमने कर दिया इसको। अब यहाँ से कोई भी दिक्कत नहीं है, ये बिल्कुल ही परफेक्ट है। अब हम थोड़ा सा और काम करेंगे, इधर से जो मार्जिन है या इसके बीच की जो दूरी है इसको हम यहाँ से, या फिर अब हम इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं, लेकिन हम इसको ऐसे रहने देंगे, ज़्यादा छेड़ना अच्छी बात नहीं है। तो हम आगे मूव करते हैं, और आगे मूव करने के लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं इसको कट करता हूँ। इसकी भी हमें हम यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, इसकी भी हमें अब यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, कलर्स की भी और शेप्स की भी, राइट। अब मुझे इसके बैक एंड के कोड को ओपन करना है, तो एक्टिविटी मेन के बैक एंड के कोड को मैंने ओपन किया और सबसे पहले यहाँ पे हम करेंगे बाइंडिंग, तो प्राइवेट वेल बाइंडिंग, और इसको मैं एज अ एक्सटेंड करूँगा मेन एक्टिविटी बाइंडिंग, सॉरी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ binding activity main binding dot inflate, sorry मुझे यहाँ पे करना था बाई लेजी, और यहाँ पे मैं करूँगा बाइंडिंग, और यहाँ पे मुझे मिल जाएगा activity main binding dot inflate, और यहाँ पे हम कर देंगे लेआउट इन्फ्लेटर, और इसके बाद मैं यहाँ पे कर दूंगा बाइंडिंग डॉट रूट। इतना काम हमने यहाँ पे कर दिया, राइट। अब क्या करना है हमें, सबसे पहले हमें ऐड करवाने हैं अपने यूज़र में जो भी मतलब हमारा डेटाबेस है, हमारा डेटाबेस डेटाबेस में हमें कुछ ब्लॉग को हमें यहाँ पे अपलोड करना होगा, राइट। तभी जाके हम यहाँ पे इसको शो करवाएंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करेंगे, यहाँ पे एक बटन लगाएंगे जो कि होगा हमारा, जैसे कि आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ, यहाँ पे एक बटन है, उस बटन के क्लिक पे हम क्या करेंगे, एक एक्टिविटी ओपन करवाएंगे जिसमें हमारे पास क्या होगा, ब्लॉग का टाइटल और डिस्क्रिप्शन होगा, राइट। तो ये हम यहाँ पे करवाने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक बटन लगाता हूँ मैं यहाँ पे, फ्लोटिंग एक्शन बटन। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद डिज़ाइन पे चलते हैं और यहाँ पे हम डालेंगे एक फ्लोटिंग एक्शन बटन और इसको हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, राइट। और ऐड में जाने के बाद ये मेरे पास बटन था ऐड वाइट, या फिर दूसरा बटन था तो उसको हम देख लेंगे, लेकिन हमारे पास फ़िलहाल शायद यही बटन है। तो मैंने इसको ऐड किया और इस बटन में मेरे पास ये चीज़ आ चुकी है, ओके। अब मुझे इसको कंस्टेंट करना है तो मैंने लेफ्ट से कंस्टेंट किया, टॉप से कंस्टेंट किया और लेफ्ट से कंस्टेंट हो नहीं रहा है, I don't know इसको क्या हुआ। और इकतीस का मार्जिन आ गया, इसको मैं जीरो मार्जिन दूंगा, ओके। ये किसी और के साथ कंस्टेंट हो गया, मैं इसको वापस से खुद से कंस्टेंट करूँगा पेरेंट से।
और मार्जिन देंगे इधर से हम इसको थर्टी टू डी पी और बॉटम से भी इसको दे देंगे हम थर्टी टू डी पी। तो यहाँ पे मेरे पास ये आ चुका है। अब इसका हम यहाँ पे कलर वगैरह चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे चलते हैं, बैकग्राउंड सर्च करते हैं यहाँ पे और बैकग्राउंड टिंट में हम यहाँ पे डाल देंगे ब्लू। तो यहाँ पे मैंने कलर ब्लू कर दिया इसका। और आइकन का जो कलर है वो कौन सा होगा हमारे पास ये देख लेते हैं। तो आइकन का कलर चेक करने के लिए मैं यहाँ पे चलता हूँ और पहली बात तो ये भी राउंड होगा हमारे पास और इसका आइकन का कलर वाइट होने वाला है। तो मैंने यहाँ पे गया और यहाँ पे स्प्लिट में चलते हैं और ये देखो यहाँ पे वाइट है लेकिन यहाँ पे हमारे पास अलग दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, तो यहाँ पे हम डालेंगे टिंट नाम की एक प्रॉपर्टी होती है टिंट, और यहाँ पे आप जो भी कलर डालना चाहो वो डाल लो यहाँ पे। तो मैंने वाइट डाला और यहाँ पे चेंजेस नहीं हुए हमारे पास। तो एक और तरीका इसका होता है, अगर आपका ये वर्क नहीं कर रहा हो तो आप इसको रिमूव कर दो और आपके बैकग्राउंड पे जाओ, जिस बैक एंड पे जाओ जिसमें आपको करवाना है, और वहाँ पे जाने के बाद आप सबसे पहले फाइंड कर लो binding dot fab floating action button dot set, set नहीं इमेज, सॉरी यहाँ पे आपको करना है डॉट इमेज टिंट लिस्ट और इक्वल टू कर दो आप इसको colour state list dot value of, और यहाँ पे जाने के बाद आप इसमें कलर डाल सकते हो, राइट। तो यहाँ पे हम डालेंगे hash F F F F F F, okay, और यहाँ पे हम डालेंगे कलर डॉट कैपिटल सी लिखना है आपको, कलर डॉट, और यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना जो भी आप कलर यहाँ पे डालना चाहो। तो मुझे यहाँ पे वाइट डालना है तो मैंने यहाँ पे वाइट सेलेक्ट कर लिया। अब इसको आप रन करो तो आपको यहाँ पे तो नहीं दिखेगा लेकिन आपके एप्लीकेशन में आपका वो कलर दिख जाएगा। तो मैंने इसको रन किया और ये हमारा वाइट यहाँ पे हो चुका है, राइट। अब मुझे इसका थोड़ा सा बॉर्डर भी देना है, तो बॉर्डर विड्थ यहाँ पे दे देंगे हम टू डी पी। तो यहाँ पे हमारे पास इसका बॉर्डर भी आ चुका है लेकिन इसका कलर अलग है, तो बॉर्डर या फिर इसका कॉर्नर रेडियस भी देना है, तो रेडियस कॉर्नर और कॉर्नर रेडियस के लिए हम, और इसके लिए हमें जाना होगा थीम पे। थीम पे जाने के बाद आपको एक क्रिएट करना पड़ेगा कस्टम स्टाइल। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डालेंगे स्टाइल और इसका नेम हम डालेंगे यहाँ पे, जो भी आप नाम डालना चाहो तो हम यहाँ पे डाल देंगे राउंड। राउंड डालने के बाद आपको इसको डालना पड़ेगा पेरेंट, और पेरेंट में आप डाल दोगे यहाँ पे, और इसको आप यहाँ पे खाली छोड़ देना। अब, अब क्या करना है, आप इसको ओपन करोगे टैग को और यहाँ पे आने के बाद आपको एक बनाना है आइटम, और आइटम में आप डालोगे यहाँ पे कॉर्नर साइज और इसको आप यहाँ पे कर दोगे फिफ्टी परसेंट। इतना करना है और इतना करने के बाद आप यहाँ पे जाओगे और यहाँ पे लिखना है आपको ओवरले, और शेप ओवरले का आप नाम से आपको ऑप्शन मिलेगा और जो भी नाम आपने वहाँ पे डाला था वो आपको यहाँ पे नेम डाल देना है। तो हमने राउंड डाला था, राउंड डाल दिया और ये हमारा राउंड हो चुका है, राइट। और इसका आइकन का कलर चेंज करने के लिए हम टिंट डाल रहे थे, लेकिन वो टिंट ऐप, ऐप वाला था, तो आपको सबसे पहले लिखना है ऐप एक्सटेंडेड विद टिंट, और टिंट डालने के बाद आप इक्वल टू करने के बाद अब यहाँ पे जो भी आप कलर डालोगे वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो मैं hash tag F F F F ये डाल लिया और थिन डाल दिया मैंने यहाँ पे, जबकि यहाँ पे डालना था मुझे टिंट। ओके, यहाँ पे देख लेते हैं आता है यानी हमारे पास वाइट कलर आ गया, तो वाइट कलर आपने डाल दिया तो इसका कलर भी यहाँ पे हमारे पास चेंज हो चुका है। तो इतना होने के बाद अब हम क्या करते हैं, यहाँ से जो हमने कलर अप्लाई किया था इसको हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं, क्योंकि अब इसकी हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, राइट। तो ये हमारा काम हो चुका है फ्लोटिंग एक्शन बटन का। इसका नाम है हमारे पास फ्लोटिंग एक्शन बटन, लेकिन इसकी जगह हम यहाँ पे डालेंगे यहाँ पे floating add blog button, add blog या फिर ऐड आर्टिकल बटन डाल देंगे हम, आर्टिकल बटन। ओके, अब इसको हमें क्या करना है, इस सबको हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं और यहाँ पे मैं इसको भी यहाँ पे रिमूव कर लेता हूँ। अब यहाँ पे देखो क्या करना है, binding dot floating add article button dot set on click listener, और इसके अंदर हम यहाँ पे डाल देंगे, करेंगे स्टार्ट एक्टिविटी और इसमें हम पास करेंगे इंटेंट और यहाँ पे लिखेंगे हम दिस, और एक एक्टिविटी हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे जहाँ पे हमें जाना होगा, राइट। तो हम एक्टिविटी क्रिएट करते हैं और यहाँ पे एम्प्टी व्यू एक्टिविटी हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पे हम इसका नेम रखेंगे ऐड आर्टिकल एक्टिविटी और हमने इसको क्रिएट किया और यहाँ पे जाके कॉमा लगाने के बाद add article activity scope resolution class dot Java, right, इतना किया और इसको हम यहाँ से कर देंगे फिनिश भी हमें यहाँ पे करवाना है। तो फिनिश करवा दिया हमने इसको और इसको हम फिनिश करवाएंगे या नहीं करवाएंगे, ओके इसको हमें फिनिश नहीं करवाना है तो मैं यहाँ पे रिमूव करता हूँ इसको। और अब हम चलते हैं अपने ऐड आर्टिकल एक्टिविटी पे और इसको हम यहाँ पे डिज़ाइन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, एक टेक्स्ट व्यू चाहिए जिसमें हम शो करवाएंगे कुछ भी टेक्स्ट। तो हम यहाँ पे चलते हैं और हमें हम यहाँ पे क्या चीज़ शो करवाना है वो हम यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले एक बटन चाहिए, उसके बाद हमें चाहिए ऐड ब्लॉग हेयर वाला सेक्शन, राइट। तो सबसे पहले हम चलते हैं और कॉपी करते हैं इसको और यहाँ पे चलने के बाद एक बटन ऐड करेंगे, इमेज बटन, इमेज बटन, और इसमें हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे ये बैक वाला बटन। ओके, तो सबसे पहले मैंने इसको कंस्ट्रेंट किया, फिर इसके बाद मैंने इसको टॉप से कंस्ट्रेंट किया और इस वाले को मैं यहाँ से अब रिमूव कर लूँगा और यहाँ से भी मैं इसको रिमूव कर लूँगा। इसके अंदर मैं टेक्स्ट डाल दूंगा और इसको मैं कंस्ट्रेंट करूँगा जस्ट इसके नीचे। अब ये हमारे कितना थर्टी टू डी बी के मार्जिन पे होगा और इसको हम करेंगे इसके साथ कंस्ट्रेंट और इसके टॉप के साथ ये हो ही रखा है, इसको हम दे देंगे यहाँ से एट डी पी का मार्जिन। अब चेक कर लेते हैं अपने कहाँ पे क्या है। तो देखो यहाँ से हमारे पास थर्टी थ्री है या थर्टी टू है, मोर देन इनफ है, और यहाँ पे थर्टी एट है, तो हम यहाँ पे भी थर्टी एट ही डालेंगे। इसके टॉप पे हम डालेंगे थर्टी टू ही डाल लेते हैं, ज़्यादा हो जाएगा वरना। और अब इसके टेक्स्ट साइज को वगैरह को हम चेक कर लेंगे यहाँ पे। तो टेक्स्ट साइज जो इसका है ट्वेंटी एस पी है और फॉन्ट जो इसमें लगा हुआ है वो हमारे पास है मॉन्स्टार सेमी बोल्ड। तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे सबसे पहले डालेंगे हम टेक्स्ट और टेक्स्ट का सबसे पहले कलर चेंज करेंगे जो कि हमारा होगा ब्लू कलर। इसके बाद हमारे पास टेक्स्ट साइज होगा, यहाँ पे होगा ट्वेंटी एस पी।
और ये हमारे पास इसका जो फॉन्ट फैमिली होगा, फॉन्ट फैमिली वो हमारे पास होगा मॉन्स्टार सेमी बोल्ड। एंटर किया हमने तो ये हमारा जैसा था वैसा का वैसा हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब इसका हमें बैकग्राउंड को करना है ट्रांसपेरेंट, तो मैं यहाँ पे इसको रिमूव करता हूँ और लिखता हूँ यहाँ पे बैकग्राउंड, और यहाँ पे मैं लिखूँगा इसको ट्रांसपेरेंट। तो ये हमारा हो चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, साइज देंगे थोड़ा सा 24 dp, और इसको भी हम यहाँ पे क्या करेंगे 24 dp हम इसको भी यहाँ से दे देंगे। तो ये हमारा इस टाइप का कुछ बटन है और इसके बाद हमारे पास ये टेक्स्ट आ चुका है। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें चाहिए इसके कुछ दूरी पे हमें चाहिए एक ब्लॉग का टाइटल, राइट। तो इसके साथ है 100 dp का हम यहाँ पे ब्लॉग टाइटल लेंगे। उसके बाद हमें एक एडिट टेक्स्ट चाहिए होगा, तो हम यहाँ पे चलते हैं Android Studio पे और यहाँ पे ऐड करेंगे हम सबसे पहले एक और टेक्स्ट व्यू जिसकी की हाइट हम यहाँ से रखेंगे 100 dp। उसके बाद हम इसको कंस्ट्रेंट करेंगे इसके साथ और यहाँ पे लिखेंगे ब्लॉग टाइटल और इसका जो टेक्स्ट साइज वगैरह है वो हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। ओके, तो हम यहाँ पे चेक करते हैं, इसका टेक्स्ट साइज जो है मेरे पास है, ये है मेरे पास 24 SP। तो मैं यहाँ पे इसको हाइड करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ मैं टेक्स्ट साइज 24 SP और कलर हो जाएगा इसका ब्लैक और फॉन्ट फैमिली हो जाएगी इसकी, फॉन्ट फैमिली हो जाएगी इसकी लव वाला। तो ये हमारे पास सेट हो चुका है। अब इसके बाद हमें चाहिए एक एडिट टेक्स्ट, तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे एडिट टेक्स्ट जो कि हमारा होगा प्लेन टेक्स्ट। तो इसको हमने ऐड किया, यहाँ पे हमने इसको कनेक्ट किया, इसको मैंने यहाँ से कनेक्ट किया। नाउ अब हम चलते हैं यहाँ पे और यहाँ पे देखते थे इसके साथ इसकी कितनी दूरी है। तो इसके साथ इसकी दूरी है 12 की, तो हम यहाँ पे 12 dp का इसको मार्जिन they देंगे। तो यहाँ पे मैं गया और 12 dp का मार्जिन मैंने टॉप से दे दिया इसको, और लेफ्ट साइड में इसको हम कंस्टेंट करके इसको हम कर देंगे जीरो मैच कंस्टेंट, और इसके बाद हम लेफ्ट साइड से इसको दे देंगे 32 dp का मार्जिन। ओके, अब इसके अंदर हमें शेप देना है, तो शेप अभी हम बाद में बनाएंगे, उससे पहले हमें एक और टाइटल चाहिए। तो अब यहाँ से हम इसको ना करके हम इसको करते हैं यहाँ से कॉपी, यहाँ पे आने के बाद इसको मैं करता हूँ यहाँ पे पेस्ट। तो ये वाला जो टेक्स्ट है ये इसके जस्ट नीचे आ जाएगा और इसको हम कंस्ट्रेंट कर देंगे इसके साथ, और इसको हम कंस्ट्रेंट कर देंगे यहाँ से, और टॉप से दे देंगे इसको सेम, यहाँ से 12 का है ना, तो यहाँ पे भी हम इसको 12 का ही देंगे। ओके, तो 12 dp का हमने इसको भी मार्जिन दे दिया और ब्लॉग टाइटल की जगह आ जाएगा ब्लॉग डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे हमने डाल दिया और ये मैंने अलग टाइप से डाल दिया। तो डिस्क्रिप्शन हमने डाल दिया। इसके बाद हमें एक और एडिट टेक्स्ट चाहिए सेम, तो हम इसको क्या करेंगे, कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद यहाँ पे आने के बाद हमने इसको पेस्ट किया और इसको हम कंस्ट्रेंट कर देंगे इसके साथ और इसको हम कंस्ट्रेंट कर देंगे इसके साथ। अब यहाँ से भी हम इसको दे देंगे 12 dp का मार्जिन, 12 dp। तो ये भी हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। बस अभी इनके हमें आईडीज़ को यहाँ पे चेंज करनी है और या फिर आईडीज़ को चेंज करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि आईडी ऑलरेडी चेंज है। डालना है शेप, शेप डालना है जो कि शेप हमने शायद पहले क्रिएट किया हुआ है। Because of मैं आपको दिखा दूं कि ये जो बॉर्डर है ये हमारा पहले भी यूज़ हुआ है, राइट। तो हम यही शेप यहाँ पे भी डालने वाले हैं। तो मैं चलता हूँ और यहाँ पे हम डालेंगे बैकग्राउंड और यहाँ पे हम डाल देंगे बैकग्राउंड में शेप, जो कि हमारा होगा एडिट टेक्स्ट ब्लू शेप। तो ब्लू शेप हमने डाल दिया इसमें और इसमें हमें डालना था रेड शेप, तो रेड, और यहाँ पे मिल जाएगा आपको red fill button shape, fill नहीं करना, रेड, और यहाँ पे मुझे रेड शेप के नाम से मुझे मिलना चाहिए। यहाँ पे मैं शेप सर्च करता हूँ, एडिट टेक्स्ट शेप, ओके। तो ये मेरे पास आ चुका है। अब इनकी मुझे क्या करनी है, जो हाइट है ना, इसकी हाइट तो मुझे यहाँ पे फिक्स रखनी है, ओके। जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे इसकी हाइट मैं यहाँ पे फिक्स रखने वाला हूँ और इसकी जो वर्ड है वो मेरे पास maximum word word one hundred words मैं यहाँ पे एंटर करवा सकता हूँ। तो इसमें जो एडिट टेक्स्ट होगा ना वो अलग तरीके से हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, ओके। फिलहाल के लिए हम क्या करते हैं, इसकी जो हाइट है इसको हम रैप कंटेंट कर देंगे और इसकी जो हाइट है हम यहाँ पे कर देंगे 80 डीपी। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ 80 डीपी इसकी हाइट, तो 80 डीपी मैंने इसकी हाइट कर दी, प्लस इसकी हाइट मैं यहाँ पे रैप कंटेंट ही रहने दूंगा, बाकी मैं कुछ तो डालूंगा इसमें। 80 डीपी मैंने यहाँ पे भी डाल दिया, चलो 200 डीपी हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो ये कुछ इस टाइप का हो गया। अब हमें क्या करना था, इसमें अलग चीज़ यूज़ करनी थी क्योंकि हमें यहाँ पे वर्ड लिमिट भी यहाँ पे लगानी है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, आपको एक यहाँ पे मिलेगा एडिट टेक्स्ट, लेकिन यहाँ पे आपको मिलेगा टेक्स्ट इनपुट। आपको यहाँ पे सर्च करना है टेक्स्ट इनपुट लेआउट, ये आपको दिखा। आपको इसको क्या करना है, इसको ड्रैग करके ड्रॉप करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे ब्लॉग टाइटल के बाद, तो ये हमारे पास आ चुका है। अब हम इसको यूज़ करेंगे, ओके। तो ये टेक्स्ट, टेक्स्ट इनपुट फील्ड है, इसको हम यहाँ पे कंस्ट्रेंट करेंगे और इसको हम यहाँ से अब क्या कर लेते हैं, रिमूव कर लेते हैं, क्योंकि इसकी अब हमें यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं है और इसकी भी हमें यहाँ पे अब ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे गया और इसको मैंने कंस्ट्रेंट किया इसके साथ और इसको कंस्ट्रेंट किया मैंने इसके साथ और यहाँ से मार्जिन दे दिया मैंने इसको 32 डीपी का और इसको मुझे मार्जिन देने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इसको सेलेक्ट करने के बाद इसको जीरो मैच कंस्ट्रेंट मैंने यहाँ पे कर लिया। तो ये मेरे पास जैसा होना चाहिए था वैसा हो चुका है, ओके। अब मैं इसको क्या करूँगा, टॉप से क्या दूंगा, मार्जिन दूंगा कितने का, 12 डीपी का। तो यहाँ से हम 12 डीपी का मार्जिन दे देते हैं, ट्वेल्व, 12 का मार्जिन दे दिया, ओके। एक और हमें यहाँ पे ऐड करना है, तो एक और हम टेक्स्ट और यहाँ पे टेक्स्ट इनपुट लेआउट पे हम जाके ऐड कर देंगे एक और, और इसको भी हमें यहाँ पे कंस्ट्रेंट करना है इसके बॉटम में, और ये हमारा कंस्ट्रेंट हो जाएगा इसके साथ, ओके। और इसको हम कंस्ट्रेंट कर देंगे इसके साथ, और ये जो हमारा कंस्ट्रेंट हो जाएगा इसके साथ हो जाएगा, और इसका टॉप हमने कंस्ट्रेंट कर रखा है। तो अब इसको हम जीरो मैच कंस्ट्रेंट कर देंगे जिससे ये छोटा हो जाएगा, और इसके बाद हमने इसको यहाँ से कंस्ट्रेंट कर दिया, या फिर इसको हम यहाँ से भी कंस्ट्रेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। अब क्या करना है हमें, इसमें हमें वर्ड लिमिट लगानी है, राइट। तो इसको आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आप क्या करोगे, सर्च करोगे मैक्स, यहाँ पे आपको मिल जाएगा मैक्स लेंथ के नाम से, और यहाँ पे आप डाल दोगे 100 और एंटर करोगे, ओके ओके। और इससे नहीं करना था हमें, यहाँ पे हम इसको करेंगे रिमूव और आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है इसको। अब आपको मिल जाएगा यहाँ पे मैक्स या फिर आपको मिल जाएगा काउंटर, काउंटर मैक्स लेंथ, इसमें आपको डालना है हंड्रेड और यहाँ पे आपको एंटर कर दोगे। ओके, तो ये हमने डाल दिया। अब इसका जो हाइट है ये ठीक है और ये जो है हमारे पास इसका मैच पेरेंट है और रैप कंटेंट है। ओके, एक बार इसको भी हम चेक कर लेते हैं, मैक्स या फिर काउंटर, तो काउंटर के नाम से हमारे पास आ नहीं रहा है। और यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपको और यहाँ लिखना है काउंटर, और काउंटर को आपको इनेबल भी यहाँ पे करना पड़ेगा। तो काउंटर लिखा मैंने और काउंटर इनेबल जो है आपको इसको आपको ट्रू करना पड़ेगा, राइट। तो ट्रू करते आपके पास यहाँ पे वर्ड लिमिट भी आ जाएगी। और इसमें हमने यहाँ पे काउंटर डाला था या नहीं डाला था, तो नहीं डाला था हमने यहाँ पे। अब देखो हिंट में आपको क्या डालना है, और इसकी तो यहाँ पे कोई लिमिट होने वाली नहीं है, जितना होगा ऑटोमेटिक ये हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए हम क्या कर देते हैं, इसको कुछ नहीं करना है। अब इन दोनों में हमें सिर्फ शेप यूज़ करना है। तो यहाँ पे हम जाएंगे और यहाँ लिखेंगे हम बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड में जाने के बाद हम डाल देंगे रेड, और रेड शेप है हमारे पास वो डाल देंगे हम यहाँ पे। तो लिख लेते हैं हम यहाँ पे शेप, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा एडिट टेक्स्ट शेप। तो ये टेक्स्ट शेप हमने यहाँ पे एंटर कर दिया, लेकिन इसमें हमें ये शेप नहीं डालना था, हमें इसके अंदर डालना था। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया अंदर वाले को, और यहाँ पे हम डालेंगे वापस से एडिट टेक्स्ट ब्लू शेप। तो ब्लू शेप आ गया हमारे पास, और इसका जो शेप है इसको हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं और एंटर किया हमने। तो देखो इसका शेप हट चुका है यहाँ पे। अब वापस से अंदर वाले को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे डालेंगे हम एडिट टेक्स्ट शेप, और यहाँ पे मिल जाएगा मुझे शेप। तो ये भी इसका टेक्स्ट का शेप हमारे पास डल चुका है। ओके, अब क्या करना है, इसके अंदर ही हमें हिंट भी डालने हैं, राइट। तो हम यहाँ पे चलते हैं और हिंट की जगह मुझे यहाँ पे क्या डालना पड़ेगा, ब्लॉग टाइटल, और एंटर करते हैं हम यहाँ पे, और इसके अंदर मुझे क्या डालना है, ब्लॉग डिस्क्रिप्शन। तो इतना हमने यहाँ पे डाल दिया। अब इन दोनों के टेक्स्ट कलर को हमें यहाँ पे चेंज करना है, राइट। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे हिंट, और हिंट टेक्स्ट कलर को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, और यहाँ पे हम हिंट टेक्स्ट कलर को यहाँ से एक बार के लिए हम ब्लू लेते हैं और एंटर करते हैं। तो ऐसा कुछ हुआ नहीं यहाँ पे, और हिंट हमने दोनों में डाल रखा है, लेकिन अच्छा अलग अलग है इसलिए हमारे पास शो नहीं हो रहा है। इसको हम रिमूव करते हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, बड़ा कर लेते हैं। तो इसको रैप कंटेंट की जगह 200 डीपी हम यहाँ पे डाल देंगे। ओके, और इसको नहीं डालना है हमें, इसको डालना है 200 डीपी। एंड जो इसका ग्रेविटी है, टेक्स्ट की ग्रेविटी, ग्रेविटी सर्च करेंगे हम यहाँ पे, और ग्रेविटी को हम यहाँ डाल देंगे टॉप, और टॉप करते हैं हमारे पास यहाँ पे आ चुका है ये ग्रेविटी भी। तो इतना हमारा काम हो चुका है। अब बस हमें क्या करना है, इस वाले को इससे थोड़ा सा मार्जिन देना है, राइट। तो इसको मार्जिन दे देते हैं हम यहाँ पे ट्वेल्व डी पी का। तो ये भी काम हमारा यहाँ पे परफेक्टली डन हो चुका है। अब क्या करना है हमें, इसकी जो आईडी है वहाँ पे आईडी हम डाल देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे डाल देंगे हम ब्लॉग टाइटल और इसको मैंने रिफैक्टर किया, और एक हमारा है जो है ब्लॉग डिस्क्रिप्शन, तो ब्लॉग डिस्क्रिप्शन इतना हमने यहाँ पे डाल दिया। तो इन दोनों की ये भी चीज़ हमारे पास डल चुकी है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, दोनों के फॉन्ट फैमिली को चेंज करना है। तो यहाँ पे हम चलते हैं और लिखते हैं फॉन्ट, और फॉन्ट फैमिली में हम यहाँ डालेंगे मॉन्स्टर सेमी बोल्ड नहीं, मॉन्स्टर बोल्ड या फिर मॉन्स्टर रेगुलर के नाम से तो यहाँ पे है नहीं, तो हम सैंस सेरिफ ही यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। ओके चलो, तो यहाँ तक हमारा काम हो चुका है। अब क्या करेंगे हम, इसके अंदर कुछ ब्लॉग के टाइटल और कुछ डिस्क्रिप्शन डालेंगे जिसको हम वहाँ पे सेव करवा लेंगे। ओके, एक बार मैं एक चीज़ और चेक कर लेता हूँ कि इसका टाइटल का कलर हमारे पास चेंज है और इसका ये भी चेंज है मेरे पास, राइट। तो इसको भी हम यहाँ से चेंज करेंगे। तो मैं एक बार चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मॉन्स्टर लाइट वाला यूज़ किया हुआ है तो ये भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, और इसके टेक्स्ट का कलर हम और वो चीज़ें हम देख लेते हैं। तो 16 एस पी और सेमी बोल्ड इसका फॉन्ट है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ टेक्स्ट, टेक्स्ट, और यहाँ पे 16 एस पी ऑलरेडी है और टेक्स्ट का कलर मेरे पास है ब्लू, तो यहाँ पे टेक्स्ट कलर मैंने ब्लू कर दिया। और इसका हिंट का कलर भी हम यहाँ पे कलर हिंट कलर यहीं पे जो है वही रहने देंगे। इसका भी टेक्स्ट का कलर हम यहाँ पे ब्लू कर लेंगे। जब वो हम एंटर करेंगे तो हमारे पास ये चीज़ें दिखेगी, राइट। अब इसमें हमें फॉन्ट फैमिली जो है, फॉन्ट फैमिली जो है हमें यहाँ पे लाइट वाली यूज़ करनी है, सॉरी यहाँ लाइट नहीं, यहाँ हमें बोल्ड यूज़ करनी है, और यहाँ पे हमें लाइट वाली यहाँ पे हमें यूज़ करनी है। तो ये लाइट आ चुका है हमारे पास। अब देखो एक चीज़ और है, अब इसको हम यहाँ पे रन करके देखेंगे कि हमारा बिल्कुल परफेक्टली ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो हम इस पे गए, हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है, मैंने इसको रन किया। अब यहाँ पे देखो हम ब्लॉग टाइटल लिख पा रहे हैं और यहाँ पे हमारा ब्लॉग डिस्क्रिप्शन आ रहा है, लेकिन इसका टेक्स्ट कलर हमारे पास ब्लैक आना चाहिए था, राइट। तो हम इसके टेक्स्ट कलर को वापस जाके चेंज कर लेंगे। तो मैंने इसके टेक्स्ट कलर को यहाँ से ब्लैक कर लिया, इतना काफ़ी है हमारे लिए। अब एक चीज़ और चेक करना है मुझे यहाँ पे कि जब ये बड़ा हो जाएगा, जब ये टेक्स्ट बड़े हो जाएंगे हमारे पास तो क्या होगा, ठीक है। तो ऐसे कुछ टाइप से हमारे पास ये काम करने वाला है। तो इतना हमारे लिए काफ़ी है। अब यहाँ पे हमें एक बटन ऐड करना है जिससे हमारा क्या होगा, एक बटन ऐड करते ही जिस जैसे इस बटन पे हम क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये ब्लॉग हमारा पोस्ट हो जाएगा, जो कि हमने डिज़ाइन में शायद ऐड किया है, ठीक है। ऐड ब्लॉग के नाम से एक बटन है, इसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस पर और एक बटन मैंने यहाँ पे ऐड किया, और बटन ऐड करने के बजाय हम यहाँ से एक बटन को कॉपी कर लेंगे, राइट। तो मैं चलता हूँ ब्लॉग आइटम पे और ये जो रीड वाला बटन है इसको मैंने यहाँ से क्या कर लिया, कॉपी कर लिया। और कॉपी करने के बाद यहाँ जाने के बाद मैंने इसको यहाँ पे, यहाँ जाने के बाद मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट कर लिया। लेकिन ये इसके अंदर आ गया, मुझे इसके अंदर नहीं चाहिए, इसके बाहर चाहिए, तो मैंने इसके बाहर लगाया और यहाँ पे मैंने इसको कंस्टेंट किया। बॉटम से कंस्टेंट है ही, लेफ्ट से मैंने इसके साथ कंस्टेंट किया और राइट से मैंने इसके साथ इसको कंस्टेंट कर दिया। ओके, थोड़ा सा इसको ऊपर ले लेते हैं हम और यहाँ पे रीड मोर की जगह यहाँ पे लिख देंगे हम ऐड, और देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है, वही हम यहाँ पे लिख देंगे। ऐड ब्लॉग यहाँ पे लिखा हुआ है तो हम ऐड ब्लॉग लिख देंगे यहाँ पे। ओके, तो ऐड ब्लॉग हमने यहाँ पे लिख दिया। तो इस बटन का काम भी कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे देखो रीड मोर बटन टू है, तो इसकी जगह हम यहाँ पे लिख देंगे add blog button, add blog button, और इसको हमने रिफैक्टर कर दिया। इतना करने के बाद हमारा यहाँ का तक का काम परफेक्टली हो चुका है। अब मैं इसको इसके बैकएंड के कोड पे चलते हैं और इसके हम बैकएंड के कोड को हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो बाकी चीज़ों की हमें यहाँ पे अब ज़रूरत है नहीं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इनेबल करेंगे प्राइवेट वेल बाइंडिंग और एक्सटेंड करेंगे एज बाइंडिंग, और यहाँ पे हमारे पास क्या है, add blog add article item binding by lazy, और यहाँ पे हम करेंगे बाइंडिंग, सॉरी बाइंडिंग नहीं बाइंडिंग, और यहाँ पे मिल जाएगा हमें add article binding dot inflate, और यहाँ पे हम डाल देंगे लेआउट इन्फ्लेटर, और नीचे आने के बाद हम यहाँ पे कर देंगे इसको बाइंडिंग डॉट रूट। अब इतना करने के बाद अब हमें सिर्फ क्या करना है, इसमें आर्टिकल्स को जो ऐड करवाएंगे उसको हमें फायरबेस डेटाबेस में सेव करवाना है। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं कुछ वेरिएबल्स जो हमारे आगे काम आएंगे। तो सबसे पहला जो वेरिएबल है हमारा वो है var private val database reference. इसको एक्सटेंड कर देंगे हम यहाँ पे, डायरेक्ट ही हम यहाँ पे इसका रेफरेंस भी ले ही लेंगे हम। तो यहाँ पे ले लेंगे हम database reference equal to Firebase database dot get instance, और इसमें हम पाथ दे देंगे, तो जिसका पाथ होगा हमारा ब्लॉग Blogs. यहाँ पे मतलब क्या करेंगे हम, जितने भी Blogs होंगे उसको हम यहाँ पे सेव करवाएंगे, राइट। तो इससे पहले मुझे एक और चीज़ लगाना पड़ेगा, डॉट गेट सॉरी इंस्टेंस लगा दिया मैंने, और इंस्टेंस में नहीं लगाना था मुझे ये। अब ये मैं एक और ब्रैकेट यहाँ पे क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे लगाना है डॉट गेट रेफरेंस, और इसमें हमें यहाँ पे रेफरेंस बताना था, राइट। एक और हम लिख लेते हैं यहाँ पे प्राइवेट वैल, इसमें क्या होगा हमारा यूज़र का रेफरेंस, तो यहाँ लिख लेंगे हम यूज़र रेफरेंस, इसको एक्सटेंड करेंगे हम as a database reference equal to Firebase database dot get instance dot get reference, और इसका रेफरेंस हमारे पास कहाँ पे है, यूज़र्स में है, राइट। यहाँ पे हमारे सारे क्या होंगे, यूज़र्स क्रिएट होंगे, वहाँ का हमने क्या कर लिया, रेफरेंस यहाँ पे ले लिया है, और यहाँ पे जो ब्लॉग हम क्रिएट करेंगे उसका रेफरेंस है ये। तो प्राइवेट एक और हमारे पास काम आएगा वेल ऑथ का, जिससे हमारे पास करंट यूज़र की वैल्यू आएगी। तो इक्वल टू कर देते हैं हम इसको फायरबेस डेटाबेस, सॉरी यहाँ पे हमें करना था फायरबेस ऑथ dot get instance, right. तो ये तीन वेरिएबल हम यहाँ पे क्रिएट करने थे। अब क्या करना है हमें, जो ये हमारा बटन है इसके क्लिक पे हमें इन जो इन जो टाइटल है और ये डिस्क्रिप्शन है इसको हमें ऐड करवाना है, किसमें, अपने Blogs वाले में, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिखेंगे binding dot add button, add blog dot button dot set on click listener, इतना अपन ने यहाँ पे लगाया। अब इसमें क्या करेंगे, हमें एक तो चाहिए टाइटल और एक क्या चाहिए, डिस्क्रिप्शन चाहिए, राइट। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक बनाएंगे वेरिएबल जिसमें हमारा आएगा title, title equal to binding dot blog title dot edit text dot, और यहाँ पे हम लिख देंगे इसको टेक्स्ट डॉट टू स्ट्रिंग। इतना हमने किया और ये हमारा नलेबल नहीं हो सकता तो हमने यहाँ पे एलविस ऑपरेटर लगा दिया और यहाँ पे डॉट इसको ट्रिम कर देंगे। ट्रिम क्या काम आता है आपको पता ही होगा कि जो एम्प्टी स्पेस ज़्यादा होते हैं उनको यहाँ पे ये रिमूव कर देता है। तो एक और वेरिएबल बनाना हमें वैल डिस्क्रिप्शन के नाम से, तो इक्वल टू कर देंगे हम इसको बाइंडिंग डॉट और ये हमारा डिस्क्रिप्शन वाला टेक्स्ट आ गया डॉट यहाँ पे edit text dot to string dot trim, इसको भी हम यहाँ पे कर देंगे, राइट। और यहाँ पे एक चीज़ और आएगा डॉट टेक्स्ट, और ये भी हमारा नलेबल नहीं होगा। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे फाइंड कर लिया। अब इन दोनों फील्ड को हम यहाँ पे चेक करवाएंगे कि दोनों एम्प्टी हमारे पास यहाँ पे ना हो। तो टाइटल डॉट इज़ ब्लैंक या फिर इज़ एम्प्टी, आप कोई सा भी सिलेक्ट कर लेना, और डिस्क्रिप्शन डॉट इज़ एम्प्टी, तो यहाँ पे एक एरर शो कर दो या मैसेज शो कर दो टोस्ट, और यहाँ पे हम लिख देंगे दिस, और कॉन्टेक्स्ट में डाल देंगे यहाँ पे प्लीज़ एंटर ऑल या फिर please fill all the details या फिर please fill all the fields लिख देते हैं यहाँ पे, बिकॉज कोई सेंस भी बनना चाहिए फील्ड। तो इतना हमने लिख दिया और यहाँ पे शो हो चुका है। और इसको हम यहाँ पे, अब यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत तो है नहीं, तो अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे पहले हम करेंगे गेट करंट यूज़र। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे बैल यूज़र, और इसको एक्सटेंड कर देंगे हम एज अ फायर बेस यूज़र, और एल्विस ऑपरेटर लगाए इक्वल टू हमने यहाँ पे डाल दिया ऑथ डॉट करंट यूज़र। तो ये हमारे बाद में काम आएगा, जिससे क्या करेंगे हम, मतलब जो भी करंट यूज़र रहेगा ना उसी के नाम से हमारे को ब्लॉग यहाँ पे क्रिएट करना होगा, जिससे क्या कर सकते हैं हम, जो हमारा इमेज है, हमारा यूज़र की आईडी है या करंट डेट एंड टाइम है, वो यहाँ पे इससे हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर आपको अभी समझ में नहीं आया तो बाद में समझ में आ जाएगा।
तो अब यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे, जो हमारा यूज़र वेरिएबल है वो नल नहीं होना चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल। तो if user is not equal to null equal to null then यहाँ पे क्या कर दो, val user I D equal to हम यहाँ पे कर देंगे यूज़र डॉट यू आई डी, और एक और वेरिएबल हमारे पास आएगा नेम के लिए, तो हम यहाँ पे डालेंगे यूज़र नेम और इक्वल टू इसको ले लेंगे हम यूज़र डॉट डिस्प्ले नेम, और इसको हम यहाँ पे एक्सटेंड कर लेंगे। और यहाँ पे अगर कुछ भी नाम नहीं होगा तो यहाँ पे नेम क्या आएगा वो हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं एनोनिमस, तो इतना हमने डाल दिया। एक और वेरिएबल हम बनाएंगे जिससे हमारे इमेज का यूआरएल जाएगा, तो यूज़र इमेज यूआरएल, ठीक है। अब मैं अब आपको बताऊंगा ये क्या काम आएगा। तो यूज़र लगाया डॉट, और यहाँ पे मुझे मिल जाएगा फ़ोटो यूआरएल के नाम से, और इसको एक्सटेंड करेंगे हम एज अ डॉट, डॉट नहीं एक्सटेंड करना है, और यहाँ पे हम डाल देंगे एम टी यू आर एल। अगर कुछ भी यूज़र का यू आर एल नहीं होगा, मतलब उसने प्रोफाइल पिक्चर, पिक्चर उसकी नहीं होगी, तो यहाँ पे एम टी चल जाएगा। और अगर यूज़र का नेम नहीं रहेगा तो हमारे पास यहाँ पे एनोनमस लिखा आ जाएगा, और यूज़र की आईडी में उसका यूज़र आईडी तो आ ही रहा है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे भी चाहते हो कि अगर यूज़र आईडी भी ना हो तो क्या हो, वैसे पहले बात तो ऐसा होगा नहीं, फिर भी हमने यहाँ पे लगाया कि तीन चीज़ें हमें यहाँ पे सेंड भी करनी पड़ेगी, क्योंकि जैसे हम एप्लीकेशन को चलाएंगे तो तीन चीज़ वहाँ पे जाएगी। एक तो जाएगी उसकी यूज़र आईडी जाएगी, प्लस ब्लॉग तो जाएगा ही जाएगा, है ना, और यहाँ पे क्या जाएगा, उसका नेम जाएगा और उसका यूज़र का प्रोफाइल भी यहाँ पे जाएगा। इसलिए हमने ये तीन फील्ड यहाँ पे हमने लिया है। अब क्या करना है हमें, सबसे पहले फैच करना है अपने यूज़र नेम और प्रोफाइल इमेज को किससे, डेटाबेस से, क्योंकि ये दो चीज़ हमें चाहिए और यूज़र की आईडी तो हमें यहाँ पे करंट में मिल ही रही है, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, fetch user name and user profile from database. तो हमने यहाँ पे सेव करवाया था जब हमने रजिस्टर्ड किया था, मैं आपको दिखाता हूँ। जब हमने रजिस्टर्ड किया था तो हमने यहाँ पे तो, तो यहाँ पे हम कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे यूज़र रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे अपन को पाथ बताना है। तो यहाँ पे सबसे पहला हमारा आएगा यूज़र आईडी, यूज़र आईडी, और यहाँ पे हम क्या करेंगे dot add value event, value for single event listener, और यहाँ पे हमें बनाना है ऑब्जेक्ट, और इसको एक्सटेंड करेंगे और यहाँ पे डाल देंगे हम वैल्यू इवेंट लिसनर, इतना लगाया। और इसके बाद बनाया हमने करली ब्रेसेस, और फिर इसके मेंबर्स को हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर लेंगे। तो दो मेंबर्स हैं हमारे पास, तो इन दोनों को हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। तो अब यहाँ पे हमारे पास स्नैपशॉट में इनकी वैल्यू हमारे पास यूज़र का रेफरेंस हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एक तो हमें बनाना है, कंडीशन लगानी है सबसे पहले, या फिर एक वेरिएबल बनाएंगे सबसे पहले, val user data equal to data Okay, snapshot dot get value, और यहाँ पे हमें अपने यूज़र डेटा का मॉडल क्लास को यहाँ पे हमें डालना है। तो यूज़र डेटा और यहाँ पे scope resolution class dot Java. तो ये हमारा यूज़र डेटा का ये है। अब यहाँ पे भी हमें एक फील्ड यहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेगी, लेकिन पहले हम यहाँ पर का काम कर लेते हैं, फिर हम जो भी ज़रूरत पड़ेगा हम उसको करते जाएंगे। अब यहाँ पे हम सबसे पहले एक चेक कंडीशन लगाएंगे, if user, user data is not equal to null, तब क्या करो, एक वेरिएबल बनाओ val user name from database और इक्वल टू कर दो यूज़र डेटा डॉट नेम। तो नेम में जो रहेगा ना उसका हमारे पास यूज़र डेटा आ जाएगा। एक और हम वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हमारी उसकी यूज़र की प्रोफाइल आ जाएगी। तो user image U R L from D B, तो यूज़र डेटा डॉट, यहाँ पे हमारे पास दो ही फील्ड है, ईमेल और नेम, लेकिन हमें यहाँ पे क्या चाहिए, प्रोफाइल इमेज भी यहाँ पे चाहिए। तो इसके लिए हम चलते हैं यहाँ पे यूज़र डेटा पे और यहाँ पे एक और फील्ड हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे जो कि होगा हमारा वेल प्रोफाइल इमेज, और एक्सटेंड कर देंगे हम इसे एज अ स्ट्रिंग, और बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू को हम यहाँ पे कर देंगे नल, और इन सब की वैल्यू को भी हम यहाँ पे नल करेंगे। ओके, तो इक्वल टू, और यहाँ पे मैंने नल कर लिया। अब इसका हम यहाँ बना लेते हैं एक कंस्ट्रक्टर भी बना लेते हैं, इसकी हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो कंस्ट्रक्टर लिखता हूँ मैं यहाँ पे और इसको एक्सटेंड कर देंगे एज अ दिस, और दिस के बाद मैं यहाँ पे बनाऊँगा एक ब्रैकेट, और इसमें सबसे पहले हम एक नेम के लिए एम्प्टी कंस्ट्रक्टर बना लेंगे, एक ईमेल के लिए, और एक हम बना लेंगे प्रोफाइल इमेज के लिए। तो ये तीन चीज़ हमने यहाँ पे क्रिएट कर ली और यहाँ पे अपन को मिल जाएगा। यहाँ पे अब देखो पहले नेम आ रहा था, अब यहाँ पे आपको प्रोफाइल इमेज भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो इतना होने के बाद अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो जैसे ही मतलब हमें दो चीज़ तो मिल गई यहाँ पे, एक यूज़र का नेम मिल गया और एक यूज़र की इमेज मिल गई। ये दो चीज़ हमारे लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट थी जब हम ऐड करवाएंगे ब्लॉग में, राइट। अब हमें क्या चाहिए, एक और चीज़ चाहिए, करंट डेट एंड टाइम हमें यहाँ पे चाहिए। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, ये जो हमारा फिग्मा का लिंक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो ब्लॉग दिख रहा है ना उसमें हमारा करंट डेट भी दिख रहा है, यानी कि जो जिस डेट पे वो अपलोड हुआ था वो बेसिकली यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे हमें करंट डेट भी चाहिए होगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक फंक्शन बनाएंगे जिसमें हमारा क्या होगा, यूज़र का डेट आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे वेल करंट डेट, इतना लिखा मैंने और इक्वल टू किया इसको, और ये कमेंट में मुझे ऐड नहीं करना था, वेल करंट डेट और इक्वल टू करके हमने यहाँ पे लिया सिंपल डेट फॉर्मेट, और यहाँ पे हम डाल देंगे, इसके अंदर हमें डालना होता है पैटर्न, तो वाई वाई जो डेट का फॉर्मेट होता है वाई वाई वाई, ओके, Y Y Y four times. उसके बाद आपको क्या करना है, एक ये लगाना है, फिर एम एम लिखना है आपको और यहाँ पे लिखना है डी डी। इतना करने के बाद आपके पास क्या हो जाएगा, डेट का फॉर्मेट आ जाएगा। तो अब इसको कर देंगे हम फॉर्मेट और यहाँ पे हमें क्या चाहिए, डाटा, और इससे हमारे पास क्या होने वाला है, डेट की जो करंट डेट होगा वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। ओके, और ये जो एरर आ रहा है इसको हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे और आपको इंपोर्ट करना है यहाँ पे ये वाला। तो आपके पास यहाँ पे अच्छा ओके अभी भी एरर आ रहा है तो हम वापस से इंपोर्ट करते हैं। ओके ये वाला नहीं करना, इंपोर्ट किया मैंने वापस, और ये लास्ट वाला नहीं, तो ये सब नहीं करना है हमें इंपोर्ट। तो इसको आप यहाँ पे करो रिमूव, वापस लिखो डेटा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा java dot util dot date, ऐसा आपको कुछ यहाँ पे मिलेगा। उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, मुझे यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, ये तीन ही है वैसे तो। और यहाँ पे डाटा नहीं करना था हमें, यहाँ पे इतने देर से डेटा लिखना था, हमें यहाँ पे डेट लिखना था, डी ए टी ई। तो ये हमारे पास आ नहीं रहा था, अब मेरे पास आ चुका है। अब इसको डायरेक्ट एंटर करो तो आपके पास ये एरर, एरर जो है सॉल्व हो जाएगी। और आपके इंपोर्ट वाले फाइल में मेक श्योर कि ये वाला हो, ठीक है। तो इससे आपके पास एरर नहीं आएगी। और इसको मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ। तो इतना आ गया, इसमें हमारे पास क्या आ जाएगा, करंट डेट आ जाएगा। तो इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जैसे इस बटन पे क्लिक हो, जो ये हमारा बटन है ऐड ब्लॉग बटन, इन पे सब कुछ को फाइंड वगैरह करने के बाद यहाँ पे अब क्या करेगा, हमें क्रिएट करना है अपने ब्लॉग को, राइट। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं एक comment, create a blog item model, right. यहाँ पे हमें मॉडल भी यहाँ पे क्रिएट करना पड़ता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं करता हूँ एक वेरिएबल वैल ब्लॉग आइटम के नाम से और इक्वल टू कर दूंगा इसको मैं ब्लॉग आइटम मॉडल, और इसके अंदर जितने भी वेरिएबल्स होंगे उनको हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, टाइटल, उसके बाद हमारे पास आएगा यूज़र नेम फ्रॉम डीबी, उसके बाद हमारे पास आएगा यूज़र नेम आ गया, और क्या भेजना हमें यहाँ पे करंट डेट, इसके बाद और हमें भेजना है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन, और भेजना है हमें यहाँ पे यूज़र इमेज, इमेज यूआरएल, एक हमें भेजना है यहाँ पे, देखो सबसे पहले हमें भेजना है यहाँ पे हेडिंग, तो हेडिंग में हमारा टाइटल आ चुका है। उसके बाद हमें भेजना है यहाँ पे, ओके हमें इन चीज़ों को यहाँ पे भेजना है लाइक काउंट, है ना। तो यहाँ पे हम लाइक काउंट भी डाल देंगे। लाइक काउंट बाय डिफ़ॉल्ट क्या रहेगा हमारा, जीरो रहेगा। ओके यहाँ पे हमें इमेज यूआरएल भेजना था तो यहाँ पे हम जीरो करेंगे और इसके बाद हमने कॉमा लगाया और इसके बाद हमारा यूज़र इमेज यूआरएल आ गया। अब इसके बाद हम यहाँ पे भेजेंगे यूज़र इमेज यूआरएल फ्रॉम डी बी। तो अब सही है हमारा ये, मतलब जितने फील्ड्स की हमें यहाँ पे ज़रूरत थी ना वो हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। एक इमेज यूआरएल है, एक लाइक काउंट है और एक जो भी है हमारे पास, ये सब हमारे पास आ चुके हैं। और यहाँ पे हमारा इमेज यूआरएल है और इन सब में हमारे पास नल वैल्यू नहीं है, राइट। तो इसको भी हम यहाँ पे नल वैल्यू भी यहाँ पे डाल देंगे, जिससे कि हमारा एप्लीकेशन क्रैश नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ नल सब में, और यहाँ पे इंटीजर में हमारे को यहाँ पे डालना है बेसिकली जीरो। बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू क्या रहेगी, जीरो रहेगी। हेडिंग हो गया, यूज़र नेम हो गया, डेट हो गया, पोस्ट हो गया और लाइक काउंट हो गया हमारे पास, और इमेज यूआरएल हमारे पास यहाँ पे हो चुका है। तो इमेज यूआरएल की जगह हम यहाँ पे इसको चेंज कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं हम प्रोफाइल इमेज, इतना मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे वापस चलते हैं अपने ऐड आर्टिकल पे और यहाँ पे इतना करने के बाद अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक करेंगे यूनिक की करेंगे हम यहाँ पे क्रिएट। किसके लिए, हर ब्लॉग के लिए हमारे पास क्या होगा, अलग-अलग की होगा, क्योंकि हम हो सकता है कि अगर ब्लॉग हम ऐड करें तो एक ही जगह जा जा के वो सेव होता रहे, लेकिन हम जितने बार क्रिएट करेंगे हमारा डिफरेंट ब्लॉग क्रिएट होगा। और अगर हम उसके अपडेट करवाना चाहें या डिलीट करवाना चाहें तो भी हम क्या करेंगे, उसकी यूनिक की से ही हम उसको ये चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक मैं वेरिएबल बनाता हूँ वेल की के नाम से और इक्वल टू कर दूंगा इसको मैं database reference dot push dot key यहाँ पे मैं डाल दूंगा। तो इससे क्या हो जाएगा, मेरी एक यूनिक आइडेंटिटी क्रिएट हो जाएगी। तो मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे generate a unique key for the blog post. Okay, अब क्या करना है, यहाँ पे हमें कंडीशन लगाना है if key is not equal to null, then क्या करो, हमें सिंपली अपने पोस्ट को यहाँ पे क्रिएट कर लेना है, राइट। तो यहाँ पे हम करेंगे वेल, जो हमारा ब्लॉग का रेफरेंस है, blog reference equal to database reference dot child dot यहाँ पे डाल देंगे हम की। इतना हमने यहाँ पे डाला और यहाँ पे क्या करेंगे, blog reference dot set value और यहाँ पे हम डाल देंगे ब्लॉग आइटम और dot add on complete listener. If यहाँ पे सक्सेस हो जाता है, इस इफ़ इट डॉट सक्सेसफुल, तो आप यहाँ पे क्या करवाना चाहोगे वो डाल दोगे और यहाँ पे डाल देंगे हम एल्स ब्लॉक में एल्स, अगर भी ये सक्सेसफुल नहीं होता है तो हम क्या करवाना चाहते हैं वो हम यहाँ पे डाल देंगे। तो इफ़ में हम डाल देंगे यहाँ पे इस एक्टिविटी को सिंपली हमें क्या करना है, फिनिश करवाना है, तो फिनिश हमने यहाँ पे करवा दिया। एल्स यहाँ पे डालेंगे टोस्ट और यहाँ पे हम डाल देंगे दिस और कॉन्टेक्स्ट में डालेंगे F A failed to add blog, और ये हमारे पास एरर आ रहा है इसलिए because हमने जो इफ़ ब्लॉक बनाया है इसका हमने ओपनिंग ब्रैकेट नहीं बनाया था और ये हमारे पास एरर आ रहा है इसलिए क्योंकि यहाँ पे लगेगा at the rate add article activity, right. तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। मैं इसको वापस से कर लेता हूँ और एक और ये वाला ब्लॉक हमारा इसका है, ये वाला ब्लॉक हमारा इसका है और इसके बाद एल्स लगाया हमने और एक और कंट्रोल डी करेंगे तो ये हमारा सॉल्व हो चुका है। ओके, जो एरर आ रहा था नीचे वो भी हमारे पास यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। और ऑन कैंसिल वाले में हमें कुछ करना नहीं है। और इतना काम करने के बाद हम यहाँ पे सक्सेसफुल है एक ब्लॉक को क्रिएट करने के लिए। तो ठीक है, अब एक चीज़ हमें यहाँ पे और करवानी थी कि जो हमारा इमेज का यूआरएल था वो हम हमने यहाँ पे सेव नहीं करवाया था जब हमने रजिस्टर्ड किया था। तो ये हमें काम यहाँ पे और एक करना है। तो साइन अप एक्टिविटी को हमें यहाँ पे ओपन करना है। तो ये साइन अप वाला एक्टिविटी मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया, इसका बैकएंड का कोड। और यहाँ पे हम जब रजिस्टर्ड करवा रहे हैं तो हमें एक चीज़ को और सेव करवाना था जो कि क्या था, हमारा इमेज का यू आर एल था। तो हमारा रजिस्टर्ड बटन ये है, इसमें जाके हमें यहाँ पे यूज़र के इमेज को भी यहाँ पे हमें फायरबेस में स्टोर करवाना है, राइट। तो यहाँ पे हमने फायरबेस स्टोर में हमने अपनी इमेज को स्टोर करवाया। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास रेफरेंस आ रहा है। अब इस रेफरेंस को यहाँ पे हमें क्या करना है, dot add on complete listener हमने यहाँ पे लगाया। अगर ये कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पे हम लिखेंगे टास्क के नाम से एक लेंगे हम लैम्डा, और लैम्डा को लेके हम यहाँ पे स्टोरेज रेफरेंस डॉट यहाँ पे हम करेंगे डाउनलोड यूआरएल, जो भी मतलब इसका यूआरएल रहेगा उसको डाउनलोड करेगा, dot add on complete listener यहाँ पे हमने लगाया। और यहाँ पे हम लैम्डा में डाल देंगे यूआरआई या इमेज यूआरआई डाल दो आप। और इसके बाद इसको एक्सटेंड करेंगे एज अ, और यहाँ पे हम एक बनाएंगे वेरिएबल इमेज यूआरएल के नाम से और इक्वल टू कर देंगे हम इसको, इक्वल टू हमने कर दिया U R I dot to string. आपके पास क्यों नहीं आ रहा है, ओके यहाँ पे मुझे लिखना था image U R L U R I और यहाँ पे डॉट टू स्ट्रिंग मैंने यहाँ पे कर दिया। तो अब इसके बाद यहाँ क्या करना है, मुझे बस सेव करवाना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ save the image U R L to the real time database, और इसके बाद हम यहाँ पे यूज़र रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और चाइल्ड में हम बताएंगे कि कहाँ पे उसका आईडी है। तो यूज़र आईडी में उसका आईडी है तो यूज़र आईडी डाला, डॉट यहाँ पे एक और चाइल्ड है हमारे पास, सेट वैल्यू नहीं, डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम डाल देंगे प्रोफाइल इमेज के नाम से एक हमारे पास नोड क्रिएट होगा और उसके अंदर हमारा इमेज का यूआरएल आ जाएगा। और यहाँ पे डॉट क्या कर देंगे, सेट वैल्यू, और यहाँ पे हम डाल देंगे इमेज, इमेज यू आर एल, ये डालना है। ओके, तो इसमें हमारे पास क्या होगा, जो प्रोफाइल का जो इमेज है एक वहाँ पे नोड क्रिएट होगा जहाँ पे हम अपने डेटाबेस में सेव करवा रहे हैं, और वहाँ पे हमारे पास क्या होगा, जो भी इस करंट यूज़र का जो यू आर एल होगा इमेज का, उसको यहाँ पे क्या कर देगा, वो सेव कर देगा। इतना हमने यहाँ पे सेव कर दिया। अब ये जो है हमारे पास टोस्ट लगा रखा है हमने कि यूज़र रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया। इसके बाद और यहाँ पे कहीं पे हमारे पास एरर आ रहा है, ओके इक्वल टू हमने यहाँ पे लगा रखा है, इसको मैं यहाँ से करता हूँ रिमूव। तो ये सारा कुछ हमारे पास बिल्कुल सही है। और एक और काम यहाँ पे हम कर देते हैं, जो इमेज हमारा है उसको हम यहाँ पे लोड भी करवाना है। तो मैंने इसको किया कॉपी, और कॉपी करने के बाद जैसे हमारे ये यूज़र यहाँ पे सेव हो जाता है तो इसके बाद हम इसको यहाँ पे लोड भी करवा देंगे अपने रजिस्टर्ड इमेज में। ओके, तो मैंने यहाँ पे ये किया और कर कंट्रोल ऑल टेल करके मैंने इसको फॉर्मेट कर लिया। इसको मैं वापस से फॉर्मेट कर लेता हूँ। ये मुझे ऐसे पसंद नहीं है कि अलग-अलग लाइन में आ जाए। इतना होने के बाद टोस्ट हो गया हमारा, और टोस्ट करने के बाद इस एक्टिविटी को हम यहाँ से क्या कर देंगे कि यहाँ पे फिनिश नहीं करना है, यहाँ पे फिनिश हो चुका है ऑलरेडी। ठीक है, तो इतना काम हो चुका है हमारा। अब इसको हम यहाँ पे रन करते हैं और देख लेते हैं कि हमारा परफेक्टली ये चीज़ें वर्क कर रही है या नहीं। तो इसके लिए मैं यहाँ पे अपना फायरबेस भी यहाँ पे ओपन करने वाला हूँ, और मेरा फायरबेस भी ऑन हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले जितने भी डेटा है ना मैं उसको यहाँ से करने वाला हूँ क्लियर। तो यहाँ पे मेरे पास यूज़र डेटा यहाँ पे कुछ भी नहीं है। स्टोरेज में मेरे पास यहाँ पे अभी प्रोफाइल इमेज है, इसको भी मैं यहाँ पे डिलीट करूँगा। ठीक है, और रियल टाइम डेटाबेस में जो भी डेटा होगा उसको भी हम यहाँ से क्लियर कर देंगे। तो रियल टाइम डेटाबेस ओपन हो रहा है और यहाँ पे भी हमारे पास अभी कुछ नहीं है। ओके, मैंने एप्लीकेशन को किया रन और अभी वेट कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है। और मैंने क्लियर इसलिए किया है क्योंकि अगर वहाँ पे नल वैल्यू का कुछ मैंने पहले नल वैल्यू स्टोर हो रही थी ना, तो हमारा एप्लीकेशन क्या कर जाता, क्रैश कर जाता। इस चक्कर में मैंने सारे जितने भी ब्लॉक वगैरह थे उनको मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया है। और यहाँ पे हमारे पास एक एरर आ चुका है, देखते हैं क्या दिक्कत है। यहाँ पे मेरे पास ये एरर बता रहा है, ओके। और यहाँ पे इमेज यूआरएल की जगह अब यहाँ पे क्या है हमारे पास प्रोफाइल इमेज है। इसको मैं वापस रन करता हूँ। ओके, इन चीज़ की ज़रूरत लेने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली हमने क्या दो वेरिएबल बनाया था जिसको हमने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है और कुछ नहीं बता रहे हो। तो मैंने इसको ऑन किया, अपने ऐप को ऑन किया। अब हमारा यूज़र हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे और चीज़ें भी देखेंगे यहाँ पे क्या क्या आ रहा है। रजिस्टर्ड करते हैं हम यहाँ पे और यहाँ पे हमने इमेज सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैं बर्गर वाले इमेज सेलेक्ट कर रहा हूँ, हमारे पास इमेज आ गया। नेम डाल देता हूँ मैं यहाँ पे एडमिन, password डाल दूँगा मैं, sorry email admin at the rate Gmail dot com, password डालूँगा one two three four five six. इसको हम यहाँ पे करते हैं रजिस्टर्ड। रजिस्टर्ड कर लिया, रजिस्टर्ड सक्सेसफुल हो चुका है हमारे पास, लेकिन यहाँ पे कोई भी डेटा नहीं आया है तो मैं इसको वापस से रिफ्रेश करता हूँ और अभी भी कुछ भी डेटा हमारे पास यहाँ पे नहीं आया है। ऑथेंटिकेशन में जाने के बाद हमारे पास एडमिन का आ चुका है। स्टोरेज में जाने के बाद स्टोरेज में प्रोफाइल इमेज आ चुकी है और प्रोफाइल इमेज में मेरे पास ये आ चुका है, यानी कि रियल टाइम डेटाबेस हमारा यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। तो एक बार रूल को जाके हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे और यहाँ पे मैं कर लूँगा ऑथ की जगह यहाँ पे हम कर लेंगे यहाँ पे ट्रू, और इसकी जगह मैं यहाँ पे कर लूँगा इसको ट्रू, और यहाँ पे क्या कर दूँगा इसको मैं पब्लिश कर दूँगा। ओके, और ये मेरे को यहाँ पे रिमूव करने के लिए बोल रहा है और मैंने इसको पब्लिश कर दिया। अब इस डेटा को मैं वापस से क्या करूँगा, डिलीट करूँगा और वापस से मैं एक और यूज़र क्रिएट करूँगा because of मेरे पास डेटा यहाँ पे सेव ही नहीं हुआ। तो Blog App पे गए हम वापस से, रजिस्टर्ड पे गए, यहाँ पे गए, जलेबी हमने सेलेक्ट किया, नेम हमने कुछ भी डाल लिया, यहाँ पे डाल देते हैं हम एडमिन, और यहाँ पे एडमिन डालना था मुझे, और one two three four five six, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ इसको रजिस्टर्ड करता हूँ। तो रजिस्टर सक्सेसफुल हो गया, लेकिन रियल टाइम डेटाबेस में अगर डेटा नहीं आएगा तो हम यहाँ पे अभी कुछ नहीं कर पाएंगे। तो आ गया हमारे पास यूज़र आ गया, यूज़र के अंदर हमारे पास ईमेल आ गया, प्रोफाइल इमेज आ गया और नेम आ चुका है। ओके, अब क्या करना है हमें, एक ब्लॉग को यहाँ पे हमें क्रिएट करना है। तो इसके पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ और ये हमारा एप्लीकेशन फिनिश हो रहा है, उसको हम देखेंगे क्रैश क्यों हो रहा है। इससे पहले हम रजिस्टर्ड करते हैं और रजिस्टर्ड करने के बाद हम यहाँ पे एडमिन वाले पे क्लिक करते हैं, ओके करते हैं, और एडमिन वन नहीं है, ये हमारा एडमिन है, और इसको हम यहाँ पे Login करेंगे। तो Login हमारे पास यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट कोई भी ब्लॉग नहीं है। अब यहाँ पे भी देखते रहना, मैं यहाँ पे ऐड किया और ब्लॉग टाइटल डाल देता हूँ मैं हेलो, और डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ my name is Suraj Sharma और I am a Android developer. Okay, spelling mistake ignore करना। और यहाँ पे मैंने क्या किया, ऐड ब्लॉग यहाँ पे क्लिक किया और अभी तक यहाँ पे हमारे पास कुछ भी नहीं हुआ है। ठीक है, देखते हैं क्या इशू है। तो मैं चलता हूँ अपने Android Studio पे और यहाँ पे मैंने ऐड किया और यहाँ पे चलते हैं हम ऐड बटन पे, राइट। ऐड बटन पे हमारा काम नहीं हो रहा है ना, जबकि ऐड बटन हमारा ये है। ऐड बटन के क्लिक पे हमारे पास आर्टिकल्स क्या हो रहा है, ऐड नहीं हो रहा है। तो इसको हम यहाँ पे वेरीफाई करते हैं क्या दिक्कत है। एक बार मैं इसको वापस से रन करता हूँ, फिर चेक करेंगे कि फिर भी हमारा ऐड होता है या नहीं। रन किया मैंने, वापस से मैं गया, कुछ भी मैंने डाल दिया इस बार, और अब करता हूँ मैं ऐड ब्लॉग। अभी भी क्लिक नहीं हो रहा, ना इसमें ऐड हो रहा है। लॉग पे जाके चेक करते हैं कि हो क्या रहा है यहाँ पे। ये जो मेरा बटन है इसके क्लिक पे ओके, इस बटन के क्लिक पे कुछ हो ही नहीं रहा है। अगर मैं आपको दिखाऊं, मैं बैक करता हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ क्लिक हुआ, राइट। ओके, और यहाँ पे मैं समझ चुका हूँ यहाँ पे क्या दिक्कत है। हमें क्या करना पड़ता है, हम जो एक नया तरीका यूज़ कर रहे हैं इसके वजह से हमें क्या करना पड़ता है, इसका रेफरेंस भी हमें यहाँ पे देना होता है। तो गेट इंस्टेंस में जाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, रेफरेंस इसको करना कॉपी, और फायरबेस गेट इंस्टेंस में जाने के बाद आपको यहाँ पे करना है इसको पेस्ट। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ ऐड आर्टिकल में, और यहाँ पे आने के बाद एक बनाओ ये और इसमें कर दो पेस्ट, और इसमें भी आने के बाद इसमें कर दो पेस्ट, और अब इसको हम रन करेंगे तो ये परफेक्टली वर्क हमारा करेगा। ये किया मैंने, कुछ भी डाला मैंने यहाँ पे, कुछ भी डाल दिया, और अब करते हैं हम ऐड टू ब्लॉग। तो हमारा ऐड हो चुका है। अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि ये हमारा परफेक्टली वर्क करा या नहीं। तो यहाँ पे हमारे पास ब्लॉग का पोस्ट आ चुका है, एक यूनिक हमारे पास ब्लॉग आ चुका है, उसमें डेट आ रहा है, हेडिंग आ रही है, है ना, और लाइक काउंट बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो है। पोस्ट में हमने ऐसे ऐसे लिखा था, और इमेज प्रोफाइल इमेज में मैंने जो इमेज डाला था वो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, कॉम डॉट गूगल डॉट। इसको अभी हम चेक करेंगे यही है या नहीं है। जो लेकिन यहाँ पे था वो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब मैं इसको क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ, और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और इसको चला के देखते हैं। ओके, और ये हमारे पास कुछ अलग सा ही आ रहा है। Okay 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 okay, कुछ ना कुछ मिस्टेक किया हमने, उसको हम यहाँ पे अभी फिक्स कर लेंगे। यहाँ पे बेसिकली क्या होना चाहिए था, जो यहाँ पे हमने स्टोरेज में स्टोर करवाया है इस इमेज को, ये हमारे पास यहाँ पे आना चाहिए था। इसका यूआरएल क्या है मेरे पास, ये है, तो ये यूआरएल हमारे पास बेसिकली क्या होना चाहिए था, सेव होना चाहिए था। कोई दिक्कत नहीं है, इसको भी हम यहाँ पे फिक्स कर लेंगे। मैं इसको यहाँ से हटाता हूँ, और सबसे पहले हमें क्या करना है कि रियल टाइम डेटाबेस में जाने के बाद सबसे पहले हमें मतलब इसी इसी को हमें यहाँ पे फिक्स करना है। तो इसको हम यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं, और ये हमारे पास इमेज यहाँ पे आया ही नहीं है, राइट। तो एक बार हम जब रजिस्टर्ड करेंगे ना तो हमारे पास यहाँ पे क्या होना चाहिए, इमेज की यूआरएल आना चाहिए। तो मैं इसको यहाँ से करता हूँ क्लियर ऐप इन्फॉर्मेशन, और यहाँ पे मैंने इसको किया डाटा को क्लियर किया, डेटा को मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया, और यहाँ पे बैक करता हूँ मैं, और वापस से इस एप्लीकेशन को हम यहाँ पे चलाएंगे और रजिस्टर्ड करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे हमारे पास क्या आ रहा है। तो इस बार मैंने ये सिलेक्ट किया, कुछ भी नेम डाल दिया, कोई सा भी ईमेल डाल दिया मैंने, जी मेल डॉट कॉम, और यहाँ पे मैंने कुछ भी पासवर्ड डाल दिया। अभी हम इसको यूज़ करने वाले वैसे भी नहीं है, तो मैंने रजिस्टर्ड कर दिया। अब यहाँ पे देखते हैं क्या आ रहा है, और बार बार हमारे पास आ रहा है Google G S M task Z Z Z, और ये कुछ अलग से हमारे पास आईडी आ रही है। जबकि हमारे पास यहाँ पे क्या सेव होना चाहिए था, हमारे पास यूज़र का जो यूआरएल है, प्रोफाइल यूआरएल, वो हमारे पास यहाँ पे सेव होना चाहिए था। तो मिनिमाइज़ करता हूँ मैं। ये दिक्कत कहाँ पे हमारे पास साइन इन एंड रजिस्टर्ड वाले में हमारे पास ये दिक्कत है। तो पहले इसको हम यहाँ पे फिक्स करते हैं। एक काम करते हैं, हम यहाँ पे लॉक लगा के देख लेते हैं कि क्या इशू है। तो मैं चलता हूँ यहाँ पे सबसे पहले और जो हमारा रजिस्टर्ड बटन है इसमें जाने के बाद जब यहाँ पे हम सेव करवा रहे हैं तो add on complete listener task है यहाँ पे। तो यहाँ पे सेव करवाने से पहले यहाँ पे हम लगाएंगे लॉग डी और यहाँ पे हम डालेंगे टैग में तो हमें कुछ नहीं डालना, यहाँ डालेंगे हम इमेज अपलोड सक्सेस, ठीक है। और यहाँ पे टैग में हम डाल देते हैं, टैग ही डाल देते हैं और इसको मैं यहाँ से कर लूँगा कॉपी, ठीक है। तो मैं इसको वापस से रन करता हूँ और यहाँ पे अब लॉग को ओपन करते हैं अपन। लॉग को ओपन करने के बाद यहाँ पे मैं करता हूँ इसको पेस्ट, राइट, और यहाँ पे हम चलाते हैं। ये किया हमने और इमेज हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया और इसको हमने कुछ भी डाल दिया यहाँ पे at the rate Gmail dot com और यहाँ पे हम डाल देते हैं, क्योंकि वैसे सेव तो हो रहा है तो फेल हो गया यहाँ पे, क्यों हो गया फेल? ओके, कुछ और डाल देते हैं हम यहाँ पे। रजिस्टर्ड पे क्लिक किया, सक्सेसफुल हो चुका है हमारा रजिस्ट्रेशन। और, और ऑन क्रिएट में हमारा इमेज अपलोड भी हो रहा है, इमेज अपलोड तो हो रहा है, राइट, सही है ये भी चीज़। इसको मैं हाइड करता हूँ, एक बार वापस चेक करते हैं कि हुआ या नहीं ये चीज़ सही। तो मैंने इसको चलाया और यहाँ पे जो हमारा नया यूज़र है अभी भी हमारे पास ये कुछ इस टाइप का ही क्रिएट हो रहा है। ओके, वापस चलते हैं अपने Android Studio पे। तो इस लॉक को मैं यहाँ से हटाता हूँ और अच्छे से चेक करते हैं कि यहाँ पे कहाँ पे हमारे पास मिस्टेक हो सकती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक टास्क लगाते हैं कि हमारा जब इमेज सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाए तब जाके हम यहाँ पे क्या करें, काम करें, मतलब कि सेव करें। तो यहाँ पे मैं एक टास्क यानी कि एक कंडीशन लगाता हूँ, if task dot is successful, तो क्या करो, इसके बाहर जाने के बाद एक मैंने ब्लॉक बनाया, इसमें हम क्या करेंगे, ये जो स्टोरेज का रेफरेंस है इसको हमें यहाँ पे लेना है। तो मैंने इसको क्या किया, कट, कट किया और यहाँ पे आके मैंने इसको कर दिया पेस्ट, राइट। तो अब क्या होगा हमारे पास, अगर हमारा टास्क सक्सेसफुल हो जाता है, मतलब पहले हमने, हमने क्या किया, इमेज को यहाँ पे सेव करवा दिया और ये सक्सेसफुल हो जाता है, तब क्या किया हमने, यहाँ पे स्टोरेज का रेफरेंस लिया, डॉट यू आर एल हमने यहाँ पे डाला, ऐड ऑन कंप्लीट लिसनर यहाँ पे हमने डाला, और इसके बाद जो इसका लैम्डा है इसको हम यहाँ पे चेक करवा रहे हैं, वेल इसको भी हम यहाँ पे मतलब चेक करवा लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं एक और कंडीशन लगाता हूँ, इफ़ यहाँ पे क्या था हमारा, image U R I dot is successful, तब क्या करो कि ये जो वेल इमेज यू आर एल है और image U R L dot task मतलब रिजल्ट जो है, ओके, यहाँ पे हमने क्या किया, डॉट रिजल्ट नहीं लगाया, यहाँ पे डॉट रिजल्ट डॉट जो टू स्ट्रिंग हमें यहाँ पे करना था। ओके, इतनी सी मिस्टेक थी और अब ये बिल्कुल हमारा परफेक्ट है। अगर आप ये नहीं भी करोगे और यहाँ पे डॉट रिजल्ट लिख दोगे तो आपका यहाँ पे ये चीज़ सही हो जाएगा। तो मैंने इसको किया कट फिर भी, और कट करने के बाद यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट किया। इसको मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ, इसको भी रिमूव करता हूँ, मतलब एम्प्टी स्पेस को मैं रिमूव कर रहा हूँ ओनली।
और अब इसको हम यहाँ पे रन करते हैं। और सबसे पहले मैंने जितने भी डेटा था उसको मैंने यहाँ पे क्लियर कर लिया है। और अब हम रजिस्टर्ड करते हैं और यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया कौन सा इमेज, ये जो है हमारा ये वाला इमेज हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे नाम डाल देता हूँ मैं सूरज, और यहाँ पे डाल दूंगा मैं one two three four five six at the rate Gmail dot com और यहाँ पे डाल दिया one two three four five six और इस पर रजिस्टर्ड पे गए और रजिस्टर्ड हमने किया, रजिस्टर्ड सक्सेसफुल हो चुका है। अब हम चलते हैं अपने डेटा फायरबेस पे और यहाँ पे हम इसको चेक कर लेंगे। तो ये हमारा न्यू यूज़र क्रिएट हुआ है one two three four five six, इसका हमारे पास इमेज भी आ चुका है। अब अगर आप इस इमेज को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करोगे तो ये आपका ये परफेक्टली इमेज यहाँ पे शो हो जाएगा, राइट। इतना हमें यहाँ पे करना था, इमेज हमारे पास यहाँ पे शो हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, Login करवाएंगे और जो भी हम यहाँ पे डालेंगे तो उससे क्या होगा, हमारे पास ब्लॉग में इमेज, नेम, टाइम, काउंट ये सब हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। तो मैं Login करता हूँ और Login करने के बाद मैं यहाँ पे डालूँगा क्या हमारा ईमेल था, one two three four five six at the rate Gmail dot com और यहाँ पे one two three four five six ये किया हमने, Login किया और Login हमारा सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे तो देखना जो नया यूज़र है उसके नेम से हमारे पास चीज़ें आ जाएगी और ऐड ब्लॉक किया हमने, सक्सेसफुल हो गया। अब देखो यूनिक आईडी है और इसका तो क्या होगा, अब आपको यहाँ पे यूनिक आईडी तो क्या है, जो इसका यूज़र का था ना उसी के नाम से हमारे पास कुछ चीज़ आएगी। तो देखो प्रोफाइल आ गया हमारे पास, यूज़र का नेम आ गया और पोस्ट आ गया, लाइक काउंट आ गया, हेडिंग आ गया और डेट आ गई इसकी, ठीक है। तो यहाँ तक हमने काम परफेक्टली कर लिया है। अब मैं क्या करता हूँ, इन डेटा को हमें यहाँ पे शो करवाना है, राइट। तो शो करवाने का काम अब हम यहाँ पे कर लेंगे। तो सबसे पहले इन सब चीज़ों का काम यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो मैं क्या कर लेता हूँ, क्लोज। अच्छा, एक चीज़ हमारे पास यहाँ पे दिक्कत है कि जैसे हम रजिस्टर्ड करवाते हैं तो उसके थोड़ी देर बाद क्या होता है, हमारा एप्लीकेशन कर जाता है क्लोज। तो उसको हम यहाँ पे देखते हैं कि उसको हम कैसे फिक्स करेंगे। तो उसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद मैं इसको करता हूँ क्लोज और इसको मैं क्या करता हूँ वापस से डेटा को यहाँ पे करूँगा क्लियर और वापस से हम रजिस्टर्ड करेंगे एक यूज़र और फिर हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या इशू है। तो मैंने ये रन किया इस एप्लीकेशन को फिर से, तो ये चलाया मैंने ब्लॉग और अब यहाँ पे हम रजिस्टर्ड करेंगे और जब क्लोज़ होगा तो हम देखते हैं कि कहाँ पे ये क्रैश कर रहा है। तो ये मैंने सेलेक्ट किया, कुछ भी हमने डाला और admin at the rate Gmail dot com और यहाँ पे हमने पासवर्ड डाल दिया कुछ भी और अब हम इसको करते हैं रजिस्टर्ड। सक्सेसफुल हुआ, यहाँ पे आया और अब यहाँ पे कुछ टाइम बाद ये कर गया। ऑन क्रिएट इमेज यहाँ पे आने के बाद एक, एक मिनट टैग हटाना पड़ेगा, तब जाके हमें असली समस्या इसकी पता चलेगी। और यहाँ पे आए हम और यहाँ पे आने के बाद ये can not start from a load, डिस्ट्रॉय एक्टिविटी, ठीक है, कहाँ पे कर रहा है, साइन इन एक्टिविटी पे जाने के बाद यहाँ पे ये मतलब कर रहा है एक्टिविटी हमारा क्रैश। ओके, तो ये इस चीज़ की भी हमें शायद यहाँ पे अब ज़रूरत नहीं है, जो हम लोड करवा रहे हैं इमेज, इसकी अब ज़रूरत पड़ेगी नहीं हमें, ऑब्वियस सी बात है। अब मैं इसको वापस से रन करता हूँ और, और अब हम चेक करेंगे कि हमारा ये क्रैश करता है या नहीं। तो रन किया हमने, फिर से रजिस्टर्ड करेंगे और ये मैंने किया, ये मैंने किया और यहाँ पे हमने कुछ भी पासवर्ड डाल लिया और अब इसको हम यहाँ पे देखते हैं कि ये सॉल्व होता है या नहीं। तो रजिस्टर्ड कर दिया हमने, कुछ टाइम वेट करते हैं और अभी तक हमारा एप्लीकेशन ये क्रैश नहीं हुआ है। तो हमने यहाँ पे सक्सेसफुल कर लिया। एक्चुअली हो क्या रहा था कि हम इसको वापस से सेव करवा रहे थे, सब कुछ होने के बाद वापस जो इमेज जब सेव हो रहा था यानी कि सेट हो रहा था, तो वो तो हमने यहाँ पे हटा आ, कर ही नहीं रखा है, तो यहाँ पे इसको हमने यहाँ पे रिमूव कर दिया। तो ऐसे हमारे पास एप्लीकेशन क्रैश कर रहा था, उसको हमने यहाँ पे फिक्स किया। तो देखा आपने कैसे यहाँ पे चीज़ें फिक्स होती है। तो आगे की वीडियो में हम अब क्या करवा लेते हैं, इन सबको क्लोज़ करते हैं, क्लोज ऑल टैब्स, और अब हम यहाँ पे करवाएंगे अपने मेन एक्टिविटी में जो हमारा डेटा है उसको हम यहाँ पे शो करवाएंगे, राइट। जो हमारा मेन एक्टिविटी है वो ये है। अब यहाँ पे क्या होगा, हमारे जितने भी ब्लॉग्स थे वो यहाँ पे हमारे पास ये शो हो जाएंगे। तो, तो डेटाबेस से डेटा के लिए हमारे पास दो चीज़ की ज़रूरत होना चाहिए। सबसे पहले हम बनाते हैं एक प्राइवेट वैल डेटाबेस रेफरेंस और इक्वल टू कर देंगे, सॉरी इसको एक्सटेंड करेंगे एज हम डेटाबेस रेफरेंस, ओके। और यहाँ पे हमें लगाना पड़ेगा लेट इनिट वेयर, because हम इसको बाद में यूज़ करेंगे। और एक और वेरिएबल हमारा होगा प्राइवेट वैल और इसमें हमारे पास होगा क्या, ब्लॉग के आइटम्स, राइट, जो कि हमारे पास किस टाइप का होने वाला है, एक लिस्ट होगा और वो हमारे किस टाइप का लिस्ट होगा, म्यूटेबल लिस्ट होगा। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ ब्लॉग आइटम्स, या फिर आप ब्लॉग्स भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो ओके, म्यूटेबल लिस्ट ऑफ, और यहाँ पे जो हमारा ब्लॉग का जो ये है ब्लॉग मॉडल आइटम, इसको हम यहाँ पे डाल देंगे। तो हमारे के नाम क्या है, ब्लॉग आइटम मॉडल, और इसके बाद इसके अंदर आपको डालना है कुछ नहीं, और I T E M S होता है, नॉट एम ई एस। तो ये दो वेरिएबल है और एक वेरिएबल हमारा होगा यूज़र के लिए। तो private val let init var auth और इक्वल टू फायरबेस ऑथ। तो ये सारे तीन वेरिएबल्स हैं हमारे, अभी ये काम आएंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले हम क्या करवाएंगे, अपने मेन एक्टिविटी जो है ना, यहाँ पे हम करवाएंगे जो करंट यूज़र होगा उसके प्रोफाइल को यहाँ पे हम सेट करवाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम ऑथ वाले वेरिएबल को हम यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। तो auth equal to Firebase auth dot get instance, इतना कर लिया हमने। अब सबसे पहले हमें यूज़र आईडी चाहिए, तो यहाँ पे हम बनाएंगे एक वेल यूज़र आईडी और इक्वल टू कर देंगे हम इसको auth dot current user ID.
dot U I D और ये नॉट नलेबल होगा तो हमने एल से ऑपरेटर लगा दिया। अब इसके यूज़ से हम क्या कर पाएंगे, जो भी हमारा मतलब करंट यूज़र होगा उसकी यू आई डी हमें मिल जाएगी और उसके अंदर का जो भी प्रोफाइल रहेगा उसको हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब एक चीज़ हमें और चाहिए यहाँ पे, database reference equal to Firebase database dot get instance dot reference dot child और यहाँ पे हमें डालना है जो हमारा ब्लॉग का नोड है। तो Blogs के नाम से हमने बनाया था, तो एक बार चेक कर लेते हैं किस नाम से हमने बनाया था, ऐड एक्टिविटी, और यहाँ पे हमने Blogs के नाम से बनाया था। तो Blogs के नाम से मैंने ये फाइंड कर लिया और ये दो चीज़ हमें यहाँ पे फाइंड करना था, राइट, यानी कि हमें इनिशलाइज करना था। इनिशलाइजेशन सॉरी ये है हमारा, और ये हमने यूज़र आईडी को फाइंड किया है। अब हम इसको यूज़ करके सबसे पहले अपने इमेज को यहाँ पे सेट कर, सेट कर लेते हैं। यहाँ पे एक कंडीशन डालेंगे हम, if user ID dot sorry dot नहीं is not equal to null होगा तो हम क्या करेंगे, मतलब ये नल नहीं होगा तब हम क्या करेंगे, लोड कर देंगे यूज़र प्रोफाइल इमेज। इतना किया हमने, और इसमें हम डाल देते हैं यूज़र आईडी और इसको हम यहाँ से कर लेते हैं क्रिएट फंक्शन। तो ये क्रिएट किया हमने फंक्शन। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस इमेज को लाके हम यहाँ पे सेट कर लेंगे। तो इसके लिए हमारे पास क्या है, एक वेरिएबल होगा वेल यूज़र रेफरेंस और इक्वल टू कर देंगे हम इसको Firebase database dot get instance dot reference dot child, और यहाँ पे हमें बताना है कि हमारा जो यूज़र का जो डेटा है वो कहाँ पे है। तो हमारे, हमारे पास यहाँ पे है यूज़र में जाके डॉट चाइल्ड और यहाँ पे डालना है हमें यूज़र, ओके, यहाँ डालना है हमें यूज़र आईडी। तो इसकी हमें यूज़र आईडी यहाँ से मिल जाएगी। और हम एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे हमारा यूज़र नहीं यूज़र्स होगा। अब हम यहाँ पे करते हैं एंटर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यूज़र रेफरेंस को लेंगे डॉट चाइल्ड, हम इसमें फाइंड करेंगे डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम बताएंगे कि कहाँ पे हमारा यूज़र का प्रोफाइल है। तो हमारे पास क्या है, प्रोफाइल इमेज के नाम से है, वहाँ पे हमारा प्रोफाइल रखा हुआ है। इसमें लगाएंगे हम dot add value event listener और इसके अंदर हम बनाएंगे एक ऑब्जेक्ट और इसको हम एक्सटेंड करेंगे और यहाँ पे डालेंगे हम वैल्यू इवेंट लिसनर और यहाँ पे हमने बनाया करली ब्रेसेस। अब इसके जो दो ऑब्जेक्ट है इसको हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर लेंगे। तो इम्प्लीमेंट किया मैंने, एक में हमारे पास क्या आ रहा होगा, इसका इमेज आ रहा होगा और एक में हमारे पास कुछ नहीं आ रहा होगा, राइट। तो अब हमें क्या करवाना है, बस हमें इमेज को यहाँ पे सेट करवाना है। तो सेट करवाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बनाएंगे वेरिएबल वेल जिसमें हमारे पास प्रोफाइल इमेज की यूआरएल आएगी। तो profile, profile image URL और इक्वल टू कर देंगे हम इसको स्नैपशॉट डॉट गेट वैल्यू, और यहाँ पे किस टाइप में हमारे पास वैल्यू आएगी, स्ट्रिंग टाइप में, और colon colon class dot Java. तो हमारे पास वैल्यू आ चुकी है इसकी। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इफ़ कंडीशन लगाएंगे हम, और यहाँ लिखेंगे हम profile, okay profile image URL। अब यहाँ पे अगर हमारे पास यूआरएल में वैल्यू आ रहा है तो हम यहाँ पे अगर नॉट नल है तो हम क्या करेंगे, बस अब हमें सेट करवाना है। तो सेट हम कैसे करेंगे, ग्लाइड के थ्रू। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ग्लाइड डॉट विथ, और यहाँ पे हम डालेंगे प्रोफाइल इमेज यूआरएल, और यहाँ पे हम क्या करेंगे डॉट ओके ग्लाइड और विथ, विथ में हमें यहाँ पे ये नहीं डालना था, यहाँ पे हमें डालना था दिस, और मेन एक्टिविटी कहाँ पे, और यहाँ पे हमें करवाना है लोड। अब यू आर आई में हमें क्या डालना है, प्रोफाइल इमेज यूआरएल, और अब इसको हमें बताना है कि कहाँ पे आपको इसको सेव करवाना है। तो डॉट लोड, सॉरी यहाँ पे लिखना है इनटू, और यहाँ पे हम लिखेंगे बाइंडिंग डॉट, कहाँ पे हमें इसको शो करवाना है, प्रोफाइल इमेज में। तो हम प्रोफाइल इमेज को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि यहाँ पे ये जाके दिख जाएगा कि आपको यहाँ पे ये इमेज सेट करवाना है। तो ये काम हो गया। अब एक हम यहाँ पे ऑन कैंसिल में यहाँ पे टोस्ट लगा देते हैं। टोस्ट लगाया मैंने, और यहाँ लिख देते हैं हम दिस, और यहाँ पे हम लिख देते हैं, यहाँ पे हम लिख देते हैं एरर लोडिंग प्रोफाइल इमेज, इतना मैंने डाल दिया यहाँ पे। और यहाँ पे हमारे पास ये टोस्ट आ जाएगा, और अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पे हमारे पास नॉर्मली इमेज यहाँ पे शो हो जाएगा। अब मैं एक मैं स्पेलिंग मिस्टेक यहाँ से सही कर लेता हूँ, आर की जगह ई लगेगा, ओके। अब एक चीज़ यहाँ पे लास्ट मिस्टेक है, अगर आप लोगों ने सही से किया होगा तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो हम डेटाबेस का रेफरेंस ले रहे हैं यहाँ पे हमें बस उसको पास करना है अपने, जो हम हर जगह पास करते हुए आ रहे हैं। तो ये पास किया मैंने, अब इसको रन करते हैं एप्लीकेशन को, और जो भी हमारा यूज़र होगा करंट उसकी वैल्यू हमें यहाँ पे शो करनी चाहिए। तो इंस्टॉल सक्सेसफुल हो गया, लॉन्च भी हो गया, लेकिन कुछ चला नहीं। देखते हैं क्या दिक्कत है। ओके, अब तक मतलब हमारे पास इमेज यहाँ पे नहीं आया है। तो और या फिर हम लॉग में देखें तो यहाँ पे कुछ आ रहा है क्या? ओके, और यहाँ पे हमारे बता रहा है यूआरएल चेंज करने के लिए बता रहा है इसमें फायरबेस ऐप वाले में। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, और कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगा ये वाला कोड, बाकी लेकिन कोड तो यही है मेरा। तो एक बार वापस चला के देखते हैं। अभी भी हमारा इमेज यहाँ पे शो नहीं हुआ है, इसको ले देखते हैं हम क्या दिक्कत है। और यहाँ पे हमें ये यूआरएल डालना था, तो इसको यहाँ पे भी हम कॉपी करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास यूआरएल आया नहीं है इसका। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट किया। अब मैं इसको रन करता हूँ वापस से और चेक करते हैं कि अब भी ये हमारा वर्क करता है या नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमने अलग से यूज़र लिया है, राइट। तो देखो अब हमारा इमेज यहाँ पे शो कर चुका है। इतना सा इशू था।
और अब एक लास्ट काम बचा है हमारा, जो डेटा है उसको हमें यहाँ पे सेट करवाना है, राइट। तो डेटा सेट करवाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक तो यहाँ पे हमारा हो गया set user profile, set user profile. अब इसके ऊपर हम, इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक और कमेंट करेंगे और यहाँ लिखेंगे हम set blog post into recycler view. इतना किया मैंने। और अब यहाँ पे नीचे आने के बाद अब बनाएंगे हम यहाँ पे सबसे पहले इनिशलाइज करेंगे अपने रिसाइकलर व्यू को। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं इनिशियलाइज, ठीक है, the recycler view and set adapter. आप अपने हिसाब से कमेंट डाल देना। यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा एक रिसाइकलर व्यू के नाम से और इक्वल टू कर दूंगा इसको मैं बाइंडिंग डॉट, हमारे रिसाइकलर व्यू का नाम क्या है, ब्लॉग रिसाइकलर व्यू। एक वेल बनाऊंगा जो हमारा होगा ब्लॉग एडेप्टर, ब्लॉग एडेप्टर और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको ब्लॉग एडेप्टर के, और इसमें हम पास कर देंगे ब्लॉग आइटम्स, जो कि हमारा क्या है, म्यूटेबल लिस्ट ऑफ है ब्लॉग म्यूटेबल का, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, रिसाइकलर व्यू डॉट एडेप्टर लगाएंगे हम इसमें और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ब्लॉग एडेप्टर के। तो इतना सा काम किया हमने। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, आ, एक लेआउट मैनेजर लेना है। तो recycler view dot layout manager equal to linear layout manager और कॉन्टेक्स्ट में हम यहाँ पे डाल देंगे दिस। इतना हमने डाल दिया। अब हमारे क्या हो जाएगा, जितना भी डेटा है ना वो हमारे पास यहाँ पे सेव हो जाएगा। अब क्या करना है, हमें सिर्फ डेटा को लाना है इस वाले म्यूटेबल लिस्ट में, राइट। तो इतना सा काम हमें यहाँ पे करना है। अब तो यहाँ पे हम करेंगे फैच करेंगे डेटा को। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ fetch data from Firebase database. Home पे चलते हैं और इसको बना लेते हैं हम कमेंट। एंड पे गया, एंटर किया मैंने और यहाँ पे हम लिखेंगे सबसे पहले database reference dot add value event listener और यहाँ पे मिलेगा हमें ऑब्जेक्ट और इसको हम एक्सटेंड कर लेंगे as a value event, value event listener और इसको हम यहाँ पे करली ब्रेसेस लगाएंगे और यहाँ पे हमने इम्प्लीमेंट किया इसके मेंबर्स को। इसको मैंने यहाँ से क्लोज़ किया, इसको मैंने एंड पे जाने के बाद क्लोज़ किया। अब यहाँ पे स्नैपशॉट में हमारे पास सारी वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पे हम करेंगे, लगाएंगे फॉर लूप, जिससे हमारे पास जितनी भी वैल्यू होगी उन सबको हम यहाँ पे आइटरेट करके यहाँ पे ऐड करवा लेंगे अपने किस में, ब्लॉग आइटम्स में, राइट। तो यहाँ पे मैंने लगाया for snapshot, okay snap S N क्यों नहीं आ रहा ये, ओके यहाँ पे लिखना है स्नैपशॉट और यहाँ पे हम करेंगे in snapshot dot children और इसके बाद एक ब्लॉक लगाया हमने और यहाँ पे लिखेंगे हम ब्लॉग आइटम्स डॉट ऐड और इसके अंदर हम लगा देंगे इट. इससे क्या होगा, okay okay sorry sorry sorry, इससे पहले हमें क्या करना है, मतलब ये इतना किया हमने, अब हमें सब मतलब यहाँ पे हम क्या चला रहे हैं, एक लूप चला रहे हैं और उसमें क्या करेंगे हम एक एक आइटम को ऐड करवाने हैं हमें किस वाले में, अपने म्यूटेबल लिस्ट में। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एक बनाएंगे हम वेरिएबल जिसमें हमारा क्या होगा, ब्लॉग्स के आइटम होंगे, यानी तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ब्लॉग या फिर ब्लॉग होंगे। तो आइटम मैंने यहाँ पे लिख लिया और इक्वल टू कर देंगे हम इसको स्नैपशॉट डॉट गेट वैल्यू और यहाँ पे हम डाल देंगे जो हमारा वो है ब्लॉग आइटम मॉडल और इसको लगाएंगे हम colon colon class dot Java. इतना किया हमने। अब यहाँ पे क्या करना है, इफ़ एक कंडीशन लगाएंगे और यहाँ पे हम लगा देंगे इसको blog item is not equal to null, यानी कि अगर इसमें कुछ वैल्यू है तो क्या कर दो, उसको हमें ऐड करवाना है किसमें, ब्लॉग आइटम है। तो ब्लॉग आइटम्स डॉट ऐड, अब हमें ऐड करवाना था और इसमें हम लिख देंगे क्या ऐड करवाना है आपको, ब्लॉग आइटम को, राइट। अब इसकी स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक है, उसको हम यहाँ से फिक्स कर लेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इसको फिक्स कर लिया। अब इससे क्या होगा, इस वाले कोड से हमारे पास क्या होगा, जितने भी आइटम्स इसके अंदर होंगे ना वो मेरे पास किस में सेव हो जाएंगे, अपने ब्लॉग आइटम्स के म्यूटेबल, हाँ म्यूटेबल लिस्ट ऑफ में यहाँ पे हमारे पास ये चीज़ें सेव हो जाएगी, राइट। और एक चीज़ और हमें छोटा सा कोड करना है यहाँ पे कि अगर कुछ भी चेंजेस होता है तो हमें हमारे रिसाइकलर व्यू को यहाँ पे नोटिफाई करना होता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे notify the adapter that the data has changed, इतना हमने लिखा। वरना अगर ये नहीं लगाएंगे ना हम यहाँ पे तो क्या होगा कि जैसे अगर हम कुछ डिलीट करेंगे या कुछ ऐड करेंगे तो हमारा एप्लीकेशन कर जाएगा यहाँ पे क्रैश। तो यहाँ पे लिखते हैं हम blog adapter dot notify data set change. Okay, इतना सा काम हमें करना था और सारा काम लगभग लगभग हमारे पास यहाँ पे हो चुका है। और यहाँ पे हम टोस्ट लगा देंगे एक टोस्ट, अगर हमारे पास डेटा नहीं आता है तो यहाँ पे लगाया मैंने दिस और यहाँ पे डाल देते हैं ब्लॉग लोडिंग फेल्ड, अगर हमारे पास कुछ भी इशू आता है तो, राइट। इतना सा काम हमें करना था। और यहाँ पे मेरे पास एरर आ रहा है, इसके लिए हम लगाएंगे एट द रेट और ये वाला सेलेक्ट कर लेंगे तो एरर हमारा गायब हो चुका है। इसको मैंने कंट्रोल ऑल्ट एल करके मैंने फॉर्मेट कर लिया और अब इसको हम यहाँ पे रन करते हैं और चला के देख लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पे जो डेटा है वो भी हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है या नहीं, या हो सकता है क्रैश कर जाएगा। अगर क्रैश करेगा तो हमें डेटा वापस से डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो ये कुछ है हमारे पास डेटा जो कि हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है। फिलहाल यहाँ पे दो ही ब्लॉग हैं तो वो दो ही हमारे पास यहाँ पे शो कर रहा है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे चलने के बाद आपको Blogs में जाने के बाद देखो यूज़र वाले को मैं यहाँ से हटाता हूँ और Blogs में जाने के बाद आपको एक ब्लॉग मिला और दो ब्लॉग मिला, राइट। एक का नाम क्या है, यूज़र के नाम से, सॉरी सूरज शर्मा के नाम से, और एक का नाम क्या है, सूरज के नाम से, राइट। तो ये दोनों ब्लॉग हमें यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब मैं एक और ब्लॉग यहाँ पे क्रिएट करता हूँ जिसका नाम क्या रखूँगा मैं, वन टू और यहाँ पे डाल देता हूँ काउंटिंग डाल देते हैं, राइट। तो काउंटिंग डाला हमने और एंटर करते हैं और वापस हम कुछ नंबर डालते हैं और कुछ नंबर डालते हैं और यहाँ पे हम कुछ टेक्स्ट डाल देते हैं, राइट। इतना मैंने काम किया। अब ऐड ब्लॉग मैंने किया तो ब्लॉग ऐड हो चुका है मेरे पास। अब यहाँ पे देखो क्या क्या चीज़ें ऐड हो रही है, इमेज वगैरह वगैरह सब कुछ, मतलब यहाँ पे लगभग हमारे पास ऐड हो रहा है। और ये वाला जो ब्लॉग था हमारे पास, ओके लास्ट में आ चुका है, लेकिन क्या हो रहा है कि वो बार बार डेटा है ना रिपीट हो रहा है। उसके लिए हम यहाँ पे अभी एक काम करेंगे। तो ये डेटा हमारे पास आ चुका है थ्री टू फाइव जो भी है, और जिसने क्रिएट किया वो भी आ चुका है, और डेट भी हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है दो हज़ार तेईस दस और तेईस, राइट। तो सेम डेट है और सेम डेट के नाम से हमारे पास ये चीज़ें आ चुकी है। अब हमें इसको रीड करना है, तो रीड के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे या फिर इस रीड मोड पे हम क्लिक करेंगे तो रीड कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले हम ये जो रिपीट हो रहा है ना इसको हम यहाँ पे फिक्स करते हैं। तो इसको फिक्स करने के लिए छोटा सा कोड हमें यहाँ पे करना पड़ेगा। जब भी हमारा डेटा हम लोड करवा रहे हैं अपने स्नैपशॉट में, उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ब्लॉग आइटम्स को यहाँ पे हमें क्लियर करना पड़ेगा, राइट। तो ब्लॉग आइटम्स डॉट यहाँ पे आपको लिखना है क्लियर। इतना किया आपने। अब जितने बार डाटा लोड होगा ना तो हमारे पास क्या होगा, ऑटोमेटिक जो पहले का डेटा था वो क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं ये हमारा फिक्स होता है या नहीं। तो अब हमारे पास यहाँ पे सिर्फ तीन डेटा है, ठीक है। और जैसे हम एक और डेटा ऐड करते हैं तो भी हमारे पास यहाँ पे चार ही डेटा रहेगा। ये हमने ऐड किया और ये हमने ऐड किया, राइट। तो मैंने यहाँ पे ब्लॉग ऐड किया और ये ब्लॉग आ चुका है, लेकिन अब देखो हमारे पास चार ही डेटा है, दो तीन और ये चार, ठीक है। तो ये बिल्कुल हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब हम इसको चेक करते हैं कि दूसरे यूज़र के लिए काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। यानी कि इस यूज़र को तो यहाँ पे शो हो गया, लेकिन दूसरे यूज़र को ये शो होगा या नहीं, या वो ब्लॉग ऐड कर पाएगा या नहीं, इतना हमें चेक करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको बैक करेंगे, इसको हम कर देंगे अनइंस्टॉल, या फिर आप क्लियर डाटा भी कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैंने अनइंस्टॉल कर लिया और इसको मैंने वापस से इंस्टॉल किया। अब इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे हम न्यू रजिस्टर्ड करेंगे एक यूज़र को, जिसका नेम होगा और इसकी इमेज होगा, हम लगाएंगे इमेज, इसमें लगाएंगे ये वाला, और इसमें नेम डाल देंगे हम one at the rate Gmail dot com, और ईमेल में अच्छा ओके, और one at the rate Gmail dot com, और यहाँ पे डाल देंगे one two three four five six, right. और इसको हमने क्या किया, रजिस्टर्ड किया। रजिस्टर्ड करने के बाद हम इसको अब Login करेंगे। Login पे चलते हैं, one at the rate Gmail dot com, और यहाँ पे हमने लगाया one two three four five six, और Login पे हमने यहाँ पे क्लिक किया। अब Login सक्सेसफुल हो चुका है। वो चार का चार डेटा हमें यहाँ पे शो हो रहा है। यूज़र हमारा दूसरा है, जिसका यूज़र है वो हमारे यहाँ पे प्रोफाइल दिख रहा है, राइट। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और एक हम ऐड करेंगे ब्लॉग। ये हमने ब्लॉग ऐड किया और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं माय नेम इज़ सूरज, इतना डाला मैंने, और इसको हम यहाँ पे करेंगे ऐड ब्लॉग। तो ये देखो ये हमारे पास One at the rate user dot com के नाम से हमारे पास एक ब्लॉग आ चुका है और इसमें हमारे पास ब्लॉग आ चुका है। अब एक छोटा सा इशू है कि जितने भी ब्लॉग हम ऐड कर रहे हैं वो हमारे पास क्या हो रहा है, नीचे से आ रहा है। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम रिवर्स करेंगे इसके ऑर्डर को, तो वो हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने बैक किया, तो जैसे हमने ब्लॉग आइटम को यहाँ पे क्लियर किया था, तो क्लियर करने के बाद जब ये हमारे पास डेटा आ जाएगा तो इसके पास नोटिफाई होने से पहले हम क्या करेंगे, डेटा को हम यहाँ पे रिवर्स कर देंगे। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं रिवर्स द लिस्ट, और इसके लिए हम क्या करेंगे, ब्लॉग आइटम्स डॉट यहाँ पे हम कर देंगे एक रिवर्स नाम के इस नाम से हमारे पास एक फंक्शन आता है, यहाँ पे इसको हम यहाँ पे कॉल कर देंगे। इतना सा काम किया हमने। अब जितना भी डेटा होगा हमें लास्ट वाला फर्स्ट पे दिखेगा और फर्स्ट वाला हमें लास्ट पे दिखेगा, ऐसा होगा। तो हमने लास्ट में ऐड क्या किया था, ये वाला ऐड किया था, तो ये हमारे पास टॉप पे आ चुका है, राइट। अब इतना हमने काम कर लिया। अब हमें एक ही काम करना है कि इसको हमें सबसे पहले ओपन करवा के इसके अंदर के जितने भी आइटम्स है उसको या फिर जितने भी इसमें डेटा है उसको हमें यहाँ पे रीड करना है। तो चलिए अब हम वो कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, एक सबसे पहले हमें यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा एक प्रोफाइल का, या फिर सॉरी ये वाला हमें सेक्शन यहाँ पे रीड मोर वाला सेक्शन हमें यहाँ पे क्रिएट करना है, राइट। तो अब इसके लिए हम क्या करते हैं, चलते हैं और क्रिएट करते हैं एक अपना रीड मोर वाला सेक्शन। तो सबसे पहले हम चलेंगे यहाँ पे और यहाँ पे क्रिएट करेंगे। एक्टिविटी में जाने के बाद हम रीड यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो लेआउट पे गया मैं, न्यू पे जाने के बाद एक्टिविटी पे जाने के बाद एम्प्टी व्यू एक्टिविटी मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया और यहाँ पे मैं लिख दूंगा इसको रीड मोर एक्टिविटी। तो रीड मोर एक्टिविटी मैंने यहाँ पे एंटर किया और हमारे पास रीड मोर एक्टिविटी के नाम से हमारे पास ये चीज़ें आ चुकी है। अब इसको हमें यहाँ पे डिज़ाइन करना है, तो हम डिज़ाइन कर लेते हैं। तो डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले चलते हैं अपने क्रोम पे और देख लेते हैं क्या कैसा है। सबसे पहले एक बटन है, उसके बाद हमारे पास एक टाइटल वाला एक एडिट टेक्स्ट है, राइट। तो हम यहाँ पे चलते हैं और एक सबसे पहले बटन लेंगे जो कि हमारा होगा इमेज बटन। तो हम यहाँ पे बटन पे चलेंगे और इमेज बटन हमने यहाँ पे ऐड किया और इसके बाद हम इसमें डालेंगे बैक का आइकन और ओके करेंगे यहाँ पे और इसको हम कंस्टेंट कर लेंगे और टॉप से थर्टी टू डी पी का दे देंगे और लेफ्ट से इसको हम जितना मार्जिन है उतना हम यहाँ पे इसको देने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारे पास है इसके साथ मार्जिन, इसको हम चेक कर लेते हैं थर्टी थ्री का और टॉप से कितना है थर्टी एट का है, राइट। तो हम टॉप से दे देंगे इसको, लेफ्ट से तो दे देंगे थर्टी टू और ऊपर से दे देंगे हम इसको थर्टी एट। हमने एंटर किया और सबसे पहले इसका ट्रांसपेरेंट करेंगे बैकग्राउंड को। तो बैकग्राउंड पे गया मैं यहाँ पे और यहाँ पे हम डाल देंगे इसको ट्रांस, ओके बैकग्राउंड टिंट में, सॉरी बैकग्राउंड कलर में मुझे डालना था, तो बैकग्राउंड टिंट में, सॉरी बैकग्राउंड में ही डालना था हमें, तो ट्रांसपेरेंट हम यहाँ पे लिखें तो ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसके साइज को हम थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे जो कि होगा हमारे पास ट्वेंटी फोर डी पी। एंटर किया मैंने और इसको भी हम यहाँ पे कर देंगे ट्वेंटी फोर डी पी और एंटर किया मैंने, राइट। तो ये हमारे पास ऐसा बटन आ चुका है और इस बटन का नाम क्या होगा, बैक बटन। तो ये लिख दिया मैंने इमेज और यहाँ पे लिख दूंगा मैं बी ए सी के और बैक बटन हमारे पास ये हो गया। इसको हम करते हैं रिफैक्टर। अब इसके बाद हमें चाहिए एक एडिट टेक्स्ट, तो टेक्स्ट में गया मैं, प्लेन टेक्स्ट चाहिए, टेक्स्ट व्यू चाहिए हमें, यहाँ पे कोई एडिट वगैरह नहीं करना है। तो मैंने इसको यहाँ पे कंस्टेंट किया, इसके जस्ट नीचे कंस्टेंट किया और इधर से हम इसको कंस्टेंट करके और इसको हम कर देंगे जीरो मैच कंस्टेंट। हाइट को हाइट को नहीं करना था, सॉरी, यहाँ पे मैं करूँगा इसको कंस्टेंट और यहाँ से दे दूंगा मैं इसको थर्टी टू डी पी का मार्जिन। इतना काम करने के बाद अब हम चलते हैं यहाँ पे और चेक कर लेते हैं कि इससे इसकी दूरी कितनी है। तो यहाँ पे इसकी इससे दूरी है थर्टी वन की, तो हम इसको थर्टी वन का दूरी देंगे यहाँ से, यानी कि मार्जिन देंगे तो थर्टी टू ही दे देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो हम यहाँ पे बाद में ऐड करेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पे क्या चाहिए वो हम यहाँ पे ऐड करते हैं। इसके बाद हमें चाहिए सबसे पहले प्रोफाइल चाहिए, और जिसका मतलब जो यूज़र है उसका प्रोफाइल चाहिए, और उसके बाद उसका नेम चाहिए, और उसके बाद हमें उसका डेट चाहिए। ये तीन चीज़ चाहिए, तो हम तीन चीज़ यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक चाहिए कार्ड व्यू, तो यहाँ सर्च करेंगे हम कार्ड, और कार्ड व्यू को हमने ऐड किया। कार्ड व्यू जस्ट इसके नीचे रहेगा, तो कार्ड व्यू मैंने ऐड किया और इसके साथ ये कंस्टेंट होगा, और इसकी जो ये है इसको हम कर देंगे रैप कंटेंट, और इसके साथ टॉप से हम इसको मार्जिन दे देंगे थर्टी टू का। हाँ, फिर भी हम चेक कर लेते हैं कितना है इसके साथ इसकी दूरी, तो इसके साथ है उन्नीस का, और इसकी साइज़ कितनी है, साइज़ हम अपने हिसाब से थोड़ा सा रखेंगे, तो नाइन्टी का हम यहाँ से नाइनटीन का ही हमने ये डाल दिया, और इसकी साइज़ को हम यहाँ से कर देंगे जितना हमने मेन एक्टिविटी पे रख रखा है। ओके, तो एक्टिविटी रीड, एक्टिविटी मेन, और इसका साइज़ कितना है कार्ड का, इस कार्ड का साइज़ है थर्टी फोर, तो यहाँ भी हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, थर्टी फोर ही हम यहाँ पे रखेंगे, थर्टी फोर डी पी, और इधर से भी हम इसको कर देंगे थर्टी फोर डी पी। अब इसके अंदर हमें क्या ऐड करना है, एक इमेज व्यू, तो मैंने कार्ड के अंदर एक इमेज व्यू डाल दिया। अब इमेज व्यू का हम प्रॉपर्टी को यहाँ पे हम सेट कर लेते हैं, मैच कंस्टेंट, मैच कंस्टेंट, और स्केल टाइप, स्केल टाइप हम यहाँ पे कर देंगे सेंटर क्रॉप, सेंटर क्रॉप कर दिया हमने, और इस कार्ड को हम यहाँ से अब दे देंगे रेडियस। तो रेडियस में यहाँ पे मैंने सर्च किया और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ हंड्रेड डी पी, बस ज़्यादा डालना है जिससे हमारे पास ये सर्कल बन के आ जाए। तो सर्कल बन चुका है, और इसको हमें यहाँ पे आईडी देनी है, तो आईडी हम यहाँ पे दे देंगे इसको टाइटल टेक्स्ट, और यहाँ पे मैंने एंटर किया, और इस इमेज व्यू को हमें आईडी देनी है जो कि हमारा होगा प्रोफाइल इमेज। यहाँ पे हमने इसको भी आईडी दिया और इसको मैंने रिफैक्टर कर दिया। अब, अब हमें क्या चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे इसका नेम चाहिए, तो नेम के लिए भी हमें एक क्या चाहिए, टेक्स्ट व्यू चाहिए, तो टेक्स्ट व्यू मैंने ऐड किया और इसको मैं यहाँ से कंस्टेंट करूँगा, और इसको मैं बॉटम से भी कंस्टेंट करूँगा, और इसको मैं इसके साथ भी कंस्टेंट कर लूँगा। अब इसके साथ इसकी दूरी देखने से पहले यहाँ पे एक और टेक्स्ट व्यू चाहिए जिसमें हमारा वो से होगा क्या, डेट, तो मैंने इसको यहाँ से किया और इसको मैं इसके साथ कंस्टेंट करूँगा बिकॉज अब ये इसके साथ ही कंस्टेंट होने वाला है। तो इतना मैंने कर दिया और अब इसकी हम थोड़ी सी मार्जिन देख लेते हैं। तो ये मैं गया यहाँ पे और इसके साथ इसकी मार्जिन है सेवन डी पी की, तो हम यहाँ से डाल देंगे सेवन या एट जो भी होगा वो हम यहाँ से डाल देते हैं। एट आ गया।
अब इसके बाद हमें एक चीज़ और चाहिए, वो हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। एक हमें टेक्स्ट व्यू चाहिए जिसमें हमारा सारा कंटेंट यहाँ पे आएगा, राइट। तो एक और टेक्स्ट व्यू हम यहाँ पे ऐड करेंगे और ये टेक्स्ट व्यू हमने ऐड किया और ये टेक्स्ट व्यू यहाँ से कंस्टेंट रहेगा और ये लेफ्ट साइड से इधर से कंस्टेंट रहेगा, टॉप से रहेगा इस वाले के साथ, और इसको हम मार्जिन दे देंगे यहाँ से। और उससे पहले हमें एक और चीज़ ऐड करनी है, एट डी पी के मार्जिन पे हमें एक रूलर यहाँ पे ऐड करना है। तो इसको मैं यहाँ से डिस्कनेक्ट करता हूँ, यहाँ से भी डिस्कनेक्ट करता हूँ, यहाँ से भी डिस्कनेक्ट करता हूँ, यहाँ पे मैं ये ऐड करता हूँ और यहाँ पे मैं डालूँगा डिवाइडर और यहाँ पे डालूँगा मैं हॉरिजॉन्टल डिवाइडर, और ये मैंने ऐड किया। इसके साथ इसको मैं कंस्टेंट करने वाला हूँ इसके कार्ड के नीचे, और यहाँ से डालूँगा मैं एट डी पी का, और इसको मैं लेफ़्ट साइड को मैं क्या करूँगा जीरो मैच कंस्टेंट करके, सॉरी या फिर रैप कंटेंट करके, अभी ये हो नहीं रहा, इसकी साइज़ हम फिक्स दे देते हैं हंड्रेड डी पी। तो ये छोटा हो गया एक बार के लिए, और छोटा करने के बाद हमने इसको इसके साथ कंस्टेंट कर दिया। अब इसको मैं क्या कर दूंगा, जीरो मैच कंस्टेंट कर दूंगा, और इतना होने के बाद ये हमारे पास सेट हो चुका है। अब मैं इसको इसके साथ कंस्टेंट करने वाला हूँ। तो मैंने इसके साथ इसको कंस्टेंट किया, इसके साथ इसको कंस्टेंट किया, इसको मैंने इसके साथ किया, और यहाँ पे चलने के बाद अब इससे और इसकी दूरी है ट्वेंटी वन की, राइट। तो हम यहाँ पे देंगे इसके मार्जिन ट्वेंटी फोर दे देते हैं, मोर देन इनफ है। Zero match constraint, zero match constraint, right. और इसको मैंने बॉटम से लगा दिया। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जितना भी टेक्स्ट था हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। मैं चलता हूँ एक बार क्रोम पे और चेक कर लेते हैं, ये बिल्कुल ऐसा ही है। अब ये हमारे पास स्क्रॉल होता रहेगा, बाद में देख लेंगे अगर कोई इशू होगा तो हम इसको फिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें दो बटन चाहिए, तो हम दो बटन यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो दो फ्लोटिंग बटन चाहिए, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने एंड्रॉयड स्टूडियो पे और यहाँ पे मैं सर्च करूँगा फ्लोटिंग, फ्लोटिंग एक्शन बटन, और यहाँ पे मैंने ऐड किया। और इसमें हमें सबसे पहले कौन सा बटन चाहिए, एक हमें चाहिए, चेक कर लेते हैं बिकॉज अ मिस्टेक ना, एक हार्ट वाला चाहिए वाइट और एक रेड सेब वाला चाहिए। रेड सेब वाला नहीं चाहिए, नॉर्मली चाहिए। एक वाइट हार्ट चाहिए, तो ये वाइट हार्ट हमने ऐड किया। एक और हम यहाँ पे फ्लोटिंग एक्शन बटन यहाँ पे सर्च करेंगे, फ्लोटिंग एक्शन बटन, और एक और हमने ऐड किया। और इसमें हमें चाहिए सेब वाला, तो सेब वाला बटन हमारे पास ये है, अनसेव, और इसको हम यहाँ पे अब कंस्टेंट करेंगे। तो ये बॉटम से कंस्टेंट होगा, इधर से यहाँ से थर्टी टू डी पी का मार्जिन आएगा, थर्टी टू, बॉटम से भी थर्टी टू, और इसको मैं कंस्टेंट करूँगा इसके साथ, और लेफ्ट से कर दूंगा मैं इसको इसके साथ, और बॉटम से दे दूंगा इसको मार्जिन में सिक्सटीन डी पी का। ओके, मोर देन इनफ है। अब क्या करते हैं, इसके बैकग्राउंड वगैरह को चेंज करना है, तो यहाँ पे हम चलते हैं स्प्लिट में, और यहाँ पे हम डालते हैं बैकग्राउंड टिंट मोड, सॉरी यहाँ पे बैकग्राउंड टिंट है, तो इसमें हमें यहाँ पे कलर डालना है, तो ब्लू नहीं डालना है हमें, यहाँ पे डालना है ब्लैक। तो ब्लैक मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, ओके, और इसको भी मुझे यहाँ पे ब्लैक ही डालना है, तो बैकग्राउंड टिंट और यहाँ पे डाल दूंगा मैं ब्लैक। ये दो काम हो गए। अब इसके बाद हमें इसमें आइकन का कलर को चेंज करना है, तो यहाँ पे हम डालेंगे आइकन सॉरी टिंट, और टिंट को आपको सिलेक्ट करने के बाद आप जो भी कलर यहाँ पे डालना चाहो वो डाल दो। तो ये हमारा कौन सा है, वाइट है, तो हम इसको वाइट डाल देंगे। ओके, और यहाँ पे एंड्रॉयड आ रहा है, एंड्रॉयड की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा, ऐप आ जाएगा। इतना से काम करना है और ये हमारे पास वाइट हो चुका है। और ये जो सेकंड बटन है इसको हमें यहाँ पे रेड करना है, तो मैंने यहाँ पे ऐड किया और यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे इसको रेड। तो रेड हमने कर दिया। अब जब ये इस पर हम क्लिक कर देंगे या फिर जो सेव रहेगा तो इसका हम आइकन यहाँ पे चेंज करवा लेंगे। इतना सा काम करना है। तो ये दो बटन हमारे पास ऐड हो चुके हैं। अब एक चीज़ और हमें यहाँ पे करना है कि जो हमारे जैसे ये मेन एक्टिविटी है, एक्टिविटी मेन में ये हमारा रेड राउंड है, ऐसे हमें इसको भी राउंड करना है। तो स्प्लिट में चलते हैं और इसको हमने राउंड करने के लिए हमने क्या किया था, जो शेप अपीयरेंस वाला था हमारे पास कोड, इसको हमें यहाँ पे कॉपी करना है और आप चाहे इसे डाल भी सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और दोनों में जाने के बाद यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया, राइट। तो ये भी हमारे पास राउंड बन चुका है। तो ऐसा बिल्कुल ऐसा का ऐसा बन चुका है हमारे पास ये। और ये जो ये है हमारे पास चेंज होगा, जब अगर ये हमारे पास नोट सेव होगा तो ये चेंज चेंज रहेगा, और अगर सेव नहीं रहेगा तो ये क्या रहेगा हमारे पास नॉर्मली ऐसा हमारे पास एम्प्टी वाला आएगा, राइट। तो इतना करना था हमें, ऑलमोस्ट सब कुछ रेडी है। अब बस हमें क्या करना है, रिसाइकलर व्यू के आइटम्स के क्लिक पे हमें इसको यहाँ पे देखना है, यानी कि इसको हमें रीड करना है। तो इतना सा काम बचा है हमारे पास, तो इसको भी हम यहाँ पे अब कर लेंगे। लेकिन उससे पहले से ही हम इसकी जो स्टाइलिंग है वो हम यहाँ पे कर लेते हैं, राइट। तो सबसे पहले देखता हूँ मैं, यहाँ पे चलते हैं और इसके टेक्स्ट का साइज़ कितना है। इसके टेक्स्ट का साइज़ जो है आपका है ट्वेंटी एस पी और कलर आपका है ब्लू। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया यहाँ पे, यहाँ पे हम करेंगे text size twenty S P, now text colour, और यहाँ पे हम डाल देंगे blue. Font family, font family हमने सेलेक्ट किया और फॉन्ट फैमिली हमारा है ये वाला नहीं है, हमारा है बोल्ड वाला। ओके फॉन्ट, और यहाँ पे मिल जाएगा आपको मॉन्स्टार सेमी बोल्ड, यही था। तो यहाँ पे ये चीज़ हो चुकी है। अब इसके बाद इसको हमें चेंज करना है, तो इसके यहाँ पे देख लेते हैं क्या कैसा है। तो यहाँ पे जो है इसका कलर है बिल्कुल ब्लैक और इसकी फॉन्ट साइज़ है हमारे पास ट्वेल्व एस पी, और जो इसका है वो है हमारे पास यहाँ पे थिन या रेगुलर। ओके, तो यहाँ पे चलते हैं। सबसे पहले लिख लेते हैं हम टेक्स्ट साइज। टेक्स्ट साइज हो गया हमारा ट्वेल्व एस पी, उसके बाद हमारे पास हो गया फॉन्ट फैमिली, और फॉन्ट फैमिली हमारे पास है मॉन्स्टार लाइट। अब अभी यहाँ पे तो छोटा लग रहा है लेकिन असल में ये ऐसा ही है, ठीक है। और यहाँ पे लिख लेंगे हम इसका फॉन्ट कलर, तो टेक्स्ट कलर हम यहाँ पे डाल देंगे ब्लैक, ये भी परफेक्ट है। नेक्स्ट हमारे पास इसका कलर हमें यहाँ पे चेंज करना है, तो यहाँ पे गए और यहाँ पे गए और यहाँ पे जाने के बाद इसकी है इलेवन एस पी है इसकी टेक्स्ट साइज, यानी कि हम ट्वेल्व ही रहने देंगे।
और इसका जो कलर है वो हमारे पास ये है। तो ये कलर अगर हमारे पास वहाँ पे होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो हम यहाँ से कस्टम इसको डाल लेंगे। तो ये है हमारे पास, इसका मतलब फॉन्ट वो टेक्स्ट साइज ही हमें यहाँ पे चेंज करना है, टेक्स्ट कलर, और यहाँ पे मेरे पास डेट कलर है तो मिल गया ये डेट कलर। और फॉन्ट फैमिली हम यहाँ पे रख देंगे मॉन्स्टार लाइट, ओके। और इसका कलर हम यहाँ से कर देंगे, तो इसका कलर हमें यहाँ पे करना है टेक्स्ट कलर, एक तो होगा हमारा ये ब्लैक, और इसकी फॉन्ट फैमिली हो जाएगी आ, सेमी बोल्ड नहीं, लाइट ही रहेगी। और इसका टेक्स्ट साइज हमारे पास यहाँ से थोड़ा सा इंक्रीज़ होगा मे बी, तो देख लेते हैं। फोर्टीन एस पी है और fourteen S P by default आता है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। हल्का सा इसमें हमें पैडिंग देना है, तो पैडिंग दे देते हैं हम इसमें, पैडिंग टेन डी पी का हम इसमें पैडिंग दे देते हैं, जिससे क्या होगा थोड़ा सा टेक्स्ट हमारे पास अंदर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, राइट। अब क्या करते हैं हम, जितने भी ये हमारे फील्ड्स हैं इनके हम यहाँ नेम वगैरह हम यहाँ पे डाल लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास बैक बटन है, उसके बाद हमारे पास टाइटल टेक्स्ट है, तो एक डबल आ गया टी आई, तो यहाँ से हमने हटाया, और जहाँ जहाँ पे एरर आएगा वहाँ वहाँ पे हम एक आई और हटा देंगे, ठीक है, जिससे इसकी जो फॉर्मेटिंग है वो ख़राब यहाँ पे नहीं होगी। तो अब बिल्कुल परफेक्ट है, जैसा था वैसा का वैसा हो गया। ये हमारा टाइटल टेक्स्ट हो गया। अब क्या करना है इसमें, इसके बाद हमारे पास इमेज व्यू है, तो यहाँ पे हमारे पास प्रोफाइल इमेज हमने यहाँ पे लिख रखा है, राइट। अब हमारे पास क्या है, ये प्रोफाइल का नेम यानी कि यूज़र का नेम है, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। अब जहाँ जहाँ पे ये चीज़ बताएगा वहाँ वहाँ पे हम एक साथ क्या करेंगे, नेम चेंज कर देंगे, जिससे हमारा फॉर्मेट ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पे हमें लिखना है यूज़र नेम, तो यहाँ लिख देते हैं हम यूज़र नेम, और यहाँ पे कैपिटल होगा, तो कैपिटल मैंने कर दिया। इसके बाद हमारे पास ये वाला टेक्स्ट है, तो ये हमारा क्या है, डेट है, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और एक यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और बस यहाँ पे करेंगे। और यहाँ पे हमें लिखना है क्या है, डेट, तो डेट पिकर नहीं, डेट, तो डेट हमने लिख दिया। इसके बाद हमारे पास ये है और इसको हमें इसके साथ कंस्टेंट करना है, राइट। तो इसको कंस्टेंट करने की ज़रूरत नहीं है, इसको डायरेक्ट हम यहाँ पे डाल देंगे तो भी यहाँ पे चल जाएगा। तो ये हमारे पास है डिस्क्रिप्शन या ब्लॉग, इसको लिख देते हैं हम यहाँ पे ब्लॉग डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट व्यू, इतना हमने यहाँ पे लिख दिया। और यहाँ पे मैं कैपिटल टी कर दूंगा बस, और हो गया हमारे पास। तो इसकी सारी फील्ड्स भी हमारे पास यहाँ पे एंटर हम करवा चुके हैं। अब हमें इनको फील्ड्स को यूज़ करके करना क्या है कि जो भी डेटा हमारे पास यहाँ से आएगा, कहाँ से, जो भी हमारे पास मेन एक्टिविटी में डेटा रहेगा उस डेटा को हम यहाँ से भेजेंगे और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक ये ओपन हो जाएगा। तो चलिए अब इस काम को भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। इससे पहले मैं क्या करता हूँ, इन चीज़ों को मैं यहाँ से क्लोज़ कर लेता हूँ, क्लोज़ ऑल अदर टैब्स। तो क्लोज क्लोज ऑल टैब मैंने कर लिया। अब इसको हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम ब्लॉक एडेप्टर को खोलते हैं, क्योंकि हम यहाँ के आइटम पे क्लिक करने के बाद ही हम जो है एक्टिविटी है वो हम यहाँ पे ओपन करवाएंगे। थोड़ा सा कर लेता हूँ इसको मैं जूम। अब यहाँ पे क्या करना है हम हमें, एक तो आप इसको आइटम्स को यहाँ से रिमूव कर देते हैं और इसके अंदर हम डाल देते हैं ब्लॉग आइटम्स। ओके, और ये भी हमें यहाँ पे अभी क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक बनाएंगे वेरिएबल वैल ब्लॉग आइटम और इक्वल टू कर देंगे हम इसको आइटम्स और इसके हम ले लेंगे यहाँ पे पोजीशन। इतना किया हमने और यहाँ पे अब आइटम लिख देंगे ब्लॉग आइटम। तो इतना लिखते हैं, हमारे पास ये काम हो चुका है। अब क्या करना है, यहाँ पे आने के बाद लाइक काउंट के आने के बाद यहाँ पे आपको लगाना है एक सेट ऑन क्लिक लिसनर, इतना लगाया अपन ने। और यहाँ लिखेंगे हम binding dot root dot set on click listener और इसके अंदर हम एक बनाएंगे वेरिएबल कॉन्टेक्स्ट के नाम से और इक्वल टू कर देंगे इसको binding dot root dot context. इतना कर दिया आपने। एक और वेरिएबल बनाओगे इंटेंट के लिए, क्योंकि इसके साथ हम कुछ डेटा को वहाँ पे हम भेजेंगे इसलिए। तो यहाँ पे हम लगा देते हैं इंटेंट और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको इंटेंट और इसमें हम डालेंगे एक तो हमारा जाएगा कॉन्टेक्स्ट और दूसरा हमारे पास यहाँ पे जाएगा कहाँ पे हमें इसको भेजना है। तो यहाँ पे हमें इसको भेजना है रीड मोर एक्टिविटी पे और यहाँ पे लिखेंगे हम class colon colon class dot Java, इतना लिखा। और यहाँ पे इंटेंट में हम कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा लेके जाएंगे तो वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा और इसमें हम डाल देंगे यहाँ पे नेम, नेम में हम डाल देंगे यहाँ पे ब्लॉग आइटम्स या फिर ब्लॉग आइटम और इसमें हम डाल देंगे यहाँ पे ब्लॉग मॉडल। तो इतना हमने डाल दिया। अब यहाँ पे आपके पास एरर आ रहा होगा, तो क्या करना है इसके लिए आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको इस एक्सटेंड करना है एज अ पार्सेबल और आप बनाओगे एक ब्रैकेट और इसके बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक करके ऐड पार्सेबल करना है और सभी में आने के बाद आपको यहाँ पे equal to null, equal to null, मतलब सभी में आपको यहाँ पे एक तो एल्विस ऑपरेटर लगाना पड़ेगा, तो मैं इसमें भी लगा लेता हूँ। और इतना करने के बाद आपके पास जो यहाँ पे एरर है वो आपका यहाँ से एरर रिमूव हो जाएगा। और अभी जो एरर आ रहा है उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, सभी को यहाँ पे हमें एक्सटेंड करना पड़ेगा नल से। तो यहाँ पे मैंने सब पे लगा लिया और यहाँ पे लगाएंगे सबसे पहले एल्विस ऑपरेटर और यहाँ पे लगाएंगे हम नल। इतना किया और अब यहाँ पे जाके देखेंगे तो अभी भी आ रहा है हमारे पास एरर, तो इसको हम देखते हैं और वापस यहाँ चलते हैं। और ये जो एरर आ रहा है ना हमारे पास, यहाँ पे हमने क्या लिखा है, कैपिटल बी लिखा है, जबकि हमें यहाँ पे लिखना था स्मॉल ब्लॉग आइटम मॉडल। इतना आपने लिखा और आपका ये एरर यहाँ पे चल जाएगा। और उसके बाद आपको लिखना है कॉन्टेक्स्ट डॉट स्टार्ट एक्टिविटी, इतना लिखा आपने और इसका काम आपका यहाँ पे हो चुका है। और अब क्या करना है हमें, हमें जाना है अपने रीड मोर एक्टिविटी पे और यहाँ पे जाने के बाद अब कुछ चीज़ें यहाँ पे हमें करनी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे प्राइवेट लेट इनिट वेयर और यहाँ पे लिखेंगे हम बाइंडिंग और ये हमारा क्या है, activity blog read more binding, इसको आपको सिलेक्ट करना है। और नीचे आने के बाद आप यहाँ पे क्या करोगे, binding equal to activity read more binding dot inflate, यहाँ पे आपको लिखना है लेआउट इन्फ्लेटर और इसके नीचे आने के बाद आपको करना है binding dot root, binding dot root. तो आपका बाइंडिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करना है हमें, जो हमने यहाँ से भेजा है इसको हमें सबसे पहले यहाँ पे गेट करना है। तो यहाँ पे हम करेंगे एक बनाएंगे वेरिएबल जिसमें हमारा होगा ब्लॉग और इक्वल टू कर देंगे हम इसको intent equal to sorry intent dot get parsable array, parsable array नहीं करना है, पार्सेबल एक्स्ट्रा ओनली कर लेना आप, एक्स्ट्रा। और इसमें आप लिख देना यहाँ पे दो अपना बनेगा less than greater than sign और यहाँ पे आपको लिखना है ब्लॉग आइटम मॉडल और यहाँ पे आपको नेम बताना है कि आपको कहाँ से ये आएगा। तो जो सेम नेम यहाँ पे है उसी को हम यहाँ पे कॉपी करेंगे और यहाँ पे आने के बाद हम पेस्ट कर देंगे। तो इसमें क्या होगा, हमारे पास Blogs में जितने भी Blogs होंगे ना वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। अब हमें एक कंडीशन लगाना है, if blogs is not equal to null, तब क्या करो, तो सर जितने भी हमारे डेटा है उसको हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, रिट्रीव करवा के डायरेक्ट उसको हम क्या करवा देंगे, सेट करवा देंगे। किसमें, अपने जितने भी व्यूज़ है उसमें हम यहाँ पे इसको सेट करवा देंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे लिखेंगे हम कमेंट करेंगे एक retrieve user related data here example blog title E T C लिख देते हैं और इससे हमें समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे लिखते हैं हम सेट करना हमें binding dot title, title text में हमें क्या करना है, सेट टेक्स्ट करना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ब्लॉग Blogs डॉट और यहाँ पे हम डाल देंगे हेडिंग, क्योंकि हेडिंग में हमारा क्या आ रहा है, टेक्स्ट आ रहा है। तो इसको मैं कंट्रोल डी तो नहीं करता हूँ, मैं कॉपी खुद ही लिख लेता हूँ बाइंडिंग डॉट। उसके बाद हमारा क्या क्या है, जैसे हो गया यूज़र नेम, तो यूज़र नेम डॉट ये भी टेक्स्ट होगा हमारा और इक्वल टू करेंगे हम इसको Blogs डॉट, यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा यूज़र नेम, इसके बाद हमारे पास आ जाएगा binding dot date dot text equal to कर देंगे हम इसको और यहाँ पे लिखेंगे हम Blogs डॉट डेट और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा binding dot description text view dot text और इक्वल टू कर देंगे हम इसको Blogs डॉट हेडिंग की जगह यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा पोस्ट, पोस्ट हो जाएगा क्योंकि पोस्ट में हमारे पास डिस्क्रिप्शन आ रहा है, राइट। तो ये कुछ फील्ड्स है, तो ये हमारे पास यहाँ पे सेट हो जाएंगे। अगर यहाँ पे सेट नहीं होता है तो हम यहाँ पे एक मैसेज शो करवा देंगे, जो भी होगा हमारे पास मैसेज, तो वो टोस्ट लिख देते हैं हम यहाँ पे और यहाँ लिखेंगे हम दिस और यहाँ पे लिख देंगे हम फेल्ड टू लोड ब्लॉग। ओके, इतना हमने लिख दिया यहाँ पे। और इसको अब क्या करते हैं, हम रन करेंगे और चेक करेंगे कि हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। इतना। उसके बाद अगर ये परफेक्टली वर्क कर रहा होगा तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इमेज वगैरह जो सेट करवाना है उसको भी हम यहाँ पे सेट करवा लेंगे। तो वेट करते हैं, इसको ऑन होने देते हैं, बिल्ड को ओपन करके देख लेते हैं कि कोई एरर ना आए हमारे पास। और हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। अब सबसे पहले हम यहाँ पे रजिस्टर करते हैं और हम देखते हैं यहाँ पे कुछ भी नहीं है। एक्चुअली हुआ क्या था कि पहले से यहाँ पे अप, अपडेट नहीं था और अब मैंने क्या किया, इसको अपडेट कर लिया अपने Android Studio को। आज अपडेट आया था तो इसलिए हमारे पास जो है वो डेटा हमारे पास यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है, और ना इमेज वगैरह हमें यहाँ पे दिख रहा है। तो एक काम करते हैं, हम अपने ओपन कर लेते हैं फायरबेस को और उसको ही हम यहाँ पे Login कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे अपने फायरबेस को ऑन कर लिया है। अब इसको मैं Login करता हूँ। तो इस वाले से हम यहाँ पे Login कर लेंगे one at the rate Gmail dot com. तो ये आपको अलग ही सा दिख रहा होगा, देखता हूँ मैं इसका क्या इशू है, लेकिन फ़िलहाल हम यहाँ पे अपने वर्क पे ध्यान देते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्लॉग एप्लीकेशन ऑन किया, ये अपडेट के बाद ऐसा हो गया है। तो Login करते हैं one at the rate Gmail dot com और यहाँ पे डाल देता हूँ one two three four five six और Login हम यहाँ पे कर लेते हैं। Login सक्सेसफुल हो गया। जितने भी हमारे पास ब्लॉग थे वो हमारे पास यहाँ पे आ रहे हैं। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये सब कुछ वहाँ पे शो होना चाहिए। तो देखो नेम हमारे पास यहाँ पे शो हो गया, टाइटल शो हो गया और जो ब्लॉग हमारे पास था वो शो हो गया और डेट हमारे पास यहाँ पे शो हो चुका है। अभी बैक वगैरह पे हम क्लिक लगाएंगे तो अब मैं दूसरा ओपन कर लेता हूँ। जैसे कि मैं ओपन करता हूँ एक ब्लॉग, ये वाला करता हूँ, ठीक है। तो मैंने इस पर क्लिक किया तो ट्वेल्व था इसका टाइटल, देखो ट्वेल्व टाइटल है और नेम हमारे पास सूरज है, तो यहाँ सूरज आ रहा है, डेट ये आ रही है और मतलब सब कुछ हमारे पास यहाँ पे परफेक्टली वर्क कर रहा है। ओके, तो ये काम हमारे पास हो चुका है। लेकिन अब हमारे पास क्या क्या चीज़ें वर्क नहीं कर रही है। एक हमारे पास इसका इमेज नहीं जा रहा है और यहाँ पे बैक बैक के क्लिक पे हमारे पास बैक नहीं जा रहा है। ओके, तो इसको भी हम यहाँ पे फिक्स करते हैं। तो यहाँ तक हो गया हमारा, तो इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और इसको मैंने ये करा और मैं एक बार एक काम करता हूँ, इसको मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ और मैं वापस से एमुलेटर को अपने ऑन करूँगा, क्योंकि हो सकता है अपडेट के बाद मैंने चलाया नहीं था तो कोई इशू होगी। आपको करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने अपडेट वगैरह नहीं किया है तो, ठीक है। तो ये काम हो गया हमारा। अब हमें क्या करना था, यहाँ पे एक बैक वाले बटन पे क्लिक लगाना था। तो यहाँ पे हम लिखेंगे binding dot back button dot set on click listener, set on click listener, और यहाँ पे हम क्या करवा देंगे, इसको ओनली फिनिश करवा देंगे। तो इस कोड को मैं यहाँ से कॉपी नहीं करता हूँ, एक जगह हमें और ज़रूरत पड़ने वाली है। ऐड आर्टिकल में भी शायद मेरे पास ये बटन है, तो मैं एक बार जाके चेक कर लेता हूँ कि है या नहीं ये बटन। तो ऐड आर्टिकल में मेरे पास ये बटन है, इस पर भी हमें यहाँ पे क्लिक लगाना है। तो इमेज बटन है इसका नाम, तो इसका नेम हम यहाँ पे अरे यही रहने देते हैं और यहाँ पे जाके एक ऑन क्लिक लिसनर लगा लेते हैं, ठीक है। तो binding dot image button dot set on click listener और यहाँ पे हम लगा देंगे एक इसको फिनिश बटन को कॉल कर देंगे। तो इससे क्या होगा, हमारे पास दोनों एक्टिविटी क्लोज हो जाएगी। अब हमें यहाँ पे क्या करवाना है, सेट करवाना है अपने इसमें रीड मोर एक्टिविटी में हमारे पास इमेज भी यहाँ पे है, उसको भी हमें यहाँ पे शो करवाना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, ग्लाइड। तो इसके लिए हम यहाँ पे कट करते हैं कोड। यहाँ पे लिखना पड़ेगा हमें ग्लाइड डॉट और यहाँ पे आपको लिखना है विथ और यहाँ पे लिखना है आपको दिस और इसके बाद आपको करना है डॉट लोड और यहाँ पे आपको यू आर आई डालना है। तो यहाँ पे डालेंगे हम यूज़र इमेज, उससे पहले हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं बनाता हूँ एक val user image U R I sorry U R L और इक्वल टू कर दूंगा मैं यहाँ पे Blogs डॉट और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास प्रोफाइल इमेज और यहाँ पे हम डाल देंगे अब user image U R L dot, यहाँ पे लगाएंगे हम इसको अप्लाई और यहाँ पे हम डालेंगे रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट ऑप्शन ओके, और यहाँ पे हमें डालना था capital request option dot circular crop transformation और इसके बाद आपको लगना है यहाँ पे, ये ऑप्शनल था और आपको यहाँ पे बताना है आपको इसको कहाँ पे यहाँ पे सेट करवाना है। तो बाइंडिंग डॉट यहाँ पे हमें करवाना है प्रोफाइल इमेज में इसको सेव करवाना है, राइट। तो मैंने इसको वापस से रन किया और चेक करते हैं कि हमारा परफेक्टली, और ये देखो ये भी हमारा बिल्कुल सही हो चुका है, वर्क कर रहा है या नहीं। तो अब शायद प्रोफाइल इमेज भी हमारे पास आ रही है, ये इमेज था और बैक के क्लिक पे हमारे पास बैक भी हो रहा है। तो सब कुछ परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो अब हमारे पास क्या-क्या चीज़ें करवानी है इसमें, एक तो हम इसका लाइक पे लाइक करवाएंगे और सेव पे सेव हम इसको करवा लेंगे। तो इतना सा काम बचा हुआ है, इसको भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। ओके, और एक चीज़ और है, उससे पहले मैं वो चेक कर लेता हूँ कि अगर मान के चलो ये तो छोटे-छोटे ब्लॉग है, बड़ा ब्लॉग होगा तो क्या होगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, कस्टम ही एक बड़ा सा ब्लॉग यहाँ पे हम ऐड करेंगे। तो ये जो पोस्ट होगा हम यहीं से करेंगे। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे ब्लॉग टाइटल में मैं लिखूँगा, यहाँ पे आने के बाद मैंने इसको क्या कर दिया, पेस्ट कर देता हूँ, मैंने कुछ कॉपी कर रखा है। तो ओके, यहाँ से हम नहीं करते, यहाँ से हम एक खाली ब्लॉग को यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं। तो खाली ब्लॉग तो वैसे ऐड हो गया हमारे पास। अब क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पे जाएंगे। अब क्या करेंगे हम इसको यहाँ पे हम जाएंगे अपने फायरबेस पे, और फायरबेस पे जाने के बाद रियल टाइम डेटा में जाने के बाद हम यहाँ पे हमारा डेटा मिलेगा या जो भी ब्लॉग होगा वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। तो हमारा खाली था, उसमें कुछ भी नहीं था, तो ये लास्ट वाला होगा या कोई सा और होगा, ये लास्ट वाला है तो इसमें हम यहाँ पे डालेंगे। तो हेडिंग में हमें डालना है यहाँ पे the benefit of exercise, enter किया हमने। पोस्ट में हमें डालना है, तो ये ब्लॉग मेरे पास पहले से लिखा हुआ था, मैंने इसको यहाँ पे किया पोस्ट और किया मैंने इसको एंटर। अब यहाँ पे चलते हैं और यहाँ देख लेते हैं, तो ये हमारे पास ब्लॉग हमारा आ चुका है। ओके, और टाइटल हमारे पास अभी आया नहीं है, आई थिंक मैंने इस टाइटल को सेव नहीं किया, फिर भी चेक कर लेते हैं। तो पोस्ट, अच्छा पोस्ट में मैंने वो डाल दिया और टाइटल में शायद मैंने वो डाल दिया। पोस्ट ये है मेरे पास, टाइटल जो है इसको मैं एंटर कर देता हूँ। तो ये हमारे पास सेव है। अब देखो टाइटल भी आ चुका है मेरे पास और ये भी आ चुका है। तो ये मेरे पास बड़ा सा ब्लॉग आ गया। लेकिन देखो नीचे जाने के बाद ये क्या हो रहा है, हम इसके नीचे का आर्टिकल्स को यहाँ पे हम पढ़ नहीं पा रहे हैं। ओके, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हमें बनाना पड़ेगा या तो स्क्रॉलेबल या फिर हमें ऐसा कुछ करना पड़ेगा जिसके अंदर के टेक्स्ट को हमारे पास यहाँ पे हम ऊपर कर सके। तो लेकिन हम क्या चाहेंगे कि ये पूरा का पूरा स्क्रॉलेबल ही बन जाए, जिससे कि अच्छा भी लगेगा हमें ये देखने में। तो हम Android Studio पे चलते हैं। तो हम यहाँ पे Android Studio पे अपने चलते हैं। तो मैंने इसको किया यहाँ से मिनिमाइज़, और यहाँ पे जाने के बाद मैंने इसको भी किया यहाँ से मिनिमाइज़, और रीड मोर वाला जो एक्टिविटी है हमारे पास इस पे हम चलते हैं। मैंने कंट्रोल क्लिक किया और यहाँ पे आने के बाद इसको हम यहाँ पे कंस्ट्रेंट लेआउट की जगह हम इसको बना देंगे scroll S C scroll view. और स्क्रॉल व्यू बनाने के बाद यहाँ पे हम बताएंगे ओरिएंटेशन, और ये ओरिएंटेशन हमारा हो जाएगा वर्टिकल। और इसके बाद हमें यहाँ पे लगाना है एक कंस्ट्रेंट लेआउट, और इसको हम कर देंगे मैच पेरेंट, और इसको भी हम कर देंगे मैच पेरेंट। इसको मैंने किया यहाँ से एक्सटेंड और एंटर किया मैंने, और एंटर करने के बाद इसको मैंने किया यहाँ से कट, और लास्ट में जाने के बाद मैं इसको कर दूंगा यहाँ पे स्क्रॉल व्यू के पहले पेस्ट। तो ये हमारे पास एरर यहाँ पे हमारा जा चुका है। अब देखो इसकी जो साइज़ है वो हमने रैप कंटेंट नहीं रखना था, मैच पेरेंट करना था। तो ओके मैच पेरेंट ही है, तो ये हमारा रैप कंटेंट ये भी नहीं है। तो एक बार रन करते हैं और देखते हैं क्या इशू है, या इशू है भी या नहीं, क्योंकि हमें रन टाइम पे बिल्कुल परफेक्ट चाहिए ये। और अभी से ये ऊपर नीचे हो चुका है। मैंने इसको ओपन किया, ओके, और यहाँ पे हमारे पास कुछ भी नहीं आ रहा है, तो इसको भी हम यहाँ पे चेक करेंगे। सबसे पहले इमेज बटन आ गया, फिर इसके बाद ये आ गया टेक्स्ट व्यू, इसके बाद हमारे पास ये आया, ये आया, फिर इसके बाद हमारे पास एक और टेक्स्ट व्यू आया, इसके बाद जो हमारे पास टेक्स्ट व्यू आया वो नीचे आया जो कि हमारा डेट वाला है, राइट। इसके बाद हमारे पास ये आया, और ये जो है ना हमारे पास टेक्स्ट व्यू, ये हमारे पास है जीरो मैच कंस्टेंट, और ये बॉटम से कंस्टेंट नहीं है, राइट। या फिर इसको हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हाइट को हम कर देंगे यहाँ पे मैच पेरेंट। तो इतना किया हमने, और एक ये व्यू है जो कि हमारा वो है, और ये दो दोनों फील्ड्स है, ये हमारे पास इसके साथ हो रहा है कंस्टेंट, लेकिन अब इसका हमें कंस्टेंट करना है स्क्रॉल व्यू के साथ। तो ये जो दोनों फ्लोटिंग बटन है इसको हमें यहाँ से कंस्टेंट ना करके मैं पहले वाले को कर दूंगा, तो ये हो जाएगा हमारे पेरेंट के साथ, और ये हमारे पेरेंट के साथ ऑलरेडी है। तो ये अब हमारे स्क्रॉल के साथ हो जाएगा शायद। तो स्क्रॉल व्यू की आईडी क्या है, स्क्रॉल व्यू की आईडी, या फिर हम इसको बोल सकते हैं पेरेंट, मैच पेरेंट हमने इसको कर रखा है, फिर भी ये नहीं हो रहा है। एक बार मैं इसको डिस्कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको कनेक्ट, और विड्थ इसकी जीरो मैच कंस्टेंट है, ये मैच पेरेंट है, तो हमारे पास दिक्कत कहाँ है, एक तो इसको हम यहाँ पे रैप कंटेंट कर देते हैं। तो इसको फिक्स करने के लिए एक और तरीका है मेरे पास। पहले तो इसको मैं यहाँ पे मैच पेरेंट ही कर लेता हूँ। इससे कंस्ट्रेंट लेआउट से पहले भी मैं एक लेआउट यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ, जो कि हमारा होगा लीनियर लेआउट, और इसको हम करेंगे मैच पेरेंट, और इसकी ओरिएंटेशन हम रखेंगे यहाँ से वर्टिकल, और इसको हम यहाँ से करते हैं क्लोज़, और क्लोज़ करने के बाद मैंने एंटर किया, इसको किया मैंने यहाँ से कट, तो मैं इसको यहाँ से करता हूँ कट, और कट करने के बाद इसके बाहर जाने के बाद मैं इसको करता हूँ यहाँ पे पेस्ट। तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन अभी भी जो हमारा ये है, ये हमारा मैच पेरेंट नहीं हो रहा है, दिक्कत हमें आ रही है इस वाले में। तो सब कुछ सही होने के बाद भी ओके, अगर ये इससे भी फिक्स नहीं होता है तो हम क्या करेंगे, इसको वापस से हम बनाएंगे यहाँ पे एक। सबसे पहले हम इसको बना लेते हैं एक लीनियर लेआउट। तो यहाँ पे मैंने लिखा लीनियर लेआउट, और लीनियर लेआउट लिखने के बाद अब इसको मैं बनाऊंगा यहाँ से स्क्रॉल व्यू, और अब ये हमारे पास इतना साइज में है, ठीक है। ये भी हमारे पास वर्टिकल है, मैच पेरेंट है, इसके बाद ये हमारा है, तो ये भी हमारे पास पूरे में आ रहा है। और इसके बाद जो मेरा कंस्ट्रेंट लेआउट है, इसके अंदर मेरी चीज़ें हैं, तो मैं इसको यहाँ से क्या करूँगा, मैच पेरेंट है, ये भी मैच पेरेंट है, लेकिन मेन जो हमारा व्यू है ये है, और इसके बाद का जो कंस्ट्रेंट लेआउट है ये हमारे पास नहीं आ रहा है। तो एक बार वापस से मैं लिखता हूँ इसको कंस्ट्रेंट लेआउट, या फिर इसको हम ले लेते हैं यहाँ से, है तो सब कुछ सही, और इस कंस्ट्रेंट लेआउट को मेरे पास मैच पेरेंट करना है, लेकिन ये हो नहीं रहा है। तो अब एक ही ऑप्शन बचा है मेरे पास, ये कंस्ट्रेंट लेआउट वर्क नहीं कर रहा है, तो हम यहाँ पे ले लेंगे एक लीनियर लेआउट, और इसके अंदर जाने के बाद इसको भी हम यहाँ पे मैच पेरेंट, तो लीनियर लेआउट का भी जो है हमारे पास है वो नहीं हो रहा है। ओरिएंटेशन यहाँ पे मैंने वर्टिकल किया तो अच्छा ओके, फिर अब हो गया हमारे पास फुल में। अब इसके अंदर हम यहाँ पे ले लेते हैं एक कंस्ट्रेंट लेआउट, तो अब मे भी शायद वर्क कर जाए। तो ये हमने मैच पेरेंट किया, इसको भी मैच पेरेंट किया, और इसको हमने यहाँ से क्लोज़ किया, इसको एंटर किया, और यहाँ पे हम करते हैं इसको कट, और कट करने के बाद मैं आ जाता हूँ बॉटम पे लीनियर लेआउट, और लीनियर लेआउट के अंदर हमें इसको करना है पेस्ट। तो अब भी कुछ ना कुछ मिस्टेक है, तो ये वर्क नहीं कर पा रहा है परफेक्टली। तो ये हमारा जो ये है कंस्ट्रेंट लेआउट, ये मतलब परफेक्टली वर्क नहीं कर पा रहा है, राइट। तो फिर भी एक बार इसको करते हैं हम रन और चेक करते हैं कि हमारे काम क्यों नहीं कर पा रहा है। और मैं रन किया तो ओके, यहाँ पे हमारे पास परफेक्टली वर्क कर रहा है, लेकिन वहाँ पे ये परफेक्टली वर्क करता हुआ ये नहीं दिख रहा है। तो सब कुछ सही है, बस हमें हम इस बटन को यहाँ पे सही करना है और इस तरीके से हम यहाँ पे ब्लॉग को रीड कर पाएंगे। ओके, और बैक के बटन पे क्लिक करने के बाद हम बैक जा पा रहे हैं। तो मैं इसको अब यहाँ पे सही कर लेता हूँ बस। तो मैंने इसको कंस्ट्रेंट किया नीचे से और इधर से राइट से, और इसको मैं मार्जिन तो दूंगा यहाँ से, तो मार्जिन टॉप से नहीं, मार्जिन और बॉटम से देना है थर्टी टू डी पी का, और मार्जिन देना है मुझे इसको एंड से थर्टी टू डी पी का। तो ये परफेक्टली वर्क करेगा। अब मैं एक बार चेक करके देख लेता हूँ।
तो मैं इस पर गया, ओके, और ये हमारे पास बिल्कुल ये अब ये बॉटम में आ रहा है क्योंकि मैंने इसको किसके साथ कंस्ट्रेंट किया है, अपने पेरेंट के साथ। लेकिन मुझे इसको कंस्ट्रेंट करवाना होगा या फिर इसको छोड़ना होगा, जिसके वजह से क्या होगा, ये हमारे पास फिक्स यहाँ पे शो करता रहेगा। ओके, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, या तो इसको हम फ्लोट करवाएं या फिर इसके हम बाहर ले जाते हैं इसको। तो इसको बाहर ले जाएंगे तो ये हमारा परफेक्टली वर्क करेगा। तो मैंने इसको कट किया दोनों बटन्स को, लीनियर लेआउट के बाहर जाने के बाद, स्क्रॉल व्यू के बाहर जाने के बाद मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट किया। ओके, तो अभी तो ये शो नहीं कर रहा है, अब चला के देखते हैं और वहाँ पे करेगा या नहीं करेगा। और मे बी ये नहीं करेगा, स्क्रॉल व्यू के बाहर जा चुका है क्योंकि, या तो हमें इसको स्क्रॉल व्यू के अंदर रख के एक और लेआउट के अंदर डालना पड़ेगा। तो इसको भी हम यहाँ पे फिक्स करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इसको मैंने वापस यहीं भी रख दिया और इसको मैंने कंस्ट्रेंट कर दिया यहाँ से 32 और 32 dp के यहाँ पे, और इसको मैं रन करता हूँ। और यहाँ पे हो क्या सकता है कि ये जो हमारा बटन है वो अभी फ़िलहाल के लिए यहीं पे फिक्स हो जाएगा। अगर छोटा कोई रहेगा तो हमारे पास ये ऊपर आ रहा है, लेकिन ये बड़ा है जो पोस्ट है इसमें हमारे पास ये नीचे आ रहा है। तो इसको फिक्स करने के लिए हमें करना क्या होगा कि मैं यहाँ चलता हूँ और देखो मैं डिज़ाइन वाले पार्ट पे चलता हूँ। यहाँ पे सब कुछ को हम ऐसे रहने देंगे और सिर्फ जो हमारे टेक्स्ट है ना, इस टेक्स्ट को हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्क्रोलेबल बना देंगे। ओके, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले लीनियर लेआउट है इसको कन्वर्ट करता हूँ मैं ऐसे कंस्ट्रेंट लेआउट। तो मैंने कंस्ट्रेंट कर दिया। अब इसके बाद इसका नाम हमारे पास लीनियर लेआउट दिखा रहा है, लेकिन यह है कंस्ट्रेंट लेआउट, इसको मैंने रिमूव किया। अब इसके बाद हमें चाहिए आ, एक कंस्ट्रेंट लेआउट को हम यहाँ से कर देंगे रिमूव। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ स्प्लिट पे और ये कंस्ट्रेंट लेआउट हो गया हमारा, और इसको मैं यहाँ से करता हूँ रिमूव। और सबसे पहले टॉप पे चलते हैं और इसको भी मैं यहाँ से कर लेता हूँ। अब फिर यहाँ से हम इसको करते हैं रिमूव। तो इतना रिमूव करने के बाद ये हमारा मैच पेरेंट है और ये हमारे दोनों कंस्ट्रेंट लेआउट है और ये हमारा पेरेंट हो गया मतलब। तो ये दोनों चीज़ यहाँ पे कंस्ट्रेंट हो चुका है। ओके, और मैं इसको वापस कंट्रोल जेड करता हूँ, दिक्कत हो गई थोड़ी सी, कंट्रोल जेड। और सबसे पहले मुझे लीनियर लेआउट को कन्वर्ट करना है किसमें, इस कंस्ट्रेंट लेआउट में। तो मैंने कंस्ट्रेंट लेआउट को यहाँ पे सिलेक्ट किया और इसके बाद ये जो हमारे स्क्रोलेबल है इसको मैं यहाँ से करता हूँ रिमूव, और इस लीनियर को भी मैं यहाँ से करता हूँ रिमूव, और इसको भी मैं यहाँ से करता हूँ मैं रिमूव। ठीक है, तीनों चीज़ें मैंने यहाँ से रिमूव कर दी। अब ये तीन जो टैग टैग है, ये तीनों टैग हमारे किसी काम के नहीं है। तो ये हमारे जैसा था वैसा का वैसा ये बन चुका है वापस से। ओके, अब क्या करना है, अब थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पे हमारे पास आ चुकी है, तो मैं इसको भी यहाँ से रिमूव करूँगा, या फिर हम क्या करते हैं इसको कंट्रोल जेड कर लेते हैं, सारा का सारा जैसा था वैसा का वैसा ये हो जाएगा। तो मैंने कंट्रोल जेड कर लिया पूरा का पूरा, और स्क्रोलेबल की जगह यहाँ पे हो जाएगा ये हमारा कंस्ट्रेंट लेआउट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंस्ट्रेंट लेआउट। तो ये हमारे बिल्कुल अब परफेक्टली फिक्स है। अब हमें करना क्या है, सिर्फ इस टेक्स्ट को हमें स्क्रोलेबल बनाना है। तो इसके ऊपर आएंगे हम यहाँ पे और यहाँ लिखेंगे हम स्क्रोलेबल स्क्रोलेबल टेक्स्ट व्यू और इसको हम कर देंगे यहाँ से मैच पेरेंट और इसको भी हम कर देंगे यहाँ से रैप कंटेंट। तो इसको मैंने यहाँ से किया ये, और इस टेक्स्ट वाले व्यू को जो है सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास है इसको करेंगे हम यहाँ से कट और इसको हम यहाँ पे डालेंगे इसके अंदर, जिससे हमारे पास कंस्टेंट हो जाएगा ये स्क्रोलेबल व्यू। तो यहाँ पे ये कंस्टेंट हो चुका है और इसको हम यहाँ से कर देंगे जीरो या फिर रैप कंटेंट और इसको भी हम यहाँ से कर देंगे रैप कंटेंट, राइट। अब इसको मुझे इसको करना है कट करके इसके अंदर पेस्ट, क्योंकि कंस्टेंट लेआउट हमारे पास एक ही चीज़ यूज़ कर सकता है। तो अब ये हमारा बिल्कुल ही परफेक्ट है। तो मैं इसको रन करता हूँ और अब यहाँ पे हम चला के देख लेंगे कि ये परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये आया हम यहाँ पे। अब देखो एक चीज़ दिक्कत है कि हमारे पास टेक्स्ट नहीं दिख रहा है, बाकी सब कुछ यहाँ पे सही है। तो ठीक है, टेक्स्ट हम यहाँ पे कैसे दिखेगा इसको हम यहाँ पे करते हैं। तो टेक्स्ट हमारे पास क्या है, जीरो डी पी है, जीरो डी पी है। तो इसको हम यहाँ से कर देंगे मैच पेरेंट और इसको भी मैं यहाँ से कर दूंगा मैच पेरेंट। अब एक बार वापस रन करके देखते हैं कि ये परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे आए, अब ये हमारा थोड़ा सा परफेक्टली वर्क कर रहा है, लेकिन अब ये इसके अंदर का जो टेक्स्ट है वो हमारे पास इसके अंदर जा रहा है। तो इसको भी हम यहाँ से फिक्स करते हैं। तो ये जो हमारा स्क्रोलेबल व्यू है, इसको मैं एक बार डिस्कनेक्ट करता हूँ। अब देखो ये यहाँ से कनेक्टेड है, इसको भी मैं यहाँ से डिस्कनेक्ट करता हूँ और इसको भी डिस्कनेक्ट किया मैंने यहाँ से और यहाँ से। अब मैं इसको थोड़ा सा नीचे लेके आता हूँ और अब मैं इसको इसके साथ कनेक्ट करूँगा, इसके राइट से कनेक्ट करूँगा और इसके लेफ्ट से कनेक्ट करने के बाद इसको मैं मार्जिन they दूंगा टॉप से। तो ये जो टेक्स्ट वाला जो मार्जिन है, जो मार्जिन टॉप से है, इसको मैं कट करता हूँ और इसको मैं आने के बाद यहाँ पे दे देता हूँ। अब मैं इसको रन करूँगा तो ये बिल्कुल ही परफेक्टली हमारा काम करेगा जैसा इसको वर्क करना चाहिए था। तो ये देखो मैं आया, अब ये देखो टेक्स्ट हमारे पास जस्ट इसके अंडर आ रहा है और बिल्कुल ही परफेक्ट वर्क कर रहा है। अब अगर आप चाहते हो कि इसको भी हम क्या करें कि पूरे स्क्रॉल, स्क्रॉल व्यू में डाल दें, जिससे कि आपका ये भी पूरा ऊपर की साइड चल जाए, तो वो भी आप कर सकते हो। अब सिंपल है। तो ये काम हमारा हो चुका है। अब हम क्या कर लेते हैं, इसके लाइक वगैरह बटन वाले पे क्लिक पे हम एक्शन वगैरह परफॉर्म करवा लेते हैं। तो एक बार मैं सबको यहाँ से क्लोज़ करता हूँ। तो अब सबसे पहले अपने ओपन कर लेते हैं अपने एडेप्टर को, क्योंकि जो भी आइटम्स हैं हमारे पास उसको हम क्लिक करवा के लाइक्स और सेव का काम हम यहाँ पे करवाएंगे। तो मैंने एडेप्टर को अपने ओपन कर लिया है और इसमें जो हमारा आइटम है, जो हमारा ऑन व्यू होल्डर है, जो कि हमारा है यहाँ पे ब्लॉग आइटम, आइटम बाइंडिंग, ये वाला जो हमारा है, इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, मतलब जितने भी इसके व्यूज़ है इनको हम यहाँ पे सेट करेंगे। और जैसे कि लाइक है, लाइक के क्लिक पे हम क्या करेंगे, इसको इंक्रीज़ करेंगे और सेव के बटन पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे ब्लॉग को यहाँ पे सेव करवा लेंगे, राइट। इतना करना है। तो मैंने इसको यहाँ से अब क्या करते हैं, मैंने इसको ओपन कर लिया है और सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये व्यू तो हमारे पास ऑलरेडी फाइंड है, राइट। हमने इसका रूट को यहाँ पे फाइंड कर रखा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें लाइक को करवाना है। तो लेकिन हमें यहाँ पे दो चीज़ की यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। वो क्या होने वाला है, एक तो हमारे पास चाहिए डेटाबेस का रेफरेंस और एक चाहिए हमें यूज़र। क्योंकि जो लाइक जो होगा ना, वो लाइक कैसे होगा कि पर्टिकुलर एक यूज़र लाइक करेगा, फिर उसके बाद अगर हो सकता है कोई और यूज़र ने हमारे Login कर रखा हो एप्लीकेशन को, तो वो भी उसको यहाँ पे लाइक करेगा, राइट। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, एक यूज़र की रेफरेंस चाहिए और एक हमें यहाँ पे डेटाबेस का रेफरेंस चाहिए, जहाँ पे हमारे जितने भी Blogs है वो हमें यहाँ पे शो होगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा रिसाइकलर व्यू है इसके अंदर आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, दो वेरिएबल बनाना है। एक हमारा होगा प्राइवेट वैल और ये हमारा पास होगा डेटाबेस रेफरेंस, और इसको एक्सटेंड करेंगे हम एज अ डेटाबेस रेफरेंस और इक्वल टू कर देंगे हम इसको Firebase database dot get instance. और इंस्टेंस के अंदर आपको पता ही है, क्योंकि हमने एक यूआरएल वाला काम कर दिया था चेंज, इस चक्कर में हमें यहाँ पे यूआरएल हर बार डालना पड़ता है। तो ये यूआरएल हमारे पास कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो आपको यहाँ से ये चीज़ मिल जाएगी। तो इसको आपको सिंपली कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद यहाँ पे आने के बाद इसको आपको पेस्ट करना है, राइट। इसको आप यहाँ से रिमूव कर दो, प्लस इसको भी आप यहाँ से रिमूव कर दो। तो ये ये हमारे पास ये हो गया। अब यहाँ पे मेरे पास है Firebase database dot get instance और लास्ट में हमें यहाँ पे क्या करना है, डॉट रेफरेंस आपको यहाँ पे लगाना है। तो रेफरेंस लगा दिया, तो ये एरर हमारे पास यहाँ पे जा चुका है। दूसरा हमें चाहिए यहाँ पे प्राइवेट वैल और यहाँ पे हमारे पास सेकंड क्या होगा, करंट यूज़र का रेफरेंस, राइट। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं करंट यूज़र और इक्वल टू कर देंगे हम इसको Firebase auth dot get instance dot reference, right, sorry current current user. तो हमारे पास इस वाले वेरिएबल में हमारे पास डेटाबेस का रेफरेंस आ गया और करंट यूज़र में हमारे पास ऑथेंटिकेशन का मतलब यानी कि जो भी हमारा यूज़र है उसको हमने यहाँ पे गेट कर लिया है, राइट। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जो हमारा ऑन व्यू होल्डर है इसके आइटम्स के क्लिक पे हमें यहाँ पे काम करवाना है। तो आपको सबसे पहले आ जाना है आपके इनर क्लास वाले व्यू होल्डर पे, राइट। और यहाँ पे आने के बाद आपको इस वाले कोड को यहीं पे रहने देना है। अब इसके बाद आपको एंटर करना है और यहाँ पे सबसे पहले हम काम करेंगे लाइक करवाने का, यानी कि जो भी हम लाइक करवाएंगे, जिस भी यूज़र से हम लाइक करवाएंगे वो काम हम यहाँ पे करवा लेते हैं। तो हमें लाइक को यहाँ पे इम्प्रूव करना है। तो सबसे पहले मैं एक कमेंट कर लेता हूँ। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि यूज़र ने लाइक कर रखा है या नहीं हमारे ब्लॉग को। तो यहाँ पे यहाँ पे लिखेंगे हम the current user has liked the post and update the like button image, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास दो काम करना है, एक तो हमें चेक करवाना है किस चीज़ को, यूज़र ने लाइक कर रखा है या नहीं, और या और उसको हमें यहाँ पे इमेज को भी यहाँ पे अपडेट करवाना है। बेसिकली हम जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा जो इमेज होगा वो दूसरा वाला इमेज यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे एंटर करते हैं और यहाँ पे एक बनाएंगे वेरिएबल वैल सबसे पहले हम यहाँ पे बनाएंगे पोस्ट लाइक रेफरेंस और इक्वल टू कर देंगे हम इसको डेटाबेस रेफरेंस डॉट। अब यहाँ पे हमें बताना है कि हमारा लाइक यहाँ पे कहाँ होगा, तो ऑब्वियस सी बात है हमने यहाँ पे अभी बना नहीं रखा है। तो सबसे पहले हमें क्या बनाना पड़ेगा, देखो मैं आपको स्ट्रक्चर समझाता हूँ। जो हमारा डेटाबेस है, अब मैं रियल टाइम डेटाबेस में जाता हूँ और अभी यहाँ पे कोई डेटा नहीं है। बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, मैं एक पहले डेटा ऐड करता हूँ। यहाँ पे चलने के बाद मैंने अपने एप्लीकेशन को यहाँ पे रन किया और एक पोस्ट हम यहाँ पे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक पोस्ट, ओके, और ये हो सकता है इसमें कोई एरर आ जाए, तो हम एक बार अपना ही जो है नया एप्लीकेशन उसको हम यहाँ पे रन करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले अपने एप्लीकेशन को रन करता हूँ जिससे कोई दिक्कत ना हो। ओके, और यहाँ पे आने वाली है एरर, तो मैं इसको सबसे पहले कमेंट करूँगा और री रन करूँगा यहाँ पे, लेकिन वेट कर लेते हैं जब तक एरर नहीं आती है। वापस रन किया मैंने, ऑब्वियसली बात है एरर आना ही था। और अपने ब्लॉग पोस्ट को भी मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो ये मैंने ओपन किया और ये मेरा एप्लीकेशन यहाँ पे रन हो चुका है। राइट now यहाँ पे कोई भी यूज़र भी नहीं है और वो भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ, शायद एप्लीकेशन हो सकता है क्रैश कर जाए क्योंकि यूज़र है ही नहीं तो वो क्रिएट कहाँ पे करेगा। और यहाँ पे देखो हमारा जो ब्लॉग पोस्ट है वो क्रिएट नहीं हो रहा है। तो मैं इसको सबसे पहले क्या करूँगा, अनइंस्टॉल करूँगा इस एप्लीकेशन को, और मैंने यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दिया और वापस से जाके हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो मैंने इंस्टॉल किया, अब ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, इंस्टॉल हो चुका है। अब सबसे पहले हम एक यूज़र को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद मैं सबसे पहले रजिस्टर्ड करूँगा और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ रजिस्टर्ड तो है ऑलरेडी, Login नहीं है, राइट, Login नहीं था वो, तो मैंने वापस चलाया क्योंकि रजिस्टर्ड हमारे पास है वैल्यू में, और नहीं रजिस्टर्ड भी कर ही लेते हैं क्योंकि वहाँ पे देखो ऑथेंटिकेशन में है हमारे पास, लेकिन हमने वहाँ पे डिलीट कर दिया है। आपके पास ऑब्वियस सी बात होगा तो आप इस चीज़ को स्किप कर सकते हैं। मैं एक बार यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैंने रजिस्टर्ड किया, रजिस्टर्ड सक्सेसफुल हो गया और मैंने यहाँ पे अब Login कर लेता हूँ और मैंने यहाँ पे Login कर लिया है। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्रिएट। अब देखो रियल टाइम डेटाबेस में मेरे पास यूज़र आ जाएगा। पहले यहाँ पे यूज़र का सेक्शन नहीं था, अब यहाँ पे मेरे पास ऑब्वियस सी बात है वो आ जाएगा, आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या क्या चीज़ होगा कि सबसे पहले जैसे हम कोई ब्लॉग है तो इसमें कुछ फील्ड्स हमने यहाँ पे ऐड करवा रखा है। तो देखो यहाँ पे मेरे पास ब्लॉग के नाम से आ गया। अब ब्लॉग्स में कुछ फील्ड्स है जैसे लाइक काउंट है ना, तो इसको हम क्या करेंगे, लाइक काउंट को हमें यहाँ पे फाइंड करना पड़ेगा। तो इसी का हमें यहाँ पे अभी बेसिकली रेफरेंस चाहिए। और यहाँ पे हम एक चीज़ और बनाएंगे कि पर्टिकुलर एक यूज़र होगा तो उसके लिए अलग सा नोड बनेगा, राइट। और पता कैसे चलेगा कि हमें मतलब कौन से यूज़र ने उसको लाइक कर रखा है, तो हम यूज़र के आईडी को गेट करके यहाँ पे हम अलग से रख लेंगे और उसी यूज़र को अनलाइक कर देगा तो वो यूज़र यहाँ से रिमूव हो जाएगा, राइट। तो हम यहाँ पे करते हैं और समझते हैं इसको। अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो अच्छे से यहाँ पे समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले मैंने एक बनाया वेरिएबल जो कि हमारा है पोस्ट रेफरेंस का। अब सबसे पहले हम इसको रेफरेंस देना है, तो ये हमारा ब्लॉग कहाँ पे है, सबसे पहले हमारे पास है चाइल्ड, और चाइल्ड में जाने के बाद ये हमारे पास है ब्लॉग के अंदर, ठीक है, ब्लॉग्स के अंदर है अपने पास। तो ब्लॉग्स मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे लगाएंगे वापस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हमें चीज़ें क्रिएट करनी पड़ेगी, लेकिन हम यहाँ पे अभी क्रिएट नहीं कर रहे हैं। उससे पहले हम यहाँ पे बना, यहाँ पे डायरेक्ट लिख देंगे तो, और बाद में हमें इसको क्रिएट भी करना पड़ेगा, जब हम न्यू ब्लॉग ऐड करेंगे तो हमें यहाँ पे ऐड भी करना पड़ेगा कुछ चीज़ें। तो इससे पहले हम यहाँ पे करते हैं, सबसे पहले हमारे पास चाइल्ड होगा, उसके बाद हमारे पास होगा ब्लॉग की पोस्ट आईडी, राइट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पोस्ट आईडी, और ये भी हमें यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। अभी हमारे पास एरर आ रहा है, लेकिन अभी हमारे पास ये एरर हट जाएगा। अब यहाँ पे मैंने चाइल्ड बनाया एक और, और पोस्ट आईडी के अंदर जाके हमें यहाँ पे क्या मिलने वाला है, अपना मेन लाइक्स का पेज, है ना। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ लाइक्स, ठीक है, लाइक्स लिख लिया मैंने। अब ये मेरे पास अभी है नहीं, तो सबसे पहले हम इसको क्रिएट करेंगे। इसको क्रिएट करने के लिए आपको जाना पड़ेगा आपके मॉडल में, और ब्लॉग मॉडल में आपको यहाँ पे जाना है और आपको यहाँ पे ऐड करना है। सबसे पहले एक वेरिएबल बनाना है वेल, और इसमें आपको बनाना है पोस्ट आईडी के नाम से एक वेरिएबल, जो कि हमारे पास होगा स्ट्रिंग टाइप का, और बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू होगी हमारे पास यहाँ पे नल। ओके, इतना किया हमने। अब यहाँ पे एरर आ रहा है, ऑब्वियस सी बात है, आएगा ही। तो ये हमने यहाँ पे कर दिया। अब यहाँ पे हमें इसको पार्सेबल भी चाहिए, तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लगाया कॉमा, और इसके बाद हमें लिखना है पार्सल डॉट। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, रीड स्ट्रिंग करना है हमें यहाँ पे, और नॉट, नॉट नल लगा के हमने इसको यहाँ पे, मतलब एल्विस ऑपरेटर लगा के यहाँ पे इसको हमने कर दिया यहाँ से नल। इतना कर दिया हमने, तो यहाँ पे आपका अब एरर यहाँ से चला जाएगा, लेकिन अभी तक ये गया नहीं है। एक बार वापस लिख लेते हैं हम इसको पोस्ट आईडी। ओके, अभी देखते हैं क्या दिक्कत है, नहीं है, बाकी ये फिक्स हो जाएगा। और इसके नीचे जाने के बाद हमें यहाँ पे इसको मैं कंट्रोल डी करता हूँ, पार्सल राइट स्ट्रिंग, और यहाँ पे अपन को लिखना है प्रोफाइल इमेज की जगह पोस्ट पोस्ट आईडी। और अब भी देखते हैं, अभी भी एरर है, और ये इसलिए आ रहा है हमारे पास एरर बिकॉज हमने इसको यहाँ पे इनिशलाइज नहीं किया है, बिकॉज ये एक वेरिएबल है जिसमें हमारे पास पोस्ट आईडी का रेफरेंस आएगा, राइट। तो यहाँ पे हम इसको भी यहाँ पे अब कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको फन बाइंड है, जस्ट इसके नीचे आपको एंटर करना है, या फिर आप ऊपर भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और एक वेरिएबल बनाना है आपको पोस्ट आईडी के नाम से, और इक्वल टू करना है आपको इसको blog item module model dot, और यहाँ पे आपको यहाँ पे रखना है पोस्ट आईडी, राइट। तो ये हमारे पास हो गया, और यहाँ पे आपका एरर भी ये रिजॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास सबसे पहले लाइक्स की पोजीशन हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, एक वेरिएबल बनाना है जो कि होगा हमारा वेल, और ये होगा हमारा करंट यूज़र लाइक्ड। अब यहाँ पे हम चेक करवाएंगे कि करंट यूज़र ने जो है उसने लाइक कर रखा है पोस्ट को या नहीं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ करंट यूज़र लाइक्ड, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको करंट यूज़र, और यहाँ पे मैं लगाता हूँ not null, sorry dot U I D, और यहाँ पे मैंने लगाया Elvis operator dot let block एक मैं लूँगा यहाँ पे, और यहाँ पे मैं डाल दूँगा यू आई डी और इसको मैं बना लूँगा एज अ लैम्डा, जिसको हम यूज़ करके चेक करवा लेंगे। अब यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ post liked reference dot child dot sorry child के अंदर आपको लिखना है सबसे पहले क्या आएगा हमारा यू आई डी। अब यू आई डी के बाद आपको क्या लगाना है dot add value for single event listener, और यहाँ पे आपको बनाना पड़ता है ऑब्जेक्ट और इसको एक्सटेंड करना पड़ता है as a value event listener, और यहाँ पे आप लगाओगे करली ब्रेसेस। तो इसके बाद आपके पास इसके मेंबर्स आपके पास आ जाएंगे और यहाँ पे आप इस मेंबर्स को इनिशलाइज कर लेना। तो हमारे पास एक में हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि इसने लाइक कर रखा है या नहीं, और दूसरे में अगर नहीं कर रखा है तो हमें जो करना होगा वो हम यहाँ पे करवा सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर यूज़र ने अगर लाइक कर रखा है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि अपना जो लाइक का इमेज है उसको हम यहाँ पे चेंज करवाएंगे, राइट। अगर चेक यूज़र ने लाइक कर रखा है तो हम ऑब्वियस सी बात है फील्ड वाला यहाँ पे इमेज यहाँ पे शो करवाने वाले जो कि हमारे पास ड्रॉएबल में है, जैसे कि हमारे पास है हार्ट फील्ड रेड, तो ये वाला आइकन हम यहाँ पे शो करवाएंगे। तो मैं इसको यहाँ पे रिमूव करता हूँ और यहाँ पे मैं एक कंडीशन लगाऊंगा सबसे पहले इफ़, और यहाँ पे लिखूंगा मैं स्नैपशॉट डॉट एग्जिस्ट, अगर डेटा है इसमें तो क्या करो कि अपडेट कर दो, एक फंक्शन बना के हम इसको यहाँ पे चेंज करेंगे, राइट। या फिर यहाँ लिख लेते हैं हम binding dot like button dot set image resource, और यहाँ लिखेंगे r dot r dot drawable dot, और जो भी हमारा इमेज होगा उसको हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। और ये इसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, और यहाँ पे मैं गया और कंट्रोल स्पेस दबाने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा फील्ड हार्ट आइकन के नाम से ऑप्शन, तो इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अगर एग्जिस्ट करेगा तो ये वाला आइकन यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे शो कर जाएगा। और एल्स, एल्स अगर यहाँ पे हमारे पास नहीं शो कर नहीं है तो बाय डिफॉल्ट जो आइटम होगा वो हमारे पास कैसे शो होने वाला है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो यहाँ लिख लेता हूँ मैं binding dot like button dot set image resource, अब यहाँ पे लिखाएंगे हम आर डॉट ड्रॉएबल डॉट, और यहाँ पे सिंपल हार्ट ब्लैक अपने को यहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे मेरे पास ब्लैक हार्ट है तो यहाँ पे मैंने ये ले लिया और आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। और यहाँ पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ऐसा हार्ट हमें यहाँ पे शो होने वाला है। तो ये काम हो गया। अब क्या करना है हमें, ये तो हमने चेक करवा लिया कि सबसे पहले अगर यूज़र ने लाइक करवा रखा है या नहीं, ये काम तो हमने करवा लिया। लेकिन अब हमें यहाँ पे सबसे पहले लाइक करवाने का फंक्शन को भी यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है, राइट। तो, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको इस ब्लॉक से बाहर जाना है, यानी कि ये वेरिएबल नहीं, इस वाले ब्लॉक से बाहर, और इस ब्लॉक से बाहर जाने के बाद आपको यहाँ पे कोड करना है और यहाँ पे हम हैंडल करेंगे अपने लाइक बटन के क्लिक को। तो यहाँ लिखता हूँ मैं binding dot like button dot set on click listener, और यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ। और इससे पहले मैं एक कमेंट करूँगा जिससे कोई कन्फ्यूजन ना हो। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हैंडल कर रहे हैं, यहाँ पे हैंडल लाइक बटन क्लिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे लाइक बटन के हैंडल को हम यहाँ पे कर रहे हैं। आपके अपने हिसाब से कमेंट डाल लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे सबसे पहले एक कंडीशन लगाएंगे, इफ़ करंट यूज़र, जो हमारा करंट यूज़र है, current user dot, sorry dot नहीं, is not equal to null. अगर ये हमारे पास नल नहीं होगा, सबसे पहले कंडीशन ये होनी चाहिए कि हमारा यूज़र जो है नल नहीं हो सकता, यानी कि यूज़र कोई ना कोई यूज़र हमारे पास होगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हैंडल करेंगे अपने लाइक को, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन बनाऊंगा और उसके थ्रू हम यहाँ पे इसको हैंडल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ हैंडल लाइक बटन क्लिक्ड, और इसके अंदर मैं डालूंगा यहाँ पे सबसे पहले हमारी क्या क्या चीज़ जाएगी, एक तो पोस्ट आईडी जाएगी और सेकंड हमारे पास जाएगा अपना blog, blog item module, right. तो ये हमारे पास है। अब इस फंक्शन को मैं यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ, राइट। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट कर लिया और ये जो भी आ रहा है इसको आप ओके कर देना। अब देखो इफ़ मैंने यहाँ पे कर दिया और अगर यूज़र नहीं है, सॉरी यूज़र है तो, और तो यहाँ पे एक एल्स ब्लॉक लगाएंगे, और यूज़र अगर यहाँ पे नहीं है तो हम यहाँ पे एक टोस्ट सिंपल सा शुरू, आ, दिखा देंगे। टोस्ट आपकी मर्जी है, और कुछ आप दिखाना चाहो तो वो भी आप यहाँ पे दिखा सकते हो, और ये लिखना आपको ज़रूरी है। और यहाँ पे मैंने लिख दिया, और इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है कुछ भी, आप जो भी एरर यहाँ पे दिखाना चाहो। यहाँ पे लिख लेता हूँ, यहाँ पे you have to log in first. तो इतना मैंने यहाँ पे लिख लिया, और यहाँ पे मेरे पास एरर आ रहा है बिकॉज यहाँ पे मुझे कॉन्टेक्स्ट चाहिए होता है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा कॉन्टेक्स्ट, ओके। और कॉन्टेक्स्ट हमारे पास मिल नहीं रहा है, तो इसके लिए हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाएंगे कॉन्टेक्स्ट का, जो कि हमारे पास होगा वेल कॉन्टेक्स्ट, और इक्वल टू कर देंगे हम इसको कॉन्टेक्स्ट के, राइट। सॉरी कॉन्टेक्स्ट में हमें यहाँ पे चाहिए binding dot root, okay, binding dot root dot context, इतना लिख दिया। फॉर्मेट करते हैं इसको, और ये वाला कॉन्टेक्स्ट हमें यहाँ पे डालना है, तो मैंने यहाँ डाल दिया कॉन्टेक्स्ट, तो एरर हमारे पास यहाँ पे जा चुका है, ओके। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हमारे पास कंडीशन चेक होगा कि अगर यूज़र है तो यहाँ पे क्या करोगा, क्या क्या होगा, हैंडल क्लिक वाला जो हमारा फंक्शन है वो यहाँ पे हमारे पास कॉल हो जाएगा। अगर नहीं है तो ये नॉर्मली सा मैसेज हमारे पास यहाँ पे शो हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पे हैंडल करना है अपने लाइक्स को, तो हम यहाँ पे सबसे पहले उन चीज़ों को यहाँ पे हैंडल कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी हमें दो चीज़ चाहिए फंक्शन के अंदर। सबसे पहले हमें एक नोड चाहिए जहाँ पे हमें पता लगाना पड़ेगा, या फिर जहाँ पे हमें अपने लाइक्स को हैंडल करना है, यानी कि जहाँ पे हम उसको इंक्रीज़ करेंगे या डिक्रीज़ करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हम एक वेरिएबल बनाएंगे वेल, जो कि हमारे पास होगा यूज़र, और सबसे पहले होगा हमारे पास यूज़र रेफरेंस, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे पाथ एज ए स्ट्रिंग डालूंगा मैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा Blogs के अंदर, सॉरी यूज़र है ना ये, तो ये हमारे पास सबसे पहले चेक करेगा यूज़र की वैल्यू, और यहाँ पे डॉट चाइल्ड। अगर आपको समझ में नहीं आया तो ऑटोमेटिक यहाँ पे समझ में आ जाएगा मैं क्या कर रहा हूँ। करंट यूज़र, और सबसे पहले इसको हम यहाँ पे लगा लेंगे डॉट यू आई डी। इससे क्या होगा, करंट यूज़र जो है हमारे पास नल नहीं होगा। इसके बाद एक और वेरिएबल हमें यहाँ पे चाहिए जो कि हमारे पास होगा वेल पोस्ट लाइक रेफरेंस और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा कहाँ पे हमारे पास लाइक हुआ है यानी, तो लाइक्स के नाम से हमारे पास था। एक बार मैं ऊपर चेक कर लेता हूँ क्या बनाया था मैंने, सेम नाम यहाँ पे रखने की ज़रूरत पड़ेगी हमें, तो लाइक के नाम से है मेरे पास। लेकिन उससे पहले सॉरी, यहाँ पे मुझे जो पोस्ट का लाइक का रेफरेंस चाहिए उसके अंदर हमारे पास यहाँ पे आएगा ब्लॉग का रेफरेंस। जो ब्लॉग के अंदर जाएंगे हम सबसे पहले Blogs, और इसके बाद हमारे पास मिलेगा डॉट चाइल्ड, उसके अंदर हमारे को मिलेगा पोस्ट की आईडी, तो यहाँ पे हमारे पास पोस्ट आईडी है, और इसके बाद हमारे पास डॉट लगाएंगे और यहाँ पे हमें मिलेगा चाइल्ड, और इसमें हमें लगना है यहाँ पे लाइक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास लाइक का रेफरेंस भी आ चुका है। सबसे पहले एक यूज़र का रेफरेंस आ गया और एक हमारे पास आ गया लाइक का रेफरेंस, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब लाइक्स हमारे पास होगा और यहाँ से हमारे पास यूज़र की आईडी आ जाएगी। इतना काम कर लिया हमने। अब यहाँ पे सबसे पहले करना है हमें चेक करवाना है एक चीज़ कि यहाँ पे हमें करवाएंगे check user has already liked the post so unlike it, यानी कि अगर यूज़र ने पहले से पोस्ट को लाइक कर रखा होगा तो उसको सबसे पहले हमें अनलाइक करना है, और अगर नहीं कर रखा है तो सीधी सी बात है हमें लाइक को इंक्रीज करवा देना है। तो ये मैंने कमेंट ऐड किया है। अब सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जो हमारा पोस्ट लाइक रेफरेंस वेरिएबल है इसमें हम लगाएंगे डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हमें मिलेगा सबसे पहले करंट यूज़र, और यहाँ पे मिलने वाला है हमें यू आई डी। अब इसके बाद हमें मिलेंगे यहाँ पे dot add value, sorry add event listener, sorry add, add listener for single event value, और इसमें जाके बनाना है आपको एक ऑब्जेक्ट, और इसके बाद आपको एक्सटेंड करना है is a value event listener, और यहाँ पे आपको लगाना है करली ब्रेसेस, और सिंपल सच काम करना है। यहाँ पे आने के बाद इसके मेंबर्स को आपको इम्प्लीमेंट कर लेना है। एंटर किया तो ये मेरे पास रिमूव हो चुका है। इसको मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ छोटा, जिससे आपके पास स्पेस थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाए। और मुझे इसको भी यहाँ से रिमूव करना होगा, ऑब्वियस सी बात है, तो मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले एक कंडीशन लगानी पड़ेगी, if snapshot dot exist. Same चीज़ हमें यहाँ पे कंडीशन चेक करवानी है कि अगर पहले से डेटा है तो क्या करना है हमें यहाँ पे। तो सबसे पहले हमारे पास यूज़र रेफरेंस है जो डॉट इसका चाइल्ड बनाएंगे हम यहाँ पे, और यहाँ पे चाइल्ड में होगा जो हमारा लाइक्स, राइट। इसके अंदर हम लगाएंगे डॉट चाइल्ड, और इसमें हम डालेंगे सबसे पहले post ID dot child, sorry dot child नहीं, जो भी हमारा पोस्ट आईडी होगा इसको हम यहाँ पे क्या कर देंगे, सिंपली रिमूव वैल्यू कर देंगे, मतलब रिमूव फंक्शन को हमने यहाँ पे कॉल कर दिया। अब यहाँ पे क्या होगा, अगर पहले से लाइक है ना, मैंने यहाँ पे क्या चेक करवाया है कि अगर पहले से अगर वो लाइक्स में सेम यूज़र का जो डेटा है अगर वो है पहले से, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर उस पर क्लिक होता है तो हम वहाँ से ऑब्वियस सी बात है लाइक्स के अंदर की उसकी वैल्यू को हम यहाँ से कर देंगे रिमूव। इतना कर दिया हमने। और रिमूव करने के बाद यहाँ पे हम लगाएंगे dot add on complete listener, sorry complete नहीं, ऐड ऑन सक्सेस लिसनर। और सक्सेस होने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्योंकि रिमूव तो हमने कर दिया लेकिन हम इसकी वैल्यू को कम ज़्यादा भी करना होगा, तो यहाँ पे हम करेंगे यहाँ पे post like reference dot child, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, चाइल्ड लगाने के बाद जो भी हमारे पास करंट यूज़र है उसको भी यहाँ पे हमें यहाँ पे रिमूव करना है। डॉट यू आई डी लगाया मैंने और यहाँ पे हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे इसकी वैल्यू को भी, तो हमारे करंट यूज़र भी यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब इसके बाद हमें क्या करना है, एक ब्लॉग, ब्लॉग मॉडल आइटम है डॉट, यहाँ पे एक हमारे पास वो करना पड़ेगा, एक चीज़ और क्रिएट करनी पड़ेगी हमारे ब्लॉग एडेप्टर में, जिससे क्या होगा, जो यूज़र है ना उस पर्टिकुलर यूज़र से ने उसको यहाँ पे मतलब उस पर्टिकुलर यूज़र ने उसको क्लिक कर रखा है या नहीं, ये पता निकल लगाने के लिए भी हमें एक यहाँ पे वैल्यू यहाँ पे क्रिएट करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं उसको क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे चलते हैं ब्लॉग मॉडल एडेप्टर में और यहाँ पे जाने के बाद एक और वेरिएबल बनेगा हमारा। ऊपर जाने के बाद कंट्रोल डी किया मैंने और इसको हम यहाँ पे लिखेंगे लाइक्ड बाय के नाम से, राइट। तो इससे पता चलेगा कि यार जो पर्टिकुलर जो यूज़र है उसने उसको लाइक कर रखा है या किस किस ने उसको लाइक कर रखा है। तो ये हमारा स्ट्रिंग टाइप का नहीं होगा, ये हमारा होगा म्यूटेबल, क्योंकि इसमें हमारे पास ये चीज़ें चेंज होती रहेगी। म्यूटेबल लिस्ट लिखा मैंने और ये हमारे पास होगा किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का, और बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू होगी यहाँ से नल। तो मैं नल कर देता हूँ इसको और ये मैंने इसको रिमूव किया और यहाँ पे एक लगाता हूँ मैं कॉमा सबसे पहले, और यहाँ पे जो एरर आ रहा है इसके लिए हम लगा देंगे यहाँ पे एल्विस ऑपरेटर। तो ये हमारे पास यहाँ पे फिक्स हो चुका है। तो अब यहाँ पे चलेंगे तो हमें यहाँ पे blog item dot liked by यहाँ के हमें मिल जाएगा, राइट। तो इतना किया हमने लाइक्ड बाय, और यहाँ पे हम क्या करेंगे डॉट रिमूव, और यहाँ पे हम डाल देंगे क्या हमें यहाँ पे रिमूव करना है, current user dot U I D, इसकी हमें यहाँ पे रिमूव कर देनी है। और सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, हमें अपडेट करना है। ओके, अपडेट, अपडेट के नाम से मेरे पास आ नहीं रहा है। और अपडेट हमें क्या करना है, मतलब जैसे ही मतलब लाइक हट जाता है तो हमें यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है क्या करना है, हमें इमेज को भी यहाँ पे चेंज करना होगा, तो वो हमें यहाँ पे लास्ट में काम करना है। तो यहाँ लिख दिया मैंने एंटर करके बाइंडिंग, ओके, और बाइंडिंग यहाँ पे हमारे पास काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे हम लगाएंगे एक function update, update like button image, इतने नाम से मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे इसमें डाल दूंगा मैं बाय डिफ़ॉल्ट क्या कर दूंगा, फॉल्स कर दूंगा। तो इसको हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं। सबसे पहले क्रिएट फंक्शन किया मैंने और यहाँ पे हम इसको क्रिएट कर लेंगे। ओके, इसको मैंने यहाँ से रिमूव किया और रिमूव करने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, इनिशलाइज करना पड़ेगा। क्या करना है, मतलब बाइंडिंग करके हमें सिंपली मतलब कलर को यहाँ पे चेंज करना है, मतलब सॉरी आइकन को यहाँ पे हमें चेंज करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बाइंडिंग, ओके, और बाइंडिंग हमारे पास यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो बाइंडिंग नहीं आ रहा है उसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना होगा, जो ये हमारा सबसे पहले इसका बी की जगह हम यहाँ पे लिख देते हैं लाइक, या फिर लाइक्ड लिख देते हैं, चलो लाइक्ड लिख देते हैं, जिससे हमें कोई सेंस बनाएगा, बी से कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि हो क्या रहा है, राइट। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या चाहिए, बाइंडिंग चाहिए और ब्लॉग आइटम, ब्लॉग आइटम चाहिए, और इसको हमने यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ पे हम इसको बाइंडिंग को यूज़ कर पाएंगे, binding dot liked button डॉट यहाँ पे हम क्या कर देंगे, सबसे पहले अगर हमें फॉल्स करना है यानी कि ऑब्वियस सी बात है हमें पुराना वाला ही इमेज यहाँ पे चाहिए, तो यहाँ पे हम कर देंगे इस इमेज को set, set image resource R dot layout sorry drawable dot, और यहाँ पे हमारे पास है हार्ट ब्लैक। जैसे हमने सब कुछ रिमूव कर दिया तो हमारे पास जो है इमेज भी है वो हमारे पास ब्लैक वाला यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा। ओके, और नहीं तो एल्स, ओ सॉरी, कंडीशन लगा के हमें सबसे पहले चीज़ें चेक करवानी थी, तो यहाँ पे मैं एक कंडीशन लगाता हूँ, इफ़ लाइक्ड, लाइक्ड में मतलब जो भी हमारे पास वैल्यू आई है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमें इसको चेंजेस करवाने हैं। तो ये जो हमारा है इसको मैं क्या करता हूँ, इस लाइन को मैं कंट्रोल ऑल्ट करके ऊपर ले लेता हूँ, एरो वाला बटन आप क्लिक करोगे तो आप किसी भी लाइन को यहाँ पे बेसिकली मूव कर सकोगे। अब मैं यहाँ पे एक एल्स ब्लॉक बनाता हूँ और अगर नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है जो पुराना इमेज है उसको यहाँ पे आप सेट, सेट कर दो। तो binding dot like button dot यहाँ पे हम क्या कर देंगे, set image dot set image resource R dot drawable dot filled, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ फील्ड रेड हार्ट। इतना अपने को लिखना है, अगर नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है जो बटन है हमारे पास वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो हमने यहाँ से रिमूव कर लिया अपने इमेज को। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जो भी हमारा पोस्ट होगा उसको हमें यहाँ पे जो लाइक दी हुई है उसको भी हमें यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, रिमूव करना है। और लाइक हमारे पास कितना बढ़ता है, वन बढ़ता है, तो हम इसको डिक्रीज़ करेंगे वन से। तो ये हम चलते हैं ऊपर, और ये करने के बाद जो हमारा ये फॉल्स है यहाँ पे हमारे पास आ रहा है एरर, बिकॉज यहाँ पे बाइंडिंग हमारे पास मिसिंग है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बाइंडिंग और इसको आप रिमूव कर दो और यहाँ पे ये कर दो, और ऊपर चलते हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे ये जो मिल रहा है हमारे पास, यहाँ पे भी हमें यहाँ पे बाइंडिंग को डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक कॉमा लगा के बाइंडिंग और आइटम ब्लॉक बाइंडिंग, जिससे हमारे पास ये एरर यहाँ पे अब जा चुकी है। ओके, अब एक एरर और कहीं पे आ रहा है, इसको हम चेक कर लेते हैं कहाँ है। ओके, यहाँ पे हमारे पास एरर आ रही है, तो यहाँ पे हमें क्या एरर बता रहे हैं, no value pass as a parameter. तो यहाँ पे भी हमें क्या चाहिए, एक बाइंडिंग चाहिए, तो ये भी हमने यहाँ पे पास कर दिया। ठीक है, नाउ अब हमें क्या करना है, अब क्या करना है, हमें सबसे पहले डिक्रीमेंट करना है किसको, एक लाइक को। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ decrement the like in the database, database से हमें हटाना है। तो यहाँ पे एक मैं बनाऊंगा वेरिएबल न्यू लाइक के नाम से, न्यू लाइक काउंट, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको ब्लॉग आइटम मॉड्यूल डॉट, और यहाँ पे हमें मिल रहा है एक लाइक काउंट, और इसको हम यहाँ पे क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे वन से। इतना हमने किया, और यहाँ पे क्या करेंगे हम, blog item module dot like count और इक्वल टू कर देंगे हम इसको न्यू लाइक काउंट। तो इससे क्या होगा, जो भी हमारे ब्लॉग आइटम में लाइक काउंट है वो हमारे पास न्यू लाइक के बराबर आ जाएगा, यानी कि माइनस होने के बाद जो भी मतलब आइटम में लाइक है उसके माइनस करके न्यू लाइक हमारे पास यहाँ पे सेट हो जाएगी उसकी वैल्यू। अब क्या करना है, हमें यहाँ पे अपडेट करना है सिंपली डेटाबेस में। तो डाटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम लगाएंगे सबसे पहले कहाँ पे हमारे पास पोस्ट, Blogs के अंदर जाके डॉट पोस्ट आईडी के अंदर जाके, सॉरी चाइल्ड लगाया हमने, और यहाँ पे हम लगाए पोस्ट आईडी, और इसके बाद डॉट लगा के हमने लाइक, सॉरी डॉट चाइल्ड और लाइक काउंट जो है हमारा लाइक काउंट, उसके अंदर हम यहाँ पे क्या कर देंगे, वैल्यू को यहाँ पे सेट कर देंगे। तो यहाँ पे हम करेंगे सेट वैल्यू और यहाँ पे हम क्या डाल देंगे, जो भी हमारा न्यू लाइक है काउंट है उसको हम यहाँ पे डाल देंगे। इतना किया हमने। और ये जो एरर आ रहा है इसलिए आ रहा है क्योंकि इसको हमें स्ट्रिंग के अंदर लेना था। मेक श्योर कि इनकी स्पेलिंग आपके पास मिस्टेक ना हो। तो इतना हमने कर दिया। तो इतना करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, अपने नोटिफाई भी करना होता है जिससे कि हमारे पास डेटा चेंज हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ नोटिफाई डेटा चेंज्ड, और इतना काम करने के बाद हमारे पास डिक्रीज वाला काम भी ये कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो एरर आ रहा है इसको हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, और ये बता रहा है हमें चेंज टू वेयर, तो हम इसको वेयर में कन्वर्ट कर लेते हैं। और ये वेयर कहाँ पे चेंज हुआ है, यहाँ पे चेंज हुआ है, ओके। यहाँ पे वेल था तो अब यहाँ पे हमारे पास वेयर हो चुका है, ठीक है, क्योंकि इसकी अब वैल्यू यहाँ पे बार बार चेंज होगी। तो इतना कर दिया हमने और सक्सेस तो हो गया ये। अब यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करनी पड़ती है, dot add on failure listener. अगर फेल हो जाता तो क्या करो, तो ई से हमारे पास यहाँ पे आता है एक्सेप्शन, तो इसको मैंने लैम्डा में ले लिया और यहाँ पे हम लॉग करके लॉग ई करवाएंगे क्योंकि एक्सेप्शन के लिए लॉग ई काम आता है। और यहाँ पे हम लगाएंगे इस टैग को, हम यहाँ पे बनाएंगे सबसे पहले लाइक्ड क्लिक्ड, लाइक्ड क्लिक्ड के नाम से हमने ये बनाया। ऑन डेटा चेंज का ये हमारे पास ये है, और यहाँ पे मैसेज में हम डाल देंगे failed to unlike the blog. इतना हमने यहाँ पे किया। और इसके बाद हम यहाँ पे एट द रेट लगा के या सॉरी डॉलर लगा के ई लगा देंगे, जिससे हमारा एक्सेप्शन जो भी होगा वो यहाँ पे हमारे पास शो हो जाएगा। इतना हमने कर दिया। अब देखो यहाँ पे हमने लाइक अनलाइक तो करवा दिया, अब यहाँ पे हमें लाइक भी करवाना है, राइट। तो लाइक करवाने के लिए हमें यहाँ पे सेम उल्टा चीज़ करना होगा। तो यहाँ पे हम लगाएंगे जो हमारा इफ ब्लॉक ख़त्म हो रहा है, इफ ब्लॉक हमारा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो इसके बाद हम यहाँ पे लगाएंगे एल्स, और एल्स में हमने लगाया एक ब्रैकेट, और यहाँ पे हम करेंगे सबसे पहले एक comment, user has not liked the post, इतना हमें यहाँ पे करना है। और यहाँ पे लिखना है सो लाइक इट, इतना काम हम यहाँ पे करवाएंगे। और सबसे पहले हम क्या लेंगे, यूज़र का रेफरेंस लेंगे और डॉट चाइल्ड लेंगे, और यहाँ पे हम सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, लाइक्स के नाम से हमारे पास जो वैल्यू होगी उसको हम यहाँ पे गेट करेंगे, और यहाँ पे कैपिटल की जगह स्मॉल लाइक्स होगा, और डॉट चाइल्ड करके यहाँ पे हमारे पास होगी पोस्ट आईडी डॉट, और यहाँ पे हमारे पास चाइल्ड मिलेगा, और यहाँ पे हम क्या करेंगे सेट वैल्यू, वहाँ से हमने रिमूव किया था ऊपर से, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सेट वैल्यू करना है, डॉट चाइल्ड नहीं करना है, डॉट सेट वैल्यू, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, जो हमारा यहाँ पे वैल्यू करना है, हमें यहाँ पे सिर्फ नॉर्मली ट्रू करना है, यानी कि एक वैल्यू हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब हमें क्या करना है, dot add on success listener लगाना है सिर्फ फिर से, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, पोस्ट जो हमारा लाइक रेफरेंस है डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम क्या करेंगे करंट यूज़र डॉट, यहाँ पे उसकी यू आई डी को लेके यहाँ पे हम क्या कर देंगे डॉट सेट कर देंगे उसकी वैल्यू, और यहाँ पे हम कर देंगे इसको ट्रू। दो चीज़ हो गई। अब हमें यहाँ पे क्या करवाना है, ब्लॉग मॉडल डॉट और लाइक बाय, और यहाँ पे हमने लगाया एल्विस ऑपरेटर डॉट, और यहाँ पे हमें क्या करना है, ऐड करना है। वहाँ पे हमने क्या किया था, रिमूव किया था, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे करंट यूआईडी के डेटा को, यानी कि जो भी यूज़र होगा करंट उसको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, अपडेट करना है अपने लाइक बटन के इमेज को। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपडेट लाइक बटन इमेज, और यहाँ पे हम इसकी वैल्यू क्या क्या कर देंगे, ट्रू। वहाँ पे हमने क्या किया था, फॉल्स किया था, यहाँ पे हम इसको क्या कर देंगे, ट्रू कर देंगे। और एक हमें यहाँ पे चाहिए इसको बाइंडिंग, तो बाइंडिंग में इसको हम यहाँ पे दे देते हैं और एंड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास हो गया सारा काम। अब लास्ट में हमें क्या करना है, इंक्रीज़ करवाना है। ऑब्वियस सी बात है, लाइक को हम यहाँ पे इंक्रीज़ भी करवाएंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट मैंने यहाँ पे लिखा, और the like count in the database, इतना काम किया हमने। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक और वेरिएबल बनाएंगे, सेम क्या होगा, न्यू लाइक के नाम से, न्यू लाइक काउंट, और इक्वल टू कर देंगे हम इसको blog item model dot like count equal to plus one. वहाँ पे हमने माइनस किया था, यहाँ पे हम इसको प्लस कर देंगे और इक्वल टू आपको हटा देना है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, blog model dot like count, liked by नहीं, लाइक काउंट और इक्वल टू उसको हम क्या कर देंगे, न्यू लाइक बना देंगे। अब यहाँ पे भी एरर आ सकता है, नहीं आया लेकिन इट्स ओके, बिकॉज वो शायद हो सकता है हमारा पास पहले से ही वेरिएबल था, यानी कि वेयर था। और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हमारे पास होगा blogs dot child, okay dot child, और यहाँ पे हम लिखेंगे पोस्ट आईडी, ओ स्नैपशॉट नहीं, पोस्ट आईडी डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम लिख देंगे लाइक्स। इतना हमने किया। ब्लॉग्स के अंदर पोस्ट आईडी के अंदर जाके और लाइक्स के अंदर जाके, सॉरी लाइक्स, और यहाँ पे काउंट को हमें यहाँ पे बढ़ाना है, तो लाइक्स काउंट, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे डॉट सेट वैल्यू, और यहाँ पे हम क्या डाल देंगे न्यू लाइक काउंट, यहाँ पे हमने डाल दिया। इतना करने के बाद हमें लास्ट काम क्या करना पड़ता है, अपने डेटा को नोटिफाई करना रहता है, अदरवाइज हमारा, अ, डेटा चेंज रिफ्लेक्ट नहीं होता है। अगर आप वापस रन करते हो तो रिफ्लेक्ट होगा, लेकिन ऑन जैसे आपने क्लिक किया वहाँ पे हैंड टू हैंड वहाँ पे ये रिफ्लेक्ट नहीं होने वाला है। तो इतना हमने यहाँ पे कर लिया। अब यहाँ पे ऑन सक्सेस वाला तो हो गया। अब यहाँ पे लिख लेते हैं dot add on failure listener, और आपको इसमें जो भी यहाँ पे करवाना है वो आप यहाँ पे करवा सकते हो। तो मैं सेम इस कोड को यहाँ से करता हूँ कॉपी और यहाँ पे करता हूँ मैं इसको पेस्ट, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा फेल टू अनलाइक की जगह ओनली लाइक, और ई को मैं यहाँ से इंपोर्ट कर लूँगा। ओके, और ई यहाँ पे मेरे पास आया नहीं है बिकॉज ऑफ ई यहाँ पे मेरे पास लैम्डा में आएगा, तो एक्सेप्शन आ गया और ये मैंने यहाँ पे इसको फिक्स कर दिया है और कंट्रोल ऑल्ट एल करके मैंने इसको फॉर्मेट भी कर दिया है। तो इतना काम करने के बाद आप और भी कुछ करवाना चाहते हो यहाँ पे, वो भी आप करवा सकते हो। जैसे कि लाइक टोस्ट शो करवा दो कि जैसे आपने लाइक पे क्लिक किया तो आपके पास टोस्ट हो जाए, लाइक करवा दिया आपने, ऐसा कुछ, या फिर और भी आप चीज़ें करवाना चाहो वो आप यहाँ पे करवा सकते हो। ठीक है, तो अब इतना करने के बाद अब हम क्या कर सकते हैं, लाइक करने के लिए हम रेडी है, लेकिन इससे पहले हमें एक छोटा सा चेंजेस करना पड़ेगा। जो क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पे एक लाइक का हमने यहाँ पे क्या बनाया है, एक अलग से बनाया है लाइक्स का एक सेक्शन, जहाँ पे क्या होगा लाइक्स यहाँ पे हमारे पास काउंट होंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जब हम आर्टिकल ऐड करेंगे ना तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ चीज़ें और यहाँ पे ऐड करवानी होगी, तो वो हमें यहाँ पे करवाना है। तो मैंने ओपन कर लिया अपने ऐड आर्टिकल वाले बैक एंड के कोड को, और अब हमें जो भी चेंजेस यहाँ पे करने हैं वो हम यहाँ पे कर लेंगे। पहले मैं इनको यहाँ से स्मॉल कर लेता हूँ कोड को, जिससे ये थोड़ा सा छोटा हो जाए। तो मैंने इसको छोटा कर लिया है। अब थोड़ा सा कोड हमारे पास स्मॉल हो चुका है। अब मैं दिखाता हूँ आपको कहाँ पे क्या क्या चेंजेस चेंजेस करने हैं। थोड़ा सा हम नीचे आ जाते हैं, यहाँ तक हमें कोई भी चेंजेस नहीं करना है, और यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं है स्पेस की, और यहाँ भी हमें यहाँ पे कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा और नीचे चलते हैं। यहाँ पे चलने के बाद जो ये हमारे एक कंडीशन लगा रखा है हमने, यहाँ पे हमें एक चीज़ ऐड करनी है, ब्लॉग आइटम डॉट, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा पोस्ट आईडी, और इक्वल टू कर देना है इसको के ई वाई की। इतना आपको यहाँ पे करना है, और इतना करने के बाद आपके पास एरर आएगा, तो इसको आपको वेर में कन्वर्ट कर लेना है। तो ये हमारे पास वेर में कन्वर्ट हो चुका है। और इतना करने के बाद अब एक चीज़ और यहाँ पे चेंजेस करना होगा हमें। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितना है हमारे पास लाइक काउंट, और जो हमारा डेटाबेस है वहाँ पे क्या दिखा रहा है वो हमें यहाँ पे चेक करना होगा। तो सबसे पहले मैं एक अब आर्टिकल ऐड करूँगा। मैं इसको पहले मिनिमाइज़ करता हूँ और इसको मैं रन करता हूँ एप्लीकेशन को, और एप्लीकेशन रन होने देते हैं हम। और एक डमी हम यहाँ पे टेक्स्ट या फिर ब्लॉग हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। अब इसके बाद हमारे पास डेटाबेस में हमारे पास ब्लॉग आइटम के नाम से आ गया। अब देखो यहाँ पे क्या है, लाइक काउंट, और हमने वहाँ पे चेंज कर रखा था, तो जो यहाँ पे है ना वही हम वहाँ पे भी करना चाहेंगे। तो मैं यहाँ पे मिनिमाइज़ करता हूँ, मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पे लाइक काउंट था तो मैंने लाइक काउंट यहाँ पे कर दिया है और जहाँ जहाँ लाइक काउंट है उसको भी हम यहाँ पे लाइक काउंट ही करेंगे। देखो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया है, लाइक्स काउंट। तो ये आपको मेक श्योर करना है कि जो भी आप स्पेलिंग डाल रहे हो वो सेम हो, क्योंकि हम ऐड करवाते समय तो यहाँ पे लाइक्स करवा रहे हैं और जब हम उसको रेफ़र कर रहे हैं, जब हम यहाँ पे मतलब लाइक करवाएंगे तो वो लाइक्स काउंट में आ जाएगा। तो उससे क्या होगा, एक नया नोड क्रिएट हो जाएगा। इसकी वजह से आपके पास एरर भी आ सकती है और हो सकता है तो कुछ अलग ही कुछ खो जाए। तो मेक श्योर कि आप इस चीज़ों का ध्यान रखो कि जो भी आप वहाँ पे क्रिएट कर रहे हो वहीं पे आपका जो हो वही हो। अब देखो यहाँ पे जैसे मैंने लिख रखा है, यहाँ पे यूज़र लिख रखा है, लेकिन जो हमारा डेटाबेस है यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे हमारे पास है यूज़र्स। तो मेक श्योर कि आपके पास यूज़र्स ही आए। बना देखो ये क्या हुआ, हमारे पास एक यूज़र नाम से एक अलग से नोड क्रिएट हो गया और वहाँ पे जाके ये सेव नहीं हुआ। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैंने इसको कॉपी किया और अपने Android Studio पे चलते हैं और यहाँ पे यूज़र की जगह यूज़र्स हम यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। तो मेक श्योर आप देख लो, हो सकता है ये बिल्कुल सब कुछ सही हो। तो अब सबसे पहले क्या करो, यहाँ पे जाने के बाद जो भी आपका ब्लॉग है उसको आप यहाँ से डिलीट कर दो और ये यूज़र वाला नोड फालतू में बन गया है तो इसको भी हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। अब नहीं बनेगा क्योंकि हमने जो भी मिस्टेक थी वो अब यहाँ पे फिक्स कर दी है। अब मैं यहाँ पे एक यहाँ पे ब्लॉग ऐड करता हूँ। अब देखना जो भी था वो यहीं पे बनेगा। अब कोई यूज़र के नाम से एक एक्स्ट्रा नोड नहीं बना, यहाँ पे हमारे पास ब्लॉग आ गया और यहाँ पे लाइक काउंट्स वगैरह हमारे पास आ रहा है। अब चला के हम इसको देखते हैं कि ये हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है नहीं। तो हमें लाइक करना था तो मैं यहाँ पे इसमें लाइक करा तो ये लाइक हो गया, लेकिन यहाँ पे अभी भी जीरो आ रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास लाइक्स में आ चुका है क्या, एक यूज़र की आईडी आ चुकी है जो यूज़र अभी करेंटली Login है। तो ये वाला हमारा Login है या ये वाला हमारे पास कोई सा Login है वो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे मेरे पास है लास्ट में 42, यानी कि ये वाला यूज़र मेरे पास करेंटली आ चुका है। लेकिन फिर भी यहाँ पे एक नोड यहाँ पे अलग से बन गया हमारे पास, लेकिन ये हम यहाँ पे बनाना नहीं चाहते। तो इसका देखेंगे अभी क्या है। लेकिन यहाँ पे लाइक काउंट भी यहाँ पे इम्प्रूव हो चुका है यहाँ पे, लेकिन हमारे पास जो ये था देखो दोनों दोनों अलग अलग है, यानी कि अभी भी कोई दिक्कत है, मिस्टेक है, इसको हम यहाँ पे फिक्स करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास लाइक्स काउंट यहाँ पे इम्प्रूव हुआ है और लाइक काउंट है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, इसको करते हैं यहाँ से कॉपी, और या फिर क्या करते हैं लाइक्स काउंट को हम यहाँ से इम्प्रूव करने वाले हैं, तो उसको मैं यहाँ से हटाता हूँ वापस से। अच्छे से मेक श्योर करना कि अच्छे से आप यहाँ पे आप भी करो। तो मैंने इसको किया मिनिमाइज़, और यहाँ पे जब मैं इंक्रीज़ कर रहा हूँ कौन से में, ब्लॉग आइटम एडेप्टर में, तब यहाँ पे लाइक काउंट होना चाहिए और एक जगह होगा यूज़र, उसकी जगह हमारे पास होना चाहिए यूज़र्स। तो एक तो यूज़र्स हो गया, ब्लॉग हो गया। ओके, शायद मैंने इसको रीरन नहीं किया था क्योंकि यहाँ पे सब कुछ तो सही लग रहा है मुझे। लाइक्स है, लाइक काउंट है, लाइक्ड क्लिक्ड है, ये इससे मतलब नहीं है, ये तो हमारे पास वैसे भी कुछ और है, मतलब लॉग है, काम आएगा वो भी, ठीक है। अब हम वापस से क्या करेंगे, डिलीट करेंगे सबसे पहले डेटा को, और यूज़र वाला नोड तो बनना ही नहीं चाहिए था, तो अभी सब कुछ सही है, बस हमने क्या किया था, रन नहीं किया था एप्लीकेशन को अच्छे से। मैं वापस करके देखता हूँ, अगर होगा मिस्टेक तो हम यहाँ पे इसको फिक्स कर लेंगे। तो मैंने ये दो डाला और ऐड किया। अब मेरे पास यहाँ पे यूज़र ही आ रहा है और लाइक काउंट वगैरह ये सब तो यहाँ तक आ चुका था। अब हमें यहाँ पे चेक करना है कि लाइक परफेक्टली वर्क कर रहा है नहीं। लाइक किया हमने, यहाँ पे लाइक काउंट वन दिखा रहा है मुझे, और देखो यहाँ पे मेरे पास लाइक काउंट इंप्रूव हो चुकी है और लाइक्स में बता रहा है कि किस किस ने इसको पर्टिकुलरली लाइक किया है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे लाइक्स में क्या आ रहा है कि जो भी यूज़र होगा उस यूज़र की रेफरल आईडी आ जाएगी यहाँ पे, और उसको हम ट्रू कर देंगे कि इसने हाँ लाइक किया है या नहीं किया है। अगर इसने लाइक नहीं किया होगा तो हम फॉल्स कर देंगे, ऐसा कुछ करेंगे तो इससे हमारे पास क्या हो जाएगा कि लाइक जो पर्टिकुलर ब्लॉग है उसका हमारे पास लाइक बढ़ता या डिक्रीज़ होता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो यूज़र में भी हमारे पास यहाँ पे एक नोड बना है लाइक्स के नाम से, और इसमें हमारे बता रहा है कि कौन सा blog post है। देखो ये blog post का सेम आईडी है और यहाँ पे भी blog post का आईडी है। तो हमने इसको क्या कर दिया, ट्रू कर दिया कि हमने इस blog post को यहाँ पे लाइक किया है, जिससे क्या होगा अगर कभी बाय डिफ़ॉल्ट अगर हम कोई सा और यूज़र से Login करेंगे तो भी वहाँ पे हम लाइक कर पाएंगे, राइट। तो मैं एक काम करता हूँ, अब ये यूज़र हमारा ये वाला है, अब मैं सेकंड यूज़र को यहाँ पे मैं Login करूँगा। बाय डिफ़ॉल्ट मेरे पास एक ही है, तो मैं एक काम करता हूँ, एक और यूज़र मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो यूज़र क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब देखो अनलाइक भी मैं यहाँ पे कर पा रहा हूँ, अनलाइक किया मैंने तो यहाँ पे मेरे पास यहाँ से भी हट गया और यहाँ पे जीरो हो गया, और लाइक्स का वो जो था हमारे पास नोट वो भी यहाँ पे डिलीट हो चुका। अब मैं वापस इसको लाइक कर दूंगा तो वापस ये चीज़ें आ चुकी है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको मैं यहाँ से करूँगा इसका डाटा क्लियर या फिर अनइंस्टॉल, बिकॉज अब हमें नया यूज़र चाहिए। तो नया यूज़र के लिए मैंने इसको वापस से किया रन, और यूज़र भी क्रिएट करेंगे, प्लस हम चेक करेंगे कि हमारा परफेक्टली ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो रन कर दिया है मैंने। अब देखो सबसे पहले मैं रजिस्टर्ड करूँगा, तो यहाँ पे एक नेम डाल लेते हैं या फिर इमेज डाल लेते हैं, और नाम डाल लेता हूँ one at the rate, sorry हमारे पास रजिस्टर्ड है यूज़र पहले से, फिर भी कर लेते हैं one at the rate Gmail dot com, और यहाँ पे हमें डालना है email one at the rate Gmail dot com और password one two three four five six. इतना किया मैंने और रजिस्टर पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया। रजिस्टर सक्सेसफुल, रजिस्टर्ड हो चुका है, हमारे पास एक और यूज़र आ चुका है। अब हमें यहाँ पे Login करना है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे one one at the rate Gmail dot com और यहाँ पे डाल देंगे one two three four five six. Login पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और Login हमारा करंट यूज़र फेल हो गया। जी मेल की स्पेलिंग गलत लिख दी मैंने, और यहाँ पे अब मैं Login करूँगा तो हो जाएगा ये सक्सेसफुली Login हो गया। अब देखो एक लाइक आ रहा है मेरे पास यहाँ पे। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये लाइक काउंट हो गया हमारे पास टू, अब देखो लाइक्स में किस किस ने लाइक कर रखा है, उस यूज़र की आईडी आ गई हमारे पास, लाइक काउंट इंप्रूव हो ही चुका है और इस करंट यूज़र में भी हमारे पास क्या आ गया, एक पोस्ट को मैंने यहाँ पे लाइक कर रखा है। अब सेम मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक और क्रिएट करता हूँ और इसको मैंने ऐड किया, ऐड किया तो एक ब्लॉग हमारे पास ऐड हो चुका है। अब मैंने इसको लाइक किया तो इसके अलग से हमारे पास लाइक्स बढ़ रहे हैं और इसका पोस्ट का हमारे पास वो आ चुका है रेफरेंस। और देखो अब जो हमारे पास ब्लॉग है इसकी लाइक्स हमारे पास यहाँ पे अलग से शो हो रही है, राइट। तो ये काम हमारा हो चुका है और इतना हमने करके परफेक्टली इसको इम्प्लीमेंट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, अब हम चाहते हैं इसको कि सेव वाला जो फीचर है, जैसे हम इस सेव वाले बटन पे क्लिक करें तो क्या हो कि हम इस पोस्ट को सेव कर पाए और यहाँ पे जाके इसको हम सी कर पाए कि कितने पोस्ट हमने यहाँ पे सेव कर रखे हैं। यानी कि हो सकता है कोई पर्टिकुलर यूज़र होगा जो उसको सेव करके रखेगा, क्योंकि हमें ये पोस्ट पसंद आ गई तो हम इस पोस्ट को यहाँ पे सेव करवा लेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चलते हैं अपने Android Studio पे और इसका भी काम हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर लेते हैं। तो मैंने इसको मिनिमाइज़ कर दिया है और अब इसके बाद हमारे पास सारे, पहले सबसे पहले हमारा लाइक वाला काम हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम एक हैंडल एक और फंक्शन को करेंगे जिसमें हम हैंडल करेंगे अपने सेव पोस्ट वाले आइटम को। तो हम चलते हैं ऊपर और थोड़ा सा हैंडल लाइक बटन है तो इसका ब्लॉक हमारे पास यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। तो यहाँ पे हम एक कमेंट करेंगे जो कि हमारा होगा हैंडल सेव बटन क्लिक्स। इतना करने के बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, binding dot save post save button dot set on click listener लगाया यहाँ पे। अब सेम काम हमें यहाँ पे भी करना है, तो एक काम करते हैं, इसको यहाँ से हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। सबसे पहले चेक करवाएंगे कि मतलब कि हमारे पास पहले यूज़र है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हैंडल लाइक बटन की जगह यहाँ पे लिख देंगे हम सेव बटन, और अभी एरर है हमारे पास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें आएगा सेव, सब कुछ सेम सही है। सबसे पहले यूज़र को चेक करेगा कि करंट यूज़र हमारे पास है या नहीं है। अगर नहीं है तो क्या करो, और है तो हमारे पास क्या करो। तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से create, create function blog adapter में करना है हमें, और यहाँ पे मैंने इसको कर दिया इम्प्लीमेंट और इसको कर दिया मैंने यहाँ से रिमूव। अब मैं क्या करूँगा, इस वाले फंक्शन को पूरे कट करके मैं नीचे ले जाऊँगा, बिकॉज मैं चाहता हूँ कि पहले हैंडल वाला जो लाइक वाला है वो लाइक वाला ऊपर सो हो, उसके बाद हमारे पास वो वाला सो हो। तो मैंने इसको यहाँ से ये किया और इसके बाद जाने के बाद मैंने सेव बटन वाला यहाँ पे डाल लिया है। अब ऊपर चलते हैं थोड़ा सा, और ये सेव बटन वाला है तो you have to log in first, ये सब कुछ सही है, यहाँ पे कोई दिक्कत ना हो इसलिए मैं वापस से चेक कर रहा हूँ। ओके, तो सब कुछ सही है। अब हम यहाँ पे चलते हैं। अब सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले यूज़र का रेफरेंस चाहिए, तो इसके लिए हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे एक वेरिएबल यूज़र रेफरेंस और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हमारे पास यूज़र कहाँ पे हमारे पास यूज़र्स के अंदर, राइट, यूज़र्स के अंदर हमारे पास है हमारा यूज़र। अब यहाँ पे करेंगे डॉट चाइल्ड, इसमें हमें क्या मिल जाएगा हमारा करंट यूज़र, और इसको हम यहाँ पे करेंगे नॉट नल, और यहाँ पे कर देंगे हम यू आई डी।
राइट। तो इसमें हमारे पास क्या आ चुका है, यूज़र का रेफरेंस हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब क्या करेंगे हम, यूज़र का रेफरेंस लेके, तो ये लिख दिया हमने यूज़र रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम एक क्रिएट करेंगे इसमें सेव पोस्ट के नाम से एक नोड। तो मैंने यहाँ लिखा सेव पोस्ट और सोब लिख दिया मैंने, मुझे सेव लिखना था। सेव पोस्ट के नाम से हमारे पास क्या हो जाएगा, क्रिएट एक नोड हो जाएगा, और इसमें हम लिखाएंगे चाइल्ड, और चाइल्ड में हम यहाँ पे क्या डाल देंगे, पोस्ट की आईडी डाल देंगे। बेसिकली हमें यहाँ पे पोस्ट की आईडी यहाँ पे डलवानी है, तो पोस्ट आईडी मैंने यहाँ पे डाल दी। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, डॉट, इसमें हम ये भी बताएंगे कि कौन से यूज़र ने उस पोस्ट को यहाँ पे सेव किया है। तो यहाँ पे हमें डालना पड़ेगा चाइल्ड, और चाइल्ड के अंदर हमें यहाँ पे डालना पड़ेगा, सॉरी यहाँ पे ये नहीं करना था, डॉट लगा के, मतलब हमने सेव पोस्ट के नाम से बनाया है नोड बना के, इसको बस हमें सीधा simply add event value listener करना था। और यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे ऑब्जेक्ट और इसको एक्सटेंड करेंगे हम as a, value, value event listener, और इसको हम बनाएंगे करली ब्रेसेस, और इसके बाद हम इसके मेंबर्स को हम यहाँ पे कर लेंगे इम्प्लीमेंट। तो दो मेंबर्स हमारे पास मिल चुके हैं, एक ऑन डेटा चेंज और एक ऑन कैंसल्ड। तो इसमें हमें वही पता ही है आपको कि क्या करना है, जब स्नैपशॉट में कोई डेटा होगा तो क्या करना है और जब डेटा नहीं होगा तो क्या करना है, ये बताना है बेसिकली। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे चेक करवाना है कि हमारा ब्लॉग जो है वो सेव है या नहीं है, या फिर आप पहले लाइक करवाने का काम भी कर सकते हो। मैं यहाँ पे सबसे पहले चेक करवाऊंगा कि हमारा ब्लॉग जो है वो सेव है या नहीं है, राइट। तो मैं यहाँ पे एक कमेंट ऐड कर लेता हूँ सबसे पहले, the blog is currently saved, और यहाँ पे लिखेंगे हम सो अनसेव्ड इट, यानी कि यहाँ पे हम जो भी सेव होगा उसको हम यहाँ पे सबसे पहले क्या कर लेंगे, अनसेव करने का काम यहाँ पे कर रहे हैं, अगर सेव है तो, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेंगे यूज़र का रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हमें मिलेगा क्या, हमने कहाँ पे इसको सेव करवाया था, सेव पोस्ट में। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सेव पोस्ट, सेम कॉपी करके आप यहाँ पे ऐड कर लेना, और यहाँ पे हम क्या करेंगे डॉट चाइल्ड, और इसमें आप डाल दोगे पोस्ट आईडी, और यहाँ पे हम क्या करेंगे डॉट रिमूव वैल्यू। इतना करने के बाद क्या होगा, जो भी यहाँ पे डेटा होगा ना उसको हम क्या करवा देंगे, रिमूव करवा देंगे, राइट। रिमूव करवाने के बाद क्या करवाना है आपको, सीधा से एक ऐड ऑन कंप्लीट लिसनर लगाना है, ऐड ऑन फेलियर नहीं, ऐड ऑन सक्सेस लिसनर, और इसके अंदर आपको क्या करवाना है, अपडेट करना है, अपडेट द यूआई। बेसिकली हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे अगर हम इसको रिमूव करते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है कि मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि मैं इसको रिमूव करता हूँ यहाँ से, जो हमारा सेव वाला बटन है, मैं इसके लिए चलता हूँ अपने ब्लॉग आइटम पे। देखो यहाँ पे जो सेव वाला बटन है इसको हम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट क्या रखेंगे, अगर हमारे पास ब्लॉग सेव है तो इसको हम रखेंगे फील्ड, और अगर नहीं है तो हम इसको क्या कर देंगे, वापस से ब्लैक या फिर कुछ और यहाँ पे हम कर देंगे, राइट, ठीक है। तो यहाँ पे रेड है तो मैं चाहता हूँ कि कुछ और यहाँ पे करना, तो वो हम यहाँ पे कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने राइट किया और यहाँ पे हम सिंपल सा एक लिखेंगे, लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पे एक छोटा सा कोड करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम बना लेते हैं val clicked blog item equal to कर देंगे हम इसको आइटम्स डॉट फाइंड, आपको एक ब्लॉग मिलेगा फाइंड ब्लॉग, और यहाँ पे हम इट से मिल जाएगा हमारे पास ये ब्लॉग, और हम यहाँ पे सर्च करेंगे पोस्ट आईडी, क्योंकि हमें पर्टिकुलर एक एक का ही करवाना है यहाँ पे, ठीक है। तो इक्वल टू इक्वल कर देंगे हम इसको पोस्ट आईडी, और बाहर आने के बाद यहाँ पे हम कर देंगे क्लिक्ड ब्लॉग आइटम। अब इसकी थोड़ी सी स्पेलिंग यहाँ पे हमारे पास मिस्टेक हो चुकी है, सी एल आई, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक एल्विस ऑपरेटर लगा के डॉट इज़ सेव्ड नाम से हमारे पास एक वेरिएबल होगा जिसको हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ इसके ब्लॉग आइटम में यहाँ पे, और यहाँ पे मेरे पास एक इज़ सेव्ड नाम से एक वेरिएबल यहाँ पे हमें क्रिएट करना होगा। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर लूँगा वेर इज़ सेव्ड, और इसको मैं एक्सटेंड करूँगा एज अ बूलियन, क्योंकि दो ही हमारे पास वैल्यू होगी, या तो वो सेव होगी या फिर अनसेव होगी। और बाय डिफ़ॉल्ट इसको हम यहाँ पे कर देंगे फॉल्स, और यहाँ पे मैंने ये लगा दिया। और प्रोफाइल इमेज के बाद आने के बाद आपको यहाँ पे भी एक चीज़ ऐड करनी पड़ेगी इज़ सेव्ड के लिए। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ये ये दिखा रहा है इज़ सेव्ड, लेकिन हमारा इज़ सेव्ड क्या होगा, पहले वाला होगा। तो यहाँ पे हम ऐड करते हैं, हमारे पास ये चीज़ भी सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको करना है पार्शियल डॉट, आपको क्या करना है रीड और बाइट आपको लिखना है यहाँ पे, और आया नहीं मेरे पास, सॉरी बी वाई होता है बाइट, और not equal to zero point byte आप यहाँ पे लिख देना, ठीक है। तो ऑटोमेटिक आ जाएगा वैसे zero point two B Y T E, और इसको यहाँ से क्लोज कर देना और ये लगा देना, तो आपके पास एरर सॉल्व हो जाएगा। और अब ये आपको यहाँ पे इज़ सेव्ड के नाम से एक वैल्यू मिल जाएगी, और इक्वल टू कर देना है आप इसको by default false, by default नहीं मतलब अब इसको हम यहाँ पे फॉल्स कर देंगे अगर यहाँ पे सेव होगा तो। और सिंपली अब क्या करना है, नोटिफाई करना है एडेप्टर को, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं नोटिफाई डाटा चेंज। और इसके बाद हमें क्या करना है, इन्फॉर्म करना है अपने यूज़र को कि हमारा जो ब्लॉग है वो अनसेव हो चुका है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे val context equal to binding dot root dot context, और यहाँ पे हम एक मैसेज करेंगे सो टोस्ट, और यहाँ पे लिखेंगे हम कॉन्टेक्स्ट जो भी हमने यहाँ पे क्रिएट किया है, और यहाँ पे हम करेंगे ब्लॉग अनसेव्ड, और यहाँ पे सब कुछ सही है हमारे पास। अब इस पे जाना है हमें और डॉट लगा के ऐड ऑन फेलियर लिसनर लगाना है आपको। और अगर हमारा जो फेल हो जाता है तो हमें यहाँ पे क्या करना है, तो सिंपली सा आपको इसको करना है यहाँ से कॉपी, और कॉपी करने के बाद इसको करना है यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ पे हम लिख देंगे failed to unsave the ब्लॉग, इतना करना है अपने को। और यहाँ पे मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। अगर फेल हो जाता है तो सिंपली आपको ये काम यहाँ पे करवा देना है, राइट। अब हमें लास्ट काम क्या बचा, अगर वो जो हमारा ब्लॉग है अनसेव हो चुका है तो सिंपली हमें बस उसका आइकन का जो आइकन है वो हमें यहाँ पे सिर्फ चेंज करना है। तो यहाँ लिखेंगे हम बाइंडिंग डॉट, जो हमारा पोस्ट सेव बटन है डॉट, इस पर हम लगाएंगे set image resource R dot drawable dot, और हम यहाँ पे लगाएंगे सेव, ब्लैक वाला हम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हम यहाँ पे रखेंगे, सॉरी या फिर रेड वाला ही रख देते हैं। और ब्लैक वाला हम क्या करेंगे, अपने यहाँ पे जो मेन एक्टिविटी है, हमारा मेन एक्टिविटी है, या तो आप यहाँ पे चेंज कर लो, यहाँ पे आप क्या कर लो कि रेड की जगह ब्लैक कर लो तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ पे ब्लैक कर लेता हूँ और वहाँ पे मैं रेड ही रखूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ बी एल ए सी के ब्लैक, और यहाँ पे मिल जाएगा अनसेव आर्टिकल और ब्लैक आपको मिल जाएगा। तो ये ब्लैक हो गया हमारा। और इसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो हमारा है अगर अनसेव रहेगा तो यहाँ पे रेड दिखेगा, और अगर वो सेव हो जाता है तो उसको हम यहाँ पे फील्ड यहाँ पे दिखा देंगे। ये हमारे पास फील्ड वाला भी है, वो हम यहाँ पे करेंटली शो करवा देंगे। तो इतना करने के बाद आपको क्या करना है, अगर ये ऑन चेंज वाला हो गया तो यहाँ पे हम एक एल्स ब्लॉक लगा देंगे बस, एल्स, ओके, यहाँ पे नहीं। अगर ये सब कुछ हो जाता है तो ये वाला ब्लॉक है हमारा, तो यहाँ पे हमारे पास एल्स ब्लॉक नहीं आ रहा है बिकॉज हमने जो स्टार्टिंग में सोचा तो वो हमने यहाँ पे किया ही नहीं। सबसे पहले हमें चेक करवाना रहता है कि पहले से डेटा यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक इफ़ ब्लॉक लगाऊंगा, इफ़, और इफ़ मैं यहाँ पे मैं लिखूँगा स्नैपशॉट डॉट एग्जिस्ट, अगर एग्जिस्ट करता है तो क्या करो और नहीं करता है तो क्या करो। तो इस वाले पूरे कोड को आप यहाँ से कट करके और इसके अंदर आप इसको पेस्ट कर देना, राइट। तो अब यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, एल्स वाला ब्लॉक यहाँ पे आ चुका है। तो एल्स वाले ब्लॉक में मैं क्या करना चाहता हूँ कि सिंपली क्या करूँगा, अपने दूसरे वाले ब्लॉक को यहाँ पे सेव करवा लूँगा। मतलब यहाँ पे हमें सिर्फ सेव करवाना है उस ब्लॉग को। तो यहाँ पे मैं एक कमेंट करता हूँ, सबसे पहले the blog is not saved so save it, इतना मैंने किया। और यहाँ पे लिखेंगे हम सबसे पहले यूज़र रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और चाइल्ड में जाने के बाद आपको सबसे पहले रेफरेंस देना है, तो जो कि हमारा क्या है, सेव blog post. तो यहाँ पे मैंने ये ऐड किया। अब मैं यहाँ पे ब्लॉग भी लिख लेता हूँ, सेव blog post, इतने नाम से मैं बनाना चाहता हूँ। मैं इसको कॉपी किया, यहाँ पे भी पेस्ट किया और यहाँ पे भी पेस्ट किया, जिससे हमें थोड़ा सा सेंसेबल भी है हमें लगे, और तो कहीं पे कुछ करना नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं। अब blog post के नाम से हमारे पास आईडी बन गई। अब यहाँ पे हम चाइल्ड लिखेंगे, इसमें सबसे पहले डालेंगे इस पोस्ट की आईडी, जो भी हमारे पोस्ट की आईडी होगी। उसके बाद हम यहाँ पे क्या कर देंगे, सेट वैल्यूज़ की हम कर देंगे ट्रू कर देंगे, यानी कि अब हमारे पास जो वैल्यू है उसकी सेट हो चुकी है, यानी कि वो ब्लॉग हमारे पास सेव हो चुका है। अब यहाँ पे हम लगाएंगे ऐड ऑन सक्सेस लिसनर। जब ये सक्सेस हो जाता है तो हम क्या करेंगे, यूआई को फिर से हमें अपडेट करना है, तो अपडेट यू आई यहाँ पे हम कर देते हैं। तो अपडेट यू आई किया मैंने और एंटर करने के बाद यहाँ पे सेम एक वेरिएबल बनाएंगे जो कि होगा हमारा क्लिक्ड ब्लॉग आइटम और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको items dot items find, okay मिला नहीं मुझे, फाइंड, और फाइंड वाले ब्लॉक इस ब्लॉक में मैं लिख दूंगा it dot post I D equal equal to post I D और ट्रिपल इक्वल टू नहीं लगेगा, डबल ही लगेगा। और मैं यहाँ पे एंड में जाने के बाद एंटर करूँगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा वापस से क्लिक्ड ब्लॉग आइटम और यहाँ पे मैंने एल्विस ऑपरेटर लगा के डॉट इज सेव्ड को मैं यहाँ पे कर दूंगा इक्वल टू ट्रू, यानी कि अब हमारा परफेक्टली हो चुका है सेव। अब हम यहाँ पे कर देंगे नोटिफाई कर देंगे डेटा चेंज को और इसके बाद हम यहाँ पे सिंपली एक बनाएंगे कॉन्टेक्स्ट का। तो ये कॉन्टेक्स्ट मैं बनाता नहीं हूँ, यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे अब एक टोस्ट शो करवाएंगे जिसमें हमारा होगा शो ब्लॉग सेव्ड, सिंपल सा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ब्लॉग सेव्ड, तो यहाँ पे मैंने ब्लॉग सेव्ड के नाम से बना लिया और सेम ओके सेव हो गया। और ऐड ऑन फेलियर अब हमको यहाँ पे लगाना है, सेव हो गया। अब यहाँ पे लगाएंगे dot add on failure listener और इसमें एंटर करेंगे हम और यहाँ पे क्या करेंगे हम हैंडल करेंगे एरर्स को या फिर जो भी आप अगर सेव नहीं होता है तो आपको क्या करना है। तो सिंपली हमें यहाँ पे एक मैसेज ही शो करवाना है, तो जो हमने अभी यहाँ पे पेस्ट किया था उसको हम यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं और यहाँ लिख देंगे हम फेल्ड टू सेव ब्लॉग, इतना सा आपको करना है और इसको आपको यहाँ से रिमूव कर देना है, राइट। ब्लॉग सेव्ड और यहाँ पे आपने क्या कर दिया फेल्ड टू सेव ब्लॉग। अगर कुछ भी एरर होगा तो ये हमारे पास मैसेज यहाँ पे शो हो जाएगा। अब लास्ट में हमें क्या बच गया कि इसको हमें सिंपली चेंज करना है अपने यूआई को। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ change the save button UI या फिर आइकन, इतना लिख दिया अपन ने और एंटर करते हैं इसमें और लिख देते हैं binding dot post save button dot set image resource r dot drawable dot और यहाँ पे हम लिख देंगे field save article red, right. तो ये हमारे पास अगर सेव होगा तो हमारे पास ऐसा कुछ यहाँ पे शो हो जाएगा। ओके, अब ऑन कैंसिल में आप अगर कुछ करवाना चाहो तो वो आप यहाँ पे करवा सकते हो। मैं इसको फ़िलहाल के लिए एम्प्टी छोड़ रहा हूँ और इतना काम करने के बाद हम सेव करने के लिए भी इसको हम रेडी है, राइट। तो मैं एक बार पहले इसको रन करता हूँ और रन करने के बाद हम यहाँ पे चेक करेंगे कि हमारे जो ब्लॉग है वो पर्टिकुलरली सेव हो रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ पे गया और डेटाबेस में जाने के बाद अब देखते हैं, तो यूज़र में जाके ऑब्वियसली बात है वो सेव होगा पर्टिकुलरली जो भी ब्लॉग होगा। तो मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ। अब देखो मैंने इसको सेव किया तो ब्लॉग सेव्ड हो चुका है और इस वाले यूज़र का सेव हुआ, सेव ब्लॉग के नाम से मेरे पास एक नोड बना और ये नोड में हमारे पास ये चीज़ यहाँ पे शो कर रहा है, राइट। अब मैं चाहूँ अगर इसको सेव करूँ तो ये भी हमारे पास सेव हो चुका है, लेकिन ये हमारे पास यहाँ पे शो कर रहा है, राइट। इतना काम है काफ़ी हो गया। अब मैं इसको एक बार बंद करके चालू करता हूँ। एक चीज़ मुझे चेक करनी है।
तो जैसा कि आपको दिखा होगा कि मैंने ये जो ब्लॉग का पोस्ट है इसको मैंने यहाँ पे सेव कर रखा है, लेकिन यहाँ पे सेव वाला आइकन जो है वो फिल नहीं आ रहा है। जैसे कि मैं अब इसको अनसेव करूँगा, यानी कि मान के चलो मैंने ये वाला सेव किया है तो दो पोस्ट अब मेरे सेव है और एक ये वाला पोस्ट भी मेरे पास सेव था, राइट। अब अनसेव किया मैंने, अब मैंने सेव किया तब जाके ये मेरे पास आइकन शो हो रहा है। लेकिन ये क्या हो रहा है, जब मैं इसको बंद करके चालू करूँगा या फिर किसी एक्टिविटी पे जाके वापस आऊँगा तो क्या होगा कि जो हमारा ब्लॉग पोस्ट है ना, इसका जो आइकन है सेव बटन का, वो यहाँ पे रिमूव हो रहा है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए, वरना वापस से उसको पहले से अनसेव करेगा और उसके बाद वापस से उसको सेव करना पड़ेगा। लेकिन सेव तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, बस आइकन की दिक्कत है। और यहाँ पे अनसेव भी हो रहा है, देखो आप यहाँ पे अनसेव का काम भी परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो इसको यहाँ पे फिक्स करने के लिए क्या करना होगा हमें, सबसे पहले इस वाले का रेफरेंस लेना होगा और यहाँ पे हम चेक करवाएंगे कि पहले से यहाँ पे कौन-कौन से ब्लॉग पोस्ट को हमने यहाँ पे सेव कर रखा है, उसके अकॉर्डिंग हम इनको यहाँ पे चेंज करवा लेंगे। तो इसको करवा लेते हैं। तो मैं यहाँ पे मिनिमाइज़ करता हूँ इसको, यहाँ पे चलते हैं। तो सिंपली हमें यहाँ पे करना क्या है, ब्लॉग पोस्ट को चेक करवाना है कि सेव है या नहीं, यानी कि जब चालू होगा हमारा एप्लीकेशन तभी हमें इसको चेक करवाना है कि कौन-कौन से पोस्ट जो है हमारे वो सेव है या नहीं। तो इसको हम यहाँ पे करवा लेंगे जहाँ पे हमने सेव किया है, यानी कि सिम-, सिंपल सी बात है, आपको इनर क्लास के अंदर आना है और आप कहीं भी इस फंक्शन के अंदर आप यहाँ पे करवा सकते हो। तो मैं बस एक सीक्वेंस के लिए या किसी और चीज़ के मान के चलो रेफरेंस के लिए मैं यहाँ पे इसको हैंडल वाल जहाँ पे सेव बटन का काम कर रहे हैं वहाँ पे मैं यहाँ पे इसको करवाऊँगा। तो यहाँ पे मैं कमेंट करता हूँ, set the initial icon based on the saved status. तो इतना करने के बाद यहाँ पे हम चेक करवा लेंगे। सबसे पहले इनिशियली हम चेक करवा लेंगे उसके बटन के, या फिर जो भी हमारा यूआई है उसको हम चेक करवा के यहाँ पे हम उसके आइकन को यहाँ पे हम चेंज कर लेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दो सबसे पहले क्रिएट करना है एक वेरिएबल, जिससे एक तो हमारा होगा पर्टिकुलर यूज़र के लिए चाहिए हमें, क्योंकि सभी यूज़र का अलग-अलग होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे एक हमें चाहिए यूज़र रेफरेंस, मैंने लिख दिया यहाँ पे वेल यूज़र रेफरेंस और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा यूज़र डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे आ जाएगा हमारा करंट यूज़र और नॉट इक्वल टू यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा null. Okay sorry Elvis operator लगाया, dot U I D, U I D करना है हमें, और ये क्या होना चाहिए हमारा नल नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पे डबल कोटेशन लगा देंगे। और अब ये हमारा बिल-, बिल्कुल परफेक्टली वर्क करना चाहिए था, लेकिन ये हमारे पास एरर आ रहा है। ओके, यहाँ पे एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने बेल के आगे इक्वल टू लगा दिया मैंने, और ये हो गया हमारा user reference R E F E. अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके बाद मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे, और एक और वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हमारे पास क्या होगा, जितना भी पोस्ट होगा उसका रेफरेंस हम यहाँ पे लेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ post save reference equal to user reference, user में हमारे पास सेव है, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास यूज़र की वैल्यू आ गई डॉट चाइल्ड। उसके बाद यूज़र में जाने के बाद हमारे पास कहाँ पे वो सेव है, सेव blog post, इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, मैं नहीं चाहता कोई मिस्टेक हो इसलिए तो मैंने इसको कॉपी किया यहाँ से और यहाँ पे आने के बाद मैंने इसको पेस्ट किया। ओके, अब यहाँ पे लिखना है डॉट चाइल्ड और यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगी, एक पोस्ट आईडी मिल जाएगी, जिससे हमें पोस्ट आईडी की वैल्यू भी यहाँ पे हमारे पास गेट हो जाएगी। अब क्या करना है, यहाँ पे आना है आपको और यहाँ लिखना है post save reference dot add listener for single value और यहाँ पे आपको क्रिएट करना है ऑब्जेक्ट। सेम जैसे हम हर में काम कर रहे थे वैसे हम यहाँ पे भी काम कर लेंगे और करली ब्रेसेस लगाने के बाद आपको इसके मेंबर्स को इम्प्लीमेंट कर लेना है। अब जो भी होगा हमारे पास डेटा अगर एग्जिस्ट करता है तो हम चेंज करवा लेंगे आइकन को, और अगर नहीं एग्जिस्ट करता है तो हम यहाँ पे दोनों चीज़ करवा लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एक कंडीशन लगाऊंगा इफ़, अब यहाँ पे लिख लूँगा मैं स्नैपशॉट डॉट एग्जिस्ट, अगर एग्जिस्ट करता है तो कौन सा आइकन हो, एल्स कौन सा हमारे पास यहाँ पे आइकन हो। तो इतना काम करना है हमें। तो अगर यहाँ पे सेव है, यानी कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यहाँ पे इफ़ ब्लॉग ऑलरेडी सेव्ड, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, binding dot like button dot set image resource r dot drawable dot, और यहाँ पे हमारे पास कौन सा वाला शो होगा, रेड वाला, राइट। तो यहाँ पे हम रेड सर्च करते हैं, save red, unsave, unsave article red, right, यही हमें शो करवाना है। और अगर ये सेव है तो हमें यहाँ पे क्या सेव करवाना है वो हमें यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे मैं ये लिख देता हूँ और यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ if blog not saved yet, इतना लिखा मैंने। और यहाँ पे मेरे पास क्या करना है, रेड की जगह यहाँ पे फील्ड वाला मेरे पास आ जाएगा, सिंपल सा है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सेव आर्टिकल रेड, अनसेव हो गया ये, सेव आर्टिकल फील्ड रेड, तो ये वाला हमारे पास यहाँ पे शो हो जाएगा। अब इसको एम्प्टी छोड़ देते हैं हम यहाँ पे, और इतना करने के बाद मैं इसको वापस रन करूँगा और अब हम यहाँ पे चेक करेंगे जो जो हमने ब्लॉग को यहाँ पे सेव करवा रखा है वो यहाँ पे हमारे पास शो हो रहा है या नहीं। तो मैंने इसको रन किया, अब देखो ओके, और यहाँ पे क्या हुआ हमारे पास एक अलग से बटन मेरे पास आ चुका है। ओके, ये कुछ और कर दिया मैंने, अभी एक बार चेक कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने इसको सेव किया, अनसेव किया, तो कोई मिस्टेक है, मैं एक बार इसको फिक्स करता हूँ। यहाँ पे मेरे पास लाइक वाला बटन भी यहाँ पे चेंज हो चुका है, और ये देखो मैंने क्या किया, लाइक बटन को यहाँ पे चेंज कर दिया है, राइट। तो लाइक बटन नहीं करना था मुझे, यहाँ पे सेव पोस्ट बटन करना था। अब मैं इसको रीरन करूँगा और चेक करेंगे तो देखो यहाँ पे अब जो जो पोस्ट पहले से सेव है, यानी कि अभी तीनों पोस्ट यहाँ पे सेव बता रहा है मेरे पास, राइट। लेकिन यहाँ पे दो ही है, यहाँ पे लास्ट वाला पोस्ट हमारा सेव नहीं है। अब इसको मैं अनसेव करता हूँ और अनसेव करने के बाद यहाँ पे मेरे पास दो ही पोस्ट है, लाइक अच्छा सेव पोस्ट में मेरे पास दो है, तो यहाँ पे दो सौ होना चाहिए लेकिन हो नहीं रहा है। मैं एक बार वापस चलता हूँ, वापस यहाँ पे करता हूँ, और चेक करेंगे परफेक्टली वर्क कर रहा है नहीं। अब यहाँ पे मेरे पास एक ही शो हो रहा है, राइट। तो मैं इसको सेव करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास ये भी शो हो रहा है दो पोस्ट, और ये दो पोस्ट भी यहाँ पे मेरे पास शो हो रहा है। बेसिकली शायद ये ये वाला यूज़र होगा। ओके, मतलब परफेक्टली अब हमारा वर्क कर रहा है, राइट। हमें इतना करना था, तो अब इससे ये भी काम हो रहा है और लाइक कर रहे हैं तो हमारे पास लाइक वाला तो ऑलरेडी पहले से वर्क कर रहा था। तो इतना काम करने के बाद अब हमने जिस जिस पोस्ट को सेव करवाया है, यानी कि सेव किया, उसको हमें बस यहाँ पे अब शो करवाना है, राइट। तो शो करवाने के बाद हमारे पास ये भी काम हमारा ओवर हो जाएगा। तो मैं यहाँ से बंद करता हूँ, अपने एमुलेटर को मिनिमाइज़ किया मैंने, यहाँ पे चलते हैं और मैं यहाँ पे सबसे पहले जितना भी फालतू का कोड है या एक्स्ट्रा लाइन से उसको मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ और कोड को कर लेता हूँ मैं यहाँ से कंट्रोल ऑल्ट एल करके फॉर्मेट, राइट। तो मैंने फॉर्मेट कर लिया, इसको मैं ओपन कर देता हूँ। तो ये भी सही है, बिल्कुल परफेक्ट है, सब कुछ सही है मेरे पास, यहाँ पे कोई एरर वगैरह है नहीं, ठीक है। इतना करने के बाद अब हम यहाँ पे उस काम को कर लेते हैं जो हमें हमें यहाँ पे अब करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक एक्टिविटी क्रिएट करूँगा जिसका नेम हम रखेंगे कुछ, और उस एक्टिविटी में जाने के बाद ही हम वो चीज़ों को यहाँ पे शो करवाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक्टिविटी में जाने के बाद एम्प्टी व्यू एक्टिविटी मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया और मैं यहाँ से टू हटाया पीछे से, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा सेव्ड आर्टिकल्स, आर्टिकल्स एक्टिविटी, और इसको हम यहाँ पे कर देते हैं फिनिश। तो हमारे पास एक एक्टिविटी आ जाएगी सेव्ड आर्टिकल एक्टिविटी के नाम से। अब सबसे पहले हम इसका यूआई को हम यहाँ पे डिज़ाइन कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे आ गया इसके कोड पे, और मैं इन दोनों को क्या करता हूँ, मैं इसको यहाँ पे साइड में ले जाता हूँ, कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे करने की, आपकी मर्ज़ी हो तो आप कर लेना। तो मैं इसको पीछे ले आया और इसको मैं यहाँ पे ले आता हूँ। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या चाहिए, तो अब चलते हैं इसके लिए अपने क्रोम पे और ओपन कर लेते हैं अपना फिग्मा डिज़ाइन। तो फिग्मा पे मैं गया और फिग्मा पे जाने के बाद मुझे मेरा यूआई मिल जाएगा। तो मैंने इस यूआई को ओपन कर लिया और यहाँ पे मेरे पास मिल जाएगा एक सेव आर्टिकल के नाम से, राइट। तो सेव्ड आर्टिकल मेरे पास ऐसा कुछ दिखने वाला है जहाँ पे एक बटन होगा नॉर्मली, और उसके बाद मेरे पास जितने भी आर्टिकल्स होंगे वो यहाँ पे हमें हमारे पास शो हो जाएगा। तो एक बटन ऐड करेंगे, तो बटन की जो है वो देख लेते हैं हम, यहाँ से ऊपर से 45 है और इधर से भी 45 है, बाकी हम इसको अपने हिसाब से कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक बटन ऐड करूँगा जो कि हमारा होगा इमेज बटन। तो यहाँ पे मैं करता हूँ इमेज, और यहाँ पे इमेज बटन मेरे पास आ चुका है। इसमें मुझे एक बैक का आइकन डालना है, इतना किया मैंने। इसके बाद मैं इसको कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ टॉप से लेफ्ट से, और इसको थर्टी टू डी पी का और इधर से भी थर्टी टू डी पी का मैं मार्जिन दे देता हूँ। इसके बाद हमें क्या चाहिए, सिंपली एक रिसाइकलर व्यू चाहिए। रिसाइकलर व्यू को मैं इसके जस्ट अंडर पे मैं कंस्ट्रेंट करूँगा और टॉप से मार्जिन दे दूंगा मैं इसको एट डी पी का, और इसको मैं लेफ्ट से भी कंस्ट्रेंट कर दूंगा, राइट से भी मैं इसको कंस्ट्रेंट कर दूंगा। अब यहाँ पे जीरो डी पी और जीरो डी पी यहाँ पे मैं कर देता हूँ। इसको हम बाद में फिक्स कर लेंगे। इसको मैं जीरो मैच कंस्टेंट, इसको भी मैं जीरो मैच कंस्टेंट करूँगा, लेकिन इसको नीचे से मैं कंस्टेंट करने के बाद करूँगा और इसको मैं यहाँ पे जीरो डी पी कर दूँगा। तो इतना काम होने के बाद इसके अंदर हमें आइटम चाहिए, तो आइटम हम दूसरा नहीं बनाएंगे। जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि सेम आइटम है हमारे पास जैसा कि हमारे पास होम पे है, राइट। तो हम इसी आइकन को यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं। तो इसको हमने पहले से बना रखा है, जो कि हमारा क्या है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आइटम, और यहाँ पे लिस्ट ऑफ आइटम आपको मिलेगा, लिस्ट आइटम। तो यहाँ पे आपको डालना है आइटम डालो और ब्लॉग आइटम के नाम से आपको मिलेगा, तो इसको आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो कुछ इस टाइप का ये दिखने वाला है हमारे पास। तो इसको हम थोड़ा सा साइड साइड से मार्जिन देंगे। तो इसको मार्जिन किसको देंगे हम यहाँ पे, अपने रिसाइकलर व्यू को। तो मार्जिन दे देता हूँ मैं यहाँ से थर्टी टू डी पी का, और इधर से भी मैं इसको दे दूँगा थर्टी टू डी पी का मार्जिन। तो अब कुछ इस टाइप का ही हमारा ब्लॉग दिखेगा, राइट। तो इतना काम हो चुका है। अब हमें करना क्या है, इस वाले बटन का बैकग्राउंड हमें सबसे पहले रिमूव करना है। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ बैकग्राउंड, और यहाँ पे बैकग्राउंड को मैं कर दूंगा यहाँ पे ट्रांसपेरेंट। तो ये हो गया हमारे पास रिमूव। अब इसके साइज़ को इंक्रीज़ करना है, तो साइज़ हमें यहाँ पे डालना है थर्टी फोर डी पी, और यहाँ भी हमें डालना है थर्टी फोर डी पी, राइट। तो मोर देन इनफ है, ओके। और इस बटन का आईडी नाम हम डाल देंगे बैक बटन। इतना काम करना है, तो मैंने डाल दिया बैक बटन, और इसको कर दिया मैंने यहाँ से रिफैक्टर, यानी कि कैंसिल कर देते हैं हम इसको, और यहाँ प्रोजेक्ट फाइल की जगह करंट फाइल यहाँ पे करके और रिफैक्टर करने के बाद ओके हम यहाँ पे कर देंगे, ओके। तो ये हो गया मेरे पास। अब इसके ऑन क्लिक पे हम यहाँ पे इसको बैक करवा लेंगे। तो मैं चलता हूँ इसके बैक एंड के कोड पे, और सबसे पहले मैं इसको फाइंड करूँगा। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं एक वेरिएबल जो कि हमारा होगा बैक बटन। आपकी मर्जी हो तो आप वो यूज़ कर लेना बाइंडिंग, तो मैं लेकिन यहाँ पे ये यूज़ कर रहा हूँ, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारा किस टाइप का है, बटन टाइप का, और इसमें लिख लेंगे हम R dot I D dot back button, और अब नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लिखेंगे back button dot set on click listener, और इसको हम यहाँ पे करवा देंगे सिंपली फिनिश। इतना काम आपको करना है। अब ये एरर आ रहा है और this is unexpected image button है, ओके। और यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया है, बटन लिख दिया है। तो यहाँ पे मैं इमेज बटन इसको सिलेक्ट कर लूँगा, तो ये जो एरर है हमारे पास यहाँ पे फिक्स हो जाएगा, और इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक ये ऑटोमेटिक फिक्स हमारे पास हो जाएगा। तो यहाँ पे अब बैक का काम हमने कंप्लीट कर दिया है। अब हमें क्या करना है, जितने भी सेव आर्टिकल्स में जो आर्टिकल है उसको बेसिकली सिंपली हमें यहाँ पे शो करवाना है। तो इसके लिए हमें क्या करेंगे, सबसे पहले तो मैं चलता हूँ यहाँ पे मेन एक्टिविटी पे, और इस वाले बटन के क्लिक पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहले इस वाले एक्टिविटी को ओपन करवाएंगे। तो इसका नाम क्या है, सेव आर्टिकल बटन। तो सबसे पहले मैं इसके बैक एंड के कोड पे कोड पे चलता हूँ, तो जो कि हमारा है मेन एक्टिविटी। तो मेन एक्टिविटी पे गया मैं, और जहाँ पे हम सेट ऑन क्लिक लिसनर लगा लेते हैं। तो सेट ऑन क्लिक लिसनर मैं यहाँ पे कहाँ पे लगाऊँ, मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, ठीक है। ऑन क्रिएट के जस्ट बाद यहाँ पे मैं एक कमेंट करता हूँ to go save article page, और एंटर करने के बाद मैं यहाँ पे लिखूँगा binding dot save article button dot set on click listener, और यहाँ पे मैं क्या, क्या कर दूँगा, स्टार्ट एक्टिविटी लिखूँगा, सिंपली स्टार्ट एक्टिविटी, इसमें डालूँगा मैं इंटेंट, और इसको मैं बताऊँगा यहाँ से जाना है मुझे saved article activity colon colon class dot Java. इतना कर दिया मैंने, इसको मैं क्लिक करके देख लेता हूँ, यहीं पे हम रीडायरेक्ट हो रहे हैं, तो इतना काम करना था। और इसके बाद हमें क्या करना है, सिंपली इस एक्टिविटी को फिनिश तो ऑब्वियस सी बात है हमें नहीं करना है। तो इतना करने के बाद हम क्या कर सकते हैं, उस वाले एक्टिविटी पे हम यहाँ पे जा सकते हैं। अब वहाँ पे जाने के बाद सिंपली हमें बस डेटा शो करवाना है, तो मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ सबसे पहले तो। अब डेटा शो करवाना है कौन सा, जो भी डेटा हमने यहाँ पे सेव कर रखा होगा। तो मैं सबसे पहले चलता हूँ यहाँ पे सेव्ड आर्टिकल में, और यहाँ पे आने के बाद अब मैं एक काम करता हूँ कि बाइंडिंग यहाँ पे मैं इनिशलाइज करने की वैसे ज़रूरत है नहीं, तो हम यहाँ पे अभी करेंगे नहीं। तो सबसे पहले मेरे को अब तीन चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो कि हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे, जो वेरिएबल्स हमारे पास काम आएंगे, ठीक है। तो एक हमें क्या चाहिए, रेफरेंस चाहिए किस चीज़ का, हमारे ब्लॉग एडेप्टर का, और एक हमें चाहिए ऑथ का रेफरेंस, क्योंकि हमारे पास पर्टिकुलर एक यूज़र का ही डेटा हमें यहाँ पे शो होने वाला है जिस यूज़र ने इसको लॉगिन कर रखा है। और हमें क्या चाहिए, एक एडेप्टर चाहिए, राइट। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो प्राइवेट वैल, और इसमें हमारे पास क्या होगा, सबसे पहले जितने भी डेटा है ना वो हम यहाँ पे रखेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास एक सेव्ड Blogs आर्टिकल्स के नाम से मेरे पास एक लिस्ट होगी, जिसमें हमारे पास जितने भी Blogs होंगे ना वो यहाँ पे हमारे पास आएगा। तो ये किस टाइप का लिस्ट होने वाला है हमारे पास, म्यूटेबल। क्यों? क्योंकि हमारे पास डेटा यहाँ पे बार बार चेंज हो सकता है। तो ये किया मैंने, और इसके अंदर हम डाल देंगे अब ब्लॉग एडेप्टर हमें डालना है। तो ब्लॉग आइटम मॉडल आपने डाला और इसको आपने खाली छोड़ दिया। अब यहाँ पे क्या करते हैं, प्राइवेट वैल एक और वेरिएबल बनाएंगे जिसका नाम क्या होगा, एडेप्टर होगा। तो यहाँ पे लेट इनिट वैल लगाना था मुझे, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा इसको blog adapter equal to blog adapter. तो एडेप्टर भी हमारे पास आ गया। एक और हमें चाहिए प्राइवेट, और यहाँ पे हमें चाहिए एक ऑथ के लिए, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ऑथ, और इसको इक्वल टू कर दूंगा मैं as a Firebase auth dot get instance. इतना मैंने यहाँ पे कर दिया। और एंटर करने के बाद अब सबसे पहले हम इनिशलाइज कर लेंगे अपने एडेप्टर को। एडेप्टर हम यहाँ पे ब्लॉग एडेप्टर जो है इसी को हम यहाँ पे यूज़ करके यहाँ पे भी हम डेटा को यहाँ पे शो करवाएंगे, राइट। तो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ और यहाँ पे मैं इनिशलाइज करूँगा अपने सबसे पहले एडेप्टर को। तो ब्लॉग एडेप्टर मैंने यहाँ पे लिख लिया, ओके। और यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ और लिखता हूँ मैं यहाँ सबसे पहले blog adapter equal to ब्लॉग एडेप्टर और इसके अंदर हमारे पास आ जाएगा जितने भी हमारे सेव्ड ब्लॉग आर्टिकल्स होंगे वो। अब डॉट इसमें हम एक लगाएंगे फिल्टर, और फिल्टर लगा के हम यहाँ पे चेक करेंगे कि जितने आर्टिकल्स यहाँ पे हमारे पास सेव्ड है वही हमारे पास यहाँ पे सेव होगा। तो वो हमें यहाँ पे मिल रहा है इट में, it dot is saved, right. अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आने के बाद डॉट टू इसको कर देंगे हम यहाँ पे म्यूटेबल लिस्ट, इतना किया। और इसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे एंटर करोगे। अब सिंपली हमें इसको इस रिसाइकलर व्यू में शो करवाना है, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास एडेप्टर में ये डेटा आ चुका है। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस रिसाइकलर व्यू का आईडी दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा saved article recycler view, enter किया मैंने। नाउ अब मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे मैं सबसे पहले करूँगा वेरिएबल बनाऊँगा और इसको मैं बनाऊँगा रिसाइकलर व्यू और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको बाइंडिंग, ओके। और बाइंडिंग हमने यहाँ पे इनिशलाइज किया नहीं है तो वो भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले लिखूंगा private let init var binding dot activity और यहाँ पे करूँगा मैं बाय लेजी और यहाँ पे लिख दूंगा मैं बाइंडिंग और activity main article binding dot inflate और यहाँ पे मैं लिख दूंगा लेआउट इन्फ्लेटर और यहाँ पे आने के बाद मैं कर दूंगा इसको बाइंडिंग डॉट रूट। तो यहाँ पे मेरे पास बाइंडिंग इसकी हो जाएगी कंप्लीट। तो इतना करने के बाद अब लेट इनिट वेयर आपको यहाँ से रिमूव कर देना है, एरर आपका यहाँ पे हट जाएगा, ठीक है, ओके। और अभी भी हमारे पास दिख रहा है ये एरर बिकॉज ऑफ ये वेयर नहीं होगा, यहाँ पे हो जाएगा ये हमारा वेल एक्टिविटी ऐड आर्टिकल। सबसे पहले मैंने ये गलती कर दी, एक्टिविटी सेव्ड आर्टिकल यहाँ पे होता तो एक्टिविटी और यहाँ पे मैं ऐड करूँगा सेव्ड आर्टिकल बाइंडिंग और बाइंडिंग हमारे पास यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ वापस बाइंडिंग डॉट, ये जो मेरा सेव्ड आर्टिकल रिसाइकलर व्यू है इसको मैंने सेलेक्ट किया। अब मुझे इसको सिंपली सेट करना है। तो रिसाइकलर व्यू डॉट इसमें हमें क्या लगाना है, एक एडेप्टर लगाना पड़ता है और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ब्लॉग एडेप्टर के, राइट। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, एक लेआउट मैनेजर चाहिए, तो recycler view dot layout manager equal to कर दूंगा मैं इसको लीनियर लेआउट मैनेजर और यहाँ पे मैं पास कर दूंगा दिस, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, हमारे पास जितना भी डेटा, मतलब हमारा क्या कर चुके हैं हम, आ, वो तो सेट करवा चुके हैं, क्या रिसाइकलर व्यू को हमने एडेप्टर से कनेक्ट करवा दिया है। अब हमें सिंपली क्या करना है, उस डेटा को गेट करके यहाँ पे हमें इसको म्यूटेबल लिस्ट में सेव करवाना है, राइट। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे और सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे वेल यूज़र आईडी के नाम से और सबसे पहले हमारे पास यूज़र की आईडी ले लेंगे और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको ऑथ dot current user और इसमें लगाऊंगा मैं एलविस ऑपरेटर लगा के उसकी यू आई डी मैं यहाँ पे ले लूँगा। तो यूज़र आईडी में मेरे पास करंट यूज़र आईडी आ गई। एक कंडीशन लगाऊंगा, if user ID is not equal to null, then क्या करो, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा और जितने भी सेव्ड पोस्ट होंगे उसको मैं यहाँ से गेट कर लूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक बनाऊंगा variable val user reference equal to Firebase database dot get instance, और गेट इंस्टेंस में आपको पता ही है हमने एक दिक्कत की थी, तो उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं किसी भी एक्टिविटी पे, और जो यू आर एल है हमारे पास इसको हम यहाँ से सिंपली कॉपी करना है। कॉपी किया मैंने और यहाँ पे जाने के बाद सिंपली इसको आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, और इतना करने के बाद आपको इसको करना है एंटर डॉट गेट रेफरेंस, और रेफरेंस में जाके आपको सबसे पहले बताना है कि यूज़र कहाँ पे हमारा, ठीक है। तो डेटाबेस के अंदर जाके हमारे पास है डेटा है यूज़र्स के अंदर, और इसके अंदर आपको डॉट चाइल्ड, और चाइल्ड में आपको बताना है कि कौन सा यूज़र है। तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा यूज़र आईडी, और यहाँ पे लगाएंगे डॉट, उसके बाद आपको एक और चाइल्ड बताना है और कहाँ पे हमारा डेटा यानी कि जो सेव्ड पोस्ट है वो है, तो वो हमारे पास यहाँ पे है। हम चलते ब्लॉग एडेप्टर में, और कहाँ पे हमने इसको करवाया सेव, सेव blog post में। तो यहाँ पे आपको सेम आईडी यहाँ पे डाल देनी है जिससे कोई मिस्टेक यहाँ पे ना हो। इतना कर लिया हमने। अब क्या करना है, यूज़र का हम रेफरेंस लेंगे और इसमें हम क्या कर देंगे dot add value for single listener, और सेम आपको वापस ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और यहाँ पे वैल्यू इवेंट लिसनर आपको ऐड करना है और इसमें लगाना है आपको करली ब्रेसेस, और इसके मेंबर्स को आपको इम्प्लीमेंट कर लेना है। अब हमारे पास जो भी डेटा इस नोड पे होगा वो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा और उसको हम यहाँ पे अब सिंपली स्टोर करवाना है किसमें, अपने म्यूटेबल लिस्ट में। तो ये कर लिया मैंने यहाँ पे। अब क्या करना है, यहाँ पे मुझे एक लगाना है फॉर लूप, क्योंकि जितना भी डेटा होगा ना वहाँ पे उसको सबको हम यहाँ पे सेव करवाएंगे। तो फॉर लूप लगाया मैंने और यहाँ पे मैं लिखूंगा जो स्नैपशॉट है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ पोस्ट स्नैपशॉट, और यहाँ पे मैं कैपिटल एस रखूँगा, पोस्ट स्नैपशॉट इन। मैं ये लूप इसलिए लगा रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ सारे डेटा यहाँ पे ऐड हो जाए, राइट। तो स्नैपशॉट में मुझे मिल रहा है ये, तो स्नैपशॉट डॉट चिल्ड्रन, तो जितने भी चिल्ड्रंस है इसके, इसको क्या कर दो, एक आईडी में यहाँ पे ऐड कर दो। तो यहाँ पे सबसे पहले एक बनाऊंगा मैं वेरिएबल पोस्ट आईडी के नाम से, ओके, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको पोस्ट स्नैपशॉट डॉट की आपको यहाँ पे डालना है। एक और वेरिएबल बनाएंगे हम यहाँ पे, और इज सेव्ड को हम यहाँ पे चेक करवा लेंगे, is saved equal to post snapshot dot value as boolean हम इसको ले लेंगे, बूलियन।
ओके, अब यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे सबसे पहले हम, if post ID is not equal to is not equal to null, और एक कंडीशन लगाएंगे हम यहाँ पे एंड इज सेव्ड। अगर ये ऐसा है तब जाके क्या कर दो, एक यहाँ पे हम चलाएंगे कोरोटीन स्कोप, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कोरोटीन स्कोप और इसमें यहाँ पर लिख देंगे dispatcher, dispatchers dot I O. Okay, क्योंकि हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैं आपको एक कमेंट ऐड करता हूँ यहाँ पे, fetch the corresponding blog item on post ID using a coroutine, इतना आपको लिखना है यहाँ पे। और फैच आइटम की स्पेलिंग मैंने यहाँ पे मिस्टेक कर दी और कोरोटीन की मैंने यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने कर लिया यहाँ पे सही। यहाँ पे बेसिकली हम क्या करेंगे, डेटा को फैच करेंगे कोरूटीन के थ्रू से, बिकॉज ये हमारा जो डेटा है थ्रेड के थ्रू हम इसको यहाँ पे ऐड करवाएंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या, अब यहाँ पे लिखना है आपको डॉट लॉन्च, और इस वाले ब्लॉग के अंदर हम एक बनाएंगे वेरिएबल ब्लॉग आइटम के नाम से, और इक्वल टू करेंगे हम इसको फैच ब्लॉग आइटम्स, और इसमें हम डाल देंगे अपनी पोस्ट आईडी। अब इसको आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और आपको क्रिएट कर लेना है एक इसका फंक्शन जिसमें हम अपने आईडी को यहाँ पे हम ऐड करवा लेंगे। मतलब फैचिंग का काम हम यहाँ पे अलग से करवा रहे हैं, इतना सा काम आपको मतलब यहाँ पे करवाना है। तो मैं सबसे पहले चलता हूँ वहाँ पे और यहाँ पे मतलब, और यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं private fun blog fetch item, और एनी की जगह सबसे पहले आपको यहाँ पे करना है ब्लॉग आइटम मॉड्यूल, और इसको हम यहाँ पे लगा देना एल्विस ऑपरेटर। और यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आप एक बनाओगे वेरिएबल जिसमें हमारा होगा ब्लॉग का reference, Firebase database dot get instance, और इसमें आपको फिर से क्या करना है, ये वाला जो यूआरएल है इसको आपको वापस से कट करना है और कट करके या सॉरी कॉपी करके इसको आपको यहाँ पे पेस्ट करना है। अगर आपने वो चीज़ नहीं किया होगा तो आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको। और यहाँ पे लास्ट में आपको क्या कर देना है, डॉट गेट रेफरेंस, और यहाँ पे आप डाल दोगे यहाँ पे ब्लॉक्स। इतना आपने डाल दिया और ये इसलिए एरर आ रहा है क्योंकि अब नहीं आएगा, ब्लॉक्स के अंदर हमारा सेव है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे, रिटर्न और ट्राई करेंगे। आ, थोड़ा सा आपको यहाँ पे कोरोटीन की आपको नॉलेज होने की ज़रूरत है, अगर नहीं है तो भी आप डायरेक्ट ऐसा कैसा कोड यहाँ पे लिख सकते हो। अब मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया है जिसमें हमारा होगा डेटा का स्नैपशॉट, तो डेटा स्नैपशॉट इक्वल टू मैं कर दूंगा यहाँ पे ब्लॉग रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे मैं डालूंगा पोस्ट आईडी डॉट, यहाँ पे मैं ले लूँगा गेट डॉट अवेट, और इसके बाद मैं करूँगा यहाँ पे एंटर। एक और बनाऊँगा मैं वेरिएबल जिसमें हमारे पास होगा ब्लॉग डेटा equal to data snapshot dot get value और यहाँ पे मैं डाल दूंगा अपना blog item model colon colon या scope resolution class dot Java. इतना किया और लास्ट में आने के बाद यहाँ पे आप कर दोगे ब्लॉग डाटा। तो इतना काम आपका हो चुका है। अब ट्राई तो हमारा हो गया, और अगर कुछ नहीं होगा तो यहाँ पे आपको लिखना है कैच। कैच हम क्या करेंगे, नल यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। नल किया मैंने, ओके। अब नल कर दिया मैंने यहाँ पे, ओके। नल यहाँ पे नहीं करना था फर्स्ट ऑफ ऑल, तो इसको आपको अलग जगह से करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है ई, और यहाँ पे एक्सेप्शन आप डाल सकते हो, जिससे हमारे पास जो भी एक्सेप्शन होगा वो यहाँ पे हम हैंडल कर पाएंगे। फ़िलहाल मैं यहाँ पे कुछ नहीं कर रहा हूँ, तो मैंने एक ब्लॉक बनाया, एंटर किया और यहाँ पे मैंने डाल दिया नल। ठीक है, ट्राई कैच का काम भी हो गया हमारे पास, एरर जा चुका है। अब एक सिंगल एरर यहाँ पे हमारे पास आ रहा है, जो क्या बता रहा है हमें, suspend function should be on low फिर कोरेटिन स्कोप। तो यहाँ पे हमें सस्पेंड करना है, तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ और मेक कर देते हैं हम इसका सस्पेंडेबल। तो ये हमारा एरर जो था वो यहाँ पे गायब हो चुका है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इस वाले आपको यहाँ पे आना है और यहाँ पे आने के बाद सिंपल छोटा सा काम करना है आपको। यहाँ पे एक कंडीशन लगानी है, इफ़ यहाँ पे blog item is not equal to null, अगर इसमें कुछ है हमारे पास तो क्या करो, saved blog articles dot add कर दो, किसमें ऐड, और यहाँ पे आप क्या कर दोगे, ब्लॉग आइटम के अंदर आप इसको ऐड कर दोगे। अब यहाँ पे क्या करना है, अपडेट करना है अपने एडेप्टर को, तो यहाँ पे आप लिख दोगे लॉन्च और यहाँ पे आप डाल दोगे डिस्पैचर डॉट मेन और यहाँ पे आपको एक बनाना है ब्लॉग, एंटर करना है और blog adapter dot update data के नाम से एक बनेगा फंक्शन, जिसमें हम डाल देंगे अपना सेव्ड ब्लॉग आर्टिकल्स, ये आपको यहाँ पे डालना है। अब इसको क्या करना है, ये जो एरर है इसको आपको राइट क्लिक करना है और क्रिएट करना है एक फंक्शन आपको, किसके अंदर, एडेप्टर के अंदर आपको इस फंक्शन को क्रिएट करना है। ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगा ये वैसे, तो एंटर करते हैं और यहाँ पे आपको आके करना क्या है, आइटम्स डॉट, एक तो क्लियर करना है आपको सबसे पहले, और ये म्यूटेबल की जगह आपको सबसे पहले इसको करना है ओनली लिस्ट में चेंज, ओके। और यहाँ पे आप क्या कर दोगे इसको क्लियर, और ऊपर चलते हैं, हमारा पास ये एरर आ रहा है बिकॉज ऑफ, सबसे पहले एडेप्टर में आपको यहाँ पे लिस्ट मिल रहा है ना, इसको आपको यहाँ पे क्या करना है, म्यूटेबल लिस्ट करना है, म्यूटेबल लिस्ट। अब देखो नीचे जो एरर था वो हमारे पास यहाँ पे जा चुकी है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, आइटम्स डॉट ऐड ऑल, और यहाँ पे आप डाल दोगे आपका जो भी आपको यहाँ पे मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे मुझे मिल रहा है सेव्ड आर्टिकल्स, और लास्ट में आपको क्या करना है, एडेप्टर को नोटिफाई कर देना है। इतना सा काम किया हमने। अब हम क्या है, जो भी हमारा डेटा है बैक एंड में वो हमारे पास सेव्ड आर्टिकल में यहाँ पे आ चुका है, राइट। अब यहाँ पे आपको जो भी एरर अगर करवाना, सॉल्व करना हो वो करवा सकते हो, अगर कुछ भी डेटा हमारे पास नहीं आता है तो। और इतना काम होने के बाद हमारा ऑलमोस्ट काम सारा ख़त्म हो चुका है। अब एक बार हम इसको रन करेंगे और चेक करेंगे कि हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं, और या फिर कोई दिक्कत होगा तो इसको भी हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो आई होप सो कि कोई दिक्कत तो आएगी नहीं। तो जैसे मेरे पास आपको दिख रहा होगा कि दो आर्टिकल्स यहाँ पे सेव है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक आर्टिकल मेरे पास यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन दूसरा आर्टिकल मेरे पास यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है, जिस पे हमारे दो लाइक है। तो दो लाइक वाला ये वाला मुझे दिख रहा है, लेकिन बाकी के नहीं दिख रहे। तो मैं एक काम करूँगा, सबसे पहले तो मैं जितने भी आर्टिकल्स है उसको मैं यहाँ से करूँगा डिलीट। तो मैं सबसे पहले चल जाता हूँ यहाँ पे और Blogs को ही मैं यहाँ पे सबसे पहले कर दूंगा डिलीट। सारे Blogs को मैंने यहाँ पे डिलीट कर दिया। उसके बाद मैं लाइक्स को भी डिलीट कर देता हूँ यूज़र के नोड से। सेव blog post को भी मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा, लाइक्स को भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। आप चाहो तो पूरा डेटा बेसिक डिलीट कर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बाकी मैंने यहाँ पे नहीं किया है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ऐड करूँगा। तो मैं यहाँ पे गया, न्यू blog post को मैंने ऐड किया, जिसका नाम डाल देता हूँ वन, और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं वन। और यहाँ पे मैंने क्या किया, ऐड किया, मेरे पास blog post आ चुका है और ये बाय डिफ़ॉल्ट मेरे पास सेव आ रहा है, जबकि ये सेव तो है नहीं। तो एक बार बैक करता हूँ मैं, सेव नहीं है, ऐसे ही शायद वो ऐसे ही दिख रहा होगा। इसको भी हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, वैसी कोई बात नहीं है। तो लेकिन ये हमारे पास सेव दिखा रहा है, चलो उसको हम देख लेंगे। लेकिन फ़िलहाल के लिए मैंने क्या किया, इसको सेव किया तो उल्टा यहाँ पे मतलब हो रहा है, वो हम अभी सेव कर लेंगे जो भी हमारा है। तो सेव किया हमने, वो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, राइट। अब मैं यहाँ पे वापस क्लिक करता हूँ, इसको डालूंगा मैं टू, और यहाँ पे मैं ऐड करूँगा टू, और यहाँ पे मैं इसको कर दूंगा ऐड ब्लॉग। तो टू वाला हमारे पास आ गया, लेकिन यहाँ पे हमारे पास एक ही आ रहा है, राइट। एक और मैं यहाँ पे ऐड करूँगा थ्री नाम से, और अब देखेंगे हमारे परफेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैंने इसको ऐड किया, तो मैंने थ्री वाला को ऐड करना है, तो थ्री वाले को मैंने यहाँ पे सेव किया। अब मैं यहाँ पे चलूँगा तो दो ब्लॉग मेरे पास सेव हो रहे हैं, वन और थ्री। अब मैं इसको यहाँ से अनसेव भी कर सकता हूँ, प्लस मैं इनको लाइक भी कर सकता हूँ। अब यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट नहीं हटा है। अब मैं इसको यहाँ से अगर बैक करके वापस आता हूँ तो ये मेरे पास यहाँ पे रिमूव हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है क्योंकि यहाँ से हमारे पास रिमूव हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ पे लाइक करता हूँ तो लाइक भी कर पा रहा हूँ, राइट। अब मुझे बस इसका आइकन चेंज करना है, वो आपको पता है कैसे करना है कोड में से, तो मैं यहाँ से कर लेता हूँ। छोटा सा चेंजेस है, तो मैंने यहाँ पे गया और एडेप्टर पे चलते हैं अपने, और इनिशियली जो हम चेंज करवा रहे थे वो हमें यहाँ पे सिंपल सा चेंज करना है। तो मैं ऊपर चलता हूँ और इनिशियल वाला था, तो सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया था, अगर एग्जिस्ट करता है तो हमने यहाँ पे ये वाला लगा रखा है, इसकी जगह मुझे क्या चाहिए, सिंपल सा है, कंट्रोल ऑल्ट दबाओ, तीन बार इसको ऊपर करो, यहाँ पे जाने के बाद इसको ऊपर कर दो, ठीक है। ये परफेक्टली अब वर्क करेगा हमारा। चेक कर लेते हैं, ठीक है, अब जो सेव है मेरे पास ऐसा दिख रहा है और जो सेव नहीं है वो ऑब्वियस सी बात है वैसा का वैसा दिख रहा है। तो ये सेव है मेरे पास एक आर्टिकल, तो अब परफेक्टली वर्क कर रहा है, राइट। अब हम इसको बस दूसरे यूज़र के लिए भी चेक कर लेते हैं कि क्या पता दूसरे यूज़र को भी अपने पास यही डेटा यहाँ पे शो हो। तो मैं यहाँ पे बैक करता हूँ, इसको मैं सबसे पहले प्रोफाइल इमेज में जाता हूँ, यानी कि डेटा क्लियर करने के लिए यहाँ पे मैं ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे क्लियर स्टोरेज में कर देता हूँ, राइट। मैंने इसको किया वापस से ऑन, ऑन करने के बाद मैं यहाँ पे Login करूँगा। तो Login करने के लिए मुझे डेटा चाहिए, तो जो हमारा ऑथेंटिकेशन है यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे मेरे पास दो यूज़र है, एक है हमारे पास वन नाम से। तो यहाँ पे वन वाला तो हमने कर रखा था। अब मैं यहाँ पे S at the rate Gmail dot com डालता हूँ, पासवर्ड मैं डाल देता हूँ one two three four five six. Obvious सी बात है मैं यही पासवर्ड डालता हूँ। तो ऐड Login सक्सेसफुल हो गया। अब देखो ये डेटा सारा मेरे पास क्या बता रहा है, सेव बता रहा है। और यहाँ पे जाता हूँ तो मेरे पास डेटा कोई सा नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास सारा डेटा क्या बता रहा है, सेव बता रहा है, राइट। लेकिन ये ऐसा है नहीं, आई होप पता नहीं कुछ और दिक्कत होगा। अब यहाँ पे सेव हुआ है और जो सेव किया मैंने वो यहाँ पे हमारे पास शो हो चुका है। मैं एक बार वापस से इसको ये करता हूँ और चेक करते हैं कि ऐसा हुआ क्यों, ऐसा होना नहीं चाहिए। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे अगर मैं इसको री रन करूँगा ना तो ये परफेक्टली वर्क करेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं करेगा। तो मैं आपको वापस री रन करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे आया और ये रन किया, अब देखो यहाँ पे आपको एक ही दिख रहा है, राइट। एक ही जो सेव है वही दिख रहा है। और यहाँ पे एक और मैंने सेव कर दिया, आपको वही यहाँ पे दिखेगा। तो दो मैंने यहाँ पे किया है। चलो यहाँ पे हम एक कर देते हैं, वापस से बैक करता हूँ मैं। अरे बैक हो जाओ, बैक कर दिया, राइट। अच्छा बैक का भी हमें फंक्शनैलिटी चेक करनी थी, तो यहाँ से बैक हो पा रहा है, ओके। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ और रीड कर पा रहा हूँ मैं, और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ से भी बैक कर पा रहा हूँ मैं, ओके। तो अब यहाँ पे जाने के बाद आप इस आर्टिकल को भी पढ़ सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हमने सेम आर्टिकल मतलब वो यूज़ किया था। इस चक्कर में हम यहाँ पे जो सेव करवा रहे हैं उसको भी हम यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे रीड कर सकते हैं। अब मैं बस कुछ नहीं करने वाला, अब मैं इसको मैं अनइंस्टॉल करता हूँ और वापस से मैं उस फर्स्ट वाले यूज़र को मैं यहाँ से Login करूँगा और चेक करूँगा कि दोनों का डेटा आपस में मैसअप हुआ है या नहीं। मैं वापस से इसको री इंस्टॉल करता हूँ, री इंस्टॉल करने के बाद रन करता हूँ और अभी हमने एस वाला किया था, अब हम यहाँ पे Login वन वाले से कर लेंगे। तो one at the rate Gmail dot com और one two three four five six और यहाँ पे मैं सक्सेसफुली Login कर देता हूँ। अब वहाँ पे दो डेटा था और यहाँ पे हमारे पास सिंगल डेटा था, ठीक है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास दो डेटा आ रहा है और ये हमारा परफेक्टली वर्क भी कर रहा है। तो इतना काम हमने यहाँ पे कर लिया, लेकिन एक छोटा सा मिस्टेक और है कि इसके बैकग्राउंड में हमें ऐसा कुछ यहाँ पे लगाना है, तो ये भी हम यहाँ पे लगा ही लेते हैं, इतनी देर करने की कोई बात ही नहीं है। तो सेव आर्टिकल पे चलते हैं और इसका जो कंस्ट्रेंट लेआउट है इसके अंदर हमें यहाँ पे क्या लगाना है, एक बैकग्राउंड यहाँ पे लगाना है। तो बैकग्राउंड हमने आईडी नहीं डालना, सॉरी। यहाँ पे चलते हैं, यहाँ लिखते हैं हम बैकग्राउंड और बैकग्राउंड में जाने के बाद यहाँ पे हम लिख देंगे बैकग्राउंड, राइट। तो ये बैकग्राउंड हमारे पास लग चुका है और इसका हम स्प्लिट में चलते हैं और कहीं और हमने यहाँ पे एक्टिविटी मेन में किया है ना, वही प्रॉपर्टीज़ को हम डाल देंगे, अल्फ़ा को कर देंगे 0.1। तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे डालते हैं हम अल्फ़ा और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं 0.1। ओके, रिसाइकलर व्यू में डाल दिया मैंने, माई मिस्टेक। इसको करते हैं हम यहाँ से कंट्रोल जेड और बैकग्राउंड जो है इसका हमें यहाँ पे अल्फ़ा चेंज करना है। तो अल्फ़ा यहाँ पे मैंने लिखा और 0.5 यहाँ पे मैंने कर दिया। और इससे भी नहीं करना था, इमेज व्यू को करना था। कट किया मैंने और ये इमेज बटन है। एक सेकेंड, अब यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, दिक्कत हो रही है तो हम क्या कर सकते हैं, इमेज को हम यहाँ पे अलग से लेके और फिर उसको हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी तो मैंने किया है, यहाँ पे मैंने क्या किया है, सबसे पहले एक इमेज व्यू लिया है और उसके बाद मैंने किया है। तो सेम काम हमें यहाँ भी करना होगा, लेकिन इसके लिए हम यहाँ पे ऐसे नहीं करेंगे, इसको करेंगे कॉपी और कॉपी करने के बाद यहाँ पे हम जाएंगे और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे सिंपली, ठीक है। और पेस्ट करने के बाद जो हमने अभी बैकग्राउंड के अंदर इमेज लिया था इसको आपको सिंपली क्या कर देना है, रिमूव कर देना है। तो ये परफेक्टली अब हमारा हो चुका है। मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और यहाँ पे आपको बैकग्राउंड यहाँ पे शो हो रहा होगा। ओके, तो ऑलमोस्ट हमारा काम सारा डन है। अब हम यहाँ पे जो जो चीज़ें बाकी है वो हम यहाँ पे करवा लेंगे, राइट। तो हमारा सेव आर्टिकल वाला काम भी यहाँ पे परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब हमें सिंपली एक प्रोफाइल को डिज़ाइन करना है और हम क्या करेंगे, जो उसका मेन आर्टिकल होगा उसको हम यहाँ पे एडिट वगैरह करवा के देख लेंगे, ठीक है। दो काम बचा है आपका, तो हम इसको सबसे पहले क्या करेंगे, पहले एडिट वाला काम कर लेंगे और प्रोफाइल वाला काम तो छोटा सा है उसको भी हम यहाँ पे कर लेंगे। तो मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और मिनिमाइज़ करने के बाद सारे एक्टिविटी को मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ। कर दिया मैंने। गाइस एक चीज़ बताना मैं आपको भूल गया सबसे पहले कि आपको जो बनाना होगा ना, हमें यहाँ पे मैंने सोचा था कि पहले मैं ये वाला बनाऊंगा एक्टिविटी, योर एक्टिविटी और एडिट आर्टिकल एक्टिविटी, लेकिन हम यहाँ पे योर एक्टिविटी में जाएंगे कैसे, तो वो हम यहाँ से जाएंगे जब हमारा प्रोफाइल का सेक्शन होगा वहाँ से हम यहाँ पे जा सकते हैं योर एक्टिविटी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे योर एक्टिविटी वाला सेक्शन ही यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्रोफाइल वाला सेक्शन यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे, देन जाके हम इन दोनों को यहाँ पे वर्क कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यही हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो इसके लिए चलते हैं। सबसे पहले मैं एक बार इसकी कलर कोड को कॉपी कर लेता हूँ, जिससे मुझे वापस यहाँ पे कॉपी करने की ज़रूरत ना पड़े। और मैंने इसको कर लिया यहाँ से कॉपी। अब मिनिमाइज़ करते हैं और यहाँ पे चलने के बाद न-, आ, नीचे जाना आप लेआउट पे, लेआउट पे जाने के बाद न्यू पे क्लिक करते हैं और एक्टिविटी पे जाने के बाद एम्प्टी व्यू एक्टिविटी को यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और इसका नाम क्या होगा हमारे पास, प्रोफाइल एक्टिविटी, राइट। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ से रिमूव करता हूँ और यहाँ लिख लेता हूँ मैं प्रोफाइल एक्टिविटी और मैंने एंटर किया और प्रोफाइल एक्टिविटी अब हमारे पास रेडी हो रहा है। और यहाँ पे मैंने एक मिस्टेक कर दी है, तो यहाँ पे प्रोफाइल लिखना था मुझे, लेकिन यहाँ पे मैंने कुछ और लिख दिया। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी और वापस कंट्रोल जेड करता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले मैं इसको रिफैक्टर करूँगा, जो कि हमारा है प्रोफाइल एक्टिविटी। इसको किया मैंने रिफैक्टर, रीनेम और यहाँ पे मैंने लिख दिया एक्टिविटी प्रोफाइल। तो यहाँ किया मैंने रिफैक्टर, ये हो गया यहाँ पे। और एक चीज़ आपको यहाँ पे भी ये चीज़ करनी पड़ेगी, तो इसको मैंने गया यहाँ पे रिफैक्टर करते हैं, रीनेम, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ प्रोफाइल एक्टिविटी और रिफैक्टर कर दिया, राइट। इतना करने के बाद ये हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है। ओके, हम यहाँ पे जा पा रहे हैं। अब सबसे पहले मुझे इसके बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है, तो यहाँ पे सर्च करते हैं और लिख लेते हैं हम यहाँ पे बैकग्राउंड, और इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं हैश कलर, और यहाँ पे मैं प्रोफाइल एक्टिविटी की जगह वो कलर हमें यहाँ पे पेस्ट करना था, तो कलर कोड ये मेरे पास है, तो मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पे जाके पेस्ट किया और एंटर किया, तो ये कलर हमारे पास आ चुका है। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें सबसे पहले चाहिए एक प्रोफाइल के लिए सेक्शन, और उसके बाद हमें चाहिए नेम। तो इसका साइज़ हम देख लेते हैं फ़िलहाल के लिए। तो इसका साइज़ जो है हमारे पास है 200 डीपी। तो यहाँ पे चलते हैं और सबसे पहले हमें क्या लेना है, राउंड के लिए एक हमें यहाँ पे लेना है कार्ड। तो मैं कार्ड व्यू में गया, ऐड किया, इसको टॉप से कंस्टेंट किया और इसको मैं यहाँ से कट करता हूँ, लेफ्ट से कंस्टेंट किया, राइट से कंस्टेंट किया और इसकी हाइट को मैं यहाँ पे कर दूँगा 200 डीपी और इसको भी मैं कर दूँगा यहाँ से 200 डीपी और एंटर करते हैं, राइट। इतना बन चुका है। अब यहाँ पे वापस चलते हैं और इसकी सबसे पहले मार्जिन देख लेते हैं, इससे 50 का है तो हम यहाँ से 50 डीपी का इसको टॉप से मार्जिन हम दे देंगे। तो 50 डीपी का मार्जिन मैंने इसको दे दिया यहाँ से। अब इसको मुझे राउंड करना है तो 200 का डबल कितना हो जाता है, 400। तो यहाँ पे हम डालेंगे सबसे पहले कॉर्नर, तो 400 हमने यहाँ पे डाल दिया कॉर्नर, या 400 से आप ज़्यादा भी डाल दोगे तो ये वर्क करेगा, बिल्कुल ये सर्कल ही दिखेगा। बेसिकली हमें डबल करना होता है। अब हमें इसके अंदर क्या ऐड करना है, एक इमेज व्यू ऐड करना है इसके अंदर। तो मैंने इसके अंदर इसके जाके इमेज व्यू एक ऐड किया। अब इसको मुझे क्या करना है, सबसे पहले करना है रैप कंटेंट की जगह मैच पेरेंट, और यहाँ से भी इसको करना है मुझे मैच पेरेंट। तो ये हमारे पास इमेज आ चुकी है। अब इसका हमें सबसे पहले स्केल टाइप यहाँ पे सेट कर लेते हैं, स्केल टाइप, और स्केल टाइप में जाके इसको हम कर देंगे सेंटर क्रॉप। सेंटर क्रॉप कर दिया मैंने यहाँ से, एंटर करते हैं, ठीक है। अब जो भी इमेज होगा इसका मतलब हमारे पास सेंटर होके ये आ जाएगा। अब इसकी आईडी डाल देते हैं सबसे पहले, तो यहाँ पे हम डाल देंगे यूज़र प्रोफाइल, और मैंने यहाँ पे रिफैक्टर कर दिया और इसको मैं वापस से स्मॉल करके रिफैक्टर कर देता हूँ। ओके, इतना काम हो गया। अब इसके नीचे हमें एक चाहिए टेक्स्ट व्यू जिसमें हमारा यूज़र का नेम शो होगा, तो मैं इसको कंस्टेंट कर लेता हूँ यहाँ से। ओके, ये गलत जगह हो गया, I don't know कैसे हुआ। कट करता हूँ मैं इसको वापस से। वापस से जाने के बाद मैं इसको रिफैक्टर करता हूँ और कंस्टेंट करने के बाद इसको मैं टॉप से भी कंस्टेंट कर लेता हूँ।
अब इसके बाद मुझे चाहिए एक अंडरलाइन, ये हम अलग से ऐड करेंगे। और इसके बाद मुझे चाहिए एक टेक्स्ट व्यू, या आप बटन बोल सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे सबसे पहले इसकी इससे दूरी देता हूँ, इकतीस की दूरी है, सॉरी ट्वेंटी वन की, और ट्वेंटी वन के बाद इसके बाद है फाइव की, राइट। तो एक हमें चाहिए यहाँ पे सिंपली डिवाइडर, और हमें चाहिए हॉरिजॉन्टल डिवाइडर, और इसको कंस्टेंट करेंगे हम इसके साथ, और इसको इसके साथ हम दे देंगे फाइव का, जितना हमारे पास था तो फाइव का हमने दे दिया। और इसको हम कर लेते हैं जो हमारा ये है, ये कितना बड़ा है इसको भी हम यहाँ से देख ही लेते हैं। तो इसकी साइज़ है हमारे पास टू थर्टी फोर, तो इतना ही हम यहाँ पे भी कर लेंगे इसको। तो इसकी साइज़ को हम यहाँ से कर देंगे two thirty four D P, width हो गई इसकी, और इसको हम कंस्टेंट कर देंगे किसके साथ, इसके एंड के साथ और इसके स्टार्ट के साथ, जिससे ये हमारे पास सेंटर में आ जाएगा। अब इसके साथ हम इसको दे देते हैं ट्वेंटी वन का या ट्वेंटी फोर का दे देते हैं, ट्वेंटी वन ही दे देते हैं, जितना वहाँ पे इतना हम यहाँ पे भी दे देते हैं। और इसके बाद इसकी विड्थ को हम यहाँ से कर देंगे, हाइट को two D P, two D P कर दिया। और इसके अंदर का कलर जो है वो हम यहाँ से अब ले लेते हैं। तो कलर इसका है हमारे पास कुछ डिफरेंट ही है थोड़ा सा, जो कि हमारे पास है C eight C eight C eight ऐसा कुछ। तो इसको हम यहाँ से चलते हैं और यहाँ पे कॉपी करते हैं इस कलर को, हम यहाँ पे डालते हैं बैकग्राउंड, और यहाँ पे है कलर, तो ये कलर हमने यहाँ पे डाल दिया, तो ये कलर हमारे पास आ चुका है। अब हमें टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, तो टेक्स्ट का कलर प्योर वाइट है, मे बी वाइट ही होगा, एफ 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 है, यानी कि वाइट ही है। तो हम इसके टेक्स्ट का कलर हम यहाँ से वाइट कर देंगे, यानी कि अब टेक्स्ट के ऊपर हमें काम करना है। तो सबसे पहले टेक्स्ट कलर हम डालेंगे वाइट, और इसके बाद हम यहाँ चलते हैं और इसके टेक्स्ट का साइज कितना है, twenty four S P, twenty four S P हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। और क्या करना है हमें इसके साथ, इतना होने के बाद और क्या करना है, इसका फॉन्ट फैमिली चेंज करना है, राइट लास्ट। तो फॉन्ट फैमिली क्या है इसका, तो इसकी फॉन्ट फैमिली है हमारे पास मॉन्स्टार, राइट। तो यहाँ पे हम डालेंगे फॉन्ट और यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे हम मॉन्स्टार, मीडियम या सॉलिड। ये हमारे पास बोल्ड हो गया, Monstar thin, Monstar light, light भी नीचे हमें, मीडियम इटैलिक है, थिन ज़्यादा थिन हो जाएगा, तो मॉन्स्टार बोल्ड हम यहाँ पे ले लेते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद हमें चाहिए एक बटन, राइट। हमारे पास तीन बटन है बेसिकली, एक बटन है ऐड और ये और एक लॉग आउट वाला बटन, तीन बटन है हमारे पास बेसिकली। तो आप क्या करेंगे, हम यहाँ पे तीन इमेज बटन लेंगे हम, इमेज और बटन हमारे पास यहाँ पे मिल रहा है, इसको मैंने यहाँ पे ऐड किया। अब इसमें सबसे पहले इमेज डालना है, तो इमेज हमें कौन सा, सबसे पहले हमारे पास है कौन सा है, ऐड, ऐड न्यू आर्टिकल, उसके बाद है हमारे पास योर आर्टिकल वाला। तो ऐड वाला के लिए हम प्लस वाला करेंगे, ऐड न्यू आर्टिकल, ओके करते हैं, और ये इमेज हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। इसको मैंने कंस्टेंट किया इसके साथ, और इसको टॉप से भी कंस्टेंट कर दिया मैंने, और टॉप से कंस्टेंट करने के बाद इसकी इससे दूरी है, इससे इसकी दूरी है सिक्सटी टू की, तो हम यहाँ पे डाल देंगे इसको मार्जिन डाल देंगे हम सिक्सटी टू डी पी ये डाल दिया हमने। अब इसके अंदर हमें टेक्स्ट डालना है, तो आप यहाँ पे सर्च करो टेक्स्ट, और टेक्स्ट डालने का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है, एक सेकेंड, यहाँ डालते हैं हम टेक्स्ट। तो टेक्स्ट डायरेक्शन आ रहा है, क्लिप आ रहा है, ये आ रहा है मेरे पास, मतलब टेक्स्ट इसमें मैं नहीं डाल सकता। तो इस इमेज बटन की जगह हम इसको बनाएंगे टेक्स्ट, या ओनली सिंपल हम क्या कर लेंगे, इसको बटन हम यहाँ पे बना लेंगे। तो मैं इसको सिंपल सा इसको बटन बना लेता हूँ, और बटन बनाने के बाद मैं इसमें ड्रॉएबल यूज़ कर सकता हूँ, ड्रॉएबल स्टार्ट, और यहाँ पे मुझे डालना है कौन सा इमेज डालना है मुझे यहाँ पे, ऐड वाला। तो ऐड न्यू आर्टिकल वाले मैंने यहाँ पे डाल दिया, लेकिन हमारे पास ये चीज़ शो नहीं कर रही है। और टेक्स्ट लिख लेता हूँ मैं इसमें, फिर भी टेक्स्ट में मैंने मुझे क्या डालना था यहाँ पे, यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या डालना है, ऐड न्यू आर्टिकल। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ऐड न्यू आर्टिकल मैंने डाला, और यहाँ पे ड्रॉएबल स्टार्ट मेरे पास यहाँ पे वर्क नहीं किया। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ऐप कॉम्पैक्ट बटन, और इसमें हमारे पास ये आ जाता है, सिंपली आ जाता है, उसमें भी आ जाएगा, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम यहाँ सिंपल बनाते हैं, इतना ज़्यादा इसको नहीं छेड़ेंगे। तो ये कर लिया मैंने। अब इसका मुझे बैकग्राउंड को रिमूव करना है, तो सबसे पहले बैकग्राउंड, और यहाँ से कर दूंगा मैं इसको ट्रांसपेरेंट, सॉरी यहाँ पे लगाना है मुझे सबसे पहले एंड्रॉयड, और यहाँ पे लिखना है मुझे ट्रांसपेरेंट। तो ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब पैडिंग देना है हमें इसके और इसके बीच में पैडिंग देना है, तो इसके लिए हम यहाँ पे चलते हैं और इससे और इसकी दूरी हम यहाँ पे देख लेंगे। तो ये 28 की है, तो हम इसके बीच में दे देंगे ड्रॉएबल पैडिंग 28 डीपी, राइट। तो इतना आ चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसका फॉन्ट फैमिली सबसे पहले चेंज करना है। तो फॉन्ट फैमिली डाल लेते हैं हम यहाँ पे, वही सेमी बोल्ड वाला। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे टेक्स्ट कलर, टेक्स्ट कलर ये भी हमारा होगा वाइट, वाइट हमने यहाँ पे डाल दिया, और ऐसा कैसा हमारे पास ये आ चुका है। अब यहाँ पे हमें इमेज बटन की जगह इसको लिखना है ऐड न्यू ब्लॉग बटन, इतना लिख दिया अपन ने। अब इसके नीचे सेम हमें एक और चाहिए बटन, बस उसका हमें आईडी और वो चेंज करना है। तो मैं यहाँ पे इसको मैंने कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैंने पेस्ट किया। अब ऐड की जगह हमारे पास ये आ जाएगा योर, योर ब्लॉग बटन, और इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट ना करके हम इसको यहाँ से कंस्ट्रेंट करेंगे, और इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट करेंगे, इसको हम यहाँ से कंस्ट्रेंट करेंगे, और ऐड न्यू आर्टिकल की जगह आ जाएगा यहाँ पे योर ब्लॉग, योर ब्लॉग या फिर कुछ और लिखेंगे यार, क्योंकि जो भी यूज़र रहेगा ऑब्वियस सी बात है उसका ही ब्लॉग यहाँ पे उसको शो होने वाला है। तो वहाँ पे मैंने कुछ अलग लिखा है, लेकिन यहाँ पे हम यहाँ पे कुछ अलग लिखेंगे। तो मैं देख लेता हूँ यहाँ पे क्या लिख रखा है, योर आर्टिकल लिख रखा है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो ये सही है, योर आर्टिकल्स ये सही रहेगा। योर ब्लॉग अजीब सा लग रहा था मुझे भी। अब यहाँ पे मैं लिख लूँगा आर्टिकल बटन, राइट। तो यहाँ पे मैंने लिख लिया आर्टिकल और बटन्स, आर्टिकल्स बटन्स के नाम से ही सेकंड वाला आ चुका है हमारे पास। अब एक और हमें यहाँ पे ऐड करना है जिसमें हमारे सिंपल से क्या होगा, लॉग आउट का होगा। तो मैंने इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैंने पेस्ट किया, और पेस्ट करने के बाद यहाँ पे मैं लिख लूँगा सबसे पहले तो लॉग out log out button, और इसमें मुझे लिखना है यहाँ पे लॉग आउट, इतना लिख दिया मैंने और एंटर करते हैं। एंटर क्या करते हैं, मतलब इतना लिख दिया। अब मुझे इसको सबसे पहले कंस्ट्रेंट करना है इसके जस्ट नीचे, और इसको मुझे कंस्ट्रेंट करना है इसके साथ, इसको मुझे करना है इसके साथ, और इस वाले को मुझे इसके साथ करना था जो कि मैंने यहाँ पे कर दिया। अब दोनों को मैंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है वैसे। अब मुझे इससे, सॉरी, इससे इसकी दूरी यहाँ पे मुझे देखनी पड़ेगी, राइट। तो इस ग्रुप से इस ग्रुप की दूरी मुझे यहाँ पे कितनी मिल रही है वो बेसिकली मुझे यहाँ पे चेक करना है। तो 48 की मुझे यहाँ पे मिल रही है, तो मैं 48 दोनों में ऐड कर दूंगा टॉप से margin, margin top, margin top, okay gone margin नहीं है, टॉप मार्जिन टॉप मुझे दोनों का ही नहीं मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक बार डिज़ाइन में चलता हूँ और दोनों को सिलेक्ट किया मैंने और अब मुझे मिल जाना चाहिए। तो मार्जिन डाला मैंने और मार्जिन जाने के बाद मुझे यहाँ पे डालना है टॉप से 41 डीपी। तो ये आ चुका है हमारे पास, बिल्कुल परफेक्ट है। अब बस हमें इसका आइकन वगैरह चेंज करना है। तो मैं वापस से एक एक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। योर आर्टिकल की जगह यहाँ पे मैं डालूँगा इमेज के अंदर आर्टिकल, आर्टिकल वाला आइकन आ गया मेरे पास। इसके बाद मुझे डालना है लॉग आउट, तो यहाँ पे मैं डाल लूँगा लॉग आउट। तो लॉग आउट वाला भी हमारे पास ये आ चुका है। अब जैसा था वैसा का वैसा हमारे पास यहाँ पे बन चुका है। अब इस इमेज को भी हम यहाँ पे चेक कर, चेंज कर लेते हैं, वरना हमारे पास एरर आती रहेगी क्योंकि ये अब सपोर्ट नहीं करता है। तो मैं स्प्लिट में चलता हूँ और यहाँ पे मेरे पास इमेज व्यू है, अवतार की जगह एस आर सी में मुझे डालना है सबसे पहले यहाँ पे यूज़र। तो ये मिला नहीं मुझे, कंट्रोल स्पेस दबाते हैं और यहाँ पे मुझे यूज़र के नाम से तो नहीं मिल रहा, तो प्रोफाइल के नाम से, प्रोफाइल के नाम से मुझे मिल गया। तो ये मैंने यहाँ पे लगा दिया है। बाय डिफ़ॉल्ट ये इमेज फट रही है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब ये मतलब हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसका नाम डाल दिया हमने, इसका नाम डाल दिया, इसका भी नाम हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या करवाना है, यूज़र का इमेज और क्या बोलते हैं नेम हमें यहाँ पे शो करवाना है। इतना कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे इनिशलाइज कर लेता हूँ मैं सबसे पहले प्राइवेट वैल बाइंडिंग और एक्सटेंड करता हूँ ऐसा बाइंडिंग, और यहाँ पे मैं कर, कर लेता हूँ यहाँ पे profile item binding, profile binding by lazy, और यहाँ लिख दूंगा मैं बाइंडिंग, और यहाँ पे लिख दूंगा प्रोफाइल बाइंडिंग डॉट इन्फ्लेट, और यहाँ लिख दूंगा मैं लेआउट इन्फ्लेटर, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ बाइंडिंग डॉट रूट। तो ये हमारी बाइंडिंग हो चुकी है यहाँ पे कंप्लीट। अब सबसे पहले मुझे एक वेरिएबल चाहिए होगा यूज़र के लिए और एक चाहिए हमें टेक्स्ट के लिए। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, ये जो हमारा है टेक्स्ट व्यू, इसको मुझे यहाँ पे आईडी डालनी पड़ेगी, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे मैं स्प्लिट की जगह डिज़ाइन पे चलता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद मैं डालूँगा यूज़र नेम।
रिफैक्टर किया, कंटिन्यू किया, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब इसके बाद मैं चलता हूँ स्प्लिट में नहीं, हाँ अब मैं यहाँ पे चलता हूँ। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जो वेरिएबल वेरिएबल बनाना है वो बनाना है हमें यहाँ पे। तो लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे प्राइवेट लेट इनिट वेयर, और यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास डेटाबेस का रेफरेंस होगा, जहाँ से हम क्या करेंगे, यूज़र का प्रोफाइल का इमेज लेंगे। तो डेटाबेस रेफरेंस, और यहाँ पे मैंने ये कर दिया। और यहाँ पे एक और हमारे पास होगा प्राइवेट लेट इनिट वेयर, जिसमें हमारे पास होगा यूज़र का ऑथेंटिकेशन। तो ऑथ डॉट फायरबेस ऑथ, इतना आपने कर लिया। इसके बाद आपको आना है, इन दोनों को इनिशियलाइज भी करना है, राइट। तो यहाँ पे मैं एक कमेंट करूँगा सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, इनिशियलाइज फायर बेस, और यहाँ पे मैं करता हूँ auth equal to Firebase auth get instance, और database reference equal to Firebase database dot get instance. और इसके अंदर आपको पता ही है क्या करना है हमें, तो आप कोई सा भी एक्टिविटी खोल लो। मेन एक्टिविटी मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया, और ये वाला जो चीज़ है आपको इसको कॉपी करके डालना है। और यहाँ पे आने के बाद मैंने इसको किया यहाँ पे पेस्ट, और इसको मैं रिमूव करता हूँ। स्टार्टिंग में चलते हैं, और यहाँ से भी मैं इसको रिमूव कर दूँगा, ओके। और यहाँ पे लास्ट में आपको ऐड करना है डॉट रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और इसमें हमारे पास कहाँ का रेफरेंस आएगा, यूज़र का रेफरेंस हमारे पास यहाँ पे आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ यूज़र्स, जहाँ पे हमारे पास यूज़र का डेटा सेव होगा। तो एंटर करते हैं। अब देखो एक हम बनाएंगे यहाँ पे सबसे पहले यूज़र की आईडी के लिए एक वेरिएबल, जिसमें हमारे पास करंट यूज़र का वेरिएबल सॉरी यूज़र की आईडी आ जाएगी हमारे पास। तो यूज़र आईडी इक्वल टू हम कर देंगे auth dot current auth dot, यहाँ पे आपका करंट यूज़र, और यहाँ पे not null equal to dot, उसकी हम ले लेंगे यहाँ पे यू आई डी। तो ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, if user U I D is not equal to null, तो क्या करो, एक फंक्शन बनाएंगे, उसके थ्रू हम सारे डिटेल्स को यहाँ पे एंटर करवा लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ लोड यूज़र प्रोफाइल डेटा, और इसके अंदर मैं डाल दूंगा सबसे पहले यूज़र आईडी, और ये हमारे किस टाइप का होगा, स्ट्रिंग टाइप का, जो कि हमारा आर्ग्यूमेंट है, ओके। और यहाँ पे मेरे पास आया क्यों नहीं, स्ट्रिंग लिख लिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं इसको यहाँ से क्रिएट करता हूँ, और क्रिएट करने के बाद ये हमारे पास फंक्शन आ चुका है, राइट। इसको मैं यहाँ से कट करूँगा और इस ब्रैकेट के बाद मैं यहाँ पे इसको एंटर करवा लूँगा, और यहाँ पे मेरे पास आ रहा है एरर, और मेरी मिस्टेक, मुझे यहाँ पे स्ट्रिंग पास करनी ही नहीं थी। आपको सिर्फ यहाँ पे इतना यूज़र यू आई डी पास करना है और ऑटोमेटिक ये आपका बन जाएगा। अब मुझे यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, एक वेरिएबल लेना है जिसमें हमारे यूज़र का रेफरेंस होगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं यूज़र रेफरेंस इक्वल टू कर दूंगा मैं डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और कहाँ पे हमारा यूज़र का डेटा है तो वो हम डाल देंगे यूज़र्स में, sorry user ID, user ID हमने पहले बना रखा है तो यूज़र आईडी हमने ले लिया।
तो इसमें हमारे पास डेटा आ चुका है किसका, यूज़र का। कंट्रोल ऑल्ट एल करके मैं फॉर्मेट करता हूँ इसको। इसको मैंने थोड़ा सा रिमूव किया, इसको भी रिमूव किया, इसको भी रिमूव किया, और मैं इसको भी यहाँ से रिमूव करना चाहता हूँ। ये भी मैंने रिमूव कर दिया, इक्वल टू कर देते हैं। ज़्यादा बड़ा कोड नहीं है, छोटा सा कोड है। और सबसे पहले हमें क्या करवाना है सेट, यहाँ पे यूज़र की प्रोफाइल यहाँ पे हमें सेट करवानी है, राइट। तो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ और यहाँ पे कमेंट करने के बाद मैं लिख दूँगा लोड यूज़र प्रोफाइल इमेज और एंटर करते हैं, यूज़र का रेफरेंस लेते हैं डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे हम डालेंगे हमारा कहाँ पे हमारा प्रोफाइल इमेज सेव है। तो हमारा प्रोफाइल इमेज जो सेव है हम यहीं पे चलते हैं क्योंकि हमने यहाँ पे भी ये चीज़ करवाया है। तो प्रोफाइल इमेज हमारा सेव कहाँ पे है, प्रोफाइल इमेज के अंदर। तो बेसिकली यही काम करना है आपको, लेकिन आप चाहो तो खुद लिख लो या फिर आप कस्टम भी यहाँ पे कॉपी करके भी पेस्ट भी कर सकते हो, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ कि हर चीज़ खुद से लिखो जिससे कोई इशू आए तो हमें वो पता चल जाए। अब आपको लगाना है यहाँ पे add value event listener, same आपको यहाँ पे क्रिएट करना है ऑब्जेक्ट, एक्सटेंड करेगी इसे वैल्यू इवेंट लिसनर से, और इसके बाद आप लगाओगे दो करली ब्रेसेस, और इसके बाद एंटर करने के बाद इम्प्लीमेंट कर लेना है इसके मेंबर्स को, और यहाँ पे आने के बाद आपको सेट करवा लेना है आपका यूज़र के प्रोफाइल को। तो यूज़र के प्रोफाइल को लोड करवाने के लिए हम क्या यूज़ करने वाले हैं, ग्लाइड का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे और एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसमें हमारा प्रोफाइल का यूज़र का जो प्रोफाइल का इमेज का यूआरएल है वो हमारे पास आएगा, क्योंकि ग्लाइड को हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ एक variable val profile u sorry profile image URL और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको स्नैपशॉट। ओके, यहाँ पे वेब मैंने लिख दिया है, val profile image equal to dot snapshot dot get value, और यहाँ पे मुझे डालना है एस स्ट्रिंग और colon colon class dot Java, इतना डाला आपने। अब यहाँ पे हम लगाएंगे इफ कंडीशन लगाएंगे एक profile image URL is not equal to null, तो क्या करो यहाँ पे लिखो ग्लाइड डॉट विथ। अब विथ में आपको क्या डालना है, कहाँ पे आपको इसमें कॉन्टैक्ट में सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट डालना है, तो हम यहाँ पे डालेंगे कॉन्टेक्स्ट में दिस, आप इसको सिलेक्ट कर लेना। अब यहाँ पे लिखोगे डॉट लोड, अब यूआरएल में आप क्या डालोगे, जो आपका वेरिएबल का नेम है, तो यहाँ पे हम डालेंगे यूज़र, और क्या डाला है हमने, क्या बनाया है, profile image, profile image URL। अब यहाँ पे डॉट, अब इनटू हमें कहाँ पे इसको दिखाना है, तो हम यहाँ पे करेंगे बाइंडिंग डॉट यूज़र प्रोफाइल के अंदर हमें इसको सेट करवाना है। तो इतना काम करने के बाद आपका क्या हो जाएगा, यूज़र का प्रोफाइल यहाँ पे सेट हो जाएगा। और अगर फेल हो जाता है ये सेट होने में, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे एक सिंपल सा एक मैसेज शो करवा लो, टोस्ट, यहाँ पे लिख दो दिस, और यहाँ पे लिख दो failed to load user image, इतना लिख दिया हमने। और एक इमोजी यहाँ पे हम डाल लेते हैं, window plus, window plus ग्रेटर देन का साइन लगा के। तो ये हमारा हो गया बिल्कुल परफेक्ट काम। अब हमें लास्ट चीज़ क्या शो करवानी है, उसका इमेज वो नेम भी हमें यहाँ पे शो करवाना है। तो नेम के लिए हमें सब फिर से हमें एक सेम ऐसा ही काम करना होगा। तो सबसे पहले तो आप इस ब्लॉक के आप बाहर आ जाओ यहाँ पे, और यहाँ पे आने के बाद आप क्या करो, यूज़र का रेफरेंस लो फिर से डॉट चाइल्ड। अब ये हमारा कहाँ पे सेव है वो हम देख लेते हैं। तो नेम हमारे पास सेव है, हम इसके लिए हम अपना डेटाबेस ही ऑन कर लेते हैं। तो डेटाबेस में ऑन करने के बाद आपका जो ये है हमारे पास नेम के अंदर है, राइट। तो नेम के अंदर चलते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं name dot add value event listener, same object extend करेंगे एज हम value event listener, curly braces लगाया, एंटर करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे, ओके करेंगे, मिटाया हमने इसको। और अब हमें सिंपल सा इमेज को लोड करवाना है। तो सबसे पहले एक वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हमारे पास यूज़र नेम आएगा। तो वेल इसमें हम बनाए यूज़र नेम और इक्वल टू कर देंगे हम स्नैपशॉट डॉट गेट वैल्यू, और यहाँ पे सेम हमारे पास स्ट्रिंग में आएगा, string colon colon class dot Java, और यहाँ पे हम इसको सेम एक कंडीशन लगाएंगे, if user name, sorry user ID नहीं, user name is not equal to null, तो क्या करो, सेट कर दो सीधा binding dot user name dot text equal to user name. इतना कर दिया आपने तो इससे हमारे पास इमेज भी हमारे पास यहाँ पे सेट हो जाएगी। अब मैं यहाँ पे एक कमेंट कर लेता हूँ सबसे पहले कि लोड यूज़र नेम, ठीक है। अब मैं इसको फॉर्मेट करता हूँ और फॉर्मेट करने के बाद ये क्या हो गया, थोड़ा बोर्ड कोड हमारा बड़ा दिख रहा है, इतना है नहीं, तो टोस्ट की दिक्कत है, वो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, इसको भी मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, ठीक है। तो इतना करने के बाद हमारे पास क्या होगा, प्रोफाइल का इमेज यहाँ पे शो हो जाएगा। अब क्या करते हैं, मेन एक्टिविटी पे चलते हैं सबसे पहले, और मेन एक्टिविटी पे जाने के बाद एक हम लगाएंगे यहाँ पे फिर से एक comment, to go profile activity, इतना लिख दिया हमने। यहाँ पे सेम चीज़ करेंगे, बाइंडिंग डॉट प्रोफाइल इमेज, यही है हमारा ना, एक बार चेक कर लेते हैं। प्रोफाइल इमेज पे सिलेक्ट करेगा या तो वो इस कार्ड पे क्लिक करेगा तो वो वहाँ पे पहुँच जाएगा, राइट। तो हम कार्ड का क्या है, कार्ड व्यू टू है, याद रखेंगे, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो दोनों पे हम क्लिक लगा लेंगे। Profile image dot set on click listener, हमने यहाँ पे लगाया सेट ऑन क्लिक लिसनर, और यहाँ पे हम ऐड करेंगे और यहाँ लिखेंगे हम स्टार्ट एक्टिविटी, यहाँ डालेंगे हम इंटेंट, और यहाँ पे हम डालेंगे इंटेंट के अंदर सबसे पहले हमें यहाँ जाना है दिस, दिस से हमें जाना है यहाँ पे प्रोफाइल एक्टिविटी, और यहाँ पे लगाएंगे scope resolution class dot Java. ये हमने किया और इसको हम कर लेते हैं यहाँ से कंट्रोल डी, और कंट्रोल डी करने के बाद मैं यहाँ पे यहाँ डाल दूँगा कार्ड व्यू। वैसे ज़रूरत नहीं है, अगर ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो हम इसको वैसे भी हटा देंगे। और इसमें हमें बैक तो करना है नहीं या फिनिश वगैरह करवाना नहीं है, तो हम इसको अब करते हैं रन। अब रन करने के बाद हम चेक करेंगे कि जो भी हमारे करंट यूज़र का नेम है वो हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है या नहीं। तो मैंने इसको ऐड कर लिया और करंट डिटेल्स में हमारे पास जो भी ऐड होना होगा वो हो जाएगा। अभी एक एरर आ गया रिसाइकलर व्यू में, सेव्ड आर्टिकल वाले में हमारे पास बाइंडिंग डॉट सेव्ड, ओके। और ये एरर क्यों आया हमारे पास, क्या बता क्या रहे देखते हैं। बता तो क्या ही रहा है, यहाँ पे दिक्कत आ रही है। सेव्ड आर्टिकल में हम चलते हैं और रिसाइकलर व्यू उसको यहाँ पे मिल नहीं पा रहा है। तो एक्टिविटी में गए, यहाँ पे गए और ये रिसाइकलर व्यू का ओके, और आईडी यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे रिमूव हो चुकी है। तो हम यहाँ पे डालेंगे आईडी और यहाँ पे डालेंगे जो आईडी का नेम यहाँ पे डाला हुआ है वो हम यहाँ पे डालना है। तो इसको हमने किया यहाँ से कॉपी, कॉपी करने के बाद यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया और ये एरर हमारा जा चुका है। तो इसका नेम क्या है, one at the rate Gmail dot com के नाम से इसका नेम है, वही नेम हमारे पास यहाँ पे शो होगा। तो देख लेते हैं, इमेज हमारे पास आ रही है, राइट। इस पर हमने क्लिक किया, हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। ओके, अब बैक करते हैं, कोई एरर भी नहीं आ रहा है हमारे पास, तो बिल्कुल परफेक्ट है। और वन एट द रेट जो भी हमारा यूज़र का नेम था वो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, जो भी उसका प्रोफाइल का इमेज था वो भी हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इस वाले बटन के क्लिक पे हमें सबसे पहले ओपन करवाना है किसको, ऐड न्यू आर्टिकल को, और उसके बाद हमें योर आर्टिकल और उसके बाद हमें एक Login लॉग आउट का फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करना है। तो चलते हैं, सबसे पहले इसको हम कर लेते हैं ऐड न्यू आर्टिकल में, यानी कि हमें ये वाला आर्टिकल ये वाला हमारे यहाँ पे ओपन करवाना है, तो इसको भी हम यहाँ पे सिंपली कर लेंगे। तो इसको मैं सबसे पहले यहाँ से रिमूव करता हूँ, मेन एक्टिविटी को रिमूव करता हूँ, और सॉरी मेन एक्टिविटी को तो हम यहाँ पे रहने देंगे क्योंकि हमारे पास वहाँ पे कोड है, उसको सिंपल ही हम कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मेरे पास जो है गो टू ऐड आर्टिकल, तो मैंने यहाँ पे सिंपल से इसको कॉपी किया और यहाँ पे जाने के बाद एक बाइंडिंग वाला जो बटन है हम यहाँ पे करेंगे paste, go to save article, save article की जगह ऐड आर्टिकल, और यहाँ पे हम डाल देंगे binding dot add new blog, और यहाँ पे हमारे पास ये काम हो चुका है। अब एक और हमें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है लॉग आउट का। तो लॉग आउट करवाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ सबसे पहले कमेंट करेंगे टू लॉग आउट, और यहाँ पे हम करेंगे बाइंडिंग डॉट, यहाँ पे हमारे पास लॉग आउट बटन है, log out button dot set on click listener, set on click listener, और यहाँ पे लिखेंगे हम सबसे पहले क्या करना है, auth dot sign out function आपको मिलता है यहाँ पे, जैसे इस बटन पे क्लिक होगा साइन आउट हो जाएगा। और यहाँ पे इसके बाद हम नेविगेट करेंगे, नेविगेट गेट, और यहाँ पे हम कहाँ जाएंगे, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ डालेंगे हम इंटेंट, इंटेंट, और यहाँ पे हम डालेंगे दिस, और यहाँ पे हम डालेंगे कहाँ पे हमें जाना है, लॉग आउट करने के बाद। तो लॉग आउट करने के बाद हमें जाना है सीधा सीधा Login या फिर मेन स्क्रीन पे। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं क्या स्क्रीन का नाम है वो। तो हमारा सबसे पहले है रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड में जाने के बाद वेलकम एक्टिविटी, वेलकम एक्टिविटी में मतलब बेसिकली हमें यहाँ पे जाना है, वेलकम एक्टिविटी पे जाना है, राइट। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं welcome activity scope resolution class dot Java. और इसके बाद हमें क्या करवाना है, सब कुछ को यहाँ पे मेन एक्टिविटी को भी यहाँ पे क्या करना है, फिनिश करना है। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, फिनिश, यहाँ पे हमने कॉल कर दिया। इतना सा काम हमें यहाँ पे करना था। तो इससे हम क्या कर पाएंगे, लॉग आउट भी यहाँ पे हम कर पाएंगे। मैंने फॉर्मेट नहीं करना चाहता, ठीक है, खुद ही फॉर्मेट हो जाएगा। अब ये काम भी हो गया, ये काम भी हो गया। अब हमें क्या करवाना है, एक बाइंडिंग के क्लिक पे एक और नई एक्टिविटी ओपन करवानी है, जो कि हमारा होगा ये वाला, ये वाला, ये वाला एक्टिविटी होगा, योर आर्टिकल वाला, राइट। तो इससे पहले एक यहाँ पे हमारे पास लोगो भी है, उसको भी हम यहाँ पे डाल लेंगे, अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे चलते हैं, और यहाँ पे चलने से पहले हम चलेंगे यहाँ पे रजिस्टर्ड वाले पे। कहाँ है रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड, रजिस्टर्ड वाला अभी हमने खोला था एक, चलो इसको हम यहाँ से करते हैं कॉपी, कॉपी, और यहाँ पे चलते हैं प्रोफाइल वाले पे। और यहाँ पे जाने के बाद, यहाँ पे जाने के बाद डिज़ाइन में, डिज़ाइन में जाने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद इसको हम यहाँ पे करेंगे पेस्ट। तो ये हमारे पास यहाँ पे कंस्टेंट हो चुका है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका कलर हमें चेंज करना है, तो इसको कल, टेक्स्ट कलर हम यहाँ पे कर देंगे वाइट। तो टेक्स्ट कलर मैंने यहाँ पे वाइट कर दिया। अब ये बिल्कुल परफेक्ट दिख रहा है जैसा वहाँ पे था। तो चलो सबको क्लोज़ करते हैं, और सबसे पहले यहाँ पे एक क्लिक लगा लेते हैं। सबसे पहले तो टू यहाँ पे लिखूंगा मैं एक और comment, to go to your article activity, इतना करना है आपको। और यहाँ लिखना है आपको binding dot articles button dot set on click listener, और यहाँ पे आपको करना है बाइंडिंग, सॉरी बाइंडिंग नहीं, यहाँ पे करना है स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे जाने के बाद इंटेंट, और यहाँ पे हम करेंगे दिस, और यहाँ पे हम करेंगे जो भी एक्टिविटी हमें यहाँ पे जानी है। तो हम सबसे पहले यहाँ पे एक एक्टिविटी यहाँ पे क्रिएट करते हैं, new activity, empty view activity, और इसका हम यहाँ पे नेम डालेंगे जो कि हमारे पास क्या होगा, आर्टिकल एक्टिविटी, ठीक है। इतना हमने किया। अब यहाँ पे ऐड कर देंगे हम इसको article activity scope resolution class dot Java, और फिनिश वगैरह हमें करना नहीं है यहाँ पे। तो इतना काम करने के बाद आप सबको क्लोज़ कर सकते हो। तो यहाँ से मैंने इसको क्लोज़ किया, आर्टिकल वाले को छोड़ के बाकी सबको हमें यहाँ पे क्लोज़ करना है। अब हम सबसे पहले इम्प्लीमेंट कर लेते हैं योर आर्टिकल वाला जितना भी काम है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या चीज़ शो होगा वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे चलता हूँ मैं। अब इसके बाद देखो यहाँ पे क्या चीज़ शो होने वाला है। योर आर्टिकल्स में हमारे पास शो होगा एक रिसा-, एक बटन होगा, एक रिसाइकलर व्यू होगा, राइट। और रिसाइकलर व्यू का आइटम जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और सबसे पहले एक ऐड करूँगा इमेज बटन। तो इमेज बटन के लिए हम यहाँ पे करेंगे इमेज बटन और इसको मैंने ऐड किया और यहाँ पे हमारे पास बैक का वाला बटन है, इसको मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया, इसको मैंने टॉप से कंस्टेंट किया, इसको मैंने यहाँ से लेफ्ट से कंस्टेंट किया, थर्टी टू डी पी का टॉप से, थर्टी टू डी पी का लेफ्ट से, इतना किया। और इसके बैकग्राउंड को हम सबसे पहले यहाँ से रिमूव कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने किया बैकग्राउंड और यहाँ पे मैंने किया ट्रांसपेरेंट सर्च और ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसकी साइज को हम यहाँ से कर देंगे ट्वेंटी फोर डी पी, इसको भी हम यहाँ से कर देंगे ट्वेंटी फोर डी पी और यहाँ पे फोर डी पी हो गया, ट्वेंटी फोर करना था, ट्वेंटी फोर भी ये हो चुका है। ओके, अब यहाँ पे हम इसको लिख देंगे सबसे पहले बैक बटन। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ बैक बटन, ओके बटन पहले से लिखा हुआ था और बैक का बी स्मॉल, रिफैक्टर किया, नो दिक्कत, कंटिन्यू। ये ऐसे बता रहा था कि पहले से भी ऐसी ऐसे एक्टिविटी हमारे पास अवेलेबल है। अब सबसे पहले, इससे पहले भी हमें एक चीज़ ऐड करनी है इसमें, इमेज व्यू। क्यों करनी है? क्योंकि इसके बैकग्राउंड में हमें टेक्सचर लगाना है। तो मैंने इसको ऐड किया, इसको यहाँ पे कंस्टेंट किया, यहाँ से कंस्टेंट किया, यहाँ से कंस्टेंट किया, यहाँ से कंस्टेंट किया, तो एक जगह से हुआ है। अभी वापस कर लेते हैं, इसको भी कर लिया, यहाँ से भी जीरो कर दो, यहाँ से भी जीरो कर दो और इसको कर दो जीरो मैच, इसको भी कर दो जीरो मैच। और यहाँ पे इसमें इमेज हम डालेंगे, तो इमेज हमारे पास जो है वो है हमारे पास टेक्सचर के नाम से। तो एस आर सी हमने यहाँ पे सर्च किया और यहाँ पे, या फिर स्प्लिट में चलते हैं सीधा सीधा, और यहाँ पे मैं डालूँगा एस आर सी की जगह टेक्सचर। तो मुझे यहाँ पे डालना है टी ई एक्स टेक्सचर के नाम से है मेरे पास, मैं एक बार देख लेता हूँ क्या नाम है उसका, या फिर बैकग्राउंड के नाम से होगा, बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड के नाम से है। स्केल टाइप हम यहाँ पे ऐड करते हैं, स्केल टाइप सेंटर क्रॉप, और यहाँ पे हम डालना है अल्फा, और यहाँ पे करेंगे हम जीरो पॉइंट टू, इतना ही करना था। तो जीरो पॉइंट टू करते हैं हमारे पास ये ऐसा कुछ हो चुका है, राइट। ये भी काम हमारा हो गया। अब यहाँ पे हमें ऐड करना है एक रिसाइकलर व्यू, उसको हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो रिसाइकलर व्यू को मैंने ऐड किया और कंस्टेंट किया, टॉप से कंस्टेंट किया, लेफ्ट से कंस्टेंट किया, बॉटम से कंस्टेंट किया। यहाँ पे हम इसको करते हैं क्लोज, यहाँ पे हम करेंगे इसको जीरो, यहाँ पे हम इसको करेंगे जीरो, ओके। और इसको मैंने वापस कट किया, इसको मैंने किया यहाँ से जीरो और टॉप से इसको मैंने मार्जिन दे दिया सिक्सटीन डी पी का, मोर देन इनफ है। अब इसके अंदर हमें आइटम चाहिए, तो आइटम को हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। तो ड्रॉएबल को मैं यहाँ से ऑफ करता हूँ, लेआउट में जाने के बाद, न्यू पे जाने के बाद लेआउट रिसोर्स फाइल हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे आर्टिकल अंडरस्कोर आइटम। एंटर किया मैंने। अब देखो ब्लॉग आइटम से हम इसको कॉपी करते हैं और सेम सब कुछ ऐसा है, बस यहाँ पे हमारे पास बटन चेंजेस करने हैं। तो मैंने इसको यहाँ से स्प्लिट में गया और यहाँ से लेके पूरा का पूरा मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, कॉपी, कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर लिया मैंने, पूरा ही चाहिए था। तो मैं यहाँ पे गया और स्प्लिट में जाने के बाद यहाँ पे कंट्रोल ए करके कंट्रोल वी कर दिया, तो आ चुका है मेरे पास ऐसा। अब मुझे यहाँ से क्या-क्या चीज़ें नहीं चाहिए तो वो चीज़ हम यहाँ पे कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे नहीं चाहिए क्या-क्या, स्प्लिट में चलते हैं। एक तो हमें ये वाला बटन नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए और ये भी नहीं चाहिए, तो इन तीनों को करके हमने कर दिया डिलीट, राइट। बैरियर को हम यहाँ से मिनिमाइज़ करते हैं। अब अब हमें और क्या नहीं चाहिए, अब तो सब कुछ चाहिए। और इसके बाद आने के बाद रीड मोर के आने के बाद हमें यहाँ पे तीन बटन चाहिए। तो एक बटन मैंने और ऐड किया और एक बटन मैंने यहाँ पे और ऐड किया। और ये वाला बटन हमारे पास कहाँ गया, कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, और इमेज व्यू आ गया था मेरे पास, जबकि हमें बटन चाहिए था, तो बटन आ चुका है। अब इस बटन को मैं कंस्ट्रेंट करूँगा, सबसे पहले टॉप से करूँगा इस बटन के साथ, लेफ्ट से करूँगा इस बटन के साथ, और इसका स्टार्टिंग पॉइंट को करूँगा मैं इसके साथ, यहाँ पे कंस्ट्रेंट। अब ये बटन ये वाला है, इसको मैं करूँगा सबसे पहले इसके बॉटम के साथ, और इसको मैं करूँगा इसके साथ, और इसको मैं करूँगा यहाँ से कंस्ट्रेंट इसके साथ, ठीक है। अब ये वाला जो बटन है इसको मैं डिसकनेक्ट करूँगा सबसे पहले, और इसके पेरेंट के साथ कर दिया मैंने, और इसके भी मैंने यहाँ पे पेरेंट के साथ कर दिया। अब इन तीनों को सिलेक्ट करते हैं और राइट क्लिक करने के बाद इसका हम बनाएंगे चेन, जो कि हमारा होगा हॉरिजॉन्टल चेन। तो ये हमारे पास ऐसे कुछ आ चुका है। अब सबसे पहले मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ रैप कंटेंट, और इसको भी मैं कर देता हूँ रैप कंटेंट, राइट। तो जैसा है वैसा का वैसा आ चुका है। अब इस बटन में हमें यहाँ पे लिखना है टेक्स्ट में एडिट, एडिट लिख लिया मैंने, और इसके बाद मुझे इसके टेक्स्ट में लिखना है मुझे डिलीट, तो डिलीट भी हम यहाँ से लिख लेते हैं। तो डिलीट लिख दिया मैंने। अब दोनों के हमें मुझे कॉर्नर को यहाँ पे सेट करना है, तो यहाँ पे मैं डालता हूँ कॉर्नर, और कॉर्नर रेडियस में यहाँ पे मैं डाल दूँगा टेन डी पी। तो ये जैसा था वैसा हमारे पास यहाँ पे हो चुका है। इसका कलर हमें डिलीट वाले का करना है रेड, तो यहाँ से मैं डालूँगा बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड टिंट में जाने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगा रेड। रेड किया मैंने सर्च, तो रेड हमारे पास हो चुका है। यहाँ पे मैं करूँगा इसको ब्लैक, तो यहाँ से मैं डालूँगा यहाँ से बी एल ए सी के, तो कलर ब्लैक डाल दिया मैंने, और ये हमारे पास रीड मोड जैसा है वैसा का वैसा यहाँ पे रहने वाला है, राइट। अब हमें क्या करना है, कार्ड व्यू को देना है थोड़ा सा मार्जिन। तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ लिख देते हैं मार्जिन, और मार्जिन देना है मुझे लेफ्ट से या स्टार्ट से, तो स्टार्ट से मैं दूंगा इसको फाइव डी पी का, ठीक है, और एंड से भी मैं इसको दे दूंगा यहाँ से फाइव डी पी का, फाइव डी पी। अब, अब क्या करना है हमें, ये तीन चीज़ हो गया। अब यहाँ पे चलते हैं ब्लॉग आइटम पे या फिर यहाँ पे, और यहाँ पे हम सबसे पहले इसको ऐड करके देखेंगे। तो यहाँ पे हम लिखते हैं लिस्ट, और लिस्ट आइटम में जाने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगा आर्टिकल ब्लॉग आइटम, ये डाला। अब कुछ इस टाइप का हमें ये चीज़ शो होगा। तो हम टॉप से थोड़ा सा और मार्जिन देंगे या बॉटम से, जिससे थोड़ा सा और इसमें गैप आए। तो हम यहाँ चलते हैं और ब्लॉग आइटम में जाने के बाद बॉटम से मैं थोड़ा सा मार्जिन दे देता हूँ इसमें, राइट। तो मैं यहाँ पे चला और एलिवेशन के बाद मार्जिन बॉटम फाइव डी पी इतना किया मैंने, और यहाँ चलते हैं और यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, I don't know क्यों नहीं हुआ। लेआउट मार्जिन बॉटम मैंने फाइव डी पी कर तो दिया, टॉप से मैंने फाइव डी पी कर रखा है, टेन तो टेन तो ज़्यादा हो गया, फाइव किया मैंने यहाँ पे, यहाँ पे भी टेन करता हूँ तो रिफ्लेक्शन दिखेगा। तो यहाँ से मुझे ये नहीं दिख रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इसको रहने देते हैं यहाँ से, और मैं क्या करता हूँ, इसको देता हूँ मैं margin, margin bottom ten eleven D P एक बार के लिए दे देते हैं। तो इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसको मैं कट करता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है, हो जाएगा मे बी फिक्स। मैं डालता हूँ वापस से मार्जिन, यहाँ पे एंटर करने के बाद मार्जिन डालना है मुझे बॉटम से टेन डी पी, या फिर हम पैडिंग डाल के देखते हैं, padding bottom ten D P. ये भी वर्क नहीं कर रहा, वो भी वर्क नहीं कर रहा है। तो एक बार यहाँ पे चलते हैं वापस से, और इसको मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ पहले। तो इन दोनों के बीच मुझे मार्जिन चाहिए, तो मैं टॉप से भी दे ही सकता हूँ वैसे, तो चलो टॉप से ही दे देते हैं। मार्जिन टॉप फाइव डी पी है ना, इसकी जगह हम यहाँ पे कर देते हैं टेन डी पी, फिफ्टी कर देते हैं, फिफ्टी बहुत ज़्यादा हो गया, टेन करना था। इन दोनों को हम यहाँ से करते हैं रिमूव। अब वैसे भी हो जाएगा ये ten D P, control R दबाना रिफ्रेश के लिए, और टॉप से तो हो गया ये। अच्छा, ये हमारे पास पूरा आ गया, लेकिन इसके बीच के डिस्टेंस हमारे पास नहीं आया है, राइट। हमें यहाँ पे चाहिए था वो चीज़, जो वो जो चाहिए था। तो इस कार्ड के बाद तो इसको हम यहाँ पे बाद में देख लेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए अब क्या करते हैं, इसको हम यहाँ से करते हैं कट। अब ऐड आर्टिकल वाला जो है इसका हम यहाँ पे काम करना स्टार्ट करते हैं। और तो चलिए, तो सबसे पहले हम यहाँ पे इनिशलाइज कर लेते हैं अपनी बाइंडिंग को। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं private val binding extended with binding, और यहाँ पे मैं लिखूँगा activity article binding by lazy, और यहाँ लिख दूंगा मैं बाइंडिंग और activity article binding dot inflate, और यहाँ पे लिख दूंगा मैं लेआउट इन्फ्लेटर, और यहाँ पे जाने के बाद मैं लिखूँगा बाइंडिंग डॉट रूट। इतना लिख दिया, हमारी बाइंडिंग हो चुकी है कंप्लीट। अब सबसे पहले क्या करना है, हमें इसको यहाँ पे दिखाना है। तो इसको दिखाने के लिए हमारे पास दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक तो हमारा होता है एडेप्टर और एक होता है हमारा डेटा, ठीक है। तो एडेप्टर हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं सबसे पहले। तो मैं एडेप्टर वाले फोल्डर पे जाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, न्यू पे जाने के बाद कॉटलिन क्लास फाइल पे मैं सेलेक्ट करूँगा, और यहाँ पे आने के बाद मैं लिखूँगा आर्टिकल ए डी ए एडेप्टर, ठीक है। आर्टिकल एडेप्टर मैंने लिखा, और इसके अंदर मुझे तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। एक तो हमारे पास यहाँ पे पड़ेगा जो हम लिख लेते हैं यहाँ पे, एक हमारा होगा प्राइवेट वैल कॉन्टेक्स्ट, और ये हमारा कॉन्टेक्स्ट टाइप का होगा। इसके बाद हमारे पास होगा एक प्राइवेट वेर, और वो हमारा होगा जितने भी ब्लॉग होंगे ना उसके लिस्ट। तो यहाँ पे हमारे पास ब्लॉग लिस्ट के नाम से हम ले लेते हैं इसको लिस्ट, और ये हमारा किस टाइप का होगा, लिस्ट टाइप का। और इसके अंदर हम डालेंगे यहाँ पे ब्लॉग और यहाँ पे आइटम मॉडल, इसको आपको सिलेक्ट करना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको एक और वेरिएबल बनाना है प्राइवेट वैल, और इसमें हमारा होगा आइटम क्लिक लिसनर, यानी कि जो यहाँ पे बटन्स है ना इनके क्लिक में हम कुछ कुछ करवाएंगे, उस चीज़ की हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ आइटम क्लिक लिसनर, लिसनर लिखा मैंने, और इसको एक्सटेंड करूँगा मैं as a on item click listener. तो ये तीन चीज़ों की हमें यहाँ पे ज़रूरत थी। अब इसके बाद यहाँ पे आते हैं और इसको हम एक्सटेंड करेंगे एज अ, इस ब्रैकेट के बाद यहाँ पे आप एक्सटेंड करोगे as a recycler view dot adapter और यहाँ पे आप डालोगे जो भी आपका एडेप्टर का नाम आप रखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे डालूँगा ब्लॉग, सॉरी एडेप्टर में तो सबसे पहले आपको डालना है आर्टिकल, आर्टिकल एडेप्टर डॉट और आपको यहाँ पे डालना है ब्लॉग व्यू होल्डर और इतना करने के बाद आपको इसका इन्वोकेशन कर लेना है और यहाँ पे आने के बाद आपको इसको क्रिएट करना है, इम्प्लीमेंट करना है इसके मेंबर्स को, राइट। और यहाँ पे आपको इसको क्रिएट करना है, राइट क्लिक करके क्रिएट करना है क्लास और यहाँ पे आप एक क्लास इसका क्रिएट कर लोगे। इस क्लास को यहाँ से कट करो, लास्ट में जाने के बाद पेस्ट करो। आप चाहो तो उसको वहाँ भी रखना चाहो तो रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे मेरे पास एरर आ रहा है तो यहाँ पे सबसे पहले मैं इसको फिक्स कर लेता हूँ। तो ये है ऑन क्रिएटेड व्यू होल्डर, इसमें आपको एक बनाना है वेरिएबल जो कि होगा हमारा inflater, inflater equal to layout inflater dot from dot from, यहाँ लिखना है आपको पेरेंट कॉन्टेक्स्ट डॉट कॉन्टेक्स्ट। आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते थे लेकिन मैंने यहाँ पे वेरिएबल बना लिया। अब एक हमें यहाँ पे चाहिए बाइंडिंग, तो मैंने बाइंडिंग लिखा, इक्वल टू किया। अब कौन से लेआउट को हमें यहाँ पे बाइंड करना है, तो हमने यहाँ पे किस नाम से बनाया, आर्टिकल के नाम से। तो article item binding dot inflate और यहाँ पे हम डाल देंगे इन्फ्लेटर जो भी हमने यहाँ पे बनाया था, और यहाँ पे लिखेंगे हम पेरेंट और यहाँ पे हम लिख देंगे फॉल्स। इतना कर दिया आपने और यहाँ पे आप रिटर्न कर दो, रिटर्न जो भी हमारे व्यू होल्डर का नाम है, राइट। और इसके बीच में आप डाल दो बाइंडिंग, राइट। और यहाँ पे मेरे पास एरर आ रहा है और आर्टिकल आइटम बाइंडिंग मैंने यहाँ पे कर दिया, फिर भी हमारे पास ये एरर आ रहा है। और ये जो एरर है हमारे पास ये यहाँ से फिक्स हो जाएगा। जो हमारा क्लास हमने जो बनाया था ये थोड़ा सा गलत बन गया है। सबसे पहले आपके इसके आगे लगाना है एक तो इनर क्लास और इसके बाद आपको इसको एक्सटेंड करना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले लिखना है प्राइवेट वेल बाइंडिंग और यहाँ पे आपको लिखना है एक्टिविटी आर्टिकल बाइंडिंग और इसको हमें एक्सटेंड करना है as a recycler view dot view holder और लास्ट में आपको करना है बाइंडिंग डॉट रूट। इतना करने के बाद आपके पास यहाँ से एरर चल जाएगा, प्लस आपके पास अब यहाँ पे एरर है, राइट। तो ये भी एरर हमारे पास अभी चल जाएगा। और यहाँ पे एक्टिविटी आर्टिकल की जगह यहाँ पे आएगा एक्टिविटी आइटम या फिर आर्टिकल आइटम बाइंडिंग आएगा। ये मैंने गलत लिख लिया तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ वापस से आर्टिकल आइटम बाइंडिंग और आपको इसको यहाँ से क्लोज करना है और जितने भी एरर थे वो अब आपके पास यहाँ से चला जाएगा, राइट। तो इसका काम भी हमारे पास हो चुका है और इसका काम थोड़ा सा भी बाकी है। अब पहले सबसे पहले गेट आइटम काउंट में हम यहाँ पे लिखेंगे return blog list dot size, यानी कि जितना इसका साइज होगा उतना हमारे पास एडेप्टर में लिस्टें बन जाएगी। अब ऑन व्यू होल्डर पे हमें क्या करना है, यहाँ पे एक बनाना है, क्रिएट करना है एक ब्लॉग आइटम और इक्वल टू करना है इसको ब्लॉग आइटम लिस्ट और इसके बाद आपको इसका लेना है यहाँ से पोजीशन और इसके बाद आपको लिखना है होल्डर डॉट बाइंड और ब्रैकेट के अंदर आप लिख लोगे ब्लॉग आइटम। अब इतना करने के बाद आपको इस पर राइट क्लिक करना है बाइंड पे और क्रिएट मेंबर करना है और आपको इसको सिंपली जो आए आपको इसको यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। अब इसमें हम क्या करेंगे, जितने भी व्यूज़ होंगे ना, इसके व्यूज़ होंगे, इस पे हम यहाँ पे चीज़ों को सेट करवाएंगे। ये काम हमने पहले से कर रखा है, कहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि हमारे पास ये सेम है लगभग लगभग, थोड़े से चेंजेस है, वो भी बटन का, वो हम यहाँ से कर लेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा ब्लॉग वाला एडेप्टर है हम यहाँ पे चलते हैं और ऑलमोस्ट वही काम हम भी यहाँ पे भी कर रहे हैं। तो मैं जो भी यहाँ से लेके यहाँ से लेके मैं यहाँ तक की कोड को मैं कॉपी कर रहा हूँ, देख लेना आप, ठीक है। अब यहाँ पे जाने के बाद मैं इसको सबसे पहले क्लोज करता हूँ और यहाँ पे मैं जाता हूँ एडेप्टर पे और यहाँ पे जाने के बाद मैंने इसको पेस्ट कर दिया, राइट। अब एक चीज़ ब्लॉग आइटम मॉडल की जगह यहाँ पे सबसे पहले मुझे दूसरा यहाँ पे डालना होगा, वो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मुझे मेरा डलेगा ब्लॉग आइटम। तो ये हमारे सारे एरर यहाँ पे फिक्स हो चुके हैं। अब इन दोनों वेरिएबल की हमें यहाँ पे काम नहीं है तो इसको मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया। एक हेडिंग वाला सेट हो गया हमारे पास, प्रोफाइल इमेज सेट हो गई, ठीक है। उसके बाद यूज़र नेम सेट हो गया, डेट सेट हो गया, पोस्ट सेट हो गया। अब लाइक काउंट, लाइक काउंट की यहाँ पे हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक हमारे पास काम हो चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इतना होने के बाद हमें चलना है सबसे पहले आर्टिकल एक्टिविटी में और यहाँ पे हमें इसको अब सेट करवाना है। तो यहाँ पे हमें कुछ कुछ वेरिएबल की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हम उसको इनिशियलाइज कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ प्राइवेट लेट इनिट वेर और यहाँ लिखूँगा मैं डेटाबेस रेफरेंस और यहाँ पे मैं लिखूँगा प्राइवेट वैल ऑथ और यहाँ पे मैं इसको एग्जेंट कर दूँगा as a Firebase auth dot get instance, okay. और फायरबेस ऑथ इक्वल टू मुझे यहाँ पे करना था Firebase auth dot get instance और इसके बाद एक और private val sorry let init var और मैं इसको यहाँ पे डालूँगा ब्लॉग एडेप्टर, और यहाँ पे मैंने इसको ले लिया एज अ ब्लॉग एडेप्टर नहीं लेना है, जो भी हमारा एडेप्टर हमने वो बनाया वो हमें यहाँ पे लिखना है। तो आर्टिकल एडेप्टर को आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है, राइट। तो ये तीन वेरिएबल हमारे पास यहाँ से काम आएंगे। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, एक यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे लेंगे हम करंट यूज़र की आईडी हमें यहाँ पे चाहिए, क्योंकि हम जो भी पोस्ट यहाँ पे शो करवाएंगे वो उसी करंट यूज़र का होगा, राइट। तो हम यहाँ पे एक बनाएंगे वेरिएबल जो कि हमारा होगा करंट यूज़र आईडी और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ऑथ डॉट करंट यूज़र और इसको हम लगा लेंगे डॉट यू आई डी। इतना हमने लगाया, इससे हमारे पास करंट यूज़र की डिटेल आ जाएगी। इसके बाद हम बनाएंगे एक वेरिएबल जिसमें हमारा रिसाइकलर भी होगा और इक्वल टू कर देंगे हम इसको बाइंडिंग डॉट और जो भी हमारा रिसाइकलर व्यू का नाम है वो हम यहाँ पे डाल देंगे। तो रिसाइकलर व्यू हमारा दिख नहीं रहा है, तो हम यहाँ पे चलते हैं और इस रिसाइकलर व्यू का हम कोई नाम दे देते हैं। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, आईडी डालता हूँ मैं, और आईडी डालने के बाद मैं यहाँ पे डालूँगा आर्टिकल रिसाइकलर व्यू। इतना डाला मैंने, तो ये हमारे पास एरर दिखा रहा है, ऐसा क्यों? एक बार मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी, इसको करता हूँ मैं यहाँ से सबसे पहले रिमूव, और यहाँ पे चलते हैं डिज़ाइन पे, एट्रीब्यूट में आईडी हमें यहाँ पे डालनी है। आईडी मैंने डाला, अब ये डल चुका है, लेकिन एरर हमारे पास अभी भी ये शो कर रहा है। मैं इसको यहाँ से स्मॉल कर लेता हूँ, आर्टिकल रिसाइकलर व्यू ऐसे तो हम डाल सकते हैं। अभी भी एरर आ रहा है हमारे पास, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको इसको डरने की ज़रूरत नहीं है। बिल्ड में जाके क्लीन करना है प्रोजेक्ट को और वापस से जाके आपको इसको बिल्ड में जाने के बाद रीबिल्ड कर लेना है। अगर अब भी एरर आएगी तो हम इसको ज़रूर फिक्स करेंगे और देखेंगे क्या इशू है। एक बार बिल्ड होने देते हैं। ओके, अब यहाँ पे मेरे पास एरर आ रहा है, बाकी यहाँ से एरर मेरा जा चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे तो हमें अभी काम करना ही है, तो एरर आएगा ही। तो चलो ये काम भी हमारा फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे हम लिख देंगे आर्टिकल रिसाइकलर व्यू। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, recycler view dot layout manager equal to कर देंगे हम इसको लीनियर लेआउट मैनेजर, और इसके अंदर हम पास कर देंगे दिस, राइट, कॉन्टेक्स्ट में हम डाल देंगे दिस। इतना कर दिया हमने। अब हमें क्या चाहिए, डेटा चाहिए किस चीज़ का, जो भी हमने सेव करवाया है वहाँ पे डेटा, उस चीज़ का हमें यहाँ पे लिस्ट चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले हमें डेटाबेस का रेफरेंस चाहिए होगा, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ गेट डेटा फ्रॉम डेटाबेस, यानी कि get save blog data, get saved blog data from database, इतना मैंने लिख लिया। अब इसके बाद यहाँ पे सबसे पहले मुझे एक डेटाबेस का रेफरेंस चाहिए होगा, तो मैं डेटाबेस रेफरेंस इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको Firebase database dot get instance, और इसके अंदर आपको पता ही है क्या पास करना है, जो हमारे सबसे पहले कहीं पे होगा हमारा यूआरएल, वो हमें यहाँ पे पास करना है, जो कि हमारा मेन एक्टिविटी में है। तो मेन एक्टिविटी में चलते हैं हम और यहाँ से करते हैं इसको कॉपी, यहाँ से लेके यहाँ तक, और इसको हम करते हैं यहाँ से रिमूव, और यहाँ पे चलने के बाद इसको हम यहाँ पे कर देंगे पेस्ट। इतना किया मैंने।
और लास्ट में जाके डॉट गेट रेफरेंस और यहाँ पे हम डाल देंगे कहाँ पे हमारे पास वो ब्लॉग सेव है। तो ये हमारे पास है Blogs के अंदर जाके, Blogs के अंदर, तो मैंने यहाँ पे Blogs लिख दिया और एंटर करते हैं। अब मेरे को मिल गया यहाँ पे डेटाबेस का रेफरेंस, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा database reference dot add value event listener. यहाँ पे सेम हम करेंगे ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और इसको हम करेंगे value event listener, value event listener, और यहाँ पे हम बनाएंगे करली ब्रेसेस और इसके मेंबर्स को हम यहाँ से कर लेंगे इम्प्लीमेंट। तो दो मेंबर्स इसके इम्प्लीमेंट हो चुके हैं ये। अब इसमें हमें डेटा को ऐड करवाना है एक लिस्ट में, जो कि हमारा होगा ब्लॉग लिस्ट। तो यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ वेरिएबल जो कि हमारा होगा ब्लॉग लिस्ट के नाम से। Blog saved, saved list equal to कर दिया मैंने इसको। ये किस टाइप का हमारा लिस्ट होगा, एरे लिस्ट, और इसके अंदर हम डाल देंगे ब्लॉग आइटम मॉडल, ठीक है। और यहाँ पे हम डाल देंगे, एक्सटेंड कर देंगे इसको। अब यहाँ पे एक लूप लगाएंगे जिससे हम इस एरे लिस्ट में हम सारे डेटा को ऐड कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एक बार पोस्ट स्नैपशॉट और यहाँ पे मैं कैपिटल एस कर लेता हूँ और यहाँ पे लिखेंगे इन स्नैपशॉट, जिसमें मतलब इसमें स्नैपशॉट में हमें यहाँ पे मिल रहा है डॉट चिल्ड्रन, ठीक है। और अगर इसमें जो मिल रहा है हमें उसको हमें यहाँ पे एक बनाना है वेरिएबल ब्लॉग के नाम से, ब्लॉग सेव्ड के नाम से, आप कुछ भी बना सकते हो, आपकी मर्जी है। और इक्वल टू कर देता हूँ मैं इसको post blog snapshot, sorry post snapshot dot get value, और गेट वैल्यू करने के बाद हम यहाँ पे डाल देंगे blog item model scope resolution class dot Java, और इसमें हमारे पास, आ, ब्लॉग का वो आ चुका है। अब यहाँ पे एक कंडी लगाएंगे हम condition, if blog saved is not equal to null, अगर ये नल नहीं है, और, और एक चीज़ हमें यहाँ पे ऐड करवानी है क्योंकि ये करंट यूज़र के लिए होगा, तो current user ID equal to equal to यहाँ पे हम कर देंगे blogged saved dot user ID. यहाँ पे आपको मिल जाएगा यूज़र आईडी, आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो एक सेकेंड, अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे जाना है और जाने के बाद आप यहाँ पे एक क्रिएट कर सकते हो यूज़र आईडी, जिससे क्या होगा मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। बेसिकली यहाँ पे होगा क्या कि जो भी ब्लॉग को वो सेव कर रहेगा ना, उसके लिए पर्टिकुलर एक एक आईडी होगी जिसको हम बता देंगे कि हाँ इस आईडी ने इसको लाइक किया या फिर सेव किया है, राइट। तो यहाँ से हम इसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मुझे लिखना था एक वैल यूज़र आईडी, और ये हमारा होगा स्ट्रिंग टाइप का, और ये हमारा होगा बाय डिफ़ॉल्ट नल, नल लिख दिया हमने। और इसके बाद आने के बाद एक लगा दिया मैंने कॉमा, और नीचे आने के बाद आपको इसको कर देना है कंट्रोल डी, तो आपको ये फिक्स हो जाएगा, क्योंकि सेम चीज़ हमें लिखनी थी यूज़र आईडी के लिए, तो वो भी हमारे पास ऑटोमेटिक बन के आ चुकी है। अब यहाँ पे यहाँ पे चलो और आपको यहाँ पे अब मिल जाएगा आपका यूज़र आईडी। तो यूज़र आईडी मिल गया आपको, इतना करना था। अब इसके बाद आप बना लो करली ब्रेसेस, मतलब ये हमने कंडीशन लगाया है कि जो सेव ब्लॉग है वो नल नहीं है और करंट इक्वल टू है हमारे ब्लॉग डॉट यूज़र आईडी के। ये अभी हम यहाँ पे ऐड करेंगे, अभी फ़िलहाल नहीं है उसमें। तब हम यहाँ पे क्या करेंगे, कर दो ब्लॉग सेव्ड के अंदर हम क्या कर देंगे, सॉरी ब्लॉग लिस्ट के अंदर, ब्लॉग सेव्ड लिस्ट के अंदर इसको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम डाल देंगे इट, सॉरी क्या डालेंगे हम यहाँ पे, जो हमारा ब्लॉग सेव्ड है। तो इससे क्या होगा, जितने भी ब्लॉग्स यहाँ पे इसमें होंगे वो हमारे पास सेव्ड लिस्ट में जाके ऐड हो जाएगा, राइट। और अगर ऐसा होगा तो हमारे पास एक एरे लिस्ट बनेगी और उसमें जाने के बाद भी हमारे पास ये चीज़ें सेव हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, इस वाले ब्लॉक के बाहर आना है आपको और यहाँ पे आपको एंटर करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा ब्लॉग एडेप्टर डॉट और यहाँ पे क्या कर दोगे आप, सेट डाटा करोगे और यहाँ पे आप डाल दोगे ब्लॉग लिस्ट को, ब्लॉग सेव्ड लिस्ट को, राइट। अब आपको इसके करना है राइट क्लिक और इसको करना है क्रिएट मेंबर और ये आपका एडेप्टर में जाके ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ, ये हमारा मेंबर इम्प्लीमेंट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको लिखना है दिस डॉट ब्लॉग लिस्ट और इक्वल टू आपको कर देना है यहाँ पे ब्लॉग सेव्ड लिस्ट और यहाँ पे आप क्या कर दोगे, नोटिफाई डेटा चेंज, इतना कर दिया। अब आपको वापस आना है किसमें, आपके एक्टिविटी में आना है, आर्टिकल एक्टिविटी में, और आपका यहाँ का एरर जो था वो अब यहाँ से जा चुका है, ओके। और अगर आप यहाँ पे ऑन कैंसिल्ड में अगर हमारा डेटा ऐड होने में कोई दिक्कत हो जाती है तो आप यहाँ पे सिंपली सा एक मैसेज शो करवा लो, टोस्ट, यहाँ पे लिख दो आप कॉन्टैक्ट में दिस और मैसेज में आप लिख दो यहाँ पे एरर लोडिंग ब्लॉग, यानी कि सेव्ड ब्लॉग, सेव्ड ब्लॉग्स और लोडिंग लिख दिया मैंने यहाँ पे। और ये जो एरर आ रहा है आपको, इसके आगे आपको लगाना है एट द रेट और जो भी आर्टिकल, जो भी एक्टिविटी है आपका नेम, उसको आपको यहाँ पे ऐड कर देना है। इतना करने के बाद लास्ट चीज़ आपको क्या करना है, इसको सेट करवाना पड़ता है हमें एडेप्टर को। तो यहाँ पे हम लिखेंगे recycler view dot adapter equal to blog adapter और ये काम हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले ओपन करना है आपका ऐड आर्टिकल ब्लॉग, क्योंकि हम यहाँ पे एक यूज़र आईडी क्रिएट कर रहे थे उसको हमें यहाँ पे ऐड भी करना होगा, जिससे क्या होगा कि जितने भी ब्लॉग होगा ना उसको हम यहाँ पे एक यूज़र कर यूज़र आईडी देंगे और उसके थ्रू ही हम वहाँ पे सेव करवा के उसको यूनिकली आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो यह आपका डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन के आगे आप लिख दोगे यहाँ पे यूज़र आईडी और एक आप लगाओगे यहाँ पे कॉमा, और इतना कर दिया आपने। और इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। अब मैं इसको री रन करूँगा एप्लीकेशन को और, और आपका जो पुराना ब्लॉग होगा उसको आपको यहाँ से डिलीट करना होगा, वरना हो सकता है आपका जो ब्लॉग है वो मतलब जो भी हमारा एप्लीकेशन है वो क्रैश कर जाए। ओके, और सारे यूज़र में मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, इसको भी मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया। ओके, लाइक्स को भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, सेव ब्लॉग को भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, लाइक्स को मैंने यहाँ से डिलीट किया। अब मैंने ऐड किया यहाँ पे सबसे पहले एक ब्लॉग, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ S S S S S S, ठीक है, और यहाँ पे मैंने ऐड किया। अब इसको मैं करूँगा यहाँ पे सेव। अब इस वाले क्लिक पे मैंने लगा रखा है सेव ब्लॉग, और यहाँ पे हमारे पास जो भी ब्लॉग हमने सेव किया था वो हमारे पास यहाँ आ चुका है। अब मैं एक और करता हूँ यहाँ पे क्रिएट, ठीक है, और यहाँ पे मैंने कर दिया एक ए ए ए के नाम से, और इसको भी मैं यहाँ से ऐड करूँगा। लेकिन अब जाके यहाँ पे देखेंगे तो हमारे पास सिर्फ सिंगल शो हो रहा है जो कि हमने सेव किया है। अगर मैंने इसको अनसेव कर दिया तो अब ये गायब नहीं हुआ है क्योंकि लास्ट आइटम है। अब मैं वापस जाके अगर वापस आता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास कुछ भी नहीं दिख रहा है। ओके, अब अगर मैं ये जो मेरे पास यहाँ पे सेव दिख रहा है लेकिन ये सेव है नहीं, तो ये भी हमारे पास शायद अब हट जाएगा। चेक कर लेते हैं, अगर कोई दिक्कत होगी तो हट चुका है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और इसको मैं ए ए वाला अब यहाँ पे सेव करूँगा तो ये मेरे पास ए ए वाला यहाँ पे दिख रहा है। अब मैं अगर इसको भी सेव करूँगा तो ये भी हमें यहाँ पे दिख रहा है। अब इसको वेरीफाई करने के लिए कि दूसरे यूज़र में यहाँ पे हमारे पास शो हो रहा है या नहीं, वो हम यहाँ पे करवा लेंगे। तो लॉग आउट कर लेते हैं हम इसको, और ये जो हमारा करंट यूज़र है वो कौन सा वाला है, वन टू थ्री फोर फाइव वाला है। तो इसको हम यहाँ से पहले करेंगे लॉग आउट। लॉग आउट किया हमने, अब यहाँ से Login करेंगे और Login पे जाने के बाद हम एक यूज़र को यहाँ पे Login कर लेंगे जो कि हमारा है S at the rate Gmail dot com वाला कर लेते हैं। तो S at the rate Gmail dot com और यहाँ पे हम डालेंगे one two three four five six, one two three four five six, और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको Login, और Login सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पे मेरे पास लॉग वो जो blog post था वो शो नहीं हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे सेव करता हूँ तो ये मेरे पास यहाँ पे शो हो रहा है। अब मैं उसको कर, जो पहला वाला यूज़र था हमारा one two three four five six वाला, उसको मैं यहाँ पे Login करूँगा। अब मैं यहाँ पे लॉग आउट करता हूँ और मैं वापस से यहाँ पे Login करूँगा one two three four five six at the rate Gmail dot com और one two three four five six, और इसको मैंने कर दिया यहाँ से Login. तो देखो इसमें मेरे पास इसका डेटा शो हो रहा है और उसमें हमारे पास उसका डेटा शो हो रहा है, राइट। तो ये हमने यहाँ पे किया था, तो इतना काम हो गया हमारे पास, मतलब ब्लॉग को हम सेव भी कर पा रहे हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सेव करने के बाद मतलब उसको शो भी कर पा रहे हैं। अब लास्ट काम हमें जो करना है, देखो एक ऐड न्यू आर्टिकल पे जाते तो हमारे पास एक यहाँ पे आ रहा है, तो इसको हम यहाँ पे फिक्स कर लेंगे, तो छोटा सा काम है। अब योर आर्टिकल में हमें क्या दिखाना है, जितने भी इसके पर्सनल आर्टिकल्स होंगे ना वो हमें यहाँ पे बेसिकली शो करवाने हैं। तो इसके लिए भी हम यहाँ पे कर लेते हैं और इस इशू को भी हम यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं, ऐड न्यू आर्टिकल वाला। तो हम सबसे पहले चलते हैं प्रोफाइल पे, यहाँ पे आते हैं और ये जो हमारा है प्रोफाइल एक्टिविटी, प्रोफाइल एक्टिविटी आने के बाद देखो आपके पास ऐड न्यू ब्लॉग वाला है, इसके अंदर मैंने डाल रखा है सेव्ड आर्टिकल, इसकी जगह आपको यहाँ पे डालना है ऐड आर्टिकल एक्टिविटी। तो ये हमारा फिक्स हो चुका है। तो अब हमें जो शो करवाना है इस चीज़ को यहाँ पे हमें शो करवाना है, राइट। तो ये भी हमारा शो कर चुका है, लेकिन एक मिस्टेक लग रही है मुझे, एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ। जो सेव्ड आर्टिकल है वो हमारे पास सेव्ड वाला तो काम कर गया, और मैं इसको रीरन करता हूँ और योर आर्टिकल वाला भी हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि वो भी काम कर रहे हैं नहीं। तो मैं यहाँ पे गया और योर आर्टिकल पे मैंने क्लिक किया तो हमारा एप्लीकेशन कर जाता है क्लोज। ओके, तो हम इसको फिक्स करेंगे यहाँ पे, और मैं एप्लीकेशन को करता हूँ सबसे पहले यहाँ पे, यहाँ पे चलते हैं। ओके, हम डायरेक्ट ही यहाँ पे देख लेते हैं क्या इशू है। तो यहाँ पे हमारे पास आ रहा है अनेबल टू स्टार्ट एक्टिविटी, जो भी आर्टिकल है हमारा यहाँ पे uninitialize property late init var blog has been not initialize. यहाँ पे हमारे पास ये एरर दिखा रहा है, यानी कि हमने लेट इनिट वेयर को हम यहाँ पे नहीं किया है। एक मिनट मैं चेक कर लेता हूँ क्या इशू है, और मैं वापस चलता हूँ यहीं पे, और यहाँ पे आने के बाद मैं लास्ट में चलूँगा बिल्कुल, और यहाँ पे हमारा बता रहा है, यहाँ पे हमारे पास इसमें इशू है जिसके वजह से हमारा एप्लीकेशन कर रहा है क्रैश। तो इसको फिक्स करने के लिए सिंपल सा आपको क्या करना है, इसको आपको करना है यहाँ से कट। जब डेटा सारा कुछ आ जाएगा ना तब जाके आपको इसको क्या करना है, ओके सॉरी ये सही है, यहाँ पे बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। ओके, हमने यहाँ पे सिंपल सा क्या किया था, इनिशलाइज नहीं किया था। ब्लॉग एडेप्टर इक्वल टू आपको क्या कर देना है, आर्टिकल एडेप्टर आपको इतना सा कर देना है। अब मैं इसको रन करता हूँ, उससे पहले लेकिन एक मिस्टेक आ चुकी है। यहाँ पे मेरे को दिख रहा है दिस कॉन्टेक्स्ट, और दिस के बाद आपको लिखना है यहाँ पे एम्प्टी लिस्ट, एम्प्टी लिस्ट, और इसके बाद आपको लिखना है यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाना है आपको यहाँ पे, और इसको एक्सटेंड करना है as a item click listener, क्योंकि यहाँ पे हमने जो हमारा एडेप्टर है आर्टिकल एडेप्टर, इसमें हमने यहाँ पे तीन आर्ग्यूमेंट यहाँ पे पास कर रखे हैं। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैं चलता हूँ सबसे पहले एडेप्टर पे, और यहाँ पे मैं एक इंटरफेस को यहाँ पे क्रिएट करूँगा, राइट। तो इसके लिए हम यहाँ पे इंटरफेस यहाँ पे मैंने क्रिएट किया, और यहाँ पे मैं लिखूँगा as a on item click listener, इतना मैंने यहाँ पे डाला। या फिर आप इस पर राइट क्लिक करके, ओके यहाँ से नहीं कर सकते, आप यहाँ पे लिख दो लिस्टनर, और मेरे पास ये ऑप्शन अभी भी नहीं आया, तो आना चाहिए मेरे पास ये ऑप्शन ऑन आइटम क्लिक, और मैं इसको डायरेक्ट यहाँ से क्या कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ। एक काम करते हैं, इसको कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट किया और यहाँ पे मैंने करली ब्रेसेस लगाया। तो अब हमारे पास ये चीज़ आ चुकी है बिल्कुल। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, तीन फंक्शन को यहाँ पे क्रिएट करना है मुझे। फंक्शन एक हमारा होगा ऑन एडिट के लिए, एडिट क्लिक जो कि हमारा होगा ब्लॉग blog item dot blog model. अब इसको मैं कंट्रोल डी कंट्रोल डी कर लेता हूँ। एक हमारा एडिट के लिए हो जाएगा, एक रीड मोर के लिए हो जाएगा और एक हमारे पास हो जाएगा डिलीट के लिए, ठीक है। ये हमने यहाँ पे तीन फंक्शन क्रिएट कर लिए। अब हम चलते हैं यहाँ पे। अब ऑब्जेक्ट में आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है ऑन आइटम क्लिक लिसनर और इसके बाद आपको लगाना है करली ब्रेसेस और इसके मेंबर्स को आपको कर लेना है यहाँ पे इम्प्लीमेंट। तो मैं यहाँ पे गया, इम्प्लीमेंट मेंबर पे गया, तो तीन मेंबर्स मुझे यहाँ पे मिल चुके हैं। इसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, इसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, इसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, राइट। अब हम इसको रन करते हैं और अब जाके चला के देखते हैं कि हमारा अभी भी वर्क कर रहा है या नहीं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाने के बाद ये और आर्टिकल पे जाना है और यहाँ पे हमारे पास आर्टिकल्स हमारे आ चुके हैं, राइट। अब मैं आपको दिखा देता हूँ दूसरा Login, दूसरे यूज़र से भी Login करके कि जो हमारा वन टू थ्री वाला है और इसके अलावा जो दूसरा हमारा वो है, दूसरा हम हमने क्रिएट नहीं किया है। एक बार मैं वापस यहाँ पे क्रिएट करता हूँ और इससे पता चल जाएगा कि हमने कौन से यूज़र से मैंने यहाँ पे Login किया है। तो ये वन टू थ्री वाला है। अब मैं यहाँ पे जाके लॉग आउट करता हूँ सबसे पहले तो, और एक और ब्लॉग यहाँ पे मैं क्रिएट करूँगा किसी किसी और यूज़र के नाम से। तो यहाँ पे मैं डालूँगा S at the rate Gmail dot com और वहाँ पे डाल देता हूँ one two three four five six. ये डाला मैंने, Login किया। अब देखो यहाँ पे मुझे इसका आर्टिकल एक भी मुझे यहाँ पे शो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसने आर्टिकल्स यहाँ पे अब तक क्रिएट ही नहीं किए हैं। अब जैसे मैं यहाँ पे एक आर्टिकल मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ तो मेरे पास क्या होगा, ऑटोमेटिकली जो इसके यहाँ पे जाने के बाद मेरे पास आर्टिकल्स यहाँ पे इसका शो हो जाएगा, राइट। तो ये भी काम हमारा परफेक्टली वर्क कर चुका है। अब हम, हमें करना क्या है, एक तो हमें इसको रीड करना है, एडिट करना है और डिलीट का फंक्शनैलिटी हमें इसमें इम्प्लीमेंट करना है, राइट। तो इनके लिए हम यहाँ पे इंटरफेस क्रिएट किया था हमने सबसे पहले अपने एडेप्टर में। तो सबसे पहले अपने एडेप्टर पे आ जाओ। तो आर्टिकल एडेप्टर पे हम यहाँ पे आ चुके हैं। सबसे पहले जितने भी ये अनवांटेड कोड है इसको हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं क्योंकि इनकी हमें वैसे भी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। अब आइटम क्लिक लिसनर जो है हमारा, इसको हम यूज़ करके यहाँ पे वर्क करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, कमेंट करूँगा हैंडल रीड मोर क्लिक, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे लिखाऊँगा आइटम, आइटम नहीं सॉरी, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको बाइंडिंग डॉट रीड मोर का आपके पास बटन है, read more button dot set on click listener, और यहाँ पे आपके बाद आपको लिखना है item click listener dot on D delete click, और इसके अंदर आपको पास कर देना है आपका ब्लॉग आइटम। इतना किया मैंने। अब मैं इसको क्या कर लेता हूँ, कंट्रोल कॉपी करके यहाँ से मैं एंटर करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, एंटर करता हूँ, पेस्ट करता हूँ। अभी रीड मोर की जगह हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा, एक तो हमारे पास था डिलीट बटन, तो डिलीट बटन के नाम से मुझे यहाँ पे कुछ मिल नहीं रहा है, मैं चेक कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। कंट्रोल स्पेस दबाया मैंने, तो मैं यहाँ पे जाके सबसे पहले खुद ही जाके चेक कर लेता हूँ मैं। एक रीड है, एक एडिट है, तो बटन मेरे पास यहाँ पे लिखा है ऑन नॉर्मली, तो यहाँ पे मैं डालूँगा एडिट और यहाँ पे डाल दूंगा मैं कैपिटल बी और रिफैक्टर कर देते हैं इसको, और यहाँ पे मैं डाल दूंगा इसको delete button, delete button एंड पे चलते हैं और टू को हम यहाँ से रिमूव करके रिफैक्टर करते हैं। इतना सा काम करना था। अब यहाँ पे जाने के बाद मुझे मिल जाएगा यहाँ पे डिलीट या फिर एडिट, एडिट बटन, और यहाँ पे मुझे मिल जाएगा अपना डिलीट बटन। तो डिलीट बटन अभी भी शायद रिफैक्टर नहीं हुआ, तो डिलीट की कैपिटल डी है तो इसको हम स्मॉल कर लेंगे वापस से, रिफैक्टर करते हैं, वापस चलते हैं अपने एडेप्टर में और यहाँ पे मुझे मिल जाएगा अब डिलीट बटन के नाम से एक आईडी, राइट। अब यहाँ पे मुझे सबसे पहले एडिट वाले में यहाँ पे डालना है on edit click, on edit click. इसके बाद मुझे यहाँ पे पेस्ट करना है on delete, delete click, edit click, और ये हमारे पास क्या था, रीड मोर क्लिक। तो इसको सबसे पहले कर लो आप रीड मोर क्लिक। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे क्रिएट कर दी है। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है। एक बार सबसे पहले मैं यहाँ पे handle, handle, edit click, handle, यहाँ पे मैं लिख दूँगा डिलीट क्लिक। इतना काम किया। अब आपको यहाँ पे चलना है सबके, आप सबसे पहले आपको अपने आर्टिकल एक्टिविटी में, और यहाँ पे आपको तीन फंक्शन मिल रहे थे, ऑन एडिट, ऑन रीड और ऑन क्लिक, राइट। यहाँ पे आपको आने के बाद डिलीट करवाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, सिंपल छोटा सा कोड करना है आपको यहाँ पे, डिलीट ब्लॉग पोस्ट, और इसके अंदर आपको यहाँ पे डालना है ब्लॉग आइटम, और इसको हमें फंक्शन को यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं क्रिएट करूँगा, ठीक है। अब इसके अंदर भी हम कर लेंगे डिलीट करने की फंक्शनैलिटी। तो डिलीट करने के लिए हमें यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा सबसे पहले एक वेरिएबल जिसमें हमारे पास हो जाए आ जाएगी पोस्ट की आईडी। तो पोस्ट आईडी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, इक्वल टू कर देता हूँ इसको मैं ब्लॉग आइटम डॉट, यहाँ पे मुझे किस में मिल रहा है वो पोस्ट आईडी में मुझे यहाँ पे मिल रहा है, राइट। बेसिकली हम पोस्ट आईडी को डिलीट करेंगे तो सारा डेटा हमारे पास ऑटोमेटिक यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। तो अब क्या करना है मुझे, एंटर करते हैं और यहाँ पे जाने के बाद गेट, सॉरी गेट नहीं करेंगे हम, यहाँ पे डायरेक्ट एक वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हमारे पास होगा ब्लॉग पोस्ट रेफरेंस और इक्वल टू कर देंगे हम इसको डेटाबेस रेफरेंस डॉट चाइल्ड, और इसमें हमें मिल जाएगा अपना पोस्ट आईडी, राइट। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे रिमूव करेंगे, रिमूव द ब्लॉग पोस्ट, और एंटर करते हैं और यहाँ लिखते हैं हम blog post reference dot remove value dot add on success listener, और यहाँ पे हम एक सिंपल सा मैसेज शो करवाएंगे टोस्ट दिस, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा blog post deleted successfully, right. इतना आपको लिखना था। और अगर आपका यहाँ पे फेल हो जाता है तो यहाँ पे लिखाना है आपको dot add on failure listener, और सेम मैसेज को यहाँ से मैं करता हूँ कॉपी यहाँ पे आने के बाद, और सक्सेस की जगह ब्लॉग पोस्ट डिलीट अनसक्सेसफुल यहाँ पे मैं लिख दूंगा, राइट। तो अनसक्सेसफुल यहाँ पे मेरे पास लिखा हुआ आ जाएगा। तो इससे हमारा पोस्ट जो है ना वो डिलीट यहाँ पे करेंटली हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, एक एडिट वाली फंक्शनैलिटी भी यहाँ पे हमें इंप्लीमेंट करनी है, लेकिन उसके लिए भी हमें एक क्रिएट करना पड़ेगा एक्टिविटी। तो इससे पहले हम यहाँ पे डिलीट की फंक्शनैलिटी को यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि हमारा ब्लॉग पोस्ट यहाँ पे डिलीट हो रहा है या नहीं। तो मैंने इसको रन किया। अब देखो यहाँ पे मेरे पास एस नाम से आ रहा है एक आर्टिकल जिसका नाम है सूरज शर्मा। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, योर आर्टिकल पे गया, मैं जैसे डिलीट पे क्लिक करूँगा तो डिलीट हमारा हो चुका है आइटम। और यहाँ पे मैं जाने के बाद अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे ब्लॉग पोस्ट नहीं आएगा। और अभी भी हमारे पास ये नहीं आ रहा है क्योंकि वो सूरज के नाम से था और ये वन टू थ्री फोर वाला है। तो हमने डिलीट की फंक्शनैलिटी को यहाँ पे इंप्लीमेंट कर लिया है, राइट। अब हमें एक रीड मोर की फंक्शनैलिटी चाहिए सबसे पहले, और उसके बाद हम एडिट भी यहाँ पे हम करवा लेंगे। तो रीड मोर के क्लिक पे हम चलते हैं। रीड मोर के क्लिक पे हम आ चुके हैं और यहाँ पे आपको क्या करना है, एक वेरिएबल बनाना है। इसमें आपको डालना है इंटेंट और इक्वल टू करते हैं हम इंटेंट, और यहाँ पे हम सबसे पहले डालेंगे दिस, और यहाँ पे आपको लगाना है एट द रेट, वरना आपके पास आएगी एरर। और यहाँ पे आप क्या करोगे, read more, okay, read more activity colon colon class dot Java, आपको जहाँ पे जाना है वो आप बता दोगे। और इंटेंट में हम यहाँ पे क्या करेंगे, डॉट पुट एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे करना है, और यहाँ पे आप डालोगे किसको, ब्लॉग आइटम, और यहाँ पे आप डाल दोगे सिंपल सा ब्लॉग आइटम। इतना किया और इसके बाद आपको क्या करना है, स्टार्ट करना है एक्टिविटी, और इसमें आप पास कर दोगे आपका इंटेंट। अब आपके पास आ रहा होगा पुट एक्स्ट्रा में एरर। तो ये एरर क्या बोल रहा है हमारे पास कि इसको आप क्या कर दो, ये हमारे पास आईडी होती है, सॉरी नेम होता है, तो नेम हमने यहाँ पे डाल दिया और ये हमारा परफेक्टली वर्क करेगा। मैं इसको राइट चलाता हूँ वापस से, री रीरन करता हूँ, और रीरन करने के बाद जब मैं यहाँ पे एक आर्टिकल यहाँ पे मैं क्रिएट करता हूँ सबसे पहले इसके नाम से, क्योंकि हम दूसरे के आर्टिकल को यहाँ पे हम देख ही नहीं सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया, ये आर्टिकल मेरे पास आ चुका है। योर आर्टिकल पे गए, रीड मोर पे मैंने क्लिक किया और इस आर्टिकल को हम देखने के लिए यहाँ पे रेडी है। ओके, जो भी हमारे पास टाइटल था वो टाइटल आ चुका है, ये आ चुका है, डेट आ चुका है, और शायद इसमें कोई दिक्कत आ गई होगी, इसको हम देख लेंगे बाद में, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। हाँ, इमेज मतलब बेसिकली हमारे पास नहीं गया है, इतनी सी बात है, बाकी इसको हम चेक कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अभी मैं इसको मैनेज किया। अब लास्ट हमें फीचर यहाँ पे क्या इंप्लीमेंट करना है, एडिट का, राइट। तो एडिट के लिए हम यहाँ से एक और एक्टिविटी हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे जिसका नाम हमारे पास होगा एडिट ब्लॉग एक्टिविटी। एक्टिविटी पे गया हम, एम्प्टी व्यू एक्टिविटी पे गया, और यहाँ पे जाने के बाद एडिट ब्लॉग एक्टिविटी मैंने यहाँ पे क्रिएट किया। ओके, और यहाँ पे जाने के बाद एक्टिविटी पे चलते हैं, और सबसे पहले जो हम ऐड कर रहे थे ना एक्टिविटी, वही सेम एक्टिविटी को हम यहाँ पे कॉपी करने वाले हैं। तो ऐड वाला एक्टिविटी हमारा कहाँ है, उसमें वहाँ पे हम चलते हैं, ऐड आर्टिकल एक्टिविटी पे गए हम यहाँ पे, और जितना भी चीज़ें हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे सिंपली। तो मैंने इसको किया कॉपी और इसको मैं करता हूँ यहाँ से रिमूव। एडिट वाले पे चलते हैं, यहाँ पे जाने के बाद स्प्लिट में चलते हैं, ऑल पे करने के बाद इसको हम पेस्ट करते हैं। इसको हमें यहाँ पे चेंज करना है, ऐड न्यू ब्लॉग की जगह एडिट योर ब्लॉग हेयर करना था हमें यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ सबसे पहले ऐड न्यू की जगह एडिट योर ब्लॉग हेयर, और इसके बाद सब कुछ सेम रहेगा। और इसमें हमें यहाँ पे करना है ऐड ब्लॉग की जगह सेव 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 ब्लॉग, और ऐड बटन की जगह हमें यहाँ पे इसको करना है सेव्ड ब्लॉग बटन। इतना सा चेंजेस आपको यहाँ पे करना है और इसके बाद आपको सीधा जाना है इसके बैक एंड के कोड पे, जो कि हमारा है एडिट ब्लॉग एक्टिविटी। और सबसे पहले आपको यहाँ पे इनिशलाइज कर लेना अपने बाइंडिंग को। तो यहाँ पे लिखेंगे हम प्राइवेट वैल बाइंडिंग और इसको हम एक्सटेंड करेंगे as a activity activity edit edit blog item binding by lazy और यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा binding activity edit blog binding dot inflate और यहाँ पे मैं डालूंगा लेआउट इन्फ्लेटर और नीचे आने के बाद मैं इसकी बाइंडिंग को कर लूँगा यहाँ से कंप्लीट। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लिया और बाइंडिंग डॉट रूट आपको यहाँ पे करना है और यहाँ पे आ जाते हैं हम। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या करना है, एडिट करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास डेटा आएगा उसको हम बेसिकली एडिट करवा के और उसको हम वहाँ पे भेज देंगे अपने कहाँ पे, आर्टिकल्स में, और वहाँ पे जाके हम इसको सेव करवा देंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे एक ब्लॉग का इंटेंट आएगा। जैसे मतलब हम इस पर क्लिक करेंगे ना, जैसे कि मैंने कहने का मतलब ये है, जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इसका जो भी रेफरेंस रहेगा ना वो लेके हमें यहाँ पे कहाँ पे पहुँचा देगा, अपने एडिट वाले ब्लॉग पे पहुँचा देगा, राइट। और उसको ही हम एडिट करके हम वापस यहाँ पे भेज के जो भी है सेव करवाना चाहेंगे वो हम यहाँ पे करवा लेंगे। तो इसमें हमें कुछ चीज़ें यहाँ पे भेजनी पड़ती है, जो होता है हमारा पुट एक्स्ट्रा से हम यहाँ पे भेजेंगे। जैसे हमने यहाँ पे पुट एक्स्ट्रा किया है, सेम पुट एक्स्ट्रा हमें यहाँ भी करना है। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी, यहाँ पे मैं करता हूँ इसको पेस्ट, पेस्ट किया मैंने। और एक चीज़ हमें यहाँ पे और करनी पड़ती है, इसमें आपके इंटेंट के साथ भेजना पड़ता है एक रिजल्ट कोड, जिसको हम गेट करके यहाँ पे पता लगा लेंगे कि हमने यहाँ पे अपने पोस्ट को एडिट किया है या नहीं किया। तो उसके लिए आप यहाँ पे आओ, एक बनाओ, क्रिएट करो वेरिएबल, जिसमें हमारा होगा edit, edit underscore blog underscore request underscore code और इक्वल टू वन टू थ्री। या आप कुछ भी कर दो, आप कोड रख सकते हो। अब इसी वेरिएबल को यूज़ करके हम क्या करवाएंगे, हम पोस्ट को एडिट करवा लेंगे। आपको यहाँ पे लिखना है सबसे पहले प्राइवेट, ये चीज़ आपको लिखनी है। तो इतना मैंने किया। और यहाँ पे इंटेंट के साथ आप क्या एक चीज़ भेजोगे, जो हमारा है वेरिएबल का नाम क्या था, एडिट, एडिट ब्लॉग रिक्वेस्ट। और यहाँ पे आपको स्टार्ट एक्टिविटी रिजल्ट नहीं करना है, आपको यहाँ पे करना है स्टार्ट, स्टार्ट एक्टिविटी रिजल्ट आपको सॉरी यहाँ पे करना है। डायरेक्ट स्टार्ट एक्टिविटी नहीं करना है, एक्टिविटी रिजल्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, एक्टिविटी फॉर रिजल्ट। यानी कि क्या होगा, ये हमारे एक रिजल्ट के लिए हमारी एक्टिविटी स्टार्ट होगी और जैसे कुछ एंड होगा तो इसमें जो भी डेटा आएगा ना वो हमारे पास यहाँ पे बेसिकली ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें रीड मोर पे नहीं जाना है, हमें यहाँ पे जाना है एडिट ब्लॉग एक्टिविटी पे। तो ये भी हमने यहाँ पे कर दिया। और अब यहाँ से हम परफेक्ट है। अब इसको गेट करके हम जो भी हमारे पास होगा उसको हम यहाँ पे रख लेंगे। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ एडिट पे और सबसे पहले मैं एक ये करूँगा यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट, जो होगा हमारा इंटेंट के नाम से, इक्वल टू करूँगा मैं इसको। और यहाँ पे मुझे करना था इंटेंट नहीं करना था, इंटेंट बाद में काम आएगा। यहाँ पे मुझे लिखना है blog item model equal to यहाँ पे मुझे करना है intent dot get parsable array extra, parsable array नहीं, ओनली पार्सेबल एक्स्ट्रा। एंड पे चलते हैं और इसके अंदर आपको डालना है इससे पहले आपका ब्लॉग, ब्लॉग आइटम मॉडल, और इसके अंदर आपको पेस्ट कर देना जो आपने वहाँ से कॉपी करके नेम लाया है। यानी कि अब जो भी डेटा है इसमें हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे मैं कैपिटल बी की जगह स्मॉल बी लिख देता हूँ। अब मैं इसको करता हूँ सबसे पहले फॉर्मेट। अब देखो यहाँ पे आना है आपको, यहाँ पे सबसे पहले आपको फाइंड करना है binding dot blog title dot edit text, ये हमारा एडिट टेक्स्ट है, डॉट यहाँ पे हम करेंगे सेट टेक्स्ट, और जो भी हमारे पास ब्लॉग आइटम में हमारे पास डेटा आ रहा है उसको हम यहाँ पे डॉट करके हेडिंग यहाँ पे हम डाल देंगे। यानी कि हमें यहाँ पे हेडिंग चाहिए तो हमने यहाँ पे हेडिंग सेट करवा दिया और यहाँ पे आपने लगा दिया एक एल्विस ऑपरेटर बिकॉज ये नॉट नल होगा। और हेडिंग की जगह यहाँ पे हमारे पास दूसरा हो जाएगा पोस्ट, दूसरा हमारे पास पोस्ट होगा, और ये हमारे पास ब्लॉग टाइटल की जगह यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास ब्लॉग डिस्क्रिप्शन। तो ये दोनों चीज़ हमने यहाँ पे सेट करवा ली। इससे क्या होगा, जो भी डेटा हम यहाँ से क्लिक करके भेजेंगे, जो भी यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो वो सारा आर्टिकल और ये हमारे पास दोनों चीज़ वहाँ पे चली जाएगी, राइट। दो ही चीज़ हम यहाँ पे एडिट भी करनी है तो हमने यहाँ पे आ गए। अब हमें क्या करना है, एडिट करवाना है। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा binding dot save button dot set on click listener, इतना किया मैंने। अब सबसे पहले मैं एक बनाऊंगा वेरिएबल जो अपडेटेड हमारा टाइटल होगा। यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं updated title equal to binding dot blog title dot edit text, edit text dot to string dot, आपको इसको करवा देना है ट्रिम, राइट। इतना किया आपने और कंट्रोल डी करते हैं इसको क्योंकि हमें दो चीज़ चाहिए यहाँ पे, एक अपलोडेड हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा अपडेटेड डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो ये हमारे पास अपडेटेड डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे ब्लॉग टाइटल की जगह सिंपली ब्लॉग डिस्क्रिप्शन, और दो चीज़ हमें यहाँ पे और ऐड करनी है। एडिट टेक्स्ट के बाद यहाँ पे डॉट टेक्स्ट भी हमारे पास यहाँ लिखा हुआ आएगा, dot text dot to string, इतना आपको करना था, ठीक है। अब इन दोनों के आगे हम एल्विस ऑपरेटर लगा देते हैं, एल्विस ऑपरेटर। अब आपको यहाँ पे एक कंडीशन लगानी है सबसे पहले, if updated title dot is empty और updated description dot is empty, तो क्या करो, तो क्या करना है हमें यहाँ पे टोस्ट, सिंपल सा टोस्ट करवा देंगे दिस, और यहाँ पे हम डाल देंगे please fill all the details, ठीक है, ऑल द डिटेल्स ये करवा दिया। एल्स यहाँ पे हम क्या करवा देंगे, अपने पोस्ट को सीधा सीधा अपडेट करवा देंगे। तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ और यहाँ लिखूंगा मैं सबसे पहले ब्लॉग आइटम मॉडल डॉट, क्योंकि हमें यहाँ पे दोनों चीज़ चाहिए, यहाँ पे डॉट हेडिंग और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको अपडेटेड टाइटल, कंट्रोल डी करते हैं, हेडिंग की जगह यहाँ पे डिस्क्रिप्शन कर देंगे हम यहाँ पे, और यहाँ पे हेडिंग की जगह यहाँ पे हम कर देंगे पोस्ट, ठीक है। आपको आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। और ये जो एरर आ रहा है ये ऑटोमेटिक हट जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे हम लगाएंगे एक कंडीशन वापस से, if Blog item model is not equal to होगा हमारे यहाँ पे नल, तब क्या करो, सिंपल क्या कर दो, अपडेट कर दो, अपडेट डाटा इन फायर बेस के नाम से एक हमने फंक्शन बनाया और इसमें हम डाल देंगे ब्लॉग आइटम मॉडल। इतना किया हमने और इस फंक्शन को हम यहाँ पे कर लेंगे क्रिएट। क्रिएट किया हमने फंक्शन को। अब इसको सबसे पहले आपको चेंज करना है वेयर में, इसको भी आपको चेंज करना है वेयर में, ठीक है। तो ये हमारे पास हो चुका है चेंज, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे आपको अपडेट करना है सिंपल। तो अपडेट करने के लिए आपके पास एक वेरिएबल होगा जिसमें आपका डेटाबेस का रेफरेंस होगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ database reference equal to Firebase database dot get instance, और इंस्टेंस में आपको पता ही है आपको एक यूआरएल डालना है, वो यूआरएल आपको मिल जाएगा यहाँ से मेन एक्टिविटी पे या ऐड आर्टिकल कहीं भी, भी आपको मतलब मिल जाएगा। तो इसको आपको सिंपली यहाँ से करना है कॉपी, कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद चलते हैं एडिट blog post में, और यहाँ पे जाने के बाद आपको इसको करना है यहाँ पे पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद आपको लिखना है यहाँ पे dot reference dot child dot sorry get reference, सीधा सीधा आपको यहाँ पे करना है get reference dot get reference और डायरेक्ट आपको इसमें डालना है Blogs. इतना डाल दिया आपने तो आपका जो भी यहाँ पे रेफरेंस था Blogs का वहाँ पे इसको हम यहाँ फाइंड कर चुका है। अब एक और वेरिएबल होगा जिसमें हमारे पोस्ट की आईडी आएगी, तो पोस्ट आईडी लिख लेते हैं जिससे उसको करंट जिस पोस्ट को एडिट करना होगा वो उसको पता चल जाएगा। अब यहाँ पे लिख देता हूँ मैं यहाँ पे blog item model dot post ID, इससे हमारे पास पोस्ट आईडी भी आ चुकी है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेटाबेस का रेफरेंस लेंगे, डॉट चाइल्ड लेंगे हम यहाँ पे, और यहाँ पे डालेंगे पोस्ट आईडी, और यहाँ पे हम लगाएंगे डॉट, और इसके बाद हमारे पोस्ट आईडी के अंदर जाने के बाद हम क्या करेंगे, सिंपली सेट कर देंगे वैल्यू को, जो भी हमने न्यू वैल्यू डाली होगी जो कि हमारे पास आ रहा है ब्लॉग आइटम मॉडल में। इतना किया हमने, और इसके बाद लगाएंगे डेट और ऐड ऑन कंप्लीट लिसनर यानी सक्सेस लिसनर, और यहाँ पे हम सिंपली करवा देंगे टोस्ट, और टोस्ट में लगाएंगे हम यहाँ पे दिस, और मैसेज में यहाँ पे करेंगे ब्लॉग अपडेटेड सक्सेसफुल। इतना मैंने यहाँ पे किया सक्सेसफुल एंड, और यहाँ पे मैं क्या करवा दूंगा, इस एक्टिविटी को करवा दूंगा फिनिश, क्योंकि जैसे हमारे पास सक्सेसफुल हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है हम इसको कर देंगे यहाँ से finish. Dot add on failure listener लगाएंगे, और यहाँ पे मैं इसको करता हूँ कॉपी, यहाँ पे आने के बाद मैं करता हूँ इसको पेस्ट, और यहाँ पे अपडेटेड की जगह यहाँ पे ब्लॉग अनसक्सेसफुल लिखना है, सिंपल सा अनसक्सेसफुल आपको लिखना है यहाँ पे, और अपडेटेड, और यहाँ पे भी आपको अपडेटेड आपको ओके अपडेटेड के बीच में मैं स्पेस नहीं डाल रहा हूँ, यहाँ पे अपडेटेड ब्लॉग अपडेटेड अनसक्सेसफुल आपको यहाँ पे लिखना है। इतना करने के बाद आपका ऑलमोस्ट काम यहाँ पे डन हो चुका है। मैं इस एप्लीकेशन को करता हूँ रन, डेटाबेस को करते हैं हम यहाँ से, यहाँ से हम करते हैं इसको ओपन। तो डेटाबेस को मैंने यहाँ से कर लिया ओपन। अब जो blog post है हमारा इसको हम यहाँ से एडिट करेंगे, तो करंट यूज़र वाला ही कर पाएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो मैं यहाँ से चलाता हूँ सबसे पहले अपने एप्लीकेशन को। अब यहाँ पे चलते हैं हम योर आर्टिकल पे, योर आर्टिकल पे गए और ये हमारे पास है वन एस है और यहाँ पे डबल एस है। एडिट किया हमने तो यहाँ पे वन एस आ गया और ट्रिपल एस आ चुका है हमारे पास। अब यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं S U R A J S H A R M A, मेरा नाम, और यहाँ पे लिख देता हूँ ब्लॉग टाइटल में माई नेम। ठीक है, मैंने ये लिख दिया। अब मैं यहाँ पे सेव करूँगा तो देखो ओके अपडेटेड सक्सेसफुल हो चुका है, लेकिन यहाँ पे अलग से हमारे पास ये डेटा आ चुका है, राइट। ये हमें यहाँ पे नहीं करना था, हमें इसी वाले को यहाँ पे अपडेटेड करना था। तो देख लेते हैं क्या इशू है। मैं यहाँ पे चलता हूँ और ऊपर करता हूँ और ये जो इशू हुआ है हमारे पास नल आया है, वो मेरे हिसाब से एक दिक्कत की वजह से हुआ है कि हमने करंट यूज़र को चेक नहीं करवाया कि वो यूज़र जो है हमारे पास करंट नल है या नहीं है। तो इसको अब यहाँ पे हम करवा लेते हैं पहले, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, एक कंडीशन लगाऊंगा if current user is not equal to null, तब जाके हमें यहाँ पे एक ब्लॉक लगाना है और इस ब्लॉक में आने के बाद आपको सारा का सारा ये वाला कोड करना है कट, और कट करने के बाद आपको इसको करना है यहाँ पे पेस्ट, और अब आपको इसको करना है वापस से रन और ओपन करना है आपको फायरबेस को। और यहाँ पे चलते हैं क्योंकि ये हमारे पास नल यूज़र में आ चुका है, राइट। तो ऐसा हमें करना नहीं था। अब देखो मैं इसको तो यहाँ पे कर नहीं सकता, ये वैसे भी वहाँ पे शो नहीं होगा, देखना वो अलग से हमारे पास एक न्यू यूज़र में बन चुका है। एडिट पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे डाल देता हूँ माय नेम इज़, और यहाँ पे मैं डाल दूंगा S U R A J, इतना सा डाल देते हैं और सेव करते हैं हम ब्लॉग को। तो अब यहाँ पे देखो दो ही चीज़ यहाँ पे अपडेटेड हुई, लेकिन ये नल वाले में हुआ है, राइट। तो अब क्या करते हैं हम इसको यहाँ से पहले तो डिलीट कर देते हैं, ऐसा होना नहीं चाहिए था। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एक और ब्लॉग को यहाँ पे मैं खुद से क्रिएट करूँगा, हो सकता है कुछ दिक्कत हो रही हो। तो यहाँ पे मैं डालूंगा न्यूज़ और यहाँ पे डाल दूंगा one two three four five six. ये किया मैंने, ऐड किया। अब योर आर्टिकल पे चलते हैं, दूसरा आर्टिकल आ गया मेरे पास न्यूज़, और ये एडिट पे क्लिक किया हमने, न्यूज़ की जगह हमने डाल दिया डबल एस और यहाँ पे भी डाल दिया हमने एस एस एस, ठीक है। अपडेट किया मैंने, तो अभी भी मेरे पास एक नल के नाम से हमारे पास ये आया और वो अपडेटेड नहीं हुआ, राइट। तो कुछ ना कुछ मिस्टेक है जिसकी हमारे पास नल की वैल्यू यहाँ पे क्रिएट हो रही है। इसको मैं यहाँ से करता हूँ डिलीट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको भी हम यहाँ से फिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे मिनिमाइज़ करता हूँ और ऊपर चलते हैं और मुझे इशू समझ में आ गया है। एक्चुअली करना क्या होता है, वहाँ से हमारे पास एक्टिविटी में डेटा तो आ रहा है, लेकिन हम उसको बता नहीं रहे कि कहाँ पे उसको आपको अपडेट करना है। तो यहाँ पे जो रिजल्ट कोड हमने यहाँ पे मिल रहा है वहाँ से आने के बाद उसको हमें यहाँ पे ओवरराइड करके फंक्शन को यहाँ पे सेट भी करवाना होता है। तो आप इस वाले ब्रैकेट के बाहर आ जाना और यहाँ पे एक करना ओवरराइड फंक्शन, पावर नहीं ओवरराइड फन, और इसका नाम आपका होगा on activity activity result request code. और इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, एक कंडीशन सबसे पहले लगाना है। इसके अंदर आपको लगाना है यहाँ पे एक condition if request code equal to equal to edit जो हमने अभी यहाँ पे बनाया था, और यहाँ पे request sorry result result okay इतना करने के बाद और एंड आपको कंडीशन लगाना है यहाँ पे रिजल्ट सॉरी एंड लगाना है and result code equal to equal to होता है आपका एक्टिविटी और इसके अंदर आपको डालना है रिजल्ट डॉट रिजल्ट ओके, इतना आपको यहाँ पे करना है। अब एक बार हम वापस इसको रन करेंगे, लेकिन एक एरर हमारे पास आ चुकी है जिसको हम यहाँ पे पहले फिक्स करेंगे। तो ये हमारे पास एरर यहाँ पे दिखा रहा है, तो मैं इसको कंट्रोल डी कर दूंगा। ओके, ये वाला ब्लॉक हमारे पास यहाँ पे है। एक जो हमने इफ़ ब्लॉक लगाया है इसको हमने यहाँ पे एंड नहीं किया है, राइट। इतना सा काम था, मैंने इसको रन किया और अब यहाँ पे हम चेक करेंगे कि क्या दिक्कत है या नहीं है। मैं वापस से गया यहाँ पे योर आर्टिकल पे गया। अब शायद ये भी वाला हो ही जाएगा हमारे पास। एस लगाया मैंने, एस लगाया। अब देखते हैं, ये हमारे पास है न्यूज़ वाला, जो न्यूज़ वाला हमारे पास ये वाला है, न्यूज़ वाला हमारे पास ये वाला है, और इसको मैं यहाँ पे सेव करता हूँ। तो अभी फिर से यही हुआ, एक काम करते हैं, न्यू आर्टिकल फिर से हम यहाँ पे ऐड करेंगे। एस एस डाला मैंने, ऐड किया, और यहाँ पे मेरे पास एक आर्टिकल आ चुका है। मैं यहाँ पे चलता हूँ योर आर्टिकल पे, और ये लास्ट वाला आर्टिकल है हमारा, इसको मुझे एडिट करना है। एस एस मैंने यहाँ पे डाला, सेव किया, और मेरे पास फिर से वही हुआ कि मतलब नल में जाके यहाँ पे एक नया सा हमारे पास आ जाता है। अभी भी देखते हैं क्या इशू है, फिक्स तो करना ही है हमें। और गाइस मुझे इशू मिल चुका है। एक्चुअली इशू क्या हुआ था, न्यू नोड पे जाके इसलिए वो आ रहा था क्योंकि जो हमारा मॉडल क्लास है, जो हमारा मॉडल है ये वाला मॉडल, तो यहाँ पे हमने यहाँ तो एक इनिशलाइज कर दिया, लेकिन पार्सेबल में भी इनिशलाइज करने के बाद हमें यहाँ पे भी इनिशलाइज करना होता है जो भी हम न्यू वेरिएबल्स यहाँ पे बनाते हैं, राइट। तो यहाँ पे तीन वेरिएबल्स आपको और ऐड करने हैं। एक तो हमारा हो जाएगा यूज़र नेम, यूज़र नेम के बाद आपको यहाँ पे ऐड करना है डाटा, डाटा के बाद पोस्ट, पोस्ट के बाद आपको डालनी है एक, सबसे पहले कंट्रोल डी कर लेते हैं इसको, और पोस्ट के बाद आपको यहाँ पे डालना है यूज़र आईडी एक तो, और यहाँ पे डालना है आपको स्मॉल यूज़र आईडी, और इसके बाद लाइक काउंट, लाइक काउंट के बाद प्रोफाइल इमेज, इसके बाद आपको डालना है parcel dot write byte read byte, या सॉरी रीड नहीं करना हमें, राइट करना है, राइट राइट बाइट, और इसमें आपको डालना है if is saved one else, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा जीरो, और इसके बाद आपका हो जाएगा पोस्ट आईडी। इतना आपको यहाँ पे करना था, एक लास्ट में आपको पोस्ट आईडी भी ऐड करना है। अब आप इसको सिंपली रन करो और यहाँ पे जाओ, और यहाँ पे जाने के बाद आपका जो भी पोस्ट होगा, जैसे कि मेरा एक पोस्ट मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ न्यू पोस्ट के नाम से, न्यू पोस्ट, और यहाँ पे डाल दूंगा one two three four five six, और यहाँ पे मैं करूँगा ऐड ब्लॉग। तो मेरे पास ये आ चुका है, अभी आया नहीं, न्यू पोस्ट आ चुका है मेरे पास, ये नल वाला है, इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद नल वाले पोस्ट को मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ, और मिनिमाइज़ करने के बाद, सॉरी मिनिमाइज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे मैंने इसको ओपन किया। अब न्यू पोस्ट जो है इसको मैं यहाँ पे एडिट करूँगा। योर आर्टिकल में गए, न्यू पोस्ट वाला हमारे पास ये दिख रहा है। अब यहाँ पे हम एडिट करेंगे। अब यहाँ पे डाल देता हूँ मैं सूरज शर्मा, और यहाँ पे डाल दूंगा मैं न्यू ब्लॉग, ओके। तो ये डाला मैंने और ये हमारा पोस्ट है, जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा न्यू पोस्ट, और यहाँ पे 1 2 3 4 5। अब मैंने सेव किया तो हमारे पास यहाँ पे सेव हो चुका है, यहाँ पे भी अपडेटेड हो चुका है। मैं बैक करूँगा और यहाँ पे बैक करने के बाद मेरे पास सेव जो हमने यहाँ पे न्यू डाला है वो हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। इतना काम हो रहा है, लाइक वगैरह हम यहाँ पे कर पा रहे हैं, सेव भी हम यहाँ पे कर ही पा रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ से अनसेव कर पा रहे हैं, यहाँ से अनलाइक भी हम यहाँ पे कर पा रहे हैं, यहाँ से बैक कर पा रहे हैं। और यहाँ पे जाने के बाद हमारे पास बैक का ऑप्शन नहीं है, लॉग आउट से लॉग आउट हो जाता है। योर आर्टिकल में जितनी भी आर्टिकल्स रहते हैं वो आ जाते हैं। हम यहाँ पे डिलीट भी कर सकते हैं आर्टिकल को, और रीड मोड पे क्लिक करने के बाद रीड भी कर सकते हैं हम यहाँ पे। और यहाँ पे हम बस एक बैक क्लिक यहाँ पे हैंडल करना है हमें, और इसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एडिट ब्लॉग एक्टिविटी पे, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ सबसे पहले, यहाँ पे जाने के बाद binding dot back, binding dot back button आपका पास यहाँ पे होगा। एडिट पे चले गए हम, यहाँ पे एडिट ब्लॉग एक्टिविटी, तो यहाँ पे मैं आया और ये मेरे पास बटन है जिसका नाम है इमेज बटन, राइट। तो यहाँ पे डालूंगा मैं, चलो इमेज बटन यहाँ पे डाल देते हैं हम यहाँ पे। तो ये मैं डालता हूँ image button dot set on click listener, set on on click listener, और यहाँ पे मैं क्या करवा दूंगा, इस एक्टिविटी को यहाँ पे करवा दूंगा फिनिश। ये हो गया हमारा एडिट वाला पार्ट, और यानी कि यहाँ पे चले गए हम ऐड न्यू पे, हम बैक कर पा रहे हैं योर आर्टिकल पे। अब योर आर्टिकल पे भी हम यहाँ पे फिक्स करना है इसको, तो योर आर्टिकल यानी कि आर्टिकल एक्टिविटी, यहाँ पे भी हमें एक लगाना है ऑन क्रिएटेड के बाद यहाँ पे लगाना है हमें binding dot back button dot set और क्लिक लिसनर, और यहाँ पे हमें करवाना है इसको फिनिश। तो अब सब कुछ हमारे परफेक्ट है। आई होप आपको इस एप्लीकेशन को बनाने में मज़ा आया होगा। और एक चीज़ और हमें यहाँ पे करनी है, मतलब सिर्फ लोगो लगाना है हमारे एप्लीकेशन का। बड़ा अजीब सा लग रहा है ये लोगो, तो इस लोगो को भी हम यहाँ पे लगा लेते हैं। इस लोगो को लगाने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, आपको सिलेक्ट करना है ड्राइवर वाला, इस पर राइट क्लिक करना है और न्यू पे जाने के बाद आपको इमेज एसेट पे जाना है और यहाँ पे से जाके आने आपके बाद यहाँ पे आपको एक इमेज का सेक्शन मिलेगा। यहाँ पे जाने के बाद आपको मिल जाएगा जो भी इमेजेस आपके पास होंगे उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो मेरे पास है यहाँ पे, यहाँ पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड में मेरे पास पड़ा हुआ है, या फिर आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो। ब्लॉग में जाने के बाद, ऐप में जाने के बाद, एस आर सी में जाने के बाद, मेन में जाने के बाद, आपके पास जहाँ भी हो बेसिकली आपको वहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ड्राइबल में जाने के बाद मेरे पास लोगो के नाम से मेरे पास एक्स एम एल है, इसको सिलेक्ट करा और ये लोगो हमारे पास आ चुका है। अब इसको आप सिंपली एडजस्ट कर लो, तो ये है मेरे पास, ऐसा कुछ दिखेगा। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, फिनिश पे क्लिक करते हैं और अब हम इसको री इंस्टॉल करेंगे तो हमारे पास ब्लॉग का आइकन भी चेंज हो चुका है। आप इसको अच्छे से कर लेना। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा इसको बनाने के। हमने यहाँ पे शुरू से लेके एंड तक हमने सब कुछ बनाया अपने एप्लीकेशन का और सब कुछ यहाँ पे परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। आप यहाँ से ब्लॉग को ऐड कर सकते हो। अगर आपको इस वीडियो को देख के या फिर इस tutorial को देख के मज़ा आया हो या अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ इनको शेयर कर सकते हैं। और ये जो प्रोजेक्ट है आप इसको अपने कॉलेज के प्रोजेक्ट पे भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप कोशिश करिएगा कि आप इसको खुद बनाएं, खुद बनाएंगे तो आपको थोड़ा आइडिया भी रहेगा कि कौन सी चीज़ कैसे वर्क कर रही है। और अगर आपसे ये नहीं होता है तो आप इसको कोड को, source code को आप हमसे परचेज भी कर सकते हैं। तो उसको आपको सिंपली चेंजेस करके आपको इसको यूज़ कर सकते हो, right. So thank you for watching neat roots.